वेलकम फ्रेंड्स, आम स्वाती सिंग्ध, हम अपनी क्लास में चाय लेप्लेप्मेंट के बारे में बढ़ रहे थें, लेकिन आज पढ़ाई से अलग मैं आपके साथ पहले स्लेपर्स डिसकस करूँगी, आप सभी को पताईए कि अब भी KVS के forms निकल चुके हैं, अपलाई के भी options आ गए हैं और उसकी last day 23rd September है, तो तब तक आपको सारे form फिल्स करने हैं, जो KVS का स्लेपर्स है वो recently change हुआ है, उसमें कुछ नई चीज़े add हुई हैं और उससे अलग भी कुछ चीज़े उसमें edit क कर दी गई हैं, तो इसलिए पहले syllabus आपको पता होना चाहिए कि syllabus में KVS के में क्या क्या आ रहा है, जिससे आप well prepared हो सके, exam के लिए, और आपको पताईए कि KVS में exam plus interview दोनों होती हैं, first हमारा जो objective है वो है आपका exam के लिए करना, then interview के लिए करना, then आपको आपकी job मिलेगी तो इसलिए KVS का syllabus पहले discuss कर लेते हैं, उसके अंदर जो आपके लिए apply निकला हुआ है online के लिए KVS के लिए, उसके अंदर wise principle, principle, PGT, TGT, PRT, PRT, music, ये सारी post के लिए apply करना है आपको, आप जिसके लिए भी eligible है, आप वो वली post के लिए apply कर सकते हैं, जो भी आपको teacher के लि जो wise principle और principle है, आपको पता ही है, उन सब के लिए आपको B.Ed, post graduation और plus second seat at के लिए होना चाहिए, PGT के लिए भी आपका B.Ed, graduation plus seat at second वाला के लिए होना चाहिए, same as a TGT and PRT के लिए, PRT and PRT music के लिए seat at paper first, 12 plus आपका 2 year diploma, जो भी आपने किया है, ETE, B.L.Ed and diet वेगेरा, etc. और syllabus में आपका आएगा, wise principle और principle का जो है paper पहला, उसके अंदर, wise principle और principle के लिए, जो है part first में, part first का जो paper है, part first में आपका, part first में आपका journal English रहेगा, journal Hindi रहेगा, ये दोनों जो आपके part first में, ये 10-10 marks के हैं, one mark per each question, ओके, एक-एक नमबर के दोनों, एक-एक नमबर का हर question होगा आपका, तो journal English आपकी 10 marks के हैगी, journal Hindi आपकी 10 marks के हैगी, part second, part second में आपका GK, यानि के journal knowledge प्लस GS, ये भी 10 marks के आएगे, इसके पास आपकी reasoning आगई, reasoning ability, ये भी आपकी 10 marks के आएगी, उसके बाद जो नया इसमें add किया है, अपसे पहले computer, जो था हमारे PRT, TGT, PGT में नहीं आता था, बट प्लस computer भी इसमें रख दिया है, यानिकी computer knowledge आपको होनी चाहिए, जो भी आपके उसमें device, input, output, hardware, software, जो भी है computer से related, उसकी knowledge होनी चाहिए, तो ये भी आपका 10 marks cover करता है, ओके, यानिकी 10 questions इससे, तो ये आपका कितना हो गया, ये आपका total 30 marks का हो गया, ये आपका total 20 marks का हो गया, total जो आपका principle और wise principle कितने marks का आएगा, 150 marks का आएगा, जो 150 minutes का ही होगा, आपको 150 questions, 150 minutes में cover करने है, 20 plus 30, 50 आपके इसमें cover हो गया, part 1, part 2nd में, इसके बाद देख लेते हैं, part 3rd में आपका क्या आएगा, part 3rd के अंदर आपका child development and pedagogy, CD plus pedagogy आएगी, ये आपकी cover करेगी 50 marks, 50 marks कवर करेगी, अब इसके अंदर CD plus, यानि के child development plus pedagogy के अंदर आपके, perspective of education and school organization, teaching methodologies, methods वगेरा, और आपके जो strategies होती हैं, या फिर school environment, inclusive education, ये सारे क्या हैं, आपके pedagogy के अंदर आएगे, और psychology में आपके क्या हैंगे, जो theories हमें दी गई हैं, Pavlov, Skinner वगेरा की, जो आपके developments होते हैं, cognitive, motor, psycho, ये सारे developments इसके अंदर आएगे, वो हमारी preparation चली रही है exam के साथ सा, तो आप वो सारी videos देखते वेश चलिएगा, और इसके बाद, जो हमारा part 4th है, इसके अंदर part 4th है, वो आएगा आपका administration and finance, ये आपके करेगा 50 marks cover, ओके, तो ये आपको परदर चल गया 50, 50, 100 and 30 plus 20, 150, यानि कि principle और wise principle के लिए ही total ये आपका syllabus रहेगा, जो आपके 150 marks cover करेगा, 150 minute में आपको करना है, इसके बाद हम discuss कर लेते हैं, PGT का, इसके अंदर PGT के exams में क्या-क्या syllabus में आएगा, वो discuss कर लेते हैं, देखें, PGT के लिए आप जो भी apply करते हैं, आप अपने subject के इसाब से, जब आपने diet किया होगा, या फिर B.A.D. किया होगा, ये सारी चीज़े की होगी, teacher आपका, जो course होगा, teaching का, उसके अंदर आपने subject का focus किया होगा, और आपको पते हैं, जब आपने seated भी दिया होगा, paper, second, उसके अंदर भी आपका same pattern होगा, तो हमारा जो PGT है, वो आपका Hindi, आप इन इन post के लिए apply करते हैं, PGT for Hindi, PGT for English, English, History, Geography, Economics, Biology, Chemistry, Physics, Mass, Commerce, Computer and Science, ये सारे जो subjects हैं, आप PGT के लिए इन में apply करते हैं, आपको Hindi का PGT teacher बनना है, English का, History का, इन सभी subjects के लिए आप PGT में apply करते हैं, जिसमें आपका second paper, seat at till year होना चाहिए, प्लस आपकी graduation प्लस B.Ed होने चाहिए, ओके, ये आपकी eligibility criteria था, और उसके बाद, इसमें जो PGT के लिए आप paper देखेंगे KVS का, उसमें कैसे questions आएंगे आपके, आपका जो part first होगा, आपका common है, सभी के लिए same आता है, जिसमें journal English हो गई आपकी, and journal हिंदी हो गई, जो आपके same 1010 marks cover करेगी, 20 marks की आएगी, and part second में, part second में इसमें आपका क्या हैगा, same as GK, and current affairs, आपके आएगी 10 marks, reasoning, आपके आएगी 10 marks, computer related questions, आपके आएगी 10 marks, and pedagogy, pedagogy आएगी आपकी 20 marks, ओके, तो ये वाला part आपका second, जो part second है, वो कितने marks का हो गया, 10, 20, 30, 50, ठीक है, इसके बाद, इसमें जो pedagogy का आपका आएगा, part second के अंदर जो आपकी pedagogy आएगी, उसके अंदर क्या क्या आएगा, जैसे curriculum क्या है, inclusive education क्या है, evaluation क्या है, instructions कैसे होने चाहिए, planning कैसी होनी चाहिए, evaluation कैसा होना चाहिए, वो मैं आपकी जब class start करूँगी, pedagogy के अंदर, उसमें हम theoretical पढ़ेंगे, और आपके जो भी theories हैं, या laws दिये गए हैं, जो भी policies आई हैं, वो सारे आपके pedagogy के अंदर cover होंगे, और इसके बाद इसमें जो part second के अंदर ही जो आपका बाकी आएगे, जो आपके marks और questions रहे गए हैं, वो आपके subject से related आएगे, subject concerned आएगे, वो आएगे आपके 80 marks के, ओके, तो ये आपका PGT का हो गया, and TGT भी same है, PGT and TGT के लिए ये इस लेपास आता है आपका, एक चीज़ और जो TGT है, TGT के अंदर एक और आता है, मैं बता देती हूँ आपको, TGT जो हमारा physical education, TGT जो हमारा physical education के लिए है, and art education, and work experience के लिए जो बच्चे apply करते हैं, work experience के लिए, जो बच्चे apply करते हैं, उनके लिए same जो TGT वाला भी, मैंने syllabus discuss किया, वही है, बस उसमें pedagogy का options नहीं है, उसकी जगा पे क्या है, आपका subject आ जाएगा, मतलब उसमें आपका first part में English Hindi आ गई journal 20 marks की, part second में आपकी GK प्लस current affairs, और reasoning ability computer, okay, computer के बाद आपका सीधा, आपका 100 marks का, आपका subject से related आ जाएगा, जो भी आपका DGT में subject related covered है, उसके बाद हम PRT का discuss कर लेते हैं, कि PRT के उसमें क्या-क्या आपका syllabus cover होगा, PRT के लिए यानि कि primary teacher के लिए जो बच्चे apply करते हैं, PRT music, PRT special education और इन सब के लिए, और normal के लिए all subjects के लिए जो apply करते हैं, उनके लिए eligibility criteria आपको पता ही है, आपका 12 plus diet यानि कि आपका ETE या पर BLAd ये सब होना चाहिए, JBT like all and plus आपका seat at first के लिए होना चाहिए, तब आप eligible हैं, KVS के लिए teacher बनने के लिए और PRT में जो आपका syllabus cover हो रहा है, part first में आपका, part first जो आपका आएगा उसमें वही journal English आएगी and journal Hindi आएगी, ये आपके 10-10 marks की हो गई, 20 marks cover कर रहा है आपके और इसके अंदर जो part second है, part second उसमें आपकी GK plus current affairs, current affairs आएगा, 10 marks, reasoning ability, 10 marks, इसमें एक नया ये add खर दिया गया है, पहले computer related ज्यादा questions नहीं आते थे, computer से related आता ही नहीं था, subject में नहीं था, तो अब इसमें आएगा, 10 marks and then pedagogy, अब इसमें फरक क्या है, आप all subject के लिए apply करते हैं, तो PRT में आपके लिए बच किया गया, आपका सारा यहां पे cover हो गया, जो आपका psychology रह गया, यानि कि बाल, मनो, विज्ञान, CD रह गया आपका, वो आपका 8 marks का, इसके अंदर cover होगा, सॉरी, 80 marks का, child development, तो सबसे जादा PRT के लिए focus करना है, child development में, क्योंकि वही आपके 80 marks, आपको gain करने में, achieve करने में help करेगा, बहुत helpful है, और बाकी जो pedagogy है, वो 20 marks की, ये दोनों का ही part, आपका 100 marks का बनता है, छीक है, लास हमने PRT का भी discuss कर लिया, and PRT music, PRT music में आपका same है, ये फर्स पार्ट, सेकिंड वाले पार्ट में भी, GK plus current affair, reasoning ability, computer, और pedagogy की जगा, PRT music में, पेड़गोजी की जगा, subject आएगा उनका, तो उनमें subject क्या होगा, जो भी उन्होंने music के बारे में पढ़ा होगा, जो भी उन्होंने music की, शिक्षा प्राप्त कर रही होगी, बचों को पढ़ाने के लिए ये कैसे helpful है, तो वो आपका direct 100 marks का, इसके अंदर आ जाएगा, ओके, इसके अंदर हमने सारा syllabus, discuss कर लिया है, selection of mode भी discuss कर लिया है, फर्स आपका teaching exam होगा, देन आपका interview होगा, देन cut off के बाद आपका selection होगा, ओके, अब next class में हम, आपनी जो भी हमारे concert subjects है, उसे related study करेंगे, ओके, thank you. Hello friends, मैं स्वाती सिंह, आज हम अपनी class start करने वाले हैं, psychology यानि की मनो विज्ञान के बारे में, इसमें मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि आपको पताईए, कि psychology हमारा बहुत important topic है, for us all teaching exams, आपका KVS, DSSB, CTAT, ASCT, PRT's वेगेरा के लिए, और because उसमें पूरा जो हमारा session भी आता है, वो पूरा 100 marks का हमारा pedagogy और psychology पर ही डिपेंड होता है, चाइड पेड़ागोजी पर, तो इसलिए अब उसको समझते हुए, अब मैं आपको starting से, psychology क्या है, मनोविज्ञान उसका अर्थ क्या है, उसमें कितने दाशनिक जुड़े हुए हैं, सबने अपने-पने क्या-क्या विचार रखे हैं, क्या-क्या परिभाशा है रखी हैं, और उन वो कहां तक सत्य रही थी, कहां तक आ सत्य हैं, valid रही, invalid कर दिया गया, लास में कौन सी जो डेफिनेशन से वो आई हैं, जिसको आज तक मानने था प्राप्त हैं, और आज तक हम उसी से जो हमारे साइकोलोजिस्ट हैं, वो जज़ कर रहे हैं स्टूडेंस को, और अपने मनोविज्ञान की बातों को, तो उसको समझते हुए, हम अपना ये वाला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, देखें, साइकोलोजी, मनोविज्ञान हिंदी में बोलते हैं, उसका जो अंग्रेजी रुपांतरन है, वो है साइकोलोजी, ठीक है, साइकोलोजी, साइकोलोजी, एक ग्रीक भाषा, आपका ग्रीक भाषा का शब्द है, जैसे सारे शब्द होते हैं, कि हम इंग्लिश जो पढ़ाते हैं, वो रोमन शब्द से हैं, रोमन लिपी में हैं, तो ऐसी जो हमारा साइकोलोजी है, वो ग्रीक भाषा का शब्द है, जो इसको तोड़ कर, यानि कि साइकलोजी को संधी छेत करकर इसको two parts में divide किया गया है एक है हमारा psyche plus log अब अगर इसको दो parts में divide किया गया है तो आपको भी पते है कि इसके दो means होगे, अलग-अलग तो इसको जो हमारा psyche है, उसको आत्मा कहा है जो हमारा साइकोलोजी यानिके मनोविज्ञान में साइके का अर्थ आत्मा रखा है तथा लौजर्स का अर्थ होता है अध्यान करना या विवेचना करना किसी भी अध्यान करना, विवेचना करना क्या होता है अगर हम किसी भी topic के बारे में research कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं तो हमको क्या है, उस पे अध्यान करना important है अगर आप अध्यान नहीं करेंगे, उसकी विवेचना ही नहीं करेंगे किसका अध्यान करना पड़ेगा आत्मा तो आत्मा का अध्यान करने वाला जो विश्य है उसको साइकोलोजी यानि की मनोविज्ञान कहा गया है आत्मा का आत्मा का अध्यान करने वाला विश्य क्या है साइकोलोजी है अब देखें इसके अंदर जो ये आत्मा शब्द है ना आत्मा शब्द को उठा कर यानि कि इसका जब शाब्दिक रूप शाब्दिक परिभाशा दी गई थी कि आत्मा का अध्यान करने वाला विश्य ही साइकोलोजी है जिसमें हम आत्मा के बारे में जान सके तो आत्मा शब्द को विश्य वस्तु मानते हुए हमारे प्राचीन दाशनिकों ने जिसमें से अर्स्तु वपलेटो जो दो हमारे प्राचीन दाशनिक थे उन्होंने अर्ष्टू और जो पुलोटो हमारे important है उन्होंने क्या था आत्मा के बारे में अध्यन किया उन्होंने कहा कि जो हमारा मनोविज्ञान है psychology है वो एक ऐसा विश्य है जिसमें आत्मा के बारे में जाना जाता है अध्यन किया जाता है पड़ा जाता है लेकिन अब का चीज बताईए कि मात्मा आप देख सकते हैं सुन सकते हैं समझ सकते हैं नहीं न तो इसीलिए आत्मा को जब पिलेटो और अर्श्तु ने आत्मा का सामने प्रस्तूत नहीं है आप उसको नदेख सकते हो ना सुन सकते हो ना समझ सकते हो ना उस पर कोई experiment कर सकते हो बिल्कुल भी नहीं कर सकते आत्मा अंदर है हमारे अम आपस ऐसो को भार निकाल के तो नहीं डिखा सकती यह मेरी आत्म है कि इतनी π्योर है सकते हैं इसके बाद जब आत्मा को पर अर्ष्टू और पिलेटों ने आत्मा को इन्वैलिड बता दिया गया उसके बाद एक और नए दाशनी का है उन्होंने आत्मा से हट कर मन को रखा उन्होंने क्या कहा था कि जो हमारी मनों विज्ञान की विश्य वस्तू है वो मन है यानि कि मनों विज्ञान को पढ़ने के लिए समझने के लिए मन का अध्यान करना आवेशक है अगर आपने मन को समझ लिया कि मन में क्या चल रहा है मन की बाते क्या है या मन में आ समझ सकते हैं अब मन को जिनोंने रखा था उसमें आपके इंपोर्टेंट थे लोक, कान और ह्यूम और भी आदीज में मनोविज्ञानिक रहे हैं जिनोंने मन को विश्यवस्तू समझते हुए हमारा मनोविज्ञानिक की परिभाशा व्यक्तिगी थी ये आपका सत्रवी वा अट्रवी सताबदी के बीच में ये सारी डेफिनेशन रखी गई थी जिनको दर्शन शास्त्र कहा जाता है ठीक है जो इनोंने ये सारी डेफिनेशन रखी दी न मन के उपर इनको दर्शन शास्त्र कहा जाता है नोट कर लीजी ये सारी चीजे क्या हैं आपसे पूछी जाती है एकजाम में कौन दर्शन शास्त्र है कौन वहवारवादी है और कौन प्रियोग आत्मक है ये सारी चीजे ठीक है तो first हमारा आत्मा का विज्ञान बताया था जिसमें मनों विज्ञान को आत्मा की विश्यवस्तु समझते हुए उसकी definition दी थी वो invalid हो गई उसके बाद मन को रखा अठारवी और सब्धरवी शताबदी में जिसमें लॉक, कांट और हुम्स हमारे important psychologists थे और ये भी क्या थी? invalid हो गई, same चीज है, abstract है, आप मन को नहीं समझ सकते हैं, कोई प्रियोग नहीं कर सकते हैं अगर मैं कहूं कि आपको मन को दिखाईए, लाइए, उसका प्रियोग करते हैं, experiment करके देखते हैं कि वो कितना valid है, किसी बच्चे का मन निकाल के लिए ये तो आप वो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मन को आप देख नहीं सकते हैं, तच नहीं कर सकते हैं, वो आपके सामने concrete वे नहीं हैं concrete चीज़े क्या होती है मूर्त वस्वें क्या होती है जो आपके सामने available हो आपके पास ये मेरे पास marker है ये concrete object है मैं क्योंकि इसको देख रही हूँ इसके बारे मैं बता सकती हूँ अगर आप मेरे से पूछेंगे इसकी characteristics characteristics या features पूछेंगे तो मैं बता सकती हूँ इसकी shape कैसी है color कैसा है और ये लिखने के बाद कौन सा color दे रहा है blue, black, red वेगेरा तो ये चीज़े क्या है ये abstract नहीं है concrete है जिसको हम objects को समझते हुए रख सकते हैं अब आपको पता ना आत्मा आपकी concrete है ना मन आपका concrete है तो इस चीज़ को क्या है हम invalid बताते हुए definitions को invalid रखा है उसके बाद अब इनको एक ग्रूप में और invalid रखा है क्योंकि जो आत्मा और मन की definitions रखी गई है ना बहुत अर्थों में अलग-अलग है आत्मा को मैं बहुत चीज़ों में define कर सकती हूँ और मन को भी मैं बहुत चीज़ों में define कर सकती हूँ उसका हर जगा पर एक अलग मतलब है एक अलग विश्यवस्तु है एक अलग महत्व है तो इसलिए psychology में इसका कोई important महत्व नहीं पता चला है कि आत्मा क्या है और मन क्या है और इसपे क्यों अध्यन कर ला है इसलिए इसमें ये दो दोश पाए गए थे इसलिए इन definitions को क्या था invalid बता दिया गया 1879 में जो हमारे William Woods आये थे Germany के 1879 में एक दाशनिक और आये William Woods ये important है इसको अच्छे से समझेगा William Woods ने सबसे पहली मनोविज्ञान की विश्व विध्याले जो था मनोविज्ञान की प्रतम प्रियोग शाला का निर्मान किया था जिसका नाम था लिप्चिंग विश्व विध्याले जिसको आगे चल कर काल माक्स विश्व विध्याले के नाम से परिवर्तित कर दिया गया मतलब William Woods ने 1879 में प्रतम मनोविज्ञान की प्रियोग शाला रखी थी जिसको लिप्चिंग विश्व विध्याले उस समय कहा जाता था जब इसका निर्मान हुआ था लेकिन आगे चल के उसको काल माक्स यूनिवर्स्टी यानि की कॉलिज के नाम से जाना जाने लगा । यह तीन कोश्व इसके अंदर आपके कवर होते हैं 1879 में विल्यम वुट्स के द्वारा और नाम था लिप्जिंग विश्व विध्याले और जो अभी करेंट में उसका नाम चल रहा है वो है काल माक्स इन्होंने क्या कहा था इन्होंने आत्मा और जो मन था इनको इन्वैलिट बताने के बाद इनसे परे हटते हुए अपनी एक डेफिनेशन दी थी इन्होंने अपनी विचारधाराय रखी थी विल्यम वुट्स ने कि मनो विध्यान होता क्या है उसको हम कैसे अध्यान कर सकते हैं कैसे समझ सकते हैं तो इन्होंने क्या किया था मन और आत्मा से हट कर मानसिक किरिया यानि कि mental activities और conscience experiences जो होते हैं हमारे यानि कि conscience हमारा जो चेतन अनुबहूतिया होती है दो जीद चेतन अनुबहूति और जो हमारी mental ability होती है इस पर बल दिया था करें कि mental abilities में आपको भी पता है बच्चे क्या हैं अपनी मांसिक क्रियाओं का प्रियोग करते हैं आपको कोई भी चीज़ है आपको मान लिजे किसी का experiment करना है किसी का behavior जज़ करना है तो जिस तरह की वो हरकते करेगा और उसकी mental ability होगी जिससे वो experiences activities कर रहा है उसके तुरू आप जज़ करेंगे यह काता विल्लियम वोट्स ने अब इन्होंने चेतन अनुबूतियों को जब चेतन अनुबूतियां रखी थी तो चेतन अनुबूतियों के अंदर बहुत सारे points रखे थे keywords जिसमें भाव संवेदना और हमारा imagination यानि कि प्रतिमा कल्पना यह key points रखे थे भाव संवेदना प्रतिमा कल्पना इसमें क्या का आता कि जो हमारी चेतन अनुबूतियां होती हैं निकि conscience experiences होते हैं उसके अंदर बच्चा कुछ ना कुछ feel करता है कुछ ना कुछ sensations होती है उसकी कुछ ना कुछ imagination create करता है कुछ ना कुछ कल्पना होती है उसकी जिसके थुरू हम बच्चे का all over क्या है behavior जज़ करके बता सकते है कि मनो विज्ञान actual में है क्या अब इसके अंदर भी उन्होंने जो हमारी भाव और समवेदना है इन दो key points को important रखा था जिसके अंदर समवेदना को उन्होंने objective यानि कि वस्तु निश्ट था और भाव को subjective कहा था ठीक है विलियम मूट्स ने जो ये सारी आपकी definitions के अंदर keywords रखे थे भावना, समवेदना, प्रतीमा, कल्पना उसके अंदर भाव और समवेदना को भी दो parts में divide कर दिया था जिसमें समवेदना को वस्तु निश्ट और भाव को आपका आत्म निश्ट के उसमें रखा गया था अब आप समझते वे चलिए कि वस्तु निश्ट और आत्मा के उसमें कैसे रखा था इसमें भी जब William Woods के द्वारा ये definition दी गई थी तो इसमें भी कुछ दोश पाए गए थे दोश क्या पाए गए थे उसमें पहला दोश यही था कि जो हमारी चेतन अनुबूतियों के अंदर वस्तु निश्ट यानि की objective चीज़े रखी गई है उसका हम अध्यान नहीं कर सकते मैंने आपको पहले ही बताया abstract thinking तो हम उसका अध्यान नहीं कर सकते हैं दूसरा किसी भी रूप से आत्मा और मन को हटाके हमने चेतन अनुबूतियों के उपर इस पे जोड दिया था विल्यम बूट्स ने अब आप मैंको ये बताये जब आत्मा और मन abstract है उसके बारी में आप सुन नहीं सकते समझ नहीं सकते उसको देख नहीं सकते इसलिए उनको invalid रखा था तो विल्यम बूट्स के द्वारा चेतन अनुबूतियों को कैसे valid माना जा सकते है क्योंकि जो हमारे conscious mind के अंदर चीजे आती हैं भाव आते हैं और जो हमारी imagination आती है समवेद नहीं आती है वो क्या है? कुछ time के लिए ही होती है फॉर एक्जामपल मैं आपको समझा देती हूँ माननी जे कोई बच्चा है उसने कोई चीज देखी और उसको वो इतनी जादा पसंद आ रही कि वो बच्चा रोने लगा कि मुझे ये चीज चाहिए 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 और अपनी ममा से जित करने लगा कि नहीं मुझे यही चीज चाहिए मुझे इसके अलावा कुछ और नहीं चाहिए तो वहाँ पर उसके क्या व्यक्त हो रहे है वहाँ पर उसकी फीलिंग्स आ रही है उसकी भावनाए व्यक्त हो रही है वो पर्मने नहीं है वो टेंप्रेरी है क्या पता अभी बच्चे को ये वाली चीज पसंद है आगे मार्केट में जा रहा है उसको दूसरी डॉल या गुडिया या कोई भी खिलोना पसंद आ गया उससे जादा तो वहाँ पर क्या है उसकी फिलिंग्स आटोमेटिकली चेंज में चेंज हो गई, तो आप इसको भी जज़ नहीं कर साथ है क्योंकि फीनिंग्स और शंवेदनómo एंबैदन्ष मांइज माइंड की टाइम टू टायम अनुबूतियों के द्वारा दी गई डेफिनेशन जिसको भी इन्वालिड बता दिया अब इसके बाद हमारी लास्ट और फोर्थ जो डेफिनेशन है वो आती है जो इंपोर्टेंट है जिसमें वहवारवाद को रखा गया है जो कि हमारे जेवी वाट्सन जी के द्वारा दी गई डेफिनेशन है जेवी वाट्सन क्या है अमारे वहवारवादियें अब इन्होंने क्या डेफिनेशन दी थी आप इसको भी समझ लीजिये इन्होंने कहा था कि जो मनोविज्ञान है साइकलोजी है अगर उसका अध्यान करना है तो बच्चे का वहवार उब्जर्व करना पड़ेगा इसी लिए इनको वहवारवादी कहा गया था और ये आधूनिक परिभाशा जो दी गई थी वो आज भी वैलिड है यानि कि इसको आज भी सत्य माना जाता है और जितने भी हमारे इसके बाद के प्रियोग हुए हैं वो सारे इसी definition के थुरू चलते आए हैं तो अब इसमें क्या कहा गया था कि वहवारवादी इसी लिए बोला था जेबी वाटसन जी ने वहवारवाद पर इसी लिए बल दिया था क्योंकि उसमें हम बच्चे के वहवार को देख सकते हैं वो concrete है यानि कि हमारे सामने उपस्तित हैं चीजे हम बच्चे का वहवार देख सकते हैं समझ सकते हैं सुन सकते हैं फील कर सकते हैं छोटी मुटी चीज बच्चे को कोई चीज चाहिए तो वो रोता है बोलता है सुनता है वहना कोई न कोई expression उस पर create करता ही रहता है तो इसलिए क्या है आप इसलिए उसको observe करके उसका वहवार पढ़ सकते हैं जिसको मनुविज्ञान कहा गया है अगर बच्चे को अपनी ममा से दूच चाहिए या पानी चाहिए या किसी भी चीज की चाहिए छोटा बच्चा है शिशू है तो वो बोलेगा नहीं क्योंकि उसमें अभी तक भाषा विकास नहीं हुआ है तो भाषा विकास ना होते वे भी बच्चा अपनी मा को कैसे बताएगा कि मुझे दूच चाहिए मुझे पानी चाहिए उसके लिए क्या होगा बच्चा अपने कुछ एक्सप्रेशन एक्सप्रेस करेगा जिसे उसकी मा को यह एहसास होता है कि उसको दूच चाहिए पानी चाहिए कोई चीज चाहिए वो रोने लगता है हाथ पैर माणने लगता है इस तरह की किर्याओं से हम बच्चों को जच करते हैं जो हमारे वहवार के अंतरगत आता है हमेशा बड़े बच्चों में भी देखा होगा यह चीज़े ऐसी होते हैं कि यह नहीं कि छोटे बच्चे ही एक्सप्रेस करें फीलिंग्स और यह तो तो सभी चीज़ों में एक बार जब जनम लेने के बाद यह सारी चीज़े आ जाती है तो वो हमारे मरण याने की मिर्टियापन तक चलती रहती है क्लास्वों में भी ऐसा होता का माली जी आपके बड़े पर आपको किसी ने कोई सप्राइज नहीं दिया कोई चीज़ आपको किसी ने विश नहीं किया तो आप बात उदास हो जाते है आपके जो facial expression होते हैं वो automatically change हो जाते हैं आप sad हो जाते हैं या किसी चीज़ में आप बहुत angry हैं तो घुसा नजर आता है आपके eyebrows और आखों से पता चलता है कि आप घुसा है तो इन सारी चीज़ों से क्या है सामने वारे को अपनी बात कहनी की ज़रत नहीं पड़ती वो क्या है आपके expression और वहवार को देखके पता लगा लेता है कि आप क्या चीज़ कहना चाहरे हैं अब आप किसी को बताएंगे तो नहीं ना कि मैं आपसे घुसा हूँ कैसे अगर आप उसकी किसी बात से नाराज है तो ओवेसी बात है आप थोड़ा बात करना कम कर देंगे आप पर expression थोड़ा change हो जाएंगे आखों में reddishness आजाएगी तो उससे क्या है पता चलेगा कि वहवार के द्वारा हम अध्यान कर सकते हैं इस definition को जेबी वाटसन जी के द्वारा जो दी गई थी वो इसी लिए valid रखा गया क्योंकि वहवार को हम प्रियोग भी कर सकते हैं उसके बारे में सुन सकते हैं समझ सकते हैं और किसी भी चीज में उसको ढाल सकते हैं ढाल कैसे सकते हैं इस पर भी एक पॉइंट है देखिए मैंने आपको अभी थोड़ी दर पहले एक एक एक्जामपल दिया था कि अगर बच्चा मार्केट में हैं उसको कोई चीज पसंद आ जाती है और वो थोड़ी दूरी पर चला उस दूसरी चीज के लिए रो रहा है कि ममा मुझे यही चाहिए लेकिन थोड़ी दूर आगे चला उसको उससे ज़्यादा अच्छी चीज कोई पसंद आ गई तो वहाँ पर क्या है उसकी feelings change हो जाती है वहाँ पर वो जो sadness वाली situation में था वो happiness में change हो जाती है तो कई पर ही क्या होता है हम खुद भी उन expressions को उन feelings को उनके वहवार को artificial behavior के तूरू change कर सकते है कैसे कर सकते है माली जी बच्चों को आपने बोला कि आपको table learn करके आनी है two key तो बच्चे क्या करेंगे two key table learn करेंगे कुछ बच्चों को थोड़ा time लगता है जो जैसे slow learners होते है तो थोड़ा time लेते है learn करने के लिए लेकिन आप चाहते हैं कि आपकी class में जितने भी students हैं क्या हो slow हो, medium हो या high में हो तो वो सारी क्या है learn करकर है उनको कैसे motivate किया जाए या उनका behavior उस तरह की two words कैसे attract किया जाए तो आप क्या करेंगे class में बच्चों को बोल देंगे कि जो कल मुझे two key table अच्छे से सुनाएगा मैं उसको एक chocolate लाके दूँगी तो उसमें क्या है आपने artificial जो चीजे हैं पर create कर दी है कि बच्चों अगर कोई मुझे two key table सुनाएगा तो मैं उसको चॉकलेट या टॉफी या कोई भी अच्छी चीज लाके दूँगी तो बच्चे महाँ पर automatically ऐसा behave करेंगे कि उनको वो चॉकलेट और मतलब उसको जो motivation उसके लिए जो artificial चीजे रखी गई है उसको observe, goals को लेने के लिए वो इस तरह का व्यवार करेंगे कि वो two key table learn कर कर आएंगे और आपको सुना देंगे ऐसे ही आपने घर में भी देखा होगा कि जैसे घर में guest आते हैं तो बच्चे काफी परिशान करते हैं बीच में से निकलना, जाना, आना इस तरह की चीजे करते हैं तो उसमें क्या होता है mom या वो कहते हैं आप चुप बैठाओगे तो मैं शाम को आपको market लेके जाओंगी घुमाने लेके जाओंगी या कोई toy दिलाओंगी तो ये सारी क्या हैं हम behavior बच्चों का change करने के लिए artificial चीजे add कर देते हैं उसके अंदर जिससे बच्चे अपना वहवार थोड़ा change कर लेते हैं ये थोड़ी बात की बात है मैंने आपको अभी इसलिए बता दिया तो एक चीज पॉइंट नोट कर लेजिए psychologist में जो हमारे behaviorism के psychologist है वो कौन है? J.B. Watson यानि कि वैवार वादी इनी को बोला गया है ठीक है? इसमें I hope आपको पूरा अर्थ समझ रहे आगया होगा psychology के लिए किस-किस ने अपनी क्या-क्या definition दी है मैंने आपको प्रॉपर अच्छे से दरीके से समझा दिया है इसमें आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि मनोविज्ञान क्या है, psychology होता क्या है, उसका अर्थ क्या है और तीन definitions मैंने आपको बता दिये हैं उस पे जो हमारी पहली आत्मा, मन, फिर उसके बाद हमारी चेतन, अनुपूती और उसके बाद जो लास में हमारी जे भी वाट्सन जी की थी वेवारवार वो सबसे important है और आज भी आदूनी क्यूग में वही definition चल रही है अब इसके बाद मनोविज्ञान का अर्थ समझने के बाद शिक्षा का अर्थ क्या है इसको समझना जरूरी है शिक्षा का अर्थ शिक्षा का अर्थ क्या है, देखे, education एजूकेशन एक ऐसा point है, कैसी विवस्था है, कैसी चीज है कि वो हमारे पुराने जमाने, यानि कि प्राचीन काल से अब तक चली आ रही है पहले क्या होता था, आपने गुरुकुल देखे होंगे गुरुकुल में जैसे आप colleges हैं, schools हैं और ये सारी universities खुल गई हैं बड़ी-बड़ी पहले गुरुकुल हुआ करते थे गामों में महा पर शिक्षार्थी जो था, यानि कि बच्चा जो था अपने गुरु के घर पर ही आश्रम में रहते थे, एक सा थी और वहाँ पर फीस नहीं ली जाती थी वहाँ पर गुरु के द्वारा जो शिक्षा प्रदान की जाती थी शिक्षार्थियों को, वहाँ पर फीस नहीं ली जाती थी वहाँ पर उसके बदले में जो शिक्षार्थी होते थे, बच्चे होते थे वो क्या करते थे, गुरुकुल का काम कर देते थे और जो उनके गुरु कोई भी उस चीज उनको बोलते थे, वो कार्य उनका समाप्त कर देते थे तो इसलिए जो पुराने जमाने से जैसे गुरु कूल था, फिर दीते दीते स्कूल आ गए और आपने मदस्य वेगरा सुने ओंगे, यह चीज़े आ गई, आज कल यूनिवरस्टी हो गई, स्कूल हो गई, तो शिक्षा का जो स्वरूप है, वो चेंज होता गया है, लेकिन शिक्षा का अर्थ चेंज नहीं हुआ है, कि शिक्षा क्या है, एजूकेशन क्या है? education यानि कि शिक्षा एक ऐसी प्रिक्रिया है जो दो लोगों के बीच यानि कि student plus teacher इन दोनों के बीच की गई ऐसी प्रिक्रिया है जिसमें एक ज्यानी होता है और एक अज्ञानी होता है ठीक है शिक्षा एक ऐसी प्रिक्रिया है जिसके अंतरगत एक ज्ञानी और एक अज्ञानी के द्वारा जो एक व्यवेस्टित प्रिक्रिया की जाती है ज्ञान के बदलाव के लिए यानि के विचारों के आदान प्रदाने के लिए वो हमारी शिक् लुकुल में आपने गुरू के घर रह सकते थे और वहाँ पे कोई भी उनका काम करके उसका चुकान कर सकते थे उनका मतलब कोई भी आपने को गुरू बोलते हैं कि बैलों को चराना हैं गायों को चराने ले जाना है या फिर आपके घरों की छोटे-मोटे काम करने हैं बजार जाना है इस तरह की चीजें छोटी मोटी चीजें क्या थे टीचर्स करवा लेते थे स्टूडेंस के से जिससे उनको फीस भी नहीं देनी पड़ती थी और वो उनकी घर पे विश्राम भी करते थे महीं पर रहते थे जब तक बच्चे की नॉलेज यानि कि यह जो एजूकेशन लेता है और अपने जो भी उसको पढ़ना है वो शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंसीट्यूट्स और कॉलीजिस वेगरा में जाता है लेकि नुँन पर टीचर के बीच की जो यह प्रक्रिया है वो सेम है आज भी आज भी स्टूडेंट और टीचर के बीच ही शिक्षा क का स्वरूप है मतलब शिक्षा दी जाती है ऐसा नहीं है कि टीचर पिलस टीचर अपने मतलब टीचर टीचर कनवर्सेशन कर रहे हैं तो वहाँ पर एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं एजुकेशन बहुत टाइप की होती है जरूरी नहीं आप डेरेक्वे में कोई प्राप करता ही रहता है जरूरी नहीं कि वो स्कूल कॉलेजिस के माध्यम से ही कोई शिक्षा प्राप करे बच्चे का जो पहला स्कूल बताया गया है वो उसका घर बताया गया है अब बच्चे का पहला स्कूल घर क्यों बताया गया है चोटे से बच्चे का जब जनम होता वो अपने आसपास की चीजों को देखना शुरू करता है अपने आसपास के लोगों को देखना शुरू करता है उनको अब्जर्व करना शुरू करता है तो उसके अंदर क्या है वो सबसे पहले अपनी मां को देखता है पिता को देखता है दादा नानी पापा चाचा मामी घर के जो भी सदस्य हैं उनको देखता है और उनी के द्वारा अनुकरण के माध्यम से यानि कि observation skill के द्वारा वो चीजे क्या है observe करता है और सीखता है तो उसकी वो भी तो शिक्षा ही है वो भी तो शिक्षा प्राप कर रहा है basically वो direct way में शिक्षा नहीं कर रहा है वो school colleges का tag लगा की कोई शिक्षा प्राप नहीं कर रहा है लेकिन जो बच्चे का पहला मतलब शिक्षा का माध्यम होता है school होता है घर से द्वारा ही बच्चे को पहली शिक्षा प्रदान की जाती है स्कूल में जब बच्चे को डाला जाता है जो उसका प्राइमरी स्कूल होता है आपने देखा होगा कि जो हमारा प्राइमरी सेशन्स के स्कूल होते हैं उसके अंदर जो टीचर होती है वो मदर टीचर होती है मदर टीचर से हमारा क्या मतलब है mother teacher से हमारा मतलब है कि जो हमारी शिक्षिका होती है वो हमें as a mother treat करती है क्योंकि जब हम घर पे रहते हैं तो वहाँ पर भी जो हमारे आसपास जो सदस्य रहते हैं जो जिनके द्वारा हम कोई भी education प्राप्त कर रहे हैं अनुकरण के माध्यम से इन डारेक वे में जो education प्राप्त कर रहे हैं वो हमारे घर के माध्यम से पहले होती है उसके बाद जब second step में बच्चा स्कूल में जाने लगता है primary classes में तो उसको एक teacher दी जाती है जो आपके first, two, fifth class तक same होती है आपने रेखा होगा 8, 6, 7, 10, 11, 12 में आपके teachers change होते रहते हैं क्योंकि उस time में आपके mental ability इतनी developed हो जाती है कि आपके लिए teachers important नहीं होते आपको उनके towards attraction या फिर उनके लिए friend कोना इतना important नहीं होता आपको education important होती है मापे कि आपको कोई भी teacher आए पढ़ाए, अच्छे से समझाए आपको समझ आ रहा है आप grant कर रहे हैं आप जिस purpose के लिए वहाँ पर आए हैं जो आपके objectives हैं जो goals आपके set हैं उनको receive कर रहे हैं तो मतलब आपकी education properly हो गई लेकिं first to fifth class में ऐसा नहीं होता है वहाँ पर क्या होती है एक ही teacher आपकी जो पहली class से बच्चे के साथ होती है वहीं आपकी दूसरी class में पास होने के साथ तीसरी class, चौथी class, पांचवी class में आपके साथ ही जाती है यह नहीं कि आज मेरी पास हो के second class में चली गई तो मेरी पूनम मैं teacher हो गई क्यों नहीं होती है क्योंकि बच्चा जितना comfortable आशा मैं के साथ है उतना comfortable पूनम मैं के साथ नहीं होगा इसलिए उसको mother teacher कहा जाता है क्योंकि mother teacher के साथ बच्चा अपनी emotions, feeling, भाव के साथ ऐसे जुड़ जाता है जैसे वो घर पे अपनी माह के साथ जुड़ा हुआ होता है इसलिए वही teacher उसकी first से fifth तक जाती है क्योंकि वो psychology यानि कि मनोविज्ञान के द्वारा उसके behavior को सबसे अच्छे तरीके से जान सकती है अगर मैं पहली class में किसी बच्चे को बढ़ा रही हूँ और मैंने अपनी शिक्षा के दौरान जो बच्चे को education दी है उसको समझाया है उसके दौरान बच्चे का behavior जज़ किया और ये पता लगाया कि बच्चा slow learner है medium है या बहुत extra achievers है या फिर उसके अंदर extra क्रेटिविटीज है कुछ qualities extra है तो ये चीज़े मुझे पता है अगर बच्चा second class में पास होनी के बाद जाता है तो दूसरी teacher को जो उसके साथ आएगी उनको भी दुबारा से उस पर मेहनत करनी बड़ेगी तो वो साल भी waste हो जाएगा तो इसलिए बच्चा तब इतना सक्षम नहीं होता है खुद की खुद अपनी achievements या अपनी creativity बता सके इस primary level में बच्चे जो हमारी teacher होती है mother teacher उसी को ही ये पता लगाना पड़ता है psychology के माध्यम से मनोविज्ञान के द्वारा कि बच्चे में क्या-क्या अच्छी चीज़े हैं क्या बुरी चीज़े हैं किनको आगे support करना है ताकि वो अच्छा उसके लिए future में beneficial हो और क्या चीज़े उसको neglect करवानी है ताकि उसके future के लिए भी वो फायदे मन दो तो इसलिए mother teacher उसके साथ first to fifth रहती है ताकि उसको अच्छे से जो उसके लिए case study की गई है उसके लिए वो प्रॉपर डंग से पाँचवी तक चल सके और उसके बाद six-seven में बच्चे की जो मांसिक क्रिया है mentally ability है वो इतनी develop हो जाती है कि बच्चा अपने जो interest है जो जिस भी तरह के चीज़ें वो करना चाहता है जो creativity उसमें है वो बच्चा अपने द्वारा खुद बता सकता है कि माम मुझे ये चीज नहीं करने किसी को cricket पसेंद है आप उसको volleyball खिलाएंगे तो वो बता देगा ना कि माम मुझे volleyball नहीं खेलना मुझे cricket खेलना है क्योंकि मुझे उसमें ज्यादा interest है तो इसलिए जो हमारी पहली शिक्षा प्राप्त होती है वो घर से होती है और शिक्षा का जो माध्यम है जो education है हमारी वो मनुविज्ञान से बहुत रूप से जुड़ी हुए अगर आप बच्चे को समझ ही नहीं पा रहे हैं तो बच्चे को किस प्रकार की शिक्षा देंगे शिक्षा दें ही नहीं सकते आप उसके education जो प्रॉपर है जो हमारी प्राइमरी एजूकेशन है वो बच्चे की नीव होती है अगर बच्चे की एजूकेशन की नीव ही सही नहीं रखी गई तो इमारत क्या बनेगी इमारत तो ढह जाएगी बाद में चलके क्योंकि नीव ही नहीं रखी गई तो इसलिए बच्चे के जो प्राइमरी एजूकेशन होती है उस जो हमारी social life है उसके अंदर अपना समायोजन कर सके adjustment कर सके मतलब बच्चे को इस तरह से ढाला जा सकता है teacher के माध्यम से जो education है education provide करा के कि वो अपना website तो चुने ही चुने website के साथ साथ वो अपना समाज में समायोजन कर सके समायोजन से हमारा मतलब है कि social life उसकी ऐसी हो कि वो adjust कर के चले ये नहीं कि मुझे ये चीज़ पसेले तो मुझे ये ही करनी है आपकी जो social life है वो उस चीज़ को क्या पता valid नहीं मानती हो अब जैसे आपको पता है जो decent बच्चे होते हैं या जिनको हमारा समाज accept करता है प्रॉपरली वो कैसे बच्चे होते हैं वो ऐसे बच्चे होते हैं जो प्रॉपर पढ़ाई में अच्छे होते हैं school colleges में जिनका academic records अच्छा होता है जो बोल चाल के माध्यम से अच्छे होते हैं जो किसी के साथ बहुत अच्छे से help करते हैं उनका behavior अच्छा होता है और आगे चलके अपना कोई भी website चुनते हैं अपने interest के according तो उसमें भी वो अच्छा करते हैं वो उन बच्चों को accept नहीं किया जाता समाज में जिन्होंने अपनी जो primary education है वो प्रासमाब करने के बाद जो अपनी higher education है elementary education है secondary education है वो भी proper ढंग से नहीं किये होती है उसमें fail हो जाते हैं या फिर वो अपना कोई website नहीं चुनते थोड़े गलत रास्तों पर निकल जाते हैं कोई गलत हरकते जो उसमें चीजे हैं वो लेने लगते हैं गेन करने लगते हैं कोई BD cigarette कुटका तमाकू ये सारी चीजे खाने लगते हैं या किसी से कोई misbehave करते हैं उनका बोलचाल का धंग अच्छा नहीं होता तो ये सारी चीजे क्या हैं हम मनोविज्ञान के माध्यम से ही शिक्षा के द्वारा समझाते हैं बच्चों को जो हमारी शिक्षा है वो यही है कि स्टूडेंट और टीचर के बीच एक ऐसी सूव विवस्तित किरियाए रखी जाती हैं जिसके माध्यम से बच्चे को उसका समाज के सासाथ उसका वेफसाइट चुनने में हेल्फुल हो और उसके समाज उजन करने के लिए उसके लिए यूस्फुल हो ठीक है अब इसके अंदर ही मैं आपको कुछ चीज बता दे दी हूँ जो हमारी पहले की एजुकेशन थी जो हमारी टीचर और स्टूडेंट की एजुकेशन थी यानि कि जो मैंने आपको बताया कि गुरुकूल में और मदस्तों में जब टीचिंग हुआ करती थी महाँ पर क्या थी महाँ पर टीचर सेंटर प्लस नौलिज सेंटर एजुकेशन थी ये पॉइंट इंपोर्टेंट्स है क्योंकि एग्जाम्स के अंदर आपसे पूछा जाता है कि अभी की जो एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर है टीचर सेंटर है या नौलिज सेंटर है जो पहले की एजुकेशन थी यानि कि प्राचीन काल में जो शिक्षा दी जाती थी वो हमारी क्या थी टीचर प्लस नौलिज सेंटर इसके अंदर क्या होता था इसके अंदर शिक्षकों को गुरू को केवल इतना ही करना होता था कि उन्हें जिस प्रकार का ज्ञान बच्चे को देना है वो दे देते थे उससे बच्चे के बारे में कोई उनको इंटरस्ट नहीं होता था, कोई उनको जानने की जिग्यासा नहीं रहती थी कि आकर बच्चा क्या चाता है, बच्चे क्या क्या इंटरस्ट है, बच्चा उस ग्यान को प्राप करना भी चाता है कि नहीं करना चाता, तो इस तरह की तोगा यानि की ज्ञान प्रदान करा दिया जाएगा उसके अंदर बचे की इंट्रस्ट वैल्यूज नॉलेज और इस तरह की चीज़ें क्या थी नहीं रखी जाएंगी ओके अब इसी के बाद क्या है क्रो एंड क्रो जो हमारे एक साइकोलोजिस्त थे क्रो एंड क्रो इनके माध्यम से एक डेफिनेशन दी गई थी जो इंपोर्टेंट है एक्जाम में कई बार यह डेफिनेशन आ जाती है और आपसे पूछा जाता है कि यह डेफिनेशन किस ने दी है मैं आपको वो definition बता देती हूँ शिक्षा व्यक्ति करण वा समाजी करण की वह प्रक्रिया है जो व्यक्ति के व्यक्तित्व उन्नती तथा समाज उप्योगिता को बढ़ावा देती है इसमें दो key points आए हैं जो important है पहला व्यक्तित्व उन्नती यानि कि अगर वो ऐसी education प्राप कर रहा है जो उसकी आगे चलके future में उसके लिए useful है तो उससे वो अपना व्यक्तित वो न्नती कर सकता है कैसे उसको अच्छी job मिल सकती है वो अपना ज्यान बढ़ा सकता है knowledge increase कर सकता है अगर अच्छी job मिलेगी तो वो life में settle हो जाएगा अच्छा घर होगा अच्छी wife होगी और जो आगे की life होगी वो बहुत अच्छी होगी तो इसलिए क्या है पहली चीज हमें रखी गई है कि व्यक्ति का व्यक्तवित उन्नती होना कंपलसरी है और समाजी करन यानि कि समाज के अंदर जहां पे आप रह रहे हो उसी के द्वारा आपको ऐसी शिक्षा प्राप्त करनी है जिसमें वहां पे आपको अच्छेस करने में यूस्फुल हो अब आपको ऐसी शिक्षा प्राप नहीं करनी कि आपने 10 कर ली 12 कर ली कॉलेज कर लिया फिर क्या था ड्रग माफिया बन गए आपको समाज में कौन अपनाएगा कोई भी नहीं अपनाएगा क्योंकि आपने अपनी जो आज तक की जो स्टडीज है उसका में सियूस कर दिया ड्रग माफिया बन के आपने क्या क्या समाज को हामफुल चीज़े नहीं पसंद उनको ऐसी चीज़े पसंद है जो आपको इस शोशल लाइफ में हेल्प करें जो आपको एक दूसरे के साथ जोड के रखे या आपको समझने के लिए आप किसी के लिए सहायक बने इस तरह की चीज़े तो क्रों के अनुसार जो डेफिनिशन दी गई थी वह व्यक्तित्व उन्नती वह समाजी करन की एक ऐसी प्रक्रिया बताई गई थी जो समाजी उपियोगिता को बढ़ावा दे सके एक और चीज़ शिक्षा जो शिक्षा है एजुकेशन है वो केवल एक माध्यम है वो एक ऐसा माध्यम है बच्चों के लिए कैसा अनुकूल वातावरन तयार करने का जिसके अंदर वो व्यक्तित्व करन और स समाजी करन की प्रक्रिया यान की प्रोसेस को पूर्ण कर सके शिक्षा के माध्यम से आप ग्यान प्राप्त कर रहे हैं लेकिन ग्यान जो आपको प्राप्त करना है वो तो टीचर सुडेंट के बीच की प्रक्रिया के माध्यम से ही करना है ना लेकिन शिक्षा आपको एक अन चाहिए शौप पे खरीदिये और आप उनको घर पे पढ़कर भी क्या है शिक्षा एजुकेशन पर आप कर सकते हो कर सकते हो ना लेकिन उसको वैलेट क्यों नहीं बताया क्योंकि घर के अंदर हमें एक अनुकूल ऐसा वातावरण नहीं मिलता है एक ऐसा टाग नहीं मिलता है जिसको आगे चलके फ्यूचर में आप बता सके आपको 10th करने आप घर पे बैटके बुक्स पढ़लो आपको ज्यान तो प्राप्त हो जाएगा लेकिन आपको क्या है academic record के according आपको वो टैग नहीं मिलेगा कि आप 10th पास हो 12th पास हो जब आप कलको इंटर्वियूस के लिए जाओगे तुम्हार पे क्या डिग्रिया मानते हैं जो आपने किसी कॉलेज स्कूल के तुरू की हो जो एक ऐसे अनुकूल वातावरन के तुरू आपको प्रोवाइट कराई गई हो जिसके academic records हो जिसका कुछ माननेता प्राप्त हो आपको वर्णा अगर knowledge ही लेनी है तो आप अब कंप्यूटर्स और घर पे अपने भाई बहनों बड़ों से भी knowledge गेंड कर सकते हैं लेकिन वह सारी knowledge जो हमारी है वह सारी indirect way में आती है वह सारी किस में आती है indirect way में उससे आप कोई चीज सीख तो सकते हैं जैसे हम घर में और families के towards रहकर कोई ना कोई daily कोई ना कोई नई चीज सीखते हैं आज ममी ने आपको कोई चीज नहीं बताई तो वह आपने सीख ली आपकी knowledge में के increment हो गया आपकी mind liability stable हो गई लेकिन जो क्या है अगर उसको academic records के according देखा जाए तो वो indirect way में है direct way में नहीं है तो इसी लिए जो शिक्षा है वो हमें एक ऐसा अनुकूल वातावरंट तयार करवाती है जिससे बच्चे का सर्वागिन विकास important point है सर्वागिन विकास सर्वागिन विकास क्या होता है सर्वागिन विकास means all over development all over development शिक्षा के माध्यम से जो हमें एक अनुकूल वातावरंट तयार करवाया जाता है उसका कहने का मतलब ये है उसको समझने का मतलब ये है कि बच्चे का सर्वागिन विकास करना है यानि कि all over development करना है केवल मांसिक हमें जो mentally उसको develop नहीं करना है उसको physically, mentally, socially या moral उसके values develop करने है यानि कि बच्चे को इतना stable कर देना है कि उसकी जो सारी abilities होती है जो उसके सर्वागिन विकास के अंदर all over development के अंदर आता है physical development, emotions development, mental abilities और आपकी जो social abilities होती है, moral values होती है बच्चे के अंदर वो सारी चीज़े develop करनी है जिससे वो समाज में अपना समाज उप्योगिता के द्वारा समाजी करन कर सके आपने कई बार देखा होगा, बच्चों, कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी height बढ़ जाती है, उमर बढ़ जाती है लेकिन उनकी mental ability इतनी strong नहीं होती, उनकी उमर तो होती है 10 साल, लेकिन उनकी mental ability इतनी strong नहीं होती कि वो 5 वी class की कक्षा के question को समझ सके, बातों को समझ सके, तथ्यों को समझ सके तो क्या, बच्चे का physical development तो हो गया, age भी उसकी बढ़ गई, height भी बढ़ गई, लेकिन उसकी mental development नहीं हुआ, यनकी एक development अपने अचीव कर लिया उसका second development तो हुआ ही नहीं, तो इसलिए शिक्षा है, ऐसे provide करानी चाहिए, ताकि बच्चे के all over development की जा सके बच्चे की जैसे-जैसे height बढ़ रही है, जैसे-जैसे उमर बढ़ रही है, उसकी according, उसकी mental ability भी इतनी strong होनी चाहिए कि वो अपनी उमर के साथ साथ, उमर के अनुसार चीजों को समझ सके, बता सके, तत्यों को अचीव कर सके और उसको आगे अपने समाज में रहते हुए, अपने जीवन के लिए, वेफसाय के लिए उपयोगी बना सके और इसी के साथ साथ उसमें moral values भी develop होनी चाहिए, बैसा नहीं है स्कूल में बच्चे को भेज दिया, कि उसने पढ़ाई कर ली, ग्रैजुएशन कर ली, एमे कर ली, उसने अच्छी नौकरी ले ली लेकिन उसके अंदर moral development values जो moral values है, moral development नहीं आया, moral development रहते हुए, जब नहतिकता दिखाते हैं तो उसके अंदर आपके चीज़ें ऐसी भी आने चाहिए, आपके मानसिक ability इतनी develop होनी चाहिए, कि अगर आप दो लोगों के साथ कोई कार्य कर रहे हैं, तो ये नहीं अपना अपना फटाफट किया, खतम किया, समाप किया, मेरा काम तो हो गया, बात खतम, नहीं, वहाँ प आपकी society में कोई function organize हो रहा है, और 10 लोग आपके लिए कोई माली जे दिवाली festival है, 10 लोग काम कर रहे हैं, कोई लडियां लगा रहा है, कोई stickers लगा रहा है, कोई रंगोली बना रहा है, और आप आए अपने काम से फटा-फटा अपना जाके room में चले गए, तो वो moral values नहीं कि वहाँ पे आप अपनी moral values दिखा सके, कि आप उनकी help करे, आप बड़ों की respect करे, women's की respect करे, उनके rights को समझे, इन ये सारी चीज़े क्या है, education के अंदर आती है, जो हमारे सर्वागिन विकास के अंदर रखी गई है, कि बच्चे को शिक्षा तो देनी है, लेकिन ऐसी शिक बच्चे का mental development कर दो, ये चीज़ नहीं रखनी, कि बच्चे को बस ग्यान प्राप्त करा दो, बाकी बात खत्व, हमें नहीं पता, बच्चे का physical development हो रहा है नहीं हो रहा, बच्चा physical रूप से कमजोर है नहीं कर रहा, अगर बच्चे का physical development ही नहीं हुआ, या बाकी चीज़ रही हूं तो मेरे दिमाग के ऊपर से जाहेगी क्योंकि मैं अभी physically इतनी fit नहीं हो कि मैं उस चीज को achieve कर सकूँ सुन सकूँ समझ सकूँ तो वो क्या है mental development करना नहीं है आपको physically बच्चों पर ध्यान रहना है कि वो इतने stable है कि वो उस चीज को समझ पाएंगे सुन पाएंगे और उसको गेन कर पाएंगे और लाइफ में क्या है आगे चलते उसको अच्छे से रख पाएंगे जिससे अपना समाजी गरन करते हुए अपना व्यपसाइट चुन सगे और समा मनो विज्ञान के अंदर दो चीजे समझ ली थी है कि मनो विज्ञान क्या होता है उसकी definition क्या है किस-किस विचार को ने अपने तथे रखे थे और उसके बाद शिक्षा क्या होता है शिक्षा के बारे में हमने समझ लिया अब इसके बाद शिक्षा तथा शिक्षा मनो मतलब psychology है मनो विग्यान है आपने समझ लिया कि वो होता क्या है किसलिए उसको यूज किया जाता है अब यह भी तो समझना जरूरी है ना कि शिक्षा में कैसी यूज किया जाता है उसका education psychology child development तभी तो कहा जाएगा जब हम उसका use मनोविज्ञान को अपनी education में relate करेंगे उसको समझेंगे कि उसका महत वो शिक्षा के अंदर क्या है तो शिक्षा और शिक्षा मनोविज्ञान का आपस में relation क्या है इन दोनों को आपस म में इसका सम्मंद क्या है कि इस बात को समझना है देखे शिक्षा मैंने आपको थोड़ी तेरे पहले बताया कि शिक्षा एक ऐसा अनुकूल वातावरण तयार करता है जिसके अंदर बच्चों का all over development किया जाता है ओल ओवर development किया जाता है ठीक है और शिक्षा मनुविज्ञान एक ऐसा माध्यम है जो उस प्रोसेस को उस प्रक्रिया को सक्षम बनाने के लिए वो रास्ते वो तरकीबे वो तथ्यक होशता है जिससे जो टीचेंग प्रोसेस हो रहा है जो एजूकेशन की प्रक्रिया चल र है उसको संपूण रूप से किया जा सके तो इसी में हमारी definition है कि शिक्षा का उद्येशन व्यक्तित्व का समवगिण विकास करना वा शिक्षा मनोविज्ञान द्वारा मनोविज्ञान ज्यानी की साइकोलोजिक कुछ नियम तथ्यों वपरीणाम परीणामों का प्रियोग करना है जिससे जो शिक्षा की प्रिकरिया हो रही है जो शिक्षा का ये प्रोसेस चल रहा है जो एजुकेशन बच्चों को प्रोवाइड कराई जा रही है टीचर और स्टूडेंट जो दो जो हमारे अबजेक्स हैं उसके बीच में जो वो प्रोसेस कंटिन्यू हो रहा है उसके अंदर इन दो तत्यों को रखा गया है कि शिक्षा की माध्यम से तो हमें बच्चे का ओल ओवर डेफलेप्मेंट करना है सर्वगिन विकास करना है लेकिन कैसे करना है उसके लिए कोई रास्ता कोई स्कोप तो होना चाहिए उसको हेल्फफुल बनाने के लिए उसको साइकलोजी इंपोर्टेंड है जिसके अंदर कुछ ऐसे इनियम कुछ तथे कुछ परिनाव रखे जाते हैं जिससे शिक्षा की प्रक्रिया को पॉजिटिविटी देकर एक उपयोगी माध्यम बनाया जाता है इसके बाद जीवन के प्रतेख छेत्र के अंदर जो हमारा ला इस तहिने बाकी चीजे हैं जीवन की जो प्रक्रिया चल रही है उसके अंदर सही रूप में समाई ओजन करना और विकास करना और अपने आपको ढालना परिवर्तन करना उसी को शिक्षा मनोविज्ञान कहा जाता है कि शिक्षा तो हमने प्राप्त कर ली है कि हमें इस इसका ज्यान हो गया लेकिन उसको कहां उपयोग करना है वह भी तो आपको सीखना है अगर आपने 10th की education प्राप्ट कर ली है तो आपको पता होना चाहिए आपको 10th की education जो आपकी useful होगी वो कहां होगी तो उसके लिए वो जो कहां क्यूं कब के रास्ते है वो खोलने का काम आपका शिक्षा मनोविज्ञान करता है आपको ऐसे नियम और तथ्य और सनप्रत्य देता है जिससे आप अपनी प्राप्ट की गई शिक्षा को महा पर useful बन सके जो हमारा जीवन प्रिक्रिया है उसके अंदर हम समायोजन कर सके अपना website चुन सके अपना interest डवलप कर सके दूसरों को ग्यान दे सके यह नहीं कि बातू नहीं ग्यान दे सके उनको एक प्रॉपर मार्ग दशन या इस तरह की guidance प्रोवाइड कराई जाए ताकि वो भी उ यानकी मनोविज्ञान को शिक्षा का महत्व समझते हुए अपनी जीवन प्रिक्रिया यानकी वेवसाय और समाजी करन का जो स्वरूप है जो प्रिक्रिया चल रही है उसको अच्छे से अचीव कर सके अब सीखने और सिखाने के जो प्रिक्रिया हो रही है वो किस के बीच ह जो प्रिक्रिया हो रही है उसके लिए शिक्षा और शिक्षा मनोविज्ञान का महत्व है और यह चीज यानि कि शिक्षा प्रिक्रिया के अंदर कुछ ऐसे गोल्स और कुछ ऐसे एम सेट किये जाते हैं जिनको अचीव करने के लिए ही शिक्षा की प्रिक्रिया का प्रोसान क किया जाता है और लेकिन इसको प्राप्त करने के लिए जो हमने जो गोल्स और जो अब्जेक्टिव सेट किये हैं पहले से उसको अचीव करने के लिए हमारे लिए जो सायक है पूंड रूप से वो शिक्षा मनोविज्ञान है हमने बच्चे को टेंथ की एड्यूकेशन किये गए होंगे कि बच्चे को मैस पढ़ाने का क्या उद्देश्य है अगर बच्चे को एक्जाम्स जब बच्चे का लिया जाता है यानि कि मुल्यांकन किया जाता है वो क्यों किया जाता है कि टीचर के माध्यम से यह चीज़ चेक की जाती है कि जितना मैंने बच्चे को पढ़ाया है, जितना मैंने बच्चे को समझाया है, जो goals मैंने objectives और जो goals achieve करने के लिए set किये गए हैं, वो पूर्ण हो भी रहे हैं या नहीं, मैंने बच्चे को science पढ़ा दी, maths पढ़ा दिया, या मार लीजे कोई 2 की table पढ़ा दी, बच्चे को मैंने class के अंदर 2 की table पढ़ा दी, 2 into 1 is equal to 2, 2 into 2 is equal to 4, ऐसे करके मैंने बच्चे को पूरी table समझा दी, अगर मैं बच्चे का, मुझे इसके लिए मैंने goals पहले सी set करे थे, कि बच्चे को 2 की table के माध्यम से ये पता चल जाएगा, कि multiplication करके हम कैसे tables को लिख सकते हैं, या 2 की tables कैसे होती हैं, उनमें जोड हो रहा है, गणा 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 जमा क्या हो रही है चीज़े, गणा जमा घटा, तो इसके माध्यम से क्या है, बच्चे को पता चल जाएगी, तो इसी लिए मैंने जो goals और achievements जो चेक करने के लिए set की थी, वो 2 की table मैंने पढ़ाने के बाद मैं क्या करूँगी, मैं बच्चों का मुल्यांकन करूँगी, बच्चों का evaluation करूँगी, exam लूँगी, ताकि मुझे पता चल सके कि बच्चे ने वो goals जो मैंने set किये गए है, वो achieve हुए भी है या नहीं, या वो हवा में उपड़ चले गए, क्लास में 10 बच्चे हैं, 10 में से 2 ने achieve कर लिया और बाकी ने नहीं किया, अगर बाकी उनने नहीं किया, तो क्यों नहीं किया, उसके पीछे reasons क्या थे, कोई उनको problem face कर रही है, या कोई उनको और कोई problem आ रही है, वो educational problem है, उनकी personal problem है, उन चीजों को समझते वे उसको निदान करकर, यानि कि उसका remedial कर देते वे, इन चीजों का पता लगाना है, कि जो हमारे set objects होते हैं, यानि कि set goals होते हैं, उनको किस रूप में प्राप्त किया जाए, ठीक है, और शिक्षा मनोविज्ञान का कुछ नियाम तत्य या ऐसा रास्ता प्रदान करना है, जिससे हम, जो हमारे set goals हैं, उनको अचीव कर सकें, एक और जीज़, जो हमारे last में बोली गई हैं, बहुत important है, कि शिक्षा को एक साध्य कहा गया है, शिक्षा को क्या कहा गया है, एक साध्य कहा गया है, और शिक्षा मनोविज्ञान को psychology में एक साधन कहा गया है, यानि कि शिक्षा एक साध्य है, जो हमें बच्चों को education प्रोवाइड करनी है, वो एक साध्य है कि हमें क्या प्रोवाइड करना है, किस लिये करना है, क्यूं करना है, कैसे करना है, और साधन उसका क्या है, वो शिक्षा मनोविज्ञान हमें प्रोवाइड कराता है, कि वो किस रूप में करना है, किस conditions में करना है, क्या सोचते हुए करना है, ये सारी चीजे क्या होती है, वो हो गया हमारा शिक्षा मनोविज्ञान, as a teacher अगर आपको शिख्षा का अर्थ पता है आपको पता है कि एजूकेशन क्या है शिख्षा क्या है दो लोगों के बीच जो ग्छान का आदान प्रदान हो रहा है teacher, student या किनी भी दो लोगों के बीच में तो वो क्या है? शिख्षा है उसमें जो विकास है एक ऐसी चीज है जिसमें हमारा विकास परिवर्तन होता है वहवार परिवर्तन होता है वहवार परिवर्तन से मेरा कहने का मतलब यह है माल लिजिये कि मैंने बचे को 2 की टेबल लर्न करने के लिए दी अगर आज मुझे 2 की टेबल नहीं आती है As a student, अगर मुझे 2 की टेबल नहीं आती है मैं विलकुल कोरी से लेट हूँ मुझे 2 की table के बारे में कुछ नहीं पता मुझे ये भी नहीं पता कि 2 into 1 multiply करके 2 बनेगा 2 को 2 की गुणा के साथ करूंगी तो 4 बनेगा ये चीज़े नहीं पता है तो क्या है अभी मेरे अंदर normal behavior है लेकिन जब मैंने 2 की table learn करी मेरी teacher ने मुझे 2 की table सिखाई तो मुझे जो मेरे ग्यान में परिवर्तन आया है मेरे वहवार में परिवर्तन आया है उसके बाद क्या होगा मुझे पता चल जाएगा कि 2 की table किस रूप में है 2 की table किसको किसके साथ multiply करने पर क्या बनता है ऐसा तो नहीं है न कि 2 into 1 4 होगा बिल्कुल होई नहीं सकता 2 into 1 आपका 2 ही होगा 2 into 2 आपका 1 होगा और 2 into 2 आपका 4 होगा तो इसलिए concept जो है जो एक प्रक्रिया है शिक्षा की वो पता चल जाएगी और उससे बच्चे का वहवार परिवर्तन हो जाएगा उसमें क्या है शिक्षा के अंदर ऐसी चीजे रखी जाती है जूकेशन में कि बच्चे का वहवार परिवर्तन होना जरूरी है अगर किसी बच्चे का वहवार परिवर्तन नहीं हुआ तो इसका मतलब है कि उसने किसी प्रकार की शिक्षा प्राप्थी नहीं किये अगर मेरा जो गोल था मेरा उब्जेक्टिव जो सेट किया हुआ था मुझे ये था कि मेरे सिखाने के बाद आपको साइकोलोजी का अर्थ, शिक्षा का अर्थ और शिक्षा मनोविज्ञान का सम्मद अच्छे से समझ आ जाएगा तो आपको अगर वो चीज़े समझ आ गई, वो चीज़े concept आपके mind में fit हो गए कि शिक्षा है क्या, मनोविज्ञान क्या है, उनको correlation क्या है, उनका सम्मद क्या है तो यानि कि आपका automatically क्या है आपके behavior और knowledge में change हो जाएगा पहले तो आपको नहीं बता था कि मनोविज्ञान होता क्या है, लेकिन अगर आप मैं आपसे अचानक question पूछ लूँ मेरे बढ़ाने के बाद कि मनोविज्ञान क्या है, कौनसी इसकी definition है, आधूने definition क्या है, पहली विश्विध्याले जो रखा नीव रखी गई थी, वो किस ने रखी थी, कब रखी थी, आज उसका नाम क्या है अगर आप उसके answers मुझे कर देते हैं, तो इसका मतलब आपके knowledge में increment हो गया, आपने वो चीज़े achieve कर ली है, ग्यान में परिवर्तन हो गया है, पहले आप 0 पर थे, अब आप 0 से 10 पर पहुँच गए हैं, तो मतलब आपका वैवार परिवर्तन हो गया है, इस तरह के परिव परिवर्तन को ही education कहा जाता है, अगर मैंने किसी बच्चे को यही मेरे पढ़ाने के बाद, अगर किसी बच्चे को यही नहीं पता चला कि मनोविज्ञान है क्या, तो उसके लिए मेरी आज की class पूरी useless है, उसको यहीं नहीं पता चलेगा कि मनोविज्ञान क्या है, ज्ञान का शिक्षा में क्या अर्थ है वो बताईए तो पहले भी उसे नहीं पता था आज भी उसे नहीं पता तो वो उसी समान पायदान पर रहा ना क्योंकि उसे पहले भी वो जीरो पर ही था और आज भी क्या है वो जीरो पर ही है तो उसका कोई भी वहवार परिवर्तन नह कोई भी उसमें चेंज नहीं हुआ उसकी नॉलिज इंक्रीमेंट नहीं हुइ उसका ज्यान का विकास नहीं हुआ तो इसलिए हट शिक्षा का जो अर्थ है शिक्षा को एक साध्यज़र हो लगया इसलिए कि उसमें वहवार का परिवर्थन होना बहुत gir slash और जो शिक्षा मनुविज्ञान है वो सिर्फ से साधन है कि जो वहवार परिवर्तन करना है बच्चे को 0 से 10 पे लेके जाना है, उसको कैसे लेके जाना है, किन-किन चीजों का यूज करते हुए लेके जाना है, छोटे बच्चों को अगर आप कोई भी चीज सिखा रहे हैं, छोटे बच्चों की क्या होती है, वीजवल पावर जादा तेज होती है, अगर आप उनको कोई चीज दिखा के समझाएंगे, तो बच्चे क्या जल्दी समस्ते हैं, जल्दी उब्जर्व करते हैं, क्योंकि उनकी अनुकरण की जो प्रकरिया होती है, वो उनके घर के परिय चोटे बच्चे होते हैं, शीशु के बाद जब उनकी उमर बढ़ती है, वो एक साल के होते हैं, दो साल के होते हैं, तीन साल के होते हैं, क्या आप उनको इनको व्याकरण का ज्यान देते हैं, नहीं न, आप उनको सर्वनाम, संग्या, विशेशन, विश्लेशन और ये समास वेगेरा का ज्यान देते हैं आप उनको नहीं बताते न सर्वनाम क्या है संग्या क्या है भाशा तो नहीं सिखाते तो भाशा वो बच्चा कैसे सीखते हैं अनुकरण के माध्यम से अपने घर के द्वारा यारी कि अब्जर करके सीखता है अगर मैं as a teacher या घर के अंदर उसकी मॉम है डेड है बाकी लोग है उनका observation करता है तो वो automatically क्या है भाशा सीख जाता है बच्चे को भाशा का ज्यान कराने के लिए आपको कोई भी particular aspects या चीजों का इस्तमाल करने की जरुत नहीं है उसको किताबी भाशा समझाने की जरुत नहीं है कि सर्वनाम यह है संग्या य आपा ममा का जा रहे हो पापा का जा रहे हो मुझे इस सारी चीज़ेस यह आम भाशा तो क्या है बच्चा जासे जैसे अपने एंवार्मेंट में सीख रहेगा जैसे जैसे अपने परिवार को देखेगा समाच को देखेगा इसको देखेगा वह automatically सीख जाएगा अब उसको तो यह सारी चीज़े क्या है बच्छा आम भाषा को आम भाषा के रूप में अनुकरण के माध्याम से सीख जाता है मैं इसको ब्लैकबोर्ड कह रही हूं तो कल को बच्चा भी ब्लैकबोर्ड कहेगा इसको ब्लैकबोर्ड कहने के लिए मुझे बच्चे को समझाने की कोई जरूरत नहीं है कि ब्लैकबोर्ड की डेफिनिशन यह है ब्लैकबोर्ड इ आपने देखा होगा हमारा जो Indian culture है Indian समाज है उसके अंदर जो हमारी mother tongue जो हमारी मात्र भाशा है वो Hindi है तो इसें के बच्चों को उसकी मात्र भाशा सिकाने के लिए कोई अलग से ज्ञान नहीं देना पड़ता है कोई अलग से किताब नहीं देनी पड़ती लो बच्चों किताब पड़ो इससे तुम्हें अपनी मात्रभाशा का ग्यान होगा नहीं वो अपने माबाप को देखकर समझ कर समाज को देखकर अनुकरन के माध्यम से अब्जर्व करके सीख जाता है तो ऐसे ही जो foreign countries होती है जैस कि यहां पर उनकी मात्रभाशा है जो आर्म-वॉलचाल की भाशा है वो हिंदी है था इस लिए को हिंदी को ही फोक्स सब्सक्राइब लो इस sales iind했던 एस ज होती है वहाँ पे उनकी mother tongue होती है या मात्र भाशा होती है वो क्या होती है English होती है तो वहाँ पे भी उनको कोई English की किताब नहीं दी जाती लो vocabulary पड़ो लो grammar पड़ो इससे क्यों आपकी मात्र भाशा strong होगी नहीं वो भी क्या अपने parents को देखकर सीखकर अनुकरण के द्वारा वो तो जरूरी नहीं academic records में उनकी English अच्छी हो मात्र भाशा के द्वारा उन्होंने English सीखी है बस बोलनी सीखी है इसलिए उनका एक flow बना हुआ है कि वो अपनी जो आसपास की चीजें हैं बोल चाल है उसको English में conversation करते हैं लेकिन जरूरी नहीं academic रोप से उनकी grammar इतनी strong हो उनक क्योंकि उनको grammar नहीं आती उनको बोलना ही तो आते है क्योंकि उन्होंने अनुकरण करके सीख लिया लेकिन grammatically वो इतनी strong नहीं होते हैं कि वो अपने academically English में marks अचीव कर सके ठीक है तो इसमें last point मेरा इसमें यही था शिक्षा क्या है शिक्षा मनोविज्ञान क्या है दोनों का सम्मन एक दूसरे से जुड़ा हुआ है क्योंकि शिक्षा का अगर प्रक्रिया करनी है तो शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा ही नियम और तत्यों को समझते हुए उस प्रक्रिया को संपून किया जा सकता है उपयोगी बनाया जा सकता है जिससे बच्चों की जो education है उ प्रक्रिया को साधन के रूप में वोसे लिए तरीका है वोसे लिए जरीः है मनोविज्ञान कि आपको जो अभ्र एम जो आपके goals, set हैं उन को कैसे अचीव करने है बस आपको पता जाल जाए जिक कि आपका बच्चा इस चीज में कमजोर है इस चीज में strong है, तो आप strong वाली चीज को हटा देंगे, कि बच्चा उसमें already strong है, आपको उसमें महनत करने की जरूरत ही नहीं है, अगर मार लीजे math, science के दो subjects हैं, बच्चा आपका math में strong है, science में कम जोर है, तो आप बच्चे के math में focus नहीं करेंगे, आपको उसकी कमी पता चल गए, आपको शिक्षा मनु विज्ञान के द्वारा आप उसके लिए कुछ ऐसे रास्ते, कुछ ऐसी चीजे खोजेंगे, जिससे उसकी समस्या का समाधान हो सके, जिससे उसको science में interest develop हो सके, या जो चीजे उसे science में मुश्किल लगती है, जो चीजे वो learn नहीं कर पाता है, समझ नहीं पाता है, उनको कुछ ऐसे easy way में समझाना है, जिससे बच्चा interested develop करने के साथ साथ उसको पढ़न सके, समझ सके, और कल को अगर आप उससे question put करें, तो समझने के बाद वो आपको उसी way में explain कर सके, तो क्या होगा, आपका जो ये इन दोनों subjects का, शिक्षा और वो आप एक balance करके चलेंगे, कि आपको जितनी एक subject पे पकड़ है, आपकी उतनी ही, दोसे subject पे भी पकड़ है, ऐसा नहीं कि बच्चे का mass बहुत strong है, तो आपको मैनत करने की क्या ज़रत है बच्चे के बिछे, mass strong है, mass में 100 out of 100 दो, और बात खदम बच्चा पास हो गया, हो पीछे रह जाएगा, क्योंकि all over जो evaluation की जाती है, वो सभी के through की जाती है, तो इसलिए बच्चे का एक subject में strong होनी से कुछ नहीं होता, उसको क्या है, एक medium way में, एक balance way में, सभी subjects में strong होना ज़रूरी होता है, तो इसलिए शिक्षा जब भी provide कराई जब भी education दी जाए, student और teacher के माध्यम के बीच जो प्रकरिया चल रही है, माध्य के बीच, वो शिक्षा मनो विज्ञान की help से ही दी जाए, जिसमें हम उसकी समस्या को समझते हुए, उसका निदान करते हुए, उसका remedial देते हुए, उसको साध्या बनाते हैं, thank you. Hello friends, I'm Swati Singh, आज हम जो अमारे topic चल रहा था, शिक्षा मनो विज्ञान और psychology का, उसके अंदर आज हम नया अपना sub-topic स्टार्ट करने वाले हैं, शिक्षा मनो विज्ञान का इतिहाज. शिक्षा मनो विज्ञान का इतिहाज. ये वाले topic important है, बहुत, क्योंकि इसके अंदर आपको वो सारी जानकारी मिल जाएगी, सारी चीज़े पता चल जाएगी, कि कौन-कौन से दाश्रिकों ने अपने प्रियोग किये, और किस पर प्रियोग किये, और वो शिक्षा मनो वि मनो विज्ञान में किस रूप से helpful हुए, यहाँ पर हम इस education जो है, अपनी शिक्षा जो है, जो हम स्कूलों में बच्चों को देते हैं, उसको अलग अटाके चलेंगे, यहाँ पर इसे हम मनो विज्ञान यानि कि psychology के बारे में ही बात करेंगे, कि उसके अंदर मनो विज्ञ में कौन-कौन से शिक्षकोंने और दाशनिकोंने अपनी प्रियोग रखे थे, वो important है, जिसमें हमारे पहले दाशनिक जो थे, जो जालत दाशनिक रहे हैं अभी तक के, वो ग्रीक दाशनिक रहे हैं, ठीक है, ग्रीक और जर्मनी रहे हैं, तो ग्रीक दाशनिकों में, जो स इसके अंदर जो जो important point आते जाएंगे important दाशनिक आते जाएंगे मैं आपको बताते वे चलूंगी उनको note कर लीजेगा जो हमारे first थे वो थे डेमोक्रेटिक्स इन्होंने क्या कहा था कि व्यक्तित्व शिक्षा में घरेलू शिक्षा पर जोड दिया था घरेलू शिक्षा से आप समझ रहे हैं घरेलू शिक्षा वो होती है जिसमें बच्चों को अपने घर से शिक्षा प्राप्त हो घरेलू शिक्षा में मैंने आपको कल जब मनोविज्ञान के बारे में जो उसकी परिभाशाएं दी थी और दाशनिकों के बारे में बताया था तो मैंने उसके अंदर आपको बताया था कि घरेलू शिक्षा होती है जो हमें घर से शिक्षा पराप्त होती है बच्चे की जो पहली शिक्षा होती है वो घर से हमें मिलती है ठीक है वो किसी भी रूप में मिल सकती है या तो हमें अपने माता पिता के रूप में मिल सकती है य अगर माहा से ही पहले से ही बच्चे को अच्छी शिक्षा प्रदान की जाएगी तो बच्चा आगे चलकर उनी पॉजिटिव वेस के थूँ अपना अच्छा डवलेप्मेंट कर पाएगा तो इसमें सेकिंड दाशनिक थे हमारे अर्स्तू और पिलोटो इंपॉर्टेंट है आगको पता ही हमारे इसमें मनोविज्ञान में सबसे इंपॉर्टेंट और जो दाशनिक है उनमें से अर्स्तू और पिलोटो भी बहुत इंपॉर्टेंट है इन्होंने क्या गया था? इन्होंने मनो विज्यान के कुछ नियम और सिद्धानतों पर बल दिया था जिसमें कुछ चीजें थी जैसे चरित्र्शिक्षा के बारे में बच्चों का एटूकिशन देनी चाहिए और शिक्षन विधियों का प्रियोग किया गया था कि कौन-कौन सी शिक्षन विदियों का प्रियोग करके हमें बच्चे को समझ सकते हैं, हम उनके वहवार को जान सकते हैं या जिस प्रकार की बच्चा समस्या अपने सामने पा रहे हैं, उसका निवारन कर सकते हैं तो क्या कहा था अरस्तु और पिलेटो जी ने कि मनोविज्ञान में कुछ ऐसे नियम और सिधान्त होने चाहिए जिसके द्वारा हम classroom teaching को effective बना सके और classroom में या environment में भी अपने इस परकार की शिक्षा कर सके कि बच्चे को समझते हुए उसके सामने जो चीज़े मुश्किल आ रही है उनका निवारन करते हुए उसको शिक्षा प्रदान की जाए ठीक है एक और बाद इसमें जो इसका second point है ये इसका था first point इसमें जो second point है इन्होंने मस्तिक्ष के संक्य सिधान्त यानि की faculty theory के बारे में भी नियम दिये थे कि जो बच्चे का मस्तिक्ष होता है ना यानि कि mind होता है उसके अंदर जो किरियाए चल रही होती हैं जो सिधान्त होते हैं या फिर जो एक ऐसी चीज़े होती हैं जैसे बच्चे का छोटे से लेके बड़े तक की जो मानसिक्ष क्रियाए उसका परिवर्तन होता है उस पर जोर दिया था कि संक्य सिधान्त के बारे में as a teacher आपको बच्चे को समझना जरूरी है क्योंकि उसी से हमें पता चलेगा कि बच्चा आज कौनसी stage पर हैं किस तरह की situation में हैं उसके अंदर क्या-क्या परिवर्तन चल रहे हैं उसकी मानसिक्ष क्रियाए क्या परिवर्तित हो रहे हैं तो इसी लिए अरस्तु और पिलेटों ने नियम वसिधान्त और सेकिंड पॉइंट संक्य सिधान्त नेनके faculty थियोरी पर जोर दिया था इसमें हमारे थर्ड थे रूसो रूसो जी ने भी अरस्तु और पिलेटे को पुलोटों को पॉजिटिव वे में उसका प्रतिपादन किया उन्होंने इसको support किया रूसो जी ने भी क्यों नियम और सिधान्तों के बारे में भी रूसो जी ने कहा था और उन्होंने क्या कहा था कि मानव विकास जो है वो पून रूप से नियमों और सिधान्तों पर होना चाहिए क्या कहा था रूसो जी ने कि मानव सिधान्त क्या है मानव विकास नियमों पर आधारित है नियमों पर आधारित अब नियमों पर आधारित कैसे कहा उन्होंने देखिए नियमों पर आधारित ऐसे कहा कि जो भी मानव विकास होता है ना वारा stage by stage अब ऐसा दो नहीं है ना आज बच्चा पैदा हुआ वो आप देखेंगे कुछ समय के बाद एक साल के बाद वो डिरेक्ट दस साल का हो जाएगा बिल्कुल भी नहीं हर एक जो stage आती है शेशब वविस्था बाले वविस्था किशोर वविस्था प्रोण वविस्था वो सारी stages को ही cross करके बच्चा आगे बढ़ता है अपना विकास करता है तो हमारे पास कुछ नियम दिये गए हैं पहले से ही कि इस उमर में बच्चे को ये चीज़े फेस करनी है इस उमर में ये चीज़ करेगा आप आपने कोई बच्चा ऐसा देखा है कि पैदा होते ही वो बोलने लगता है भाशा आती है उसको नहीं क्या है वो foreign countries में हो इंडि कैसा भी बच्चा हो उससे कोई मतलब नहीं है सबी बच्चे को सबी stages क्रॉस करनी पड़ती है ठीक है इसमें एक और चीज़ रूसो की एक बहुत important और काफी प्रसिव पुस्तक थी इमाईली इमाईली इसमें क्या गा था इसकी अंदर इन्हों ने रूसो जी ने जो ये पुस्तक प्रकाशित की थी इमाईली पुछा गया था कि इमाईली पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है तो इसके जो राइटर है साइकलोजिस्ट हमारे रूसो है ठीक है तो इमाईली पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है रूसो जी के द्वारा है और इसमें क्या कहा गया है इसमें मनों विज्ञानिक के सिर्दानत और नि जो हमारे फोर्ट हैं वो हैं जॉन लोग इन्होंने क्या कहा था जॉन लोग जी ने यह एक अनुभव वादी थे जो जॉन लोग हमारे साइकलोजिस्ट हैं यह बहुत ही प्रसिद एक अनुभव वादी थे इन्होंने संके सिध्धान ती यानि कि जो अभी मैंने आपको बता आया कि अर्श्तु जी ने जो फैकल्टी थियोरी दीती संके सिद्धान उसका विरोध करते हुए इन्हों ने शिक्षा का शिक्षा का अब चारिक सिद्धान दिया था यह इंपॉर्टेंट है एक्जाम में भी पूछा गया है शिक्षा का अब चारिक सिद्धान किसके द्वारा दिया गया था जॉन लोग जी के द्वारा दिया गया था और इसमें बात क्या कही गई थी कि यह जो शिक्षा का अब चारिक सिद्धान दिया गया है जॉन लोग जी के द्वारा कहा गया था कि बच्चों के समक्ष कुछ ऐसी चीजे रखी जाएं जिनका उनका जितना भी उनका mind level है ना mental level है उससे उपर ही रखा जाए अगर बच्चे का mental level 40 या 50 के बीच का है तो बच्चे के सामने शिक्षा के द्वारा कुछ ऐसी चीजे रखी जाएं पढ़ने के लिए या शिक्षा का इस्थर जो हो वो उससे उपर ही हो अगर 40 या 50 बच्चे का mental level है तो बच्चे के सामने 55 और 60 के बीच की चीजे शिक्षा का इस्थर रखना चाहिए क्यूं रखना चाहिए वो तो हाई हो गया बच्चे का mental level तो आपका 40 और 50 है तो बच्चा 55 और 60 के IQ level के साब से कैसे बढ़ेगा वो इसलिए कहाता उन्होंने कि बच्चे का उससे mind sharp होगा अगर बच्चे को पहले ही कुछ ऐसी चीजे सिखा दी जाए मुश्किल चीजे जि तो इसके अंदर क्या कहाता कि शिक्षा का अपचारिक शिधान के अनुसार बच्चे का जो शिक्षा का स्थर है वो थोड़ा बच्चे के मानसिक स्थर के अनुसार थोड़ा उंचा रखा जाए और उसके अंदर बच्चे को जैसे ग्रीक भाशा थोड़ी मतलब मुश्किल होती है लेटिन भाषा या गड़ेत साइंस इस तरह कि क्या है सब्जेक्ट जो थोड़े मुश्किल है पहले से बच्चे को सिखाए जाए इससे क्या होगा बच्चा जैसे मैस है मैस के सम सॉल्व करता है तो उसका दिमाग चलता है वो खुद अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करत पढ़ लेगा उसको किसी भी प्रकार के दिक्कत मेसूस नहीं होगी फौर्थ हूमारे जॉन लॉक टें शिकषा को अव्चारिक्षित्दान दिया यह आपको समझ आ गया हो गा इसके बाद आयते हमारे पेस्टोलोजी इसके बाद आयते हमारे पेस्टोलोजी इन्होंने क्या कहा था कि बच्चों को तो पढ़ाना ही है बच्चों को तो शिक्षा प्रदान करनी है उसके लिए तो हम साइकलोजी मनोविज्ञान में इतने सारे नियम और सिधान्त वेगरा सब करी रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ टीचर्स के लिए भी टीचर्स के लिए भी ट्रेनिंग होनी ही चाहिए इसके अंदर पैस्टोलोजी ने ये कहा था कि शिक्षक परिक्षण के विकास के लिए मलब शिक्षा के विकास के लिए शिक्षक परिक्षण भी प्रभाव कारी है अगर हम बच टीचर्स को भी क्रांती कारी रूप से आप मान लेज़े छोटा से एक्जामपल जैसे पहले के स्कूल्स हुआ करते थे मदस से और गुरु कुल वेगेरा उसमें क्या था? उसमें सिर्फ नॉलिज बेस चीजे थी कि आप क्लास में आग debating May आपको ज्ञान प्रदान करना है और भ्रकान दो ठीक है उसमें आपके लिए वो कैसे ज्ञान प्रदान कराते थे या तो आपको कोई अगर practical type है तो करके दिखा दिया या वर्ना ओरली आपको बोल के समझा देते थे उसमें कोई और innovations या किसी प्रकार के प्रतिबादित नहीं किये कहे थे लेकिन पेस्टोलोजी के अनुसार उन्होंने का था कि टीचर्स को ट्रेनिंग देना जरूरी है उनको ऐसी विद्धियों का ज्यान होना चाहिए ऐसे सिध्धान्तों का ज्यान होना चाहिए जो बच्चों के लिए अस्रकार हो मतलब अगर आप किसी बच्चे को किसी प्रaublem में देख रहे हैं तो आप उसको समझते हुए किन विद्धियों और सिध्धान्तों का प्रयोग करते हुए उस बच्चे की प्रबलम को सॉल्व कर सके ताकि बच्चा इजी वी आपके साथ फ्रेंक भी हो, अपनी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए और बच्चे को किसी प्रकार की दुवीदा का संभव मतलब एहसास भी ना हो तो इसलिए पैस्टोलोजी ने टीचर ट्रेनिंग के बारे में कहा था और इन्होंने शिक्षा के उद्देश्य व्यक्तियों की शमता को जगाना मतलब पैस्टोलोजी ने कहा था कि टीचर ट्रेनिंग तो होनी ही चाहिए इसके बाद शिक्षा का जो उद्देश्य रखा था कि शिक्षा ऐसी देनी चाहिए बच्चों को जिसमें बच्चों की यानि कि व्यक्तियों की शमताओं को जगाना हूँ व्यक्तियों की शमताओं को जगाना इसके अंदर क्या का था? कि जो बच्चों के अंदर creativity है, चीजे है, talent है, उसको बाहर निकालना बच्चक खुद इतना active हो, खुद इतना motivated हो हर चीज के लिए कि बच्चे को किसी चीज के लिए force ना करना पड़े बच्चक खुद अपनी शमताओं को समझें कि उसके अंदर क्या talent है, क्या creativity है, उसको बाहर निकाल के लिए कराए और सबके सामने समक्ष रूप से रखें और बहतरीन शमताओं का विकास करना दूसरा था बहतरीन शमताओं का विकास करना बहतरीन शमताओं का विकास करना इसके अंदर क्या कहा था? इसके अंदर कहा था कि बहतरीन शमताओं का बच्चे के अंदर विकास कैसे किया जा सकता है अब आपको भी पता है, सब जादा extrovert नहीं होते हैं, जादा superior नहीं होते हैं या ज्यादा talent नहीं होता है किसी में, कुछ बच्चे medium भी होते हैं जो अपना study की pass हो गए, normal marks लेके और आगे का अपना देख लेते हैं, कि studies करनी है, कि कोई career set करना है, उस सब चीजों में, लेकिन school में उनको ऐसी opportunity provides कराई जाएं, ताकि वो बच्चे जिनमें कोई talent भी ना हो लेकिन ऐसी गतिविधियां organize कराई जाएं, ऐसी चीजे activities रखी जाएं, ताकि वो बच्चे भी उसमें involved हो, जैसे cultural programs होते हैं, और छोटे मोटे हम कोई न कोई activities करवा देते हैं, तो इन सब चीजों में क्या होता है, बच्चे को पूरी class के साथ involve करके, कुछ चीजों activities के लगती है, ओके, यह हमारे पेस्तोलोजी ने कहा था, इसके बाद अठारवी शिताबदी में जर्मन दाशनिक आए, यह हमारे सारे कौन से दाशनिक चल रहे थे अब तक के, यह सारे ग्रीक दाशनिक चल रहे थे, अब आये जर्मन दाशनिक, अठारवी शिताबदी में, ज जोहन हर्बड ने शिक्षा के अंदर मतलब अगर बच्चे को हम इस प्रकार की शिक्षा देते हैं जिसके अंदर बच्चों का कोई इंटरस्ट ही नहीं है तो बच्चे ना तो उसको समझेंगे ना वो उसके लिए भविश्य में लापकारी होगी तो इसलिए उस शिक्षा का कोई मतलब नहीं है वो सिर्फ academic records के लिए आप रख सकते हैं लेकिन वो बच्चे के किसी भी प्रकार के समायोजन में फायदेवन नहीं है ना तो वो उसके website में है ना उसके समाजी करण में है ना उसके इंट्रस में है उसके मांसिक लेवल के according भी वो नहीं है अब मान लीजे किसी बच्चे को दांसर बनना है आप जबर दस्ती उसके फोकस करवाए कि नहीं आपको डॉक्टर ही बनना है जब उसका इंट्रस्ट ही डांसर बनने में है तो वो डॉक्टर की जो पढ़ाई है ना त शिरू कर दे लेकिन बच्चा उससे क्या है पूरी जिंदे की कही ना कही उदासीन रहेगा मतब उसके अंदर कोई ना कोई सैडनेस पॉइंट रहे गई कि मेरा इसमें इंट्रस्ट था मैंने नहीं किया तो इसी लिए जॉन अर्बट ने क्या का कि शिक्षा एक ऐसी चीज मनोविज्ञान के तुरू हमें बच्चों की शिक्षा तो प्रवाइड कराये जाएगी जो उसकी अंदर शिक्षा में बच्चों की अभी रुच्ची का ध्यान रखना चाहिए मतलब इंट्रस्ट को देखना चाहिए कि बच्चे का किसमें इंट्रस्ट है ठीक है और इनों में क्या कहा था इसके बाद आये थे हमारे दूसरे जर्मन जो फिलॉसफर थे वो थे हमारे फ्रोबल बहुत इंपोर्टेंट है इसके अंदर इनोंने एक विधी दी थी आपको शायद पता हो नहीं पता तो मैं बता देती हूं इनोंने क्या था पढ़ाने की नई पद्दी या नई विधी का निर्माण किया था जिसे किंडर गार्डन विधी कहते हैं क्या कहते हैं किंडर गार्डन विधी वो हमारे किसके द्वारा दी गई थी फ्रोबेल के द्वारा किंडर गार्डन विधी किंडर गार्डन विधी किसके द्वारा दी गई थी फ्रोबेल के द् अब इस विधी के अंदर क्या कहा गया था? जो फ्रोबेल जी थे, उन्होंने क्या कहा था? किंडरगार्डन पढ़ाने की एक नई विधी दे दी, जैसे बाकी विधी हैं कि हम बच्चों को एक्सपेरिमेंट के थुरू पढ़ा सकते हैं साइंस में, कि छो लाब में ले जाए एक्सपेरिमेंट करें, उनके सामने वो वीजवल करेंगे, हेरिंग करेंगे, तो उससे क्या होगा? अच्छे से उनको समझ आएगा और उसको परवनेंट नॉलिज में उनका ट्रांसफर हो जाएगा तो ऐसे ही फ्रोबेल ने अपने द्वारा एक किंडर कार्डन विधी ली थी, इसके अंदर क्या कहा था? कि बच्चों के जो अर्लियर एक्सपेरियंस हैं, प्रिवियर्स नॉलिज है, उसको ध्यान में रखते वे पड़ाया जाए मतलब किंडर कार्डन विधी के अंदर जो पारंबिक अनूबूतियों के उपर महत्वर डाला था, अर्लियर एक्सपेरियंस इसको याद रखना पूछ ले दें एक्जाम में कि किंडर कार्डन विदी के उपर किस पर जोर दिया गया था अर्लियर एक्सपीजिएंस के उपर जोर दिया गया था फोर एक्जामपल आपने कई बार देखा होगा कि अगर किसी पच्चे को स्कूटी चलानी सीखनी है तो उससे पूछा जाता है आपको साइकल चलानी आती है क्यूं कि स्कूटी और साइकल का आप सोचते हों भी सम्मंद क्या है वो तो ऑटोमेटिक है मोटर केर से चलती है और कितना बैलेंस रख पाते हैं और वही चीज़ आपकी स्कूटी में है कि महां पे भी आपका बैलेंस मेंटेन होना जरूरी है तो इसी लिए किंडर गार्टन विधी के अकॉर्डिंग अगर आप किसी बच्चे को साइकल चलानी आती है तो वह एजीली किया है आप स्कूटी वो उसको positive transfer कर रहे हैं उसके new experience learn करने में और जैसे किसी बच्चे को हम starting से ही mathematical concepts सिखाते हैं plus हो गया plus minus multiply divide अगर किसी बच्चे को यह आते हैं plus minus divide वेगेरा तो आप बच्चे को क्या है easily board maths का concept सिखा सकते हैं उसको arrange कैसे करना है वो आपको बच्चे को सिखाना है तो वो नया उसका अनुभव होगा लेकिन उसके यह earlier experiences यानकि जो से पहली class से दसवी class तक आटवी class तक सीखे हैं और जब वो नया कोई experience learn करने बैठे का board maths का तो उसके लिए इमापे helpful होंगे तो उसके earlier experience क्या है new learning experience में helpful होंगे तो kindergarten विदी के अनुसार यही कह गया है कि आपको ऐसी चीज़े हमें बच्चे को पढ़ानी चाहिए जो उसके early experience को उसके new learning experience में help करें ओके इसके बाद आते हैं हमारे Francis's Galton इसके बाद हमारे आते हैं Francis's Galton इन दाश्रीकों ने का का था इन्होंने हर व्यक्ति के individual differences पर ध्यान दिया था तो मतलब आपकी education पूरी नहीं होगी क्यों नहीं होगी क्योंकि हर बच्चा अपने आप में अलग होता है ऐसा नहीं है जैसी मैं हूँ वैसे ही आप हो वैसे ही आपके friend हो वैसे ही आपके mom dad हो बिल्कुल भी possible नहीं है क्यों हर किसी बच्चे के अंदर अपने individual differences होते हैं हर किसी का IQ level अलग होता है सीखने का मानसिक स्तर अलग होता है कोई बच्चा बहुत जल्दी सीख लेता है अगर मैं कि आपको यह सिखा रही हूँ तो क्या पता कुछ ऐसे students हो जो एक ही बार वीडियो को देखी और समझ आजा है ऐसे भी हो सकते हैं जो दो बार play करके देखे समझ आजा है ऐसे भी हो सकते हैं कि जो चार बार play करने के बाद भी समझ ना है तो इसी लिए हर किसी के अ है तिकता है सब में adventure differences होते हैं हर कोई शारिरिक यानि कि physical रूप से अलग होता है mentally यानि कि IQ level के according अनुरूप के अनुसार क्या different होता है और psychological भी अनुरूप के अनुसार वो different होता है तो यह सारी चीज़े क्या होती है बच्चा हर जो बच्चा पैदा होता है वो अपने आप पर जोर दिया था जिसके कारण मानसिक शम्ता को मापने का एक प्रतिपादे का आया था मतलब फ्रांसिस गाल्टन ने जब व्यक्तिकत भिंता पर जोर दिया तो बाकी राशनिकों का बाकी लोगों का मानसिक शम्ता को मापने की और ध्यान गया कि सही बात है अगर सबके अंदर व्यक्तिकत भिंता होती है यानि कि सबका IQ लेवल, mental लेवल अलग है तो क्यों न ऐसी चीज़ें रखी जाए ऐसे परिक्षन किये जाए जिससे हम बच्चों के या व्यक्तियों के मानसिक लेवल को जा सके किसका IQ लेवल 10-20 है, किसका 20-30 है, किसका 30-40 है, क्या है सबके IQ लेवल अलग होंगे जैसे ये बिलकुल मतलब low category में आता है, कि बहुत धीरे सीखता है, ये middle category में आता है, कि समानता से सीखता है अगर मैंने कोई चीज़ सिखाई है तो आप बिलकुल समान रोप से सीख रहे हैं यह बहुत हाई उसमें आते हैं कि मैंने कोई चीज आपको बताई तो एक बार में ही सिख गया आपको दुबारा रिपीट करने की जरुवत नहीं पड़ी तो इसी लिए जो ये category divide की गई है तो इन्हों ने जब गालतन जी ने व्यक्तिकत भिंता पर जोर दिया था तो बाकी दाशनिकों का इस और ध्यान गया कि मानसिक शब्ता को जाचने के लिए कोई ना कोई जो experiments हैं जो परिक्षन्स हैं वो प्रतिपादित किये जाए जिससे हम में व्यक्तिकत भिंता को अच्छे से समझने में helpful हो ओके इसकी अंदर इसी लिए गालतन जी के द्वारा पहला मनोविज्ञानिक परिक्षन का निर्मान किया गया गालतन जी के द्वारा क्या था पहला मनोविज्ञानिक परिक्षन मिंग साइकोलोजीकल टेस्ट का निर्मान किया गया जिसमें उन्होंने जोर दिया था कि बुद्धी का मापन समवेदिक शमताओं के आधार पर किया जाना चाहिए समवेदिक शमताओं के आधार पर आप क्या समझ रहे हैं समवेदिक शमताओं इस प्रकार होती है कि जब भी बच्चे का मनोविज्ञानिक परिक्षन किया जाए जो जो उसके दिमाग में चल रहा है जो उसके प्रिवेस थे जो उसके करेंट है जो उसके आप अनुमान परिक्षन का प्रतिबादत किया था उन्होंने इसके बाद आते हैं हमारे जी स्टेनल हॉल जी स्टेनल हॉल ने कोशिनिंग प्रशन वाली यानि कि प्रशन वाली कोशिनिंग के दुआरा बच्चे को समझने में महत्व दिखाया इन्होंने क्या का था कि बच्चे के वहवार को समझने के लिए उससे कोशिनिंग की जाए यानि कि प्रशन वाली की जाए तो बच्चे के वहवार को हम आसानी से समझ सकते हैं अब उन्होंने कैसे कहा था इसमें, for example, आपके सामने 10 students हैं, आपने classroom में बूचा, बच्चों आपको cricket percent है कि बॉलीवोल, सब ने कहा, अपना individual differences आपको बता दिये, अपना individual क्यों interest है बता दिया, तो किस के माध्यम से बताया, questioning के माध्यम से बताया, तो अगर आपसे पूछे na questioning विधी, यानि कि परशनवाली विधी किसके द्वारा प्रतिपा दिता है, वो हमारे G.S. Stennell Hall के द्वारा प्रतिपा दिता है, ठीक है, इन्होंने परशनवाली पर जोर दिया था, इसके बाद हमारे next आते है, important William James, 1899 में, इन्होंने एक शंकला प्रकाशित की थी, Talks to Teachers, important है, Talks to Teachers, इसमें पूछा जाता है, कि Talks to Teachers, किसके द्वारा दी गई थी, अब शंकला प्रकाशित की गई थी, William James के द्वारा Talks to Teachers की एक शंकला प्रकाशित की गई थी, जिसके अंदर बच्चों को शिक्षित करने के लिए, कुछ Teaching Steps, यानि कि शिक्षन और अधीकम पे ध्यान दिया गया था, William James के द्वारा Talks to Teachers में क्या कहा गया था, कि बच्चों को सिखाने के लिए, कुछ Teaching जो आपकी विधिया है, जो Laws है, जो नियम है, उन पर ध्यान दिया गया था, और अधीकम, यानि कि Learning पर ध्यान दिया गया था, कि मनोविज्ञान के प्रेक्षन को इस प्रकार से प्रतिपादित किया जाए, कि वो Different-Different Teaching, Learning और जो Effective हो रही है, उसमें अनियम और अधीकम जो आपकी विधिया है, उनको प्रतिपादित किया गया था, विलियम जेम्स ने Talk to Teachers के बाद एक और पॉइंट इसमें रखा था, ज्यान का स्तर, उन्होंने भी यही बात कही थी, ज्यान का स्तर, विलियम जेम्स ने भी का था, कि ज्यान का स्तर बच्चों का क्या है, उनके मस्तिक्ष से, मस्तिक्ष पर अधिक बल्यानी की Mind पर बसा उंचा होना चाहिए, जिससे बच्चा अपने आप में एक्सपर्ट हो सके, अब आते हैं हमारे जॉन डीवी, जॉन डीवी, ये भी इंपोर्टेंट है, इन्होंने मनों विज्ञान के वहवारिक उप्योग पहलू पर ध्यान दिया था, मतलब जो हमारे जॉन डीवी ह है, वो वहवारवादी, वहवारवादी हैं, उन्होंने वहवारिक उपागम जो हैं, जो बच्चों के वहवार हो रहा है, behavior एक presence है, उन पर ध्यान दिया था, और इन्होंने 1894 में शिकांगो विश्विर ध्याले में अपना पहली मनो विज्ञान की प्रियोग शाला रखी, याद रखेगा, 1894 में जो इन्होंने शिकांगो विश्विद्याले के अंदर की बात हो रही है, कि इन्होंने कब रखी थी, शिकांगो विश्विध्याले के अंदर पहली मनो विज्ञान की प्रियोग शाला रखी थी, तो जो हमारे जॉन टीवी जी थे वो एक वहवारवादी थे उन्होंने वहवारकम उपागम पर जोड दिया था 1894 में इन्होंने शिकांगो विश्विद्याले में अपनी मनो विज्ञान की पहली प्रियोग शाला रखी दी उसके बाद इन्होंने कोलंबिया विश्विद्याले में बहुत सारे प्रियोग किये थे जिस पर इन्होंने बच्चे को यानि कि मनो विज्ञान के अंदर बच्चे को कैसे टीच किया जाए कैसे पढ़ाया जाए उसके लिए तीन प्रिंसिपल्स दिये तीन चीज़े दी, उसमें first है हमारा active learner जॉन डीवी ने ये कहा था कि classroom teaching के अंदर बच्चे को active रखना चाहिए, active learner होना चाहिए ये passive learner नहीं होना चाहिए active learner means अगर teacher बच्चे को कुछ पढ़ा रही है कुछ समझा रही है, तो ये नहीं बच्चा back पीछे बैटके आगे बैटके सोज है गुम हो जाए, या उसने कुछ पढ़ लिया तो समझ लिया और ठीक है आपकी class खतम हो गई आप चले गए, नहीं active होना चाहिए कि आप उससे बीच बीच में questioning करते रहो questions पूछते रहो, अब मैंने आपको ये पढ़ाया, तो अगर मैं आपसे पूछ लूँ कोई question इसको रब करने के बाद कि जॉन डीवी ने कब शिकांगो में अपनी पहली प्रियोक शाला रखी थी, तो आप इसली बता देंगे कि 1894 में रखी थी, मैं आप active learner हुए, कि आपने उसको समझा, learn किया और response किया, तो active learner वो होते हैं, जो classroom teaching के अंदर response करें, या बाहर में अगर आप पढ़ा रहे हैं, मतलब open environment में भी पढ़ा रहे हैं, कहीं पर भी कोई भी teaching हो, आपके जो students हैं, जो learners हैं, जो आपसे सीख रह होने चाहिए, तो आपको किसी भी प्रकार की आप शिक्षा प्रदान करा रहे हो, बच्चे को इस प्रकार की शिक्षा प्रदान कराई जाए, कि वो active learner बने, इस तरह से प्रदान कराई जाए, कि वो active learner बने, क्योंकि कई बार जो शिक्षक होते हैं, वो इतनी बोरियत तरीक से और सिर्फ रटाफिकेशन टाइप पढ़ा के चले जाते हैं क्योंकि उनका काम क्या होता है ज्यान प्रदान करना नौलिज के देना लेकिन हमेशा टीचिंग इतनी इफेक्टिव होनी चाहिए उसके अंदर कोई ना कोई ऐसे अब्जेक्स इंक्लिूट किये जाने चाहिए जिससे बचा इंट्रेस्ट ले अगर मैं एक पेज पकड़के खड़ी हो जाओं और आपको बोल बोल के किताबी भाशा बस पढ़के सुना दूं तो आप भी मेरे जो आप चैनल देख रहे हैं यूट्यूब का आप उसको भी देखके स्किप कर देंगे कि बोरियत हो रही ह अगर हमें क्लास्रूम में रखने चाहिए इस प्रकार की शिक्षा प्रदान कराई जाए उसके बाद उन्होंने कहा था कि बच्चे को सेगेंड पॉइंट यानि कि प्रॉब्लम सॉल्वर बनाया जाए अब बच्चा प्रॉब्लम सॉल्वर कैसे बनेगा अगर क्लास्रूम टीचिंग ही आपकी इतनी एफेक्टिव होगी कि बच्चा वहाँ पे सुन रहा है समझ रहा है तो उसकी जो डेली लाइफ की छोटी मुटी प्रॉब्लम्स होंगी न वो उसको खुद ही सॉल्व कर ले और मैं आपको as a teacher plus, minus, multiply, divide सिखा रही हूँ और आप उसमें वहाँ पे active learner है आप समझ रहे हैं plus कैसे किया जाता है, minus कैसे किया जाता है, multiply, divide कैसे किया जाता है तो जब कल आपको market में कोई समाल लेने जाएंगे, आप market में गए और आपने shopkeeper से बोला कि मुझे the pen देरीजे, 20 रुपीज का आपका pen है, आपने उसे 50 रुपीज दिये, तो 50 रुपीज आपने उसको दिये, 20 का आपका pen है, तो अगर minus करोगे, तो यहाँ पे आपके पास 30 र हुई है, अगर बच्चे को classroom में बच्चा माइनस नहीं सीखता, तो वो अपने daily life की यह वाली problem कैसे solve करता, लेकर जाता 50 रुपीज दिये, 20 का पेन लिया और घर आ जाता, ममा पूस्ती चेंज का है, तो मुझे तो पता नहीं, मैंने तो दे दिये, क्योंकि उसको minus करना ही कि मैंने तो 50 दिये थे, 20 का पेन हुआ, तो बच्चे कितने मेरे पास पैसे, तो इसलिए यह जो अगर बच्चा classroom में effective है, तो active है, तो अपनी जो daily life की छोटी मूटी problems है, वो खुद solve कर सकता है, तो इसलिए बच्चे को ऐसी शिक्षा प्रदान कराई जाए, जिससे बच्चे को equal, equal education प्रदान कराई जाए, equality रखी जाए, अब equality किस रूप में रखी जाए, समाजिक आर्थिक रूप में, लड़का लड़की के रूप में, मतलब gender, अगर कोई बच्चा किस एक classroom में 50 बच्चे होते हैं, उन 50 बच्चों में सबकी जो financial condition है, सबका समाजिक इस सबका different होता है, सबका अगर मैं किसी अच्छे family से आ रही हूँ, क्या पता दूसरा उतनी अच्छी family से ना हो, क्या पता कुछ बच्चे मेरे से भी अच्छी family से हूँ, तो इसलिए मेरे पापा की अगर 50,000 तंका है, तो क्या पता किसी के पापा की एक लाग तंका हो, किसी क कि बी सी अर्जार हो तो उनकी फाइनेशल कंडिशन में भी डिफ्रेंस आ गया तो इसलिए टीचर को ऐसी एजुकेशन प्रदान करानी चाहिए जिसके अंदर यह सारी चीजे माहिने ना रखती हो कि आप जाधा फीज दे रहे हो आप कम फीज दे रहे हो फीज तो सब इक्व कम फ़ली एजुकेशन बच्चे को देनी चाहिए इस तरह से नहीं कि आप अच्छी फैमिली से आ रहे हो तो मैं आप जाधा ध्यान दूं कि आप मेरे फेवरेट स्टूडेंटी और जो मिडल क्लास फैमिली से आ रहे हैं आप उनके जाधा ध्यान ना दो सिर्फ उनके लड़का है वो आगे जाके अपनी पीडी को बढ़ाएगा या अपने माबाप के लिए सहरा बनेगा और उसको अपने समाद में लड़कियों को पढ़ाई ना करवाई जाए क्यों दोनों जो है हमारे लिए समाज में इक्वल है जितना लड़का करता है उतना लड़की करती है और इसी प्रकार ऐसी शिच्छा दिजाए जिससे उनके लिए website रूप में भी विबिन्ता ना पाई जाए अगर आप ही classroom teaching में या उसकी नीवी ऐसी होगी, तो आगे भी चलके क्या होगा, इन चीजों में विभिन्ता individual differences रखे जाएंगे, अगर आपके लिए एक office है माल लीजे, office के अंदर एक लड़का या लड़की, same काम कर रहे हैं, कोई caller dropper same काम कर रहे हैं, और लेकिन लड़का होने के नाते, उसको 20,000 तंखा दी जा रहे हैं, और लड़की होने के नाते उसको 10, क्यूं? ये तो possible नहीं है, possible क्या? ये आपको करना ही नहीं है, क्यूंकि काम तो दोनों same कर रहे हैं, दोनों की post भी same हैं, और दोनों अपनी मेहनत भी उतनी कर रहे हैं, टाइम भी उतना ही दे रहे हैं, तो एक की 20 क्यूं, एक की 10 क्यूं, तो इसी लिए equality रखनी चाहिए, जो जो जॉन डीवी जी ने कहा था, उन्होंने ये points रखे थे, जो अपनी प्रियोग शाला में उन्होंने शोध किये थे, उसके अंदर बच्चे को active learner बताया था, second problem solver बताया था, third is equality रखे थे, ये चीज़ उन्होंने दी थे, इसके बाद आते हैं हमारे जो दाशनिक थे, अलफ़र्ड बी ने, अलफ़र्ड बी ने, यानि कि intelligence test का निर्माण किया, बुद्धी परिक्षन का निर्माण, पहली बार सबसे पहले किस ने किया था, बी ने जी ने, intelligent test, ठीक है, जिसको 19.5 में, बी ने, साइमन, मापनी, के नाम से जाने जाने लगाऊं, जो अलफ़र्ड बी ने जीन दे थे, उन्होंने बुद्धी परिक्षन किये थे, intelligent test दिये थे, मतलब आप एक तरह से आपका IQ लेवल या, मानसिक जो हमारा स्थर है, उसके test किये थे, कि बच्चों में कितना मानसिक इस तर होता है, किस के अंदर, ठीक है, 1905 में क्या था, बी ने, साइमन मापी इसको नाम दिया गया, बी ने, साइमन मापी किसके द्वारा दिया गया, अलफ़र्ड बी ने के, वो आपको बीने से ही पता चल जाएगा, कब दिया गया, 1905 में, ये बात रखेगा, इसके बाद आते हैं हमारे, जेम्स, मैकेन, केटल, इन्होंने भी, दो पॉइंट रखे थे, फर्स्ट इस इंडिविजूल डिफरेंसिस, सेकेंड, mental test, ok, इंडिविजूल डिफरेंसिस के बारे में, आपको पता ही दिया है मैंने, कि क्या होता है, और mental test के बारे में भी, आपको पता है, तो हमारे जो, केटल जी थे, इन्होंने भी, इसी पर जोड दिया, इसमें इतना कुछ समझाने वाला है नहीं आपके लिए उसके बाद एक important point है जो cattle है, cattle जी है इनके जो शिश्य थे वो थे EL throndike सबसे important जो हमारे दाशनिक थे और इससे बहुत से questions आते हैं अब जो हम पढ़ रहे हैं, वो आपका पढ़ रहे है EL throndike ये आपके cattle जी के शिश्य थे इन्होंने James Mackin cattle के जो individual differences थे mental test थे, उसको आगे चलके बढ़ाया और EL throndike ने अपने भी कुछ जो experiences थे वो किये थे, इनका जो सबसे important है इन्होंने सीखने को, सीखने सिखाने की पिर्करिया में सिधान्त यानि की laws रखे थे सीखने के कुछ नियम रखे थे सीखने के नियम EL throndike के अनुसार सीखने के नियमों का प्रतिपादित किया गया था जिसके अंदर तीन नियम दिये गए थे जिसमें जो हमारा फर्स नियम था प्रभाव का नियम यानि की law of effect वो सबसे ज़ादा popular हुआ सबसे ज़ादा प्रकाश में आया क्योंकि उसके अंदर बच्चा क्या है अपनी समस्याओं को खुश सुल जाने के लिए सक्षम रहता है EL throndike का कहना था कि शिक्षा और सीखना और सिखाना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बच्चे पर ज़ादा धिया जाए टीचर पर नहीं बच्चे पर ज़ादा धिया जाए कि उसके रुच्च्या क्या है क्या नियम वो लेकर चल रहा है तो इसी नहीं उन्होंने सीखने के यानि law of learning में तीन नियम दिये थे जिसमें प्रभाव का नियम सबसे important है law of effect जिसके अंदर बच्चे को समस्या सुझाने में मदद मिलती है और 1903 में इनकी एक पुस्तक थी शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा मनोविज्ञान किसकी पुस्तक थी E.L. त्रॉंडाई की ये भी आपका यहां पे कोश्यन मनता है कि शिक्षा मनोविज्ञान की पुस्तक प्रकाशित की गई थी वो किसके द्वारा की गई थी E.L. त्रॉंडाई के द्वारा इसके अंदर जो पुस्तक थी पुस्तक के अंदर क्या बात कही गई थी क्या इसके अंदर कॉंसेप्स रखे थे इसमें ट्रांस्वर ओफ नॉलेज यानिकि हस्तांत्रण ज्यान का हस्तांत्रण की बात की गई थी ट्रांस्वर ओफ नॉलेज मनोविज्ञान जो पुस्तक थी उसके अंदर कहा गया था हस्तांत्रण के बारे में यानिकि ट्रांस्वर के बारे में एल्थ रॉंडाई के अनुसार ऐसी शिक्षा बच्चों को प्रदान की जाए जिससे बच्चा अपने पॉजिटिव जो चीजे लर्निंग एक्स्पिरियेंसिस हैं वो आगे चलके किसी भी उसमें सीख सकें अब आप क्या इसमें देखते हैं फॉर एक्जांपल अगर मैं बच्चे को मैस बढ़ा रही हूँ और बच्चे को कॉंसेप्स के लिए रहे प्लस माइनस के डिवीजिबल के फैक्टर्स के तो वो इजीली जब साइन्स को पड़ेगा साइन्स के अंदर जिसे थियोरम वेगरा और एक्वेशन्स वेगरा सॉल्व करने के लिए आती है तो वहाँ पर क्या है वो उसके लिए helpful होगी तो वहाँ पर क्या हो रहा है learning का transfer हो रहा है मतलब आपकी knowledge का transfer हो रहा है कि आपने math के equations को plus science math के equations को science में positive way में transfer किया इसका लेकिन एक rule ये है कि transfer of knowledge तभी अच्छे से हो सकती है जब सामान ने तत्थ है यानि कि elements आपके सामान ने हो मतलब अगर आपके दोनों subject ही अलग-अलग है माल लिजे मैंने किसी बच्चे को math पढ़ाया है नहीं for example science पढ़ाया है तो science पढ़ने के बाद मैं बच्चे को history बढ़ा रही हूँ तो वो तो दोनों अलग-अलग subject हो गए न साइंस और history का तो कोई मतलब भी नहीं है महां पर उनकी कोई previous जो knowledge है उसका transfer हो पाएगा नहीं subject के लिए बिलकुल नहीं हो पाएगा क्यों नहीं हो पाएगा science में जो चीज़े आपने पढ़ी हो उसका history में आप कैसे transfer करोगे दोनों subjects बिलकुल अलग है लेकिन वहां पर क्या होगा आपकी negative transfer होगा वहां पर कोई किसी प्रकार का आपको positive transfer नहीं मिलेगा क्योंकि दोनों में कोई समानता नहीं है लेकिन जहां पर समानता है जैसे math और science में समानता है theorems या equation solve करने के लिए तो वहां पर क्या है बच्चे की math की जो knowledge है जो equation solve करने की knowledge है वो आपकी science में positive way में transfer हो रही है तो वहां पर क्या होगा transfer of knowledge हमारी किसमें रखती थी शिक्षा मनो विज्ञान के अंदर रखी थी अच्छा E.L. Thronaik ने जो अपचारिक अनुशाषन का सिध्धान दिया गया था उसका हनन किया था उसका विरोध किया था कि इस प्रकार की कोई चीज नहीं होती है तो इसी लिए इनों ने अपना एक नियम दिया था अपना एक नियम क्या दिया था E.L. Thronaik ने E.L. Thronaik ने अपचारिक अनुशाषन के सिध्धान का हनन करते वे एक अपना नियम दिया था C.A.V.D C. for पूर्ति कम्पलेशन E. for A. for अंगडित अर्थमेटिक रीजनिंग V. for शब्द वाली यानिके वक्याबलरी D. for दिशा यानिकी डिरेक्शन C.A.V.D किसके द्वारा दिया गया है यह एक तरह का परिक्षन है यह हमारा E.L. Thronaik के द्वारा दिया गया है इसके बाद हमारे आते हैं जो next हमारे दाशनिक थे वो थे B.F. Skinner important है यह भी B.F. Skinner ठीक है अब इन्होंने क्या किया था इन्होंने Thronaik का support किया था B.F. Skinner जी ने जो नियम सीखने के नियम उन्होंने दिये थे उसका आगे चलके use किया था उसको support किया था लेकिन इन्होंने अपना एक वेवार परक वेवार परक उपागम दिया था Means behavior behavior approach इसके अंदर उन्होंने क्या का था कि बच्चों के अधीकम यानि कि learning के लिए उत्तम अवस्थाओं की पहचान करना जो हमारा वेवार परक उपागम है B.F. Skinner के द्वारा दिया गया उसके अंदर यह का था कि जब हम learning कर रहे हैं तो उसके लिए कुछ ऐसे चीजों का पता लगाना ऐसे अवस्थाओं का पता लगाना ताकि बच्चे को हम अच्छे से समझते हुए उसकी problem को solve करते हुए किसी परकार की भी शिक्षा उनको प्रदान कर सके इसके बाद इन्होंने program learning यानि की कार्य कर्मेत अधिकम it's very important कई बार पूछा गया है exam में की program learning आपको किसके द्वारा दी गई है ये हमारी BF Skinner के द्वारा दी गई है अब इसके अंदर क्या कहा गया था कार्य कर्मेत अधिकम जो है हमारा program learning जो है उसके अंदर कहा गया था कि बच्चे का जो एक लक्षे होता है जो एक गोल है जो एक लक्षे है उसके बीच में जितने उपलक्षे आते हैं मतलब जितने पाइदान आते हैं जितनी सीड़िया आती है उन पर बच्चे को पुनरवलन या reinforcement दिया जाना चाहिए अगर माल लिजे हमारा इसको पढ़ाने का मनो विज्ञान को पढ़ाने का एक लक्षे है कि आपको टीचर की जोब मिल जाए लेकिन उसके बीच के उपलक्षे क्या है आपके कि आप एक्जाम में अच्छा स्कोर करें आपको टीचर की जोब गॉर्मेंट अभी तो मिलेगी जब आप एक्जाम में जब पेपर देने जाएंगे DSSB का, KVS का तो आप उसमें मार्क्स अच्छे स्कोर करें तो आपका फर्स जो हमारे सब अबजेक्टिव्स हैं वो क्या है कि पहले मार्क्स अच्छीव करना उसके बाद इंटर्व्यू और बाकी के प्रोसेस हैं लेकिन आपके जो सब जो अबजेक्टिव्स हैं मार्क्स अच्छीव करना, इंटर्व्यू क्रैक करना देन आपका लक्षे अच्छीव होगा कि टीचर बनना तो उसके लिए आपको टाइम टाइम पर रेइनफोर्समेंट दिया जाना चाहिए बच्चे ने जब फर्स स्टेप के लिए किया फर्स लक्षे प्राप्त किया उपलक्षे तो आपको टीचर के दुआरा रेइनफोर्समेंट दिया जाना चाहिए ताकि बच्चा सेकेंड स्टेप तक जाने के लिए मोटिवेटेड हो, इंकरेज हो अगर बच्चे को फर्स स्टेप के लिए करने के बाद कोई मोटिवेशन के लिए कोई रेइनफोर्समेंट नहीं दिया जाता है उसकी शाबाशी नहीं की जाती है तो बच्चा सेकेंड स्टेप पे जाने के लिए मोटिवेट ही नहीं होगा ठीक है, तो फॉर एक्जामपल क्लास में अगर आपने दस बच्चों को दो का पाड़ा लर्न करने के लिए कहा कि टूकी टेबल लर्न करके आईएगा और आपको क्लास में एक बच्चे को खड़ा किया उसने आपको टूकी टेबल नहीं सुए क्योंकि उसको लर्न नहीं है कोई बात नहीं आपने उसको बिठा दिया लेकिन जब आपने सेकिंड बच्चे को खड़ा किया और आपने कहा कि आप टूकी टेबल सुनाईए और उसने प्रॉपर ढंग से बिल्कुल भिना रुके टुके आपको टूकी टेबल सुनादी तो आपका क्या काम बनता है महाँ पे आपको उसी टाइम उसको रेइनफोस्मेंट देना चाहिए उसकी लिए या तो क्लास्वूम में सबसे तालिया बजवानी चाहिए या उसको बोलना चाहिए शाबाश बहुत अच्छा तुमने बहुत अच्छा सुनाया नेक्स टाइम आपको और अच्छा करना और उसी को देखते वे जो बाकी बच्चे हैं वो भी क्या है मोटिवेट होंगे कि आज इसने अच्छा सुनाया है इसको इतनी शाबाशी मिली है क्लास्वूम में सब ने इसके लिए क्लापिंग करी है तो मैं भी कर टूकी टेबल लन करके लाऊँगा ताकि मेरे लिए भी शाबाशी हो मुझे भी सब के लिए मैडम की नजरों में अच्छा बनू मैडम मुझे प्यार करें ये classroom में मेरे लिए भी clapping को तो इसी लिए reinforcement पर जोर दिया गया था कि reinforcement बहुत ज़रूरी है और हमारे लक्षे तक हमें पहुचाने के लिए इसी के साथ साथ जब BF Skinner ने स्टार्टिंग में अपने प्रियोग करने स्टार्ट किये थे तो इन्होंने एक machine का निर्माण किया था जैसे अभी teacher के द्वारा direct way में आपको reinforcement दिया जाता है वैसे ही इन्होंने एक machine का निर्माण किया था जिसके अंदर क्या किया गया था कि आप कोई चीज बोल रहे हैं, सुन रहे हैं तो ऐसी machine क्रियेट की गई थी कि महां से automatically आपके लिए reinforcement दिया जाता था लेकिन वो time के साथ जो था इतनी successful नहीं हुआ तो इसलिए वो मही पर खतम होकर रहे गई इसके बाद आते हैं हमारे bloom इन्होंने 1950 में संग्यात्मकोशल यानि की cognitive skills के बारे में कहा था 1950 में संग्यानात्मक कोशलो पर बल दिया था यानि की cognitive skills पर बल दिया था और इसी का वर्गी करन करते हुए यानि की बच्चे का cognitive skills के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए as a teacher की बच्चे का mental level कितना है वो किस रूप में सीख पाता है वो active learner है के passive उसके अंदर कोई talent है नहीं है वो creative है नहीं है इस तरह की चीज़े क्या है bloom के द्वारा 1950 में संग्यात्मकोशल यानि की cognitive skills के अंदर रखी गई थी और इसको वर्गी करन करने के बाद उन्हेंने कुछ key points दिये थे जिसकी शिक्षकों को knowledge होना बहुत जरूरी है अपने बच्चे को proper ढंग से जानने के लिए जिसमें पहला था हमारा सिम्रण, सेकंड था हमारा बोध, थर्ड था हमारा संसलेशन और फोर्था हमारा मुल्यांकन Bloom जी ने क्या का था कि ये जो चार संग्यात्मक कोशल है as a teacher आपको बच्चों के लिए ये सारी चीज़े खुद भी पता होनी चाहिए कि सम्रण क्या होता है, बोध क्या होता है, संसलेशन क्या होता है, मुल्यांकन क्या होता है अगर आपको इन सब का ग्यान है, तो आप classroom में भी बच्चों का सम्रण, बोल, संसलेशन और मुल्यांकन करने में सक्षम होंगे जिससे आपने बच्चे को जो भी पढ़ाया है, आपको पता हो कि बच्चे ने कितना सीखा, कितना उसके दिमाग में है कितना दिमाग से बहार निकल गया जब आप classroom में उसका मुल्यांकन करेंगे या आपको पता चलेगा कि बच्चा उसको सीखने में किस तरह की problem face कर रहा है ताकि आप next time उसको कुछ और change करके, effective बनाके इस परकार से पढ़ाएं या बच्चे को personally teach करें, जिससे बच्चा उस problem को solve कर सके तो ये सारे क्या हैं हमारे bloom के 1950 संग्यात्मक कौशल के अंदर रखे गए थे इन्होंने शिक्षकों के कौशल पर बल डाला था अब इसके बाद क्या हुआ था? ये सारे जो भी दाशनीकों के बारे में मैंने आपको अब तक बताया कि इन सभी ने अपने अपने प्रियोगों में ये ये कहा कि ये ये चीज़े करने हुए 1950 के बाद इससे भी अलग जो हमारी मनोविज्ञान की परिभाशा रही है मनोविज्ञान की शिक्षा के सा सम्मंद्रा उससे भी जादा effective हो गई के वल सीखना सिखाने की प्रक्रिया नहीं रही कि आपको सिर्फ ज्ञान का प्रदान करना है वो बच्चे को ज्ञान का निवारण करना है नहीं उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़े मनोविज्ञान में यानि की शिक्षा मनोविज्ञान में रखी गई थी वो क्या क्या चीज़े थी वो थी आपका मानसिक स्वास्ते है कि बच्चा mentally कितना helpful है कितना नहीं health उसकी कैसी है समाजिक कू समायोजन अगर समाज में समायोजन के दोरान अगर बच्चा किसी problem को face कर रहा है या किसी गलत रास्ते पर चला गया है तो आपको पता होना चाहिए कि आपका विध्यार्थी किस दिशा में जा रहा है और आपको उसमें किस प्रकार के changes करने है ताकि वो सही रास्ते पर आ सके मतलब आपको guidance प्रोवाइड करवाना education और vocational ताकि बच्चा अपना आगे website चुनने में भी help कर सके उसको पता रह सके कि मुझे आजसाइड लेनी है commerce लेनी है, science लेनी है क्यों लेनी है, किसले लेनी है और इससे आगे के क्या क्या स्कोप open होंगे जिससे मैं अपना भविश्य में अच्छा कर सकूँ तता मापन और मुल्यांकन last था हमारा मापन और मुल्यांकन last में जाके बच्चा क्या है खुद भी और as a teacher आपको भी पता चल सके जिसकी नीव आपने primary class में रखी थी अब जाके future में वो कहां पर, किस स्थर पर है तो ये सारी चीजे क्या है शिक्षा मनो विज्ञान के इतिहास में आती है और मैंने आपको सभी के द्वारा दी गई सारी परिभाशा है, सारे प्रियोग, सारे की पॉइंट्स बता दिये है I hope आपको समझाया होगा Thank you Hello friends, I am Swati Singh आज की हम psychology की class में शिक्षा मनो विज्ञान के महत वो पढ़ेंगे यानि की importance of education psychology आज से पहले भी जितनी भी class मैं आपको दे चुकी हूँ उसके अंदर भी हमने बहुत बार discuss कर लिया है कि education psychology क्या है हमें क्यों पढ़नी चाहिए क्यों पढ़ानी चाहिए क्यों इसके महत्वे हैं क्या importance है क्या scope है क्या value है ये सारी चीज़े क्या है हम बहुत बार discuss कर चुके है लेकिन महत्व के अंदर भी आपकी वही सारी बाते हैं लेकिन आपको पता होनी चाहिए और points tips पे रहने चाहिए कि किस scope के थुरू या किस उसमें आप psychology education psychology का use कर सकते हैं तो मैं आपको मोटे-मोटे तोर पे आज समझा रहती हूँ इसके अंदर जो हमारा first point आता है विकास देखें बच्चे का ही विकास है तो आपको छात्रों के विकास आत्मक विशेष्टाओं के बारे में पता होना चाहिए कि बच्चे का किस-किस रूप में all over development किया जा सकता है किस रूप में उनका all over development होता है किस stages पे होता है जैसे आपको पता है तीन stages होती है आपकी शहशर विवस्था, बाले विवस्था दन किशोर विवस्था और उसके बाद प्रोन विवस्था वगरा तो उसमें क्या है, आपको हर stage पे बच्चे का विकास मिलता है उसमें अलग-अलग feelings मिलती है जो भी हमारी समवेग आत्मा, cognitive, वेगरा different-different feelings और developments आते हैं उनमें बहुत सारी चीज़े ऐसी होती है कि अगर बच्चे को proper guidance ना दी जाए तो बच्चा गलत दिशा में चला जाता है गलत चीज़े अचीव कर लेता है तो ये सारी education बच्चे को provide करानी जरूर है अगर आपको पता होगा कि ऐसा teacher मुझे इस चीज़ की जानकारी है, ये चीज़ की knowledge हो तो आप बच्चे को भी वो चीज़ समझा सकते हो नहीं बताएगा कि माम मुझे ये problem आ रही है या फिर जो चोटे बच्चे होते हैं तो इसलिए क्या है कुछ चीज़े कुछ बच्चे shy होते हैं और आपको पता है कि physically जब development होता है physical development उसके अंदर भी बहुत सारी चीज़े आपकी develop होती है तो इसलिए कुछ बच्चे shyness के कारण नहीं बताते हैं कुछ डर के कारण नहीं बताते हैं और अगर उनको उस तरीके से guide ना किया जाए उनकी problem short out ना की जाए तो वो कही ना कही अपने अंदर कुछ डर घर कर लेते हैं कि पता नहीं मेरे साथ क्या हो रहा है ये चीज़े कैसे होने लग गई अगर उनको proper guidance वहाँ पर ना provide कर आई जाए तो इसलिए बच्चे वहाँ पर क्या है पिछड जाते हैं अलग रूप से चले जाते हैं कुछ गलत चीज़ें अचीव कर लेते हैं जैसे उनकी संगत भी कुछ गलत होती है या कुछ फ्रेंज बहुत अच्छे होते हैं तो उनको वो support करते हैं लेकिन अगर गलत संगत है बच्चे की तो वहाँ पर बच्चा गलत दिशा में जाने की और रहता है तो इसलिए विकास के point of view से आपको ये समझना जरूरी है कि psychology पढ़ने का सबसे important role यही है कि आपको पहले पता हो as a teacher कि बच्चे के अंदर क्या-क्या विकास कब-कब होने वाले हैं उसके बास second आता है कक्षा शिक्षन यानि कि classroom teaching कक्षा शिक्षन का स्वरूप समझना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं first class के students को बढ़ा रही हूँ या 10th class के students को बढ़ा रही हूँ तो उनका जो IQ level है जो mental ability है वो कितनी है जिसे साब से आपको उनको education provide करानी है क्या-क्या चीजों का use करना है महाँ पे कैसा environment create करना है ये सारी चीजे क्या आती है कक्षा शिक्षण में आती है महाँ पे कैसे concepts, कौनसी methods, कौनसी theories रखनी है तो ये सारी चीजे आपके second point teaching process के अंदर classroom teaching के अंदर आती है third point है हमारा कि बच्चों की problem को समझना शिक्षारतियों की समस्या अभी मैंने आपको बताया कि बच्चे की जो problems हैं वो हर stage में different होती है जरूरी नहीं है कि वो educational हो, कुछ personal भी हो सकती है तो इसलिए आपको बच्चे को समझते हुए, उनसे पूशते हुए उन problems को short out करना है ताकि बच्चे अपने mind को stable कर सके और अपने mind में positivity ला सके और वो पढ़ाय की तरफ 100% ध्यान दे सके अगर बच्चे के दिमाग में कोई-कोई बाते चल रही है तो आपकी classroom teaching में भी अच्छा नहीं होगा वो आपकी classroom teaching के अंदर भी क्या है प्रॉपर तरीके से ध्यान नहीं दे सकता जिसके कारण आप जो पढ़ा रही है जो आपका point चल रहा है जो concept चल रहा है वो भी अधूरा रह जाएगा क्योंकि अगर class में 10 बच्चे हैं तो 2 को समझ आ रही है बाकियों को नहीं आ रही है तो उनकी problems को short out करना भी as a teacher आपकी responsibility बनती है उसके बाद हमारा fourth point है व्यक्तिगत भिंता पे दियान देना व्यक्तिगत व्यक्तित भिंता विभिंता इसके अंदर क्या आता है individual differences अगर आपको पता है कि हर बच्चा अपने अपमे अलग होता है कोई भी बच्चा हो, क्या है वो कोई अच्छी family से हो, middle class से हो या low class family से हो, doesn't matter वो हमारे लिए कोई important नहीं रखता है हर किसी बच्चे का IQ level, mental level, physical level सब अलग होता है तो उसी हिसाब से हमें बच्चे को teaching provide करानी चाहिए अगर किसी बच्चे का interest cricket में है तो दूसरे बच्चे का शायर badminton, football इन तरह की चीज़ों में हो क्या पता किसी का dance में हो, किसी का acting में हो और classroom में किसी को कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं कि पढ़ाई की तब बहुत focus हो उन्हें आगे चल के doctor engineer बनना हो तो ये सारी चीज़े क्या है, व्यक्तिकग बिंता के अनुरूप आती है कि आपको as a teacher पता होना चाहिए कि बच्चे के अंदर अगर हमें ये ही नहीं पता कि हर बच्चा अपने अपने अलग होता है समें individualities होती हैं कुछ ना कुछ अपनी, कोई special होता है कोई inferior होता है, कोई superior होता है इस type से, तो आप as a teacher उसको proper ढंक से ना पढ़ा सकते हैं ना guide कर सकते हैं, ना उनकी problem को result कर सकते हैं, तो इसलिए हमारा third, fourth point व्यक्तिकग बिंता है fifth point आता है हमारा प्रभावी शिक्षन विदियो का प्रियोग करना आपको पता है कि कोई 10th class का student है तो आप क्यों, आप महां पे कौन सी teaching method का use करेंगे, अगर मुझे teaching method सी नहीं पता अगर मैं किसी ऐसे बंदे को लाके खड़ा कर दूँ आपके सामने, जिसको यही नहीं पता diet क्या होता है, seated क्या होता है, teaching क्या होती है तो आपको यह भी नहीं बता पाएगा कि उसके अंदर आप क्या-क्या चीज़े psychology में पढ़ते हैं, teaching methods कौन से हैं और उसके क्या-क्या scopes हैं तो इसी लिए as a teacher आपको सारी शिक्षन विदियो का पता होना चाहिए कि आपको किस-किस teaching का कहा पे यूज कर सकते हैं, उसके positive effects क्या हैं, उसके negative effects क्या हैं उसके plus minus के positive negative effects को भी ध्यान में रखकर आपको teaching देनी चाहिए 10th class के बच्चे के लिए, 12th class के बच्चे के लिए आप कभी भी play way method use नहीं करेंगे कभी भी ऐसी चीज़े यूज नहीं करेंगे जिसे show, शराबा और ऐसी चीज़े हो क्योंकि आपको पता है कि वो mentally और physically इतने strong है कि उनको play way method और इन सब methods की कोई जरुवत नहीं है लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं वो थोड़े creative होते हैं, थोड़े चंचल होते हैं इदर उदर भागने वाले और मतलब उनकी mental ability या sitting power इतनी नहीं होते हैं कि आप उनको एक जगा बिठा कर आदे पौने घंटे तक lecture दे सकें तो इसी जी उन बच्चों के लिए ऐसी चीजे या environment create करना चाहिए ताकि वो खेलते-खेलते सीख सकें यानि कि play way methods के दूर और आपका फ्रोबेल ने जो kindergarten वीदी दी है वो और इन सब methods को use करके आपको उन बच्चों को सिखाना चाहिए उसके बाद आता है आपका सामुहिक गति विदियो को समझना सामुहिक गति इसमें क्या है आपको पता होना चाहिए बच्चों के लिए कैसी किस प्रकार की शिक्षा रखी जाए group, individual या इस type से तो इसके अंदर वो सारी चीज़े आती है और दूसरा इसके बाद का point आता है हमारा पाठे करन का निर्माड पाठे करम के निर्माड के अंत्रकत आपको ये सारी चीज़े पता होनी चाहिए कि आपको कौन से लेवल के according अपना पाठे करम याने की content ready करना है जिससा आपसे बच्चों के लिए बहुत interesting हो, effective हो अगर आपको छोटे बच्चों के लिए रखना है पाठे करम अपना content ready करना है, पाठे पुस्तक ready करना है, curriculum ready करना है तो उसके अंदर आप कोशिश करेगा, कि उसके अंदर ऐसी चीज़े हो, जो थोड़ी storytelling हो कहानी के रूप में हो, कविताओ के रूप में हो, play way methods हो, interesting pictures हो, cartoons हो तो बच्चे क्या है, उस चीज़ को देखते हुए और समझते हुए बहुत जल्डी learning करते हैं क्योंकि वो इतनी अच्छी होती है, कि बच्चे उनकी तब attract होते हैं, उनके colors के लिए, उनकी picturization के according लेकिन अगर आपको बड़े बच्चों के लिए कोई content ready करना है, तो आप उसके अंदर ऐसी चीज़े रख सकते हैं कि ये सारी चीज़ों को avoid करते हुए तो वहाँ पे क्या है, आपको बच्चे की age और level देखकर ही अपना पाठे बुस्तक निर्मान करना चाहिए उसके बाद जो हमारा last point आता है इसके अंदर, वो है mark darshan यानि कि guidance At last, शिक्षा मनो विज्ञान को समझने के लिए, पढ़ने के लिए इसलिए useful है कि आप बच्चों का proper way में mark darshan कर सके एक अच्छी उनको guidance provide करा सके क्या है उनकी वो personal guidance हो या educational आप उनको mark darshan दे रहे हैं या vocational ही दे रहे हैं तो इसलिए अगर आपको पता है कि vocational, personal और education में क्या differences है, किस रूप में आपको क्या education provide करानी है, बच्चे को कैसी guidance देनी है तो आप बच्चे को भी एक अच्छे guidance के रूप में, mark darshan के रूप में मिल सकते हो क्योंकि अगर बच्चे को proper guidance पर आप नहीं होती है, तो बच्चे कई बारी एक गलत दिशा में चले जाते हैं या अब तक कि जितनी पढ़ाई उन्होंने करी है, वो भी उनके लिए useless होती है, क्योंकि वो आगे उसको ठीक तरह से use ही नहीं कर पाते है उनको scope ही नहीं पता होता, कि आगे हमने science side पढ़ी है, art side पढ़ी है, commerce side पढ़ी है, तो वो उसका use हम कहां करे, वो बच्चों के लिए scopes नहीं पता होते, तो इसलिए आपको बच्चों के लिए as a mark दर्शक बनना है, कि उनके scope के बारे में बताएं, कि आप अपनी teaching को effective बन आने के लिए कहां कहां पे use कर सकते हैं, क्या scope उसके लिए बच्चे के लिए open हो सकते हैं, personal guidance आप बच्चे को ऐसे दे सकती हैं, कि अगर बच्चे को कोई problem आफेस करनी पड़ रही है, उसकी family related हो, उसके दोस्तों से related हो, या उसके environment से related हो, तो वहां पे आप बच्चे को guidance दे सकते हैं, बच्चे के as a friend बनकर आप उससे share कर सकते हैं, कोई भी चीज़, उसको suggest कर सकते हैं, कि आप ऐसी condition में ये चीज़ कीज़े, इस condition में ये चीज़ कीज़े, तो इससे क्या है, बच्चे को जो बच्चे के ऊपर मानसिक रूप से burden है, वो भी कम करने में आप बच किसी भी चीज़ का positive point है, वहाँ पे negative point तो होता ही होता है, अगर psychology पढ़ने के आपके positive point है, तो negative भी कुछ ना कुछ होंगे, तो उसमें से मैं एक दो point आपसे discuss कर लेती हूँ, कि जो first आपका negative point है, यानि कि see my है मनोविज्ञान को पढ़ने की, वो ये हैं, कि केवल as a teacher, ये तो कुछ teachers ऐसे होते हैं, केवल पढ़ लिया और अपना exam के लिया कर लिया और आपने job ले ले लेकिन उसके बाद ये सारी चीज़े केवल एक किताबी भाशा बन कर रहा जाती है, आपके लिए आप उसको daily life में, या अपनी teaching process में, या आप जब teacher बन गए हैं, तब आप apply न आते हैं, तो उससे क्या होगा, ये सिर्फ किताबी भाशा बन के वहाँ पर रह जाती है, तो इसलिए शिक्षा मनोविज्ञान को समझना पढ़ना ही जरूरी नहीं है, उसको use करना भी जरूरी है, और second point हमारा ये आता है, कि हर किसी की जो individual differences होते हैं, उसके अंदर कुछ ब आपने ये चीज़ पढ़ ली है, मैं अगर as a teacher हूँ, तो मुझे पता है कि psychology ये शिक्षा मनोविज्ञान की क्या importance है, मैं क्यों पढ़ रही हूं इसको, लेकिन अगर मैं बाद में उसको apply नहीं करूँगी, तो मेरे लिए तो ये पढ़ना useless है, तो इसलिए इसके बाद, second point क्या है सबका mental level according होता है, उसके according इसको applicable करने में सहायक नहीं होते हैं, मतलब अगर कोई teacher पाठे पुस्तक का निर्मान कर रहा है, तो अगर चार teachers हैं और वो पाठे पुस्तक का निर्मान कर रहे हैं, तो क्या पता first teacher इतनी अच्छी पाठे पुस्तक का निर्मान कर दे, कि उसमें सब चीजे डाल दे, जिससे बच्चे बहुत जादा interest लो, और बच्चे को समझ भी आ जाया, interest भी develop हो जाया, बच्चे का मतलब all over development उससे हो रहा हो, लेकिन जो second teacher है, क्या पता वो कुछी points को ध्यान में रखकर पाठे पुस्तक का निर्मान करें, जिससे बच्चे के all over development में से कुछी points कवर हो, यानि कि कुछी developments हो पाएं, like third teacher है, third teacher उसमें से कोई भी एक भी ऐसी पुस्तक का निर्मान करें, जिसके द्वारा एक भी development बच्चे के लिए helpful ना हो, तो इस तरह से teacher भी ऐसा होना चाहिए, कि वो अपनी capability को जानते हुए, इस तरह से पाठे बु यूज करें, ताकि बच्चे के लिए वो future में, या as a teacher के लिए भी वो अच्छा साबित हो, या इसके साथ हमारा यहाँ पर last point खतम होता है, यह वाला chapter भी आपका complete हो गया, next में try करोगे आपके लिए theories दाने का, जो बहुत, जो हमारे learning process की theories हैं, वो हम करेंगे, और उसमें आपके थ्रोंडाइक, पैवलो, स्कीनर वेगरा की all over theories में लेकर आऊंगी, तो उस chapter को ध्यान से समझेगा, thank you, good morning friends, I'm Swati Singh, आज हम अपने psychology के methods start करने वाले हैं, कि विधियां क्या होती हैं, आपको पताएं कि teaching learning process में हमारे methods का क्या use है, अगर हम अपना teaching learning process start कर रहे हैं, तो उसके अंदर teaching learning process को बहुत effective और useful बनाने के लिए, meaningful बनाने के लिए, हमें different type of methods use करने होते हैं, अब वो methods क्यों use करने होते हैं, हमारे पास जो हमारी class होती है, वो कोई भी standard की हो, उसके हिसाब से हमें methods use करने होते हैं, कि बच्चों को किस हिसाब से, किसी method के थुरू बहुत से सिखाया जा सके, जैसे first class के बच्चे, second class के बच्चे, जो छोटे बच्चे होते हैं, first to fifth class के बच्चे, वो बहुत active होते हैं, तो इसलिए उनको हम हमेशा always play way method, creativity और activities के थुरू सिखाना ज़्यादा सही समझते हैं, क्योंकि वो एक जगा बैठ कर methods को पढ़ना, या फिर lectures को सुनना, उस चीज़ में जादा ध्यान नहीं देते हैं, और जो बड़े बच्चे होते हैं, वो lecture methods वगेरा से easily पढ़ सकते हैं, क्योंकि उनकी sitting power और उनका जो mind, mental ability होती है, वो इतनी develop हो जाती है, कि वो बैठ कर भी एक दो घंटे आपका lecture ब्यार कर सकते हैं, तो हमारे teaching method जो हैं, बहुत useful हैं हमारे psychology और pedagogy के अंदर, इसके अंदर हमारा जो first हम आज बात करेंगे, वो है अंतर निरिक्षण विधी, यानि कि इंट्रोवेक्शन method, अब ये होता क्या है, सबसे पहले ये method किस ने दिया, ये method हमारा वोंस, टिचन, स्ट्राउट, और विल William Woods, sorry William James, इसके प्रतिपादक, अंतर निरिक्षण विधी के प्रतिपादक यान कि इस methods को जो लेकर आये थे, psychology के अंदर, मनोविज्ञान के अंदर, कि इस method का हमें use करना चाहिए, teaching और learning, learning और teaching process को effective बनाने के लिए, वो हमारे ये चार मनोविज्ञानिक लेकर आये थे, पहले तो बात कर लेते हैं, अंतर निरिक्षण विधी होती है, देखें, अंतर और निरिक्षण, अंतर से आप समझ रहे होंगे, अंतर, ठीक है, अंतर निरिक्षण विधी होती है, कि बच्चा या व्यक्ति खुद अपने अंतर जाक के अपना observation करे, इसमें आपको second person या third person की जरुवत ही नहीं पड़ती है, इसके अंदर खुद व्यक्ति अपने आपका निरिक्षण करता है, कि उसने कितना सीखा, उसकी कम्या क्या है, उसको कहां तक उस कम्यों को दूर करना है, और आगे कैसे अपनी learning करनी है, इसमें आपकी कोई भी second या third person कोई help नहीं करेगा तो अंतर निरिक्षण विदी का मतलब होता है, कि व्यक्ति खुद अपने द्वारा निरिक्षण करे, अपने द्वारा अपना ज्यान प्राप्त करे, कि उसमें क्या कम्या है, किन चीजों को उसने learning में अचीव किया है, और क्या चीजें रह गई हैं, यह होती है हमारी अंत माइंड पर बल देना चाहिए, मिस अगर बच्चा, अगर कोई भी मैं हूँ या आप है, या कोई भी स्टूडेंट है, वो अपना विरिक्षण या अपना अंतर निरिक्षण या observation खुद का कैसे करेगा, जब वो conscious रहेगा, यह तो नहीं कि unconscious में वो आधी नींद में, या स situation में, तभी क्या है, वो अपने आपके बारे में ज्यादा अच्छे से बता पाएगा, तो अंतर निरिक्षण विधी के द्वारा, चेतन अनुभूतियों पर बल दिया गया था, चेतन अनुभूतियों पर बल, ठीक है, इसके बाद किसी भी वेक्ति को, मतलब चेतन observation होता है न, खुद के लिए, वो किस रूप में कर सकता है, या उसको किस रूप में effect किये जा सकती है, जो भाईये चीज़े हैं, भाईये वजतू है, internal या external process होते हैं, बच्चे की classroom से अलग, वो भी क्या है, बच्चे की इस process को effect करती है, वो कैसे effect करती है, मान लीजे कि science में एक chapter है, कि chapter उसका, chapters उसका factors का है, factors का, factors का chapter पढ़ रहा है, तो वो खोद अपना connection कर रहा है, कि मैंने कौन-कौन से methods learn कर लिये, कौन-कौन से equations solve कर ली, और क्या चीज़ रहे गई, या फिर कहां पे कौन से गलती है, जिसे इस errors को मुझे दूर करने है, तो वहां पे क्य है, कई बाजी जो external चीज़े होती है, वो effect करती है, भाईय वस्तूबे बच्चे का ध्यान चला जाता है, अगर classroom teaching के अंदर बच्चा factor पढ़ रहा है, और बहार से कोई disturbance create हो रही है, like कोई sound आ रही है, या फिर जो teaching learning process चल रहा है, उसमें teacher ठीक से नहीं समझा पा रही है, व वो कमी हो जाती है, क्योंकि ना बच्चा खुद achieve कर पाता है, तो उस वे में बच्चा खुद भी अपना निरेक्षन नहीं कर पाता है, और इसके अंदर बच्चा क्या है, बच्चे को ही अपना सारा process करना होता है, निरेक्षन भी खुद करना है, और अफ्लोकन भी खुद इसके अंदर रखी गई है उसके बाद अब इसके गुण और दोश देख लेते हैं आपको समझ आई गया है कि अंतर्न इडिक्शन विधी क्या है उसका मैंने बता दिया वों स्ट्राउड और जेम्स विलियम जेम्स ने आपकी ये विधी दी है और इसमें चेतन अनुबूति के तत्वों पर बल दिया गया है कि आपको कॉंशन्स देना चाहिए अपने खुद का अध्यान करना है अब इसके गुण समझ लेते हैं इस विधी के गुण बच्चों को सूचना प्राप्त हो जाती है इस विधी का पहला गुण यह है कि अंतर्न इरेक्शन विधी के सुचना प्राप्त होती है मतलब इसमें कोई आरड हम क्रिये नहीं कर सकते अगर बच्चा बोल रहा है कि मुझे फूटबाल पसंद है तो मतलब फूटबाल पसंद ही है वह अपने छीज में कोई भी अपना माइं चेंज नहीं कर सकते है क्यो informing आप उसको दस होगा कि जो भी हमें सूचना मिल रहे हैं वो डियरेक्ट बच्चों के तुरू मिल रही है सेकेंड इसके अंदर आता है लचीला पन यानि कि फ्लेक्सिबल्टी लचीला बन है इसको हम कैसे भी अपने हिसाब से रख सकते हैं मैथट्स को मतलब बच्चा कहीं पर भी अपना अंतर निरेक्शन कर सकता है इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको क्लास्रूम टीचिंग के अंदर ही अपना ओब्जर्वेशन करना है या फिर खाली समय मे करना है या बच्चा क्या है अपने खेल दोरा घर पर तयूशं mec और बाकी चीजों पर जहां पर वो अपने फ्रेंस के साथ रहता है वहल है अपनी खुद की य॥ों कर सकता है कि उसको क्या चीजे पसंद है क्या नहीं पसंद है इन सब चीजों के द्वारा और उसके बाद आती है साधारन विधी थर्ड पॉइंट है हमारा कि बहुत साधारन विदी है इसके लिए हमें कोई भी extra effect नहीं करने पड़ते हैं कोई भी extra चीजे महां पे create नहीं करने पड़ते हैं जैसे कुछ विदियां बहुत महेंगी होती हैं उनमें बहुत जाधा time consume होता है तो और कुछ वीडिया ऐसी होती है कि आपको जैसे like play way method कि आपको ground की जरुवत पड़ेगी ही या फिर कोई इतने space की जरुवत पड़ेगी जहां पर बच्चों को खिलाया जा सकता है अब इसका एतिहासिक महत्व कैसे रखा है देखिए अंतर निरिक्षन विधी अपने आप में ही एतिहासिक है क्योंकि अगर आम इसको teaching learning process में यूज ना करें तो उसके बाद भी आप देखते होंगे कि घर की अंदर या friend circle में बच्चों की दिमाग में कुछ ना कुछ conscience mind में उनके चलता ही रहता है मतलब कोई ना कोई situation में अगर बच्चा खड़ा भी है तो यह नहीं कि उसके दिमाग में कुछ नहीं चल रहा हुआ उसके दिमाग में भी बहुत सारी बातें चल रहे होंगी like friends के बारे में हो सकती है कोई party के बारे में हो सकती है कोई study related हो सकती है तो वो क्या है वो सारी चीज़े क्या है वो कुछ ना कुछ कही ना कहीं किसी ना situation में कुछ ना कुछ observe करी रहा है तो इसलिए एतिहासिक मेह इसलिए है क्योंकि जब से बच्चे का जनम होता है और उसके मरन तक उसके माइन में कोई ना कोई चीज़े या process ऐसे create होते ही रहते है कि आप उसको रोक नहीं सकते है आप उसको यह नहीं कि अगर classroom में अगर teaching नहीं भी चल रही है और आप students को बोल दें कि बच्चों आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे आप राम से बैट जाएए या अपनी notes book खोल लीजे आप खुद learning कर लीजे self study करेए तो कई बच्चे होते हैं जुनको studies करने होते हैं वो studies करते हैं कुछ head down करके बैट जाते हैं तो तब भी उनके mind इतना creative होता है इतना conscience रहता है कि उसके अंदर कोई ना कोई बाते चलती रहते हैं क्या वो teaching से related हो उनके friends से related हो family से related हो तो इसलिए इसको एधिहासिक महत्व के अंदर रखा जाता है अब इसके दोश के बारे में बात कर लेते हैं जहां कर किसी भी विदी के गुण हैं तो उसके दोश भी होंगे कि हमें किस तरह से ये जो अंतरन इडिक्शन विदी हैं बच्चों को कैसे effect करती हैं क्या इसके harmful हैं कि हम बच्चों के लिए यूज ना करें कौन सी क्लास तक यूज करें और किस situation में यूज करें तो इसलिए इसके कुछ दोश भी रखे गए हैं उसके बारे में discuss करते हैं दोश है इसके मनोधशा का परिवर्तन होना मनोधशा का परिवर्तन होना इससे आप क्या समझते हैं मनोधशा का परिवर्तन होना means जो बच्चे का अभी presently जो mind है जो मतलब mental ability है वो दूसरी situation में आपको नहीं पता कि वही रहेगी या नहीं या किसी और situation में वो change हो जाएगी या नहीं for example अगर लाइक माल दीजें कि आपने बच्चे को कोई creative चीज करने के लिए दी या कोई activity करने के लिए ठीक है बच्चा उसके अंदर क्या है interest ले रहा है उस चीज को कर रहा है अचानक उसके अंदर उसके दोस्त ने या किसी और ने कोई disturbance create कर दी तो जो उसका present of mind होगा वो क्या है automatically change हो जाएगा जैसे हमारी emotions situation के साथ change हो जाते है कभी हम एक मिनट में खुश हो जाते है किसी चीज को देखके तो कभी दूसरी situation में बहुत upset हो जाते है किसी चीज से तो ऐसे ही जो हमारी मनोधशा है यानकि conscious mind हो भी हर situation में different activity करता रहता है different situations में change हो जाता है तो इसलिए अंतर निरिक्शन विदी से हम यह नहीं कह सकते कि बच्चा जो भी अपने बारे में observe करेगा वो सत्ते ही हो क्या पता कोई ऐसी चीज बच्चा observe कर रहा है like कि math का कोई concept है और उसमें बच्चे ने कोई math equation या math solve किया और कि उसका answer correct नहीं आया तो बच्चा उसमें क्या है हमारे हिसाब से as a teacher आप उसको पूरा ही wrong कहेंगे क्योंकि formula put किया ठीक है लेकिन equation अगर उसने जो math का sum है वो ठीक solve नहीं किया तो answer आपको appropriate नहीं मिलेगा तो आप उसको गलत ही कहेंगे उसको zero marks ही देंगे लेकिन बच्च उसमें एक negative और एक positive रखेगा कि मेरा method ठीक था लेकिन मेरी equation में वो sum solve करने में कहीं न कहीं पर problem हो ठीक है तो उस हिसाब से भी मनोजशा के हिसाब से भी महां पर बच्चा एक negative और एक positive point लेकर अपने लिए चलेगा वो अपने आपको पूर्ण रूप से गलत नहीं बताए सेकेंड आता है इसमें दोशपूर्ण निरक्षन दोशपूर्ण क्यूं है वहीं सेम चीज है कि बच्चा कभी भी अपने बारे में अगर कोई चीज negative भी है या गलत भी है उसके according अकर बच्चा कोई चीज पढ़ रहा है या अपने समाज से जुड़ा हुआ है या उसको ऐ अगर इसी किसी चीज की माली जे समाई उजन करने में समाज के अंदर शोशल में उसको कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर ऐसी चीज़े कीरियेट हो रही है कि वह किसी गलत चीज को गें कर रहा है गलत आददों को habits को गें कर रहा है तो बच्चा महा पर अपना ठीक तरह पूछेंगे कि आप स्मोक करते हो उसको दिल से पता है कि हा मैं करता हूं लेकिन वो पेरेंस के सामने क्या है महां पे आपको गलत आंसर ही करेगा कि नहीं मैं स्मोक नहीं करता है तो इसलिए वहां पे दोश्पूर निरिक्षन हमें प्राप्त होते हैं तो उसके पेरेंस भी क्या है उस पर ट्रस्ट करके वो चीज़ सत्य मान लेते हैं कि हमारा बच्चा स्मोक नहीं करता है ओके थर्ड पॉइंट इसमें आ जाता है आकडों का आत्मनिष्टदा आत्मनिष्टदा से क्या मतलब है आत्मनिष्टदा से मतलब है कि कोई भी बच्चा अपने बारे में या फैमली मेंबर्स या फ्रेंड्स कभी भी कोई आपको नेगेटिव पॉइंट नहीं बताएंगे एकडों के अंदर आत्मनिष्टा आ जाती है मान लिजर अगर बच्चे का ऑब्जरवेशन या पिर आत्मनिष्टदिव विदि के दौारा किसी टीचर के दौरा किया जा रहा है कोई किसी एक टीचर ने बोला कि आप यही सेम टॉपिक का आत्मनेक्शन करके मुझे रिजल्ट बताईं और सेटिचर ने भी सेम उसी टॉपिक पर बच्चे का आत्मनेक्शन करने के लिए बोल दिया तो क्या है आकड़ों में आत्मनिष्था किस रूप में आ जाएगी कि दोनों टीचर्स का जो प्रोजेक्टिव होगा या फिर उनका पॉइंट ऑफ व्यू होगा वो शायर डिफरेंट हो सकता है उनको क्या पता बच्चों के लिए बच्चों के अनुसार आंसर सेम मिले लेकिन बच्चे जहां पर टीचर क्या है अपनी जो उनकी खुद की मेंटालिटी है वो वहां पर क्रियेट कर सकते हैं किसी student को अगर कोई teacher जाधा like करता है तो वो हांपे क्या होगा उसके लिए positive ही देखेगा उसको 100 अफ तो 100 ही देगा लेकिन अगर किसी teacher को कोई student पसंद ही नहीं है तो वो अगर अच्छा भी करता है तो वहाँ पे वैज उस situation में वो उसको ना पसंद करते हुए 100 में से 50 ही दे कि उसके बाद आता है एक रूप में एक रूप से प्रियोग आत्मक नहीं है अप सभी situation में आत्मन इरिक्षन विधी का प्रियोग नहीं कर सकते हैं को बहुत सी conditions होती हैं झिस में आप इसका प्रियोग नहीं कर सकते हैं सबी methods क्या है, सबी situations में useful नहीं होते हैं, आप play way methods को बड़े बच्चों के लिए नहीं रख सकते हैं, activity methods को बड़े बच्चों के लिए नहीं रख सकते हैं लास्त है इसका point अधिक विशवशनेता होना, अधिक विशवशनेता होना, इसमें क्या है कि बच्चा कभी भी अपना observation कर रहा है, आत्मनिरिक्षन कर रहा है, तो इसके अंदर क्या है, बच्चा, उसकी family, उसके friend उसी का ही support करेंगे अब इसमें क्या है, अगर विशवशनेता होती है कि reliable होना, अगर आप आज उसका, मतलब किसी भी topic को लेके आत्मनिरिक्षन कर रहा हैं, तो दस महीने बाद भी जब उसी topic पर आप उसके इस method के through observation करवाएंगे, तो आपको same result मिलना चाहिए आज मैंने एक topic पर उसका आत्मनिरिक्षन करवाया, तो मैंको 10 में से knowledge 9 मिले, अगर 10 महीने बाद same topic पर मैं उसका observation करवा रही हूं दुबारा से आत्मनिरिक्षन के दुबारा, तब मैंको 10 में से 5 मिले, तो यहाँ पर क्या है, आकडों में difference आ गया, पहले 9 ते फिर घट कर 5 हो गए, या पहले 10 होंगे, फिर घट के 11, 12, ऐसे हो जाएंगे, तो इसका मतलब यह विश्वेशनता नहीं हुई, हमको दोनों results क्या है, different, different मिले, for example, कोई बच्चा, अगर अपने आपको इमानदार बोलता है, कि मैं बहुत इमानदार हूं, मैंने बच्चे से पूछा, क इस मैं मैं इमानदार हूं, तो आज आपने कोई ऐसी चीज दिखाई, कि मानले उचे क्लास के अंदर 10 का नोट पड़ा हुआ, बच्चे ने क्या किया, वहाँ पे अपनी इमानदारी दिखाने के लिए, वो 10 का नोट उठा कर, अपनी माम को दे दिया, कि माम ये गिरा बिला मुझे, जिसका भी है, आप उसको दे रीचे, ठीक है, तो वहाँ पे क्या था, उससे अपनी विश्विशनता क्रेट करके दिखा दी माम को, लेकिन अगर 2 घंटे बाद, या 3 घंटे बाद, वो 10 के नोट की जगा, 500 का नोट हो, और बच्चा उसको देखके, उसके मन अपने पास, माम को इनफॉर्म नहीं क्या, तो वहाँ पे क्या है, कि हम उस गुड में, कि बच्चा इमानदार है या नहीं, तो विश्विशनता नहीं रहती है, कि बच्चा एक सिचुएशन में इमानदार है, दूसरी में नहीं है, कंडिशन में दोनों में सेम है, वहाँ पर क्या हुआ केवल रुपीज का जो difference आ गया उसके साब से बच्चे का वो जो गुण था वो परिवर्तन हो गया तो इसलिए वहां पर हम बच्चे को इमानदार नहीं कहेंगे पहली वाली situation में बच्चे ने अपना artificial behavior create किया था सिर्फ दिखाने के लिए तो इसलिए अधिक विश्वेशनिता नहीं होती है इस method की बच्चा अपने according कोई भी situation को create कर सकता है और उसको edit करके हटा भी सकता है तो आंतर निरिक्षण विदी हमारी complete हो गई है इसके बाद जो हमारा next topic आएगा वो भी method के उपर होगा ह हम second method start करेंगे thank you hello friends I'm Swati Singh हमारा जो second method है वो है वस्तोनेस्ट निरिक्षण या प्रेक्षण यानि कि objective या observation method observation क्या होता है पहली बात तो यह जो हमारा method दिया गया है वो हमारे वहवारवादियों के दुवारा दिया गया है वहवारवादी वहवारवादी के दुवारा क्यों दिया गया है क्योंकि observation के through आप किसी बच्चे का वहवार ही judge करते हैं अगर observation आप किसी का कर रहे हैं तो आप बच्चे के वहवार को ही notice करेंगे कि बच्चा कैसा वहवार कर रहा है किस situation में कैसी चीज़े create कर रहा है अप evaluation करेंगे जिस भी चीज का आपको बच्चे का observation करना है सबसे पहली बात कि observation में किसी भी व्यक्ति का वहवार या घटना को देखकर उसका एक ऐसा क्रमबंद रूत तयार किया जाता है जिससे हम बच्चे के वहवार के बारे में अच्छे से पता लगा सके कि observation के थुरू कि हम बच्चे को किस situation में रख सकते हैं या उसके अंदर कौन सी चीजे हैं कौन सी नहीं है अगर मान लिजे बच्चे को आपको judge करना है कि बच्चे का interest किस चीज में है तो आप क्या उसको कैसे judge कर सकते हैं आप उसको classroom से अलग जब आप वह बच्चा ground में खेल रहा होगा महां पर कर सकते हैं जैसे sports clubs होते हैं या फिर sports के आपके periods होते हैं तो उसके अंदर क्या कर सकते हैं आप बच्चे को सबी बच्चों को बोल देते हैं कि यह चीजे यह खेलने की चीजे आपके सामने हैं आपको जो बसंद है आप उठा के खेलिए तो जिसका जिसमें interest है कोई badminton खेल सकता है महाँ पे कोई cricket के लिए football वेगरा यह सारी चीजे वो अपने interest के साब से choose कर लेंगे तो वहाँ पे आप observe कर सकते हैं कि किस बच्चे का किस play में यह किस sports में interest है ओके और इस method के through हम बच्चे के कुछ शीलगुणों का पता लगाते हैं जैसे अभी रुच्ची य हम बहुत अच्छे से पता लगा सकते हैं अभी शमता बच्चे का अपिट्यूड या वेक्ते तूँ या वेक्ते तूँ बच्चे की personality कैसे है इससे भी आप judge कर सकते हैं कि बच्चे का वेक्ते तो वह कहता है उसके क्या personality है तो observation के through हम judge कर सकते हैं like अगर आप कही पर जा र आपके सामने से कोई व्यक्ति आ रहा है तो आप सबसे पहले उसको कैसे उसकी पस्नालिटी को कैसे उब्जर्व करेंगे सबसे पहले आप उसके कपड़ों की ठंक से उब्जर्व करेंगे उसके चलने के स्टाइल से उब्जर्व करेंगे उसकी चाल धाल इन सब चीजों से उ नहीं पता सकते हैं क्योंकि व्यक्तित्व के अंदर हमारा internal और external दोंवा आइफ external तो जज कर लेंगे उसके कपडों से उसकी चाल्डा से लेकिन इंटर्णल याप नहीं बता सकते हैं कि उसका नेयच्चर कैसा है उसकी पास्ट नाल्टी किस रूप में है कि इसको इसके जो दो हुआ इनको दो स्क्राप में रखा गया है कि फर्स्टेप है स्वेभाविक इस भाविक रूप से हम किसी भी बच्चे का प्रेक्शन कर सकते हैं और सेकिन है से भागी से भागी प्रेक्शन सो भावी क्या हो गया कि किसी भी बच्चे का या व्यक्ति का आपको जिसका उब्जर्व करना है आप उसको बिना बताए आप उसको उब्जर्व कर सकते हैं अगर कोई बच्चा खेल रहा है या classroom में है तो अगर आपको किसी बच्चे को observe करना है कि उसका interest पता लगाना है या उसकी आपको behavior जानना है कि किस रूप में है बच्चा अच्छी चीज़े कर रहा है गलत चीज़े कर रहा है तो आप वहाँ पर क्या कर सकते हैं उसको बिना बताए उसको observe कर सकते हैं कहीं पर अभी classroom teaching में, staff room के बाहर, play way ground में, periods में तो वहाँ पर क्या होगा बच्चे को आप बिना बताए उसके कुछ skills को observe करके एक data तयार कर सकते हैं कि बच्चा इस situations में ऐसे react करता है इस situations में ऐसे react करता है इस type का behavior अपना रखता है तो वहाँ पर ही प्रेक्शन आप कर सकते हैं बच्चे आपको proper answer ना करें वो आपके सामने इतना comfort ना हो कि अपनी बाते share कर सके या अपना interest बता सके या अगर किसी बच्चे की personality judge करना चाहरे तो वहाँ पर वो आपको एक appropriate answer नहीं करेगा और दूसरा है सहभागी प्रेक्शन के द्वारा कुछ ऐसी चीज़ें आप create कर स observe बच्चों को कर सकते हैं अग जैसे कुछ चीज़ें होती है activities में कि आपने group discussion रख दिया classroom के अंदर तो उसके अंदर 5 बच्चे हो गए आप हो गए कि आपने भी involve कर दिया कि मैं भी group discussion में शामिल होंगा तो वहाँ पर क्या है आप बहुत सी चीज़ें notice कर सकते हैं कि बच् personality के है क्योंगी हर कोई अपनी personality के साब से अलग तरह से अपनी बात को present करता है तो वहाँ पर क्या है आपको सहब आगी बनके activity के अंदर involve होके बच्चों के साथ एक पार्ट बनके वहाँ पर आप observation method को use कर सकते हैं किसी भी चीज़ के अंदर जिसका आपको observation करना है उसके ब valid है और reliable है valid और reliable कैसे है valid ऐसे है कि बच्चा जो भी अपने बारे में चीज़े कहेगा या बताएगा या behave करेगा या फिर उसकी personality जो आज है वो भी 4 दिन के बाद रहेगी रहेगी यही नहीं कि उसकी personality 10 दिन के बाद 15 दिन के बाद automatically change हो जाएगी तो इसी लिए हम इसको व्याद और विश्वेशन है था कि पैड़ी में रखते हैं सेकिंड है समय वह शर्म की बचट इसमें किसी भी type के मतलब time consuming नहीं है जादा और जादा महनत भी नहीं करनी पड़ते हैं क्योंकि classroom teaching में play way ground में और कोई भी discussion के अंदर या फिर कोई activities की जारी है वहाँ पर भी आप बच्चे को observe कर सकते हैं और इसके लिए हमें किसी भी train इन मनोविज्ञानिक को higher करने की जरूरत भी नहीं पड़ती है कि इतना मुश्किल वेथर्ड है जो teachers के द्वारा नहीं हो सकता है इसको teacher के द्वारा monitor के द्वारा भी useful है कि हम उसको वहाँ पर बच्चे कि किसी भी चीज़ का observation करने के लिए classroom में ये classroom के भाहर भी इसको use कर सकते हैं थर्ड आता है आसाधरन बालकों के लिए बहुत important है आसाधरन बालकों के लिए लापकारी जो आसाधरन बालक हैं मतलब इस type के बालक हैं जो किसी रूप से पीडित हैं या उनके सामने कोई ना कोई ऐसी problems हैं जो वो share नहीं कर पा रहे हैं या कि अपनी family में नहीं बताते हैं अपने friends को नहीं बताते हैं तो आप उनके behavior से भी उनकी चीज़ों को जान सकते हैं अगर कोई बच्चे के सामने कोई mentally pressure है उसके उपर कोई physically pressure है उसके उपर तो बच्चा क्या है अपने behavior के थुरू वहाँ पे अपने आपको show करता है कि उसको कोई ना कोई ऐसी problem face करनी पड़ रहे हैं जिस आपसे वो अपनी classroom teaching में ध्यान नहीं दे पा रहा हैं कुछ बच्चे होते हैं अलग थलग रहते हैं कटे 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 क्लास में पीछे बैठते हैं किसी भी activity में involved नहीं होते हैं अपने उनका कोई friend circle नहीं होता है तो वह वैसे बच्चे होते हैं जो पिछड जाते हैं जो किसी ना किसी रूप में कट जाते हैं तो उनके सामने कोई इसी problems होती हैं, जो वो अपने आपको बाकी बच्चों के साथ involved नहीं कर पाते हैं, वो कोई भी हो सकते हैं, या तो friends के साथ कोई problems हो सकती हैं, उनकी family conditions कुछ ऐसी हो सकते हैं, कि बच्चे अपने आपको उस according ना मानते हो, या उनको अपने classroom में, या teachers के थुरू कोई ऐसी नहीं कर सकते हैं, वहाँ पे उस condition में आप बच्चे का proper तरीके से observation करके आप उस चीज़ को पता लगा सकते हैं, और उसका remedial बच्चे के लिए कर सकते हैं, उसके बाद आता है तुल्ना अत्मक अध्यन, तुल्ना अत्मक अध्यन से मतलब है, कि आप बच्चे का जब भी observation करते हैं, किसी भी teacher के द्वारा observation किया जाता है, इसके अंदर हम बच्चे का academic record नहीं देखते, academic record तो आपका data से पता चली जाता है, कि बच्चा कौन सा कैसा represent कर रहा है अपने आपको, लेकिन उससे अलग जिससे बच्चे का behavior, interest और ये सारी चीज़े पता लगानी होती है, तो तुल्ला अत्मक अधियन महाँ पे इस रूप से होता है, कि teacher को मैं हूँ या कोई और teacher है, जब भी किसी बच्चे का observation करेगी, तो उसको एक जैसा ही result मिलेगा, तो महाँ पे क्या है, और दूसरा, आप उसको दूसरे बच्चे के साथ तुल्ला कर सकते हैं, तो इस दोश भी है, observation method सबसे जादा useful है, वैसे अभी तक की हमारी teaching में, और बहुत जादा इसको effective माना गया है, और हमेशा से इसका classroom teaching, classroom के बहार भी कई चीजों में इसको use किया जाता है, लेकिन इसके साथ साथ इसके दोश भी है कुछ, वो बता देती हूँ आपको इसके दोश क् पहला दोश है, प्राशिक्षित वा कुशल प्रेक्षक ना होना, कई बारी अगर बच्चे का आपको behavior judge करना है, या कोई भी ऐसा point judge करना है, observe करना है, तो teachers में, मतलब बच्चे के अंदर क्या पता कोई कमी ना हो, बच्चा आपनी तरफ से बिल्कुल 100% हो, लेकिन अगर teacher म में कोई problem हुई, वो mentally इतना stable नहीं हुआ, या इस विदी का ठीक से प्रियोग करना नहीं आया उसको, तो वहाँ पर भी क्या है, जो वो data collection करेगा, data collect करेगा बच्चों के लिए, वहाँ पर उसना कोई ना कोई errors मिल जाएंगे, क्योंकि teacher को ही नहीं पता कि कैसे observation method को use करना ह है, आपको क्या-क्या उसके लिए तैयारिया करनी है, कौन-कौन से points को पर ज़्यादा ध्यान देना है, या किस point को आपको neglect करना है, तो इसलिए प्राशिक्षित बग कुशल प्रेक्षक होना जरूरी है, जो आपका अच्छे से observation कर सके, अगर आपके teacher में ही कोई कमी है, य है, पक्षपात होना, पक्षपात होना मतलब पाशालती हो सकती है, मैंने आपको पहले भी बताया था एक point में, कि अगर teacher के द्वारा observation method यूज किया जा रहा है, classroom में, classroom से अलग, तो किसी teacher का कोई favorite student होगा, तो वो उसके लिए negative देखे गा ही नहीं, वहाँ पे वो उसके positive ज student बिलकुल नहीं पसंद, या उसकी बात नहीं मानता, या उसको मतलब classroom के अंदर ध्यान नहीं देता, उसको कोई teacher को उससे कोई problem है, तो उसके लिए वहाँ पे क्या है, वो सारे उसके negative points को ही achieve करेगा, और उसका एड़ जो data collections की report तयार करेगा, उसके अंदर वो सारे उसके negative points ही रखेगा, जिससे उस बच्चे का observation method ठीक से नहीं हो सकता है, दूसरा है, आंत्रेग और मानसिक क्रिया का अध्यान, observation method के through, आप केवल बहारी उसको judge कर सकते हैं, मतलब उसका external behavior ही judge कर सकते हैं, आप उसके मन के अंदर, उसके मानसिक क्रिया है, mental ability, ये सारी चीज़े क्य हैं, judge नहीं कर सकते हैं, कि उसके दिमाद में क्या चल रहा है, या उसकी mental ability कितनी है, IQ level कितना है, वो किस भी topic को, किस रूप से समझ पा रहा है, उसको क्या problem हो रही है, वो चीज़ क्या है, आप महां पर observation method के through, judge नहीं कर सकते हैं, कोई ना कोई आपको problem आहीं जाएगी, क्लास्वूम टीचिंग के अंदर, वो ऐसे artificial behavior के through, आपको गर्दन हिलाकर, या एकस expression देकर, proof कर दे कि हाँ, मुझे समझ आ रहा है, लेकिन आप personally, तो सब कुछ आके, judge नहीं कर सकते हैं, कि आपको नहीं आया, आप मुझे चलो, यह वाला, some solve करके दिखाईए, वो नहीं हो वो है आनियोजित परिस्थितिया, आनियोजित परिस्थितियों में क्या होता है, कि कई बरी, जिस भी teacher को observation method अपना use करना है, किसी बच्चे के, कोई भी point को लेकर, तो वहाँ पे क्या होता है, कि teacher के द्वारा कुछ ऐसी परिस्थिती पैदा हो जाती, कि वो वहाँ पे नह दूसी चीज करने लग जाता है, कोई student disturbance create कर देते हैं, principle, environment इस तरह की चीज़े क्या होती है, जो बच्चों को चारो और से घेरे रखती हैं, वहाँ पर कोई ना कोई ऐसी environment या ऐसी परिस्थितिया, situations create हो जाती है, जो उस observation method में कोई ना कोई errors डाल देती है, मतलब वहाँ प perspective बनाने के उसको कोशिश करते हैं, वो proper रूप से नहीं हो पाता है, अब इसके अंदर आपको पता चलगे कि observation method क्या होता है, इसमें किस-किस points को रखा गया है, वहवारवादियों ने हमारा दिया, इसके गुण और दोशों के बारे में भी discuss कर लिया, इसके बाद हमारा third हम स्टार्ट करेंगे next जो methods हैं, ति पाच्छे methods हैं, आपका हो जाएगा इस class में, तो मैं बता दूगे, okay, thank you Hello friends, I'm Swati Singh, हमारा third, हमारा method है वो है नियदानिक विदी या case ETS, clinical method या case study Case study क्या होता है, case study होता है, जब बच्चा मा के गर्भू में होता है, वो वली situation से बच्चे का case study करना, अब तक की जो भी present situation है, उसमें अगर बच्चे को कोई problem face हो रही है, मतलब case study के थुरू, हम बच्चे की उन problems का data collection करते हैं, जिसमें बच्चे को अभी present में किसी problem या किसी situations को face करना पड़ रहा है, मतलब अगर मान लिजे, आपकी classroom teaching के अंदर, बच्चा किसी रूप से ध्यान नहीं दे रहा है उससे अलग वो, आप उससे एक बार बूछ रहा है, वो नहीं बता रहा, दो बार, तीन बार, मतलब आपने दस बार भी पूछा, तो बच्चे ने आपको proper answer नहीं किया और फिर भी अपनी behavior में भी कोई change नहीं किया, उसका behavior जैसे first देता, वैसे ही बाकी के 10 दिन भी रहा तो आप वहाँ पर क्या करेंगे, कि बच्चे का problem जानने की कोशिश करेंगे, कि बच्चे को actually problem क्या है, वो कुछ mentally disturbed है, या उसके सामने कोई ऐसी परिस्थितिया आ रहे हैं, जिससे वो ऐसा behave कर रहा है, आप उसके parents से जानने की कोशिश करेंगे, उसके friends occur से जानने की कोश करेंगे, कि मेरी class में बच्चा ऐसे, मतलब represent करता है अपने आपको, तो आपकी class के अंदर बच्चा कैसे behave करता है, तो उस situation में, बच्चे के बारे में, जब हमें कोई proper data collect करना हो, किसी भी चीज के बारे में, तो हम case study के through, बच्चे का वहाँ से लेटके data collect करते हैं, जब ब present situation जल रही है बच्चे की साथ, वहाँ तक data collect करते हैं, कि इतने कोई बच्चा 5 साल का, 10 साल का है, तो 10 साल वो और 9 महीने उसके वो, तो ऐसे करके 10 साल, 9 महीने का पूरा data collection करेंगे बच्चे के बारे में, उसको बोलते हैं case study, अब ज़्यादा दर ये किन बच्चों के नहीं ढाल पाते हैं, समाज में adjustment नहीं कर पाते हैं किसी ना किसी रूप में, उन बच्चों के लिए बहुत helpful है हमारा case study, उनके बारे में जानने के लिए हमें case study करनी पड़ती है, कि उनको starting से लेके अब तक present situations में, उन्होंने क्या-क्या चीजे face करी, कब-कब उन्होंने क् इस चीज की situations face करी, तो उससे क्या है, टीचर को ये पता चल जाता है, कि बच्चा अपने जनम से लेके अब तक, मतलब अपने गर्व स्थान से लेके अब तक कैसा रहा है, mentally भी, physically भी और ये सारी चीजे क्या है, हमें पता चल जाती है, और इसमें सम्वेग आत्मक समस्या, यानि कि emotionally जो बच्चे को problems होती है, उसका भी हम इसके अंदर पता लगाती है, case study के through, अब इसमें क्या चीज, मैं आपको step बता लेती हूँ, इसके तीन steps है, case study को करने के लिए, first step आता है, parambik सूचना, पारambik सूचना, इखटी करना, second आता है, गतल इस्था, इतिहास, मतलब past रुसकी history पता करना, थर्ड आता है, वर्तमान अवस्था, यानि की present condition, आप इन तीनों को कैसे इस्तिमाल करना है, for example, आपकी classroom teaching के अंदर कोई बच्चा ध्यान नहीं दे रहा है, आप उससे 100 बार कोई question कर रहे हैं, वो तब भी answer नहीं करता है, आप उसकी notebook check कर रहे हैं, बिल्कुल निल है, सब चीजों में गलती कर रहा है, एकदम कुछ बोलता नहीं है, किसी activity में पाट नहीं करता, classroom में ज़्यादा ध्यान नहीं रहता, उसके ज़्यादा friends नहीं हैं, तो आप क्या करेंगे, उसका case study करेंगे, case study कैसे करेंगे, आप उसके घर पर जाएंगे, उसके parents से मिलेंगे, उनसे questioning करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे, कि जब बच्चा गर्ब में था, तब कोई ऐसी situations create हुई थी, जो बच्चे के लिए mentally pressure रहा हो, या बच्चे को मानसिक अगात हुआ हो, मतलब बच्चे को कोई मानसिक रूप से problem आ गई हो, मा के गर्ब स्थान से लेके, बच्चे की जो अभी present situation चल रही है, उसके अंदर तक हम सारा case study करते हैं, सारा data collect करते हैं, कि बच्चे के साथ कोई ऐसी condition तो नहीं हुई, कोई ऐसा incident या accident तो नहीं हुआ, जिससे बच्चे को मानसिक अगात हुआ हो, कोई problem रही हो, कई बार ऐसा होता है कि हमें कुछ ऐसे past experiences होते हैं, या कोई हमने ऐसी घटना देख ली होती है, जो हमारे दिमाग पर छप जाती है, तो future में भी, या भी present life में भी जब हमें कभी वो चीज़े याद आती हैं, तो हम कहीं गुम हो जाते हैं, अलगी दुनिया में चले जाते हैं, या कोई mentally बहुत disturbed हो जाता है, कोई emotionally बहुत weak हो जाता है, तो इससे क्या होती है, ये सारी चीज़े पता लगा क्या था, उसका scholar records क्या था, उसके पुरानी schools में बात करना, सारा data collect करना, उसकी family, friends, school और बाकी teacher के साथ भी आपको communicate करके, ये सारी चीज़े पता लगानी है बच्चों की, तो पारंबिक सूचना के अंदर क्या point आ गया, कि बच्चे का गर्व स्थान से लेकर, अभी present situation जो है, वो सूचना है, आपको सारी collect करनी है, बच्चे के बारे में, क्या है, वो किसी भी रूप में रही हो, बच्चा किसी problem को face कर रहा हो, चाहे ना कर रहा हो, बहुत जादा अच्छा achieve कर रहा हो, कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे, जो बहुत अच्छी family से होंगे, या middle class family से ह इनका जो mental ability है, वो बहुत जादा strong होगी, कुछ की बहुत weak होगी, बहुत किसी का academic record बहुत अच्छा होगा, scholar record बहुत अच्छा होगा, तो वो सारी बारं भी सूचना है, आपको एकट्टी करनी है, second point आता है, गतिस्ता, गतिस्ता में आपकी past history के बारे में रखा जाता है, कि past history आपकी क्या रही, आपकी गद, अभी जो आपका present situation है, उससे अलग, एक साल, दो साल, चार महीने, एक महीने से पहले आपकी situation क्या थी, आप उस situation में mentally stable थे, नहीं थे, physically strong थे, नहीं थे, ये सारी चीज़े पता लगाना, एक proper case study के थुरू, आपको data collect करना है, कि तो किस रूप में, अभी तक उसकी, जो present situation है, वो क्यों है, किस लिए है, अगर मेरी present situation जो है, नॉर्मल है, तो मुझे नहीं लगता, मेरे उपर कोई case study करने का मतलब ही बनता है, लेकिन अगर में बिलकूर कुछ बच्ची होते हैं, mentally retired होते हैं, ज्यादा response नहीं करते हैं, समय उजित होते हैं, पिछड़े होते हैं, तो उन पर case study करने का महत बनता है, क्योंकि हमें वहाँ पर पता लगाना है, कि बच्चे को अक्चली problem क्या हो रही है, और यह problem कब से चली आ रही है, अगर आप किसी doctor के पार जाते हैं, अपनी problem लेकर, तो जो doctor आपसे पूसता है, उसका भी पहला question यही होता है, कि आपको fever है कब से है, वो क्यों पूसता है, वो इसलिए आपको remedial जो करेगा, आपका treatment जो start करेगा, वो इसी रूप से करेगा, कि आपको एक हफते से fever है, तो वो किस-किस situations में आपने face किया, मतलब दिन में चड़ता था, रात में चड़ता उतरता था, ऐसे रहा, या continues रहा, कितना रहा, और उसके साथ साथ क्या-क्या problems आ रही है, तो इसलिए ये सारी situations को पहले doctor क्या है, सारी situations को रखता है, उनको observe करता है, then आपको remedial करता है, then आपको treatment start करता है, कि आपको ये-चे medicines लेनी है, इससे आप इतने हफतों में ठीक हो जाएंगे, या आपको ये-ए precautions use करने हैं, वो जरूरी है, तो ऐसे ही as a teacher, आपको भी पहले जानना चाहिए, कि वो क्यों हो रहा है, किसले हो रहा है, कब से हो रहा है उसके साथ, तो इसके लिए आपको case study करना important है बच्चे के लिए, और फिर आता है वर्तमा नवस्ता, या पास्त, जो उसके case studies थे, उसके बारे में जाच कर लिए, और अभी जो present वो आपके साथ communicate कर रहा है, आपके साथ रह रहा है, उसको आपने ध्यान ही नहीं रखा, अभी कि जो present situation है, उसको भी आपको ध्यान रखना है, कि अभी present में उसका academic record कैसा है, उसका scholar record कैसा है, वो class मे कितना active है नहीं है, वो कितना communicate करता है, उसका friend circle कैसा है, अभी present में घर में उसकी situations कैसी है, बाकी समाज में उसकी situations कैसी है, तो ये सारी चीज़ों को मिलाकर हमारा एक proper case study का data collect होता है, अभी इसके good और दोश के बारे में बात कर लेते हैं, कि case study के good क्या है और दोश क्या है गलकों का गहन अध्यन, case study के तुरुआ आपको पता ही है कि बच्चे के गर्व इस थार से लेके उसकी present history तक, present situation तक हम case study करते हैं, proper data collection करते हैं, तो इसी में बच्चों का एक रूप से गहन अध्यन हो ही जाता है, क्या है वो आपका physically हो, mentally हो, emotionally हो, आपको सारी situations बच्चे के बारे में पता चल जाती है, कि बच्चा किस रूप से active है, नहीं है, क्या problem face कर रहा है, उसको किस प्रकार के remedial की जरुवत है, नहीं है, और फिव फ्यूचर में किस रूप से अपने आपको represent करेगा, second point आता है, इसमें मानसिक वा शारेरिक रूप से पता लगाना, मानसिक वा शारेरिक अबस्था का ज्याना, जब आप किसी बच्चे का case study करते हैं, तो उसकी physical तो होता ही होता है, sorry, mental तो होता ही होता है, आप उसका मानसिक इस्तिदी के बारे में तो पता करते ही है, कि बच्चे का अब तक जो भी mental ability रही है, IQ level रहा है, या फिर उसको कोई problem किस रूप से हुई है, कोई चीजें कैसे वो face कर रहा है, academic scholars में कैसा perform कर रहा है, उसके साथ साथ शारेरिक अबस्था का भी आपको पता चलता है, वो किस रूप से पता चलता है, कि बच्चा जब प special treatments दे जाते हैं, या बच्च अब शारेरिक रूप से कमजोर होता है, और आगे चलके भी वो चीजें बच्चे के उसमें पता चलती है, कि अगर उसकी age इतनी है, तो इस age में बच्चे का weight इतना होना ही चाहिए, अगर उससे कम है, तो वो शारेरिक रूप से कमजोर है, तो क्योंकि बच्चा उतना proper ढंक से अगर खान पान नहीं कर रहा है, फूड नहीं खा रहा है ठीक से, और शारेरिक रूप से कमजोर है, तो बच्चे को क्या जल्दी आलस आने लगता है, और बच्चा क्लास में इतना active नहीं होता, आपको क्रेटिविटी वाली चीज़ें थकान मैसूस करने लगता है, ऐसे ही जो बच्चा जादा मोटा होता है, उसके साथ क्या होता है, कि वो भागने वाली चीज़ों में पाट नहीं करता है, कि उसको रन करना पड़ेगा, क्योंकि उसको उसमें प्रॉबलम होती है, जल्दी थकान हो जाती है, बैटने में उसक समस्या का निदान किसी भी प्राब्लम का आपको रेमिडल करने में बहुत हेल्फूल होता है बच्चे के लिए अगर उसको आप शारेरिक मानसे के इमोशनली लेके चल रहे हैं आपको पता है कि बच्चे की लास्ट मतलब जो पैदा होने के समय और आपके समय में जो ग्याप है उसके बीच में क्या-क्या सिच्वेशन उसने फेस करी कैसा कैसा उसका शारेरिक विकास रहा कैसा उसका मानसिक विकास रहा समय का अत्मक विकास रहा उस रूप में आप बच्चे का प्रॉपर रूप से रेमिडल दे सकते हैं उसको उसको कर सकते हैं कि आपको यह चीज में यहां पर जाधा धियान देना है इस चीज में जाधा धियान नहीं देना है अब इसके साथ साथ इसमें कुछ इसके दोश भी है के इसके दोश जो है उसमें पहला है हमारा सूचना है सत्य नहीं होती देख क् Kendall करते हैं तो आप किस से बात करते हैं कहां से occult??? जरूरी नहीं है कि अगर मान लिजे जब बच्चे का जनम हुआ यान वो गर्ब में ता उसके मा को प्रॉब्लम थी कोई बिमारी थी तो मा आपको बताए उसके परैंस आपको प्रॉबर जानकारी दे कि हां मुझे उस ताइम पर ये प्रॉब्लम थी कोई बेमारी से घ्रस थी या बच्चे ने कोई ऐसी घटना देखी थी या उसके साथ कोई इंसिडेंट हुआ था तो जरूरी नहीं क्या पताब माबाप आपसे वोची से छुपा ले उसके फ्रेंड्स भी अपने फ्रेंड के लिए खाने के लिए बच्चे के बारे में अगर कोई नेगेटिव पॉइंट्स भी होते हैं उनको छुपाते हुए पॉजिटिव ही लगता है क्योंकि उससे उनका स्कूल का रिकॉर्ड खराब होता है तो इसी लिए आपको इस रूप में सत्यता नहीं ले सकता है कि आपको जो टाटा कलेक्शन आप कर रहे हैं वो सत्य है या नहीं कई बारी जरूरी नहीं कि छुपाना भी हो कई बारी ऐसे होते कि इतनी पुरानी बात बाते जो होती है वो माइंड से इसके पोजाती है निकल जाती है कुछ ध्यान नहीं रहता तो इस सिच्वेशन को आप यहां पर ह हमारे case study में error आ जाता है उसमें आत्मनिष्ट्रिता जो इसमें एक दोश है वो है आत्मनिष्ट्रिता अधिकोना आत्मनिष्ट्रिता अधिकोना किस रूप में है कि अगर पेर्मान लेजे कोई बच्चा मानसिक रूप से अगातित है मतलब उसको कोई mentally problem है वो mentally retired है या कु इसी भी चीज से ऐसे emotionally attached होते हैं कि वो अपने बच्चे को बुरा बोलते ही नहीं है अगर उनका बच्चना mentally retired है या कोई problem को face कर रहा है या कुछ ऐसी दिक्कत उसे आ रही है तो वो तब भी यह कहेंगे कि नहीं मेरा बच्चा बिलकुल सही है उसको बिलकुल ठीक है उसको कोई problem नहीं है वो mentally stable है या इस तरह की चीजें वो आपसे आग्यू कर सकते हैं या फिर आपको कोई भी जानकारी नहीं देंगे क्योंकि आप उसके बारे में क्या पदा फिर गलस सोचे या उसको बाकी बच्चों से अलग सलग करें पाशाल्टी करें उसके साथ तो यह सारी situations में क्या है बच्चों के जो parents होते हैं उनके mind में भी बहुत सारे thoughts आते हैं कि क्या पदा हमारे सही बात बताने पर भी आगे चलके बच्चे के future में कोई problem create हो जाए अभी जो बच्चा पढ़ रहा है वहां पर उसके लिए academic group से कोई problem हो teacher के द्वारा कोई पाशाल्टी की ज पहने लगे उसको अपना friend ना बनाए उसके साथ communicate ना करें तो situation में भी क्या है आत्म निश्टता आ जाती है कि parents आपको सही जानकारी नहीं देते हैं और society जैसे होती है हमारी तो society में भी लोगों को इतनी जादा पता नहीं होता है क्योंकि कई बार ऐसे होता है कि मान लेजे आपके पडोसी है वो दो साल पहले ही आके यहां पे settle हुए हो तो उससे पहले जब बच्चा पैदा हुआ था या गर्व स्थाल में था वो कहीं और हो तो वहां पर क्या पासपडोसी उसे जादा मतलब नहीं रखते हैं तो इसलिए वहां पर क्या होता है आप ठीक ठंग से डाटा कलेक नहीं कर पाते क्योंकि उनको यहीं नहीं पता होता कि अपने घर में क्या चल रहा है तो दूसरों के घरों के बारे में तो बहुत दूर की बात है तो यहाँ पर आद्मनिश्रिता अधिक देखी गई है कि पेरेंस के तुरू चीजों को छुपाया जा सकता है थर्ड पॉइंट है इसमें प्रशिक्षित थर्ड दोष जीवई है कि जो आपका केस तडि कर रहा है कोई टीचर कर रहा है कोई साइकलोजिस्ट कर रहा है तो वो भी क्या पदा इतना उस रूप में माहिर ना हो उसकी इतनी स्किल्स अच्छी ना हो कि वो उस रूप को यानि कि case study करते इस time सारे अच्छे अच्छे data collect करें या negative point भी देखे, positive भी देखे वो एक proper way में लेके चले, step by step लेके चले क्या पता उसे first step किया और second step को skip कर दिया कि मेरा मन नहीं है, third को कर लिया, फिर fourth को कर लिया, फिर sixth को छोड़ दिया तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे कोई ना कोई errors आपको मिली ही जाएगा कि अभी मैंने present situations पता लगा ली, दो साला पहले का आकड़ा पडोसियों से पूछ लिया अब उससे पहले ये लोग कहां रहते थे, क्या थी, कौन जाएगा, कौन ढूंडेगा तो इसलिए छोड़, अभी जितना data है, उससे collect करा और एक मुल्यांकन यानि की evaluation कर दिया कि बच्चे को दे दिया कि वो सम्वेगात्मिक रूप से problem में है, mentally रूप से है, शाही रूप से जहां वो positive ले रहा है, वहाँ पर उसके negative points भी ले, last में जाके collection यानि के conclusion निकाले कि बच्चा किस रूप में आपको मिलता है उसके बाद fourth, विश्वश्नियता, समाप्त होना विश्वश्नियता कैसे समाप्त होती है, कि हो सकता है कि बच्चे का जो अभी data record है, वो पूरा hundred out of hundred है वो क्या है, आपको अगर एक teacher को case study करने को दिया जाता है, तो वो proper रूप से अपने case study पर ध्यान देगी और अपने present के साथ साथ, अपने past और जो उसके कर्व स्थान के सामेते, वो proper data collect करेगी लेकिन अगर हो गया, कि एक ही case study को two teachers के बीच में divide कर दिया गया एकने present collect कर लिया, एकने past collect कर लिया, तो वहाँ पे क्या है, errors आ जाएंगे कि जो past data collection कर रही है, वो आपको बताईगी कि बच्चा proper रूप से ठीक है, उसमें कोई problem नहीं है क्योंकि वो अपने point of view से देखेगी, वो अपने हिसाब से data collect करेगी और जो second teacher है, वो वहाँ पे किसी बच्चे को इस रूप में पाते है कि हाँ, वो mentally disturbed है यह situation made a step है, वो अपने minds में कुछ ऐसे thoughts create कर लेती है कि जरूर उसके past में कुछ problem create हुई होगी, कोई ऐसा उसके साथ incident create हुआ होगा जिससे उसको यह problem हो रही है, लेकि जब उसके पास जो past history का collection आता है data का वहाँ पर उसे कुछ भी नहीं मिलता है, तो वहाँ पर क्या है, दोनों का conclusion, दोनों का मुल्यांकर अलग-अलग हो जाता है तो वहाँ पर भी क्या रहती है, विश्वशे निता समाप्त हो जाती है case study की तो इसके अंदर बच्चे का case study हमें एक ही teacher के तुरू करना चाहिए, जो बच्चे को अच्छे से जानती हो या जो teacher उसकी present में है, उसी के तुरू बच्चे का case study प्रॉपर रूप से किया जा सकता है अब आपको नैदानिक वेदी और case study के बारे में भी पता चल गया कि वो क्या है, इसके हमने गुण और दोश पता कर लिए, क्यों किया जाते है और किन बच्चों के लिए ज़्यादा useful है, जो कूस हमाई हो जही दिया निकिए अपने समाज में, environment में अपने आपको adjust नहीं कर पाते हैं, पिछडे वे रह जाते हैं, उन बच्चों के लिए यह सबसे ज़्यादा useful है, thank you Good morning friends, हम स्वाती सिंग, हमने जो हमारे बात चल रहे थी इससे पहले की इस वीडियो में, education psychology से related जितने भी methods थे, हम उनके बारे में discuss कर रहे थे, समझ रहे थे, कि कौन-कौन से methods हैं, आपके teaching, learning process के अंदर, और educational हमारे जितने भी methods हैं, वो सारे, because वो आपके लिए teaching, learning process में ब पास uploaded हैं, हमारी website पे, YouTube चैनल पर, तो आप वहाँ पे check कर सकते हैं, सारी videos, इससे पहले भी जितने methods मैंने आपके साथ share किये हैं, तो आपको check कर लिजेगा, देख लिजेगा उन्हें, और आगे की videos में मैं try करूँगी, कि आपको सारे methods complete करवादू, psychology और प्लस pedagogy के लिए सबी दोनों के अंदर आपके methods आते हैं, तो आज जो हम discuss करने वाले हैं method के बारे में, वो है interview method, यानि कि सश्टाकार विधी, देखें, interview common भाशा में, आपने अपनी daily life में बहुत bad सुना होगा, तो आपको सिफ ये पता लगाना है, आज की हमारी class के थुरू, कि उसको education से कै कैसे आप relate करके बच्चों के लिए helpful बना सकते हैं, या हमारे teaching learning process में कैसे effective बना सकते हैं, after 12 या फिर आपने वैसे भी देखा होगा, कि जो jobs के लिए apply करते हैं, तो महाँ पे एक interview का part होता है, एक interview session होता है, जिसके अंदर आप जाते हैं, आपको एक time fix किया जाता है, आप उ जाते हैं, तो इससे क्या है, जो आपका interviewer होता है, उसको help होती है, आपके बारे में जानने के लिए, क्योंकि अगर आप वो आपको किसी भी job के लिए hire कर रहा है, तो आप उस interviewer को पता होना चाहिए, आपको कि उस job के लिए eligible हैं या नहीं है, तो इसलिए वो एक interview का part रग बनाता है, और meaningful बनाता है बच्चों के लिए, उसके बारे में बात करेंगे, आपको पता चली गया है कि, आपको पता ही कि interview का जो process होता है, वो कैसे होता है, ठीक है, तो जाधतर जो interview method use किया जाता है, हमारे educational psychology में या methods के थुरू, वो जाधतर बच्चे का interest, aptitude, knowledge और इन चीजों के बारे में जानने के लिए किया जाता है, इसमें कुछ points है, अभी रुच्ची जानने के लिए, योग गेता, वो कितना eligible है, मनोवृत्या, यानि कि उसका aptitude क्या है, वो किस two words, किसके प्रती जाधा समवेधिंग है, उस चीज के बारे में, या किसी भी कोई ऐसी problem के बारे में जानने के लिए, जो वो अपनी daily life में face कर रहा है, ये नहीं केबल आपको बच्चे का interest, योग गेता और मनोवृत्या जान face कर रहा है, अपने professional life में, educational, vocational life में कोई problem face कर रहा है, तो उसके लिए भी interview method हमारा बहुत useful है, समस्या का पता लगाने के लिए हम interview method को conduct करते हैं, और interview method होता कैसे है, एक-एक करके बच्चे को बुलाया जाता है interviewer के सामने, तो वहाँ पर questioning के थुरू बच्चे की knowledge जानने के लिए try करते हैं, वो किसी भी रूप में हो सकते हैं, या तो उसका interest जानने के लिए कर सकते हैं, उसकी knowledge, योग गेता जानने के लिए कर सकते हैं, उसका aptitude जानने के लिए कर सकते हैं, अगर उनको कुछ इस topic पर बच्चे का interview लेना है, कि उनको बच्चे में किस परकार के mental ability है, कोई problem तो नहीं है, तो उससे भी उसके थुरू भी questioning जो आपका interview है, वो कर सकता है, अब इसके बात क्या होता है, कि साश्ताकार जो हमारा interview method है, वो समायोजन संबंदि समस्याओं का अध्यान करता है, मतलब अगर किसी बच्चे को अपने environment में या school में किसी परकार का adjustment करने में कोई problem face करनी पड़ रही है, कि वो क्यों अपना adjustment नहीं कर पा रहा है proper रूप से, अगर 10 बच्चे हैं, 9 बच्चे बहुत अच्छे से किसी group में involved होते हैं, कोई भी activity करते हैं, बोल चाल में अच्छे हैं, या फिर किसी भी चीज़ के, मतलब adjustment हर किसी की situation में वो ढल जाते हैं किसी रूप में, लेकिन एक जो बच्चा है वो इस रूप से नहीं है, तो आप जाने की कोशिश करेंगे as a teacher interviewer कि उसको क्या problem है, क्या वो चीज़े face कर रहा है, क्यों वो adjust करने में problem को उसको face करना और सबसे जादा interviews method जो हमारा useful है, वो आपका website निर्देशन के लिए, यानि कि vocational guidance के लिए भी useful है, आप बच्चे को proper guides कर सकते हैं कि आपको after 12 या after 10 कौनसी stream sites में जाना चाहिए, ताकि आपको doctor बनना है, तो आप यह वाली site लीजे, या आपको IS करना है, तो आप यह वाली sites से बढ़िये, और इन सारी चीज़ों में आपके लिए क्या-क्या beneficial चीज़े हैं, क्या आपको negatives देखने के लिए मिलेंगे, after 12 आप क्या-क्या कर सकते हैं, किस-किस field से, तो ऐसी चीज़े interview के दुआरा as a teacher या as a interviewer आप बच्चों को बता सकते हैं, उनको proper guidance कर सकते हैं, अब संरचित, साश्तागार मतलब structure होता है और second होता है आसंरचित, साश्तागार यह unstructured होता है इन दोनों में क्या होता है जो हमारा first type है संरचित, साश्तागार यानकी structure interview इसके अंदर क्या होता है कि पहले से ही सारी चीज़े एक structure में बना ली जाती है मतलब एक धाचा तयार कर लिया जाता है कि आपको किस time पर interview लेना है किस class का लेना है उसके अंदर आपको क्या क्या questions पूछने है उस questions पूछने है कि आपके objectives क्या क्या है फिर आपको evaluation किस हिसाब से करना है फिर आपको marks किस हिसाब से देने है data क्या collect करना है यह सारा क्या है pre planning कर ली जाती है interview करने से पहले तो structure वाले में तो आप pre-planning करके ही interview organize करते हैं कि अगर मुझे 10th class के बच्चे का interview लेना है तो science से related लेना है कि मुझे पता होना चाहिए कि उसको science के कौन कौन से concepts के लिए हो गए हैं कौन से नहीं हुए हैं उसको क्या problem आ रही है और interview का timing कितना होना चाहिए ये सारी चीज़े क्या हैं आप structure में रखेंगे लेकिन unstructured second type है हमारा असंदर्चे सश्टाकार इसमें क्या होता है इसमें कोई भी चीज़ पहले से pre-plan नहीं की जाती है कोई भी structure तैयार नहीं होता है इसके अंदर केवल एक time और एक limit हमें दे दी जाती है कि इतने time का interview होगा उसमें आपके mind में उस on the spot जो भी questions आते हैं आप interview होते हुए आप बच्चे से questioning कर सकते हैं मतलब आपको पहले ये decide नहीं करना है कि आपको इस topic से related ही बच्चे से questioning करनी है या फिर आपको इसी के through बच्चे से question पूछने है ये सारी चीज़े आपको वहाँ पे maintain नहीं करनी है पहले से pre-plan नहीं करनी है आप सिर्फ इतना ध्यान रखेंगे कि आपने interview organize किया बच्चा आपके सामने आया तो उस time पे बच्चे को देखते हुए आपके mind में जो भी question आ रहे है क्या है वो personal हो vocational हो और another जैसे आपकी sports वगेरे and all कोई भी field से related हो आप बच्चे से जो भी मन में questions आ रहे है उस time पे put कर सकते हैं और बच्चा आपको उसके answering करने के साथ उसी के through आप उसका evaluation करेंगे और बाकी data collection करेंगे ठीक है तो आपको ये दोनों type पता चल गए सनरचीत में सब कुछ structured होता है पहले से pre-plan होता है कि आपको क्या करना है कितने questions करना है एक proper data होता है आपके पास और एक proper धांचा दयार होता है इसमें number of questioning भी आपके पास होती है कि आपको इतने ही questions पूछने है अगर आपने 10 questions prepared किया है बच्चे से पूछने के लिए तो आप 10 ही पूछेंगे आप ये नहीं कर सकते कि आपके मन में अगर 11th question कोई put हो रहा है तो आप वहाँ पे उसको पूछ ले बिलकुल नहीं अगर आपके 10 पहले से pre-plan है कि आपको इस time के period में आपको 10 ही question बच्चे से पूछने है तो आप structure वाले में 10 ही question पूछेंगे लेकिन unstructure वाले में आप अगर आपके मन में 11 question आ रहे हैं 12 आ रहे हैं, 15 आ रहे हैं, 9 आ रहे हैं कितनी भी questions आ रहे हैं और किसी भी टाइप की आ रहे हैं, आप महा पे बच्चे से put कर सकते हैं इसके बाद हमारा interview method आपको पता चल गए कि interview method में हम क्या-क्या चीजे बच्चे की observe करने के लिए try करते हैं कि क्या-क्या पता होना चाहिए, रूचिया, योगयता, मनोवृत्या और किसी भी चीज से related अगर बच्चे को कोई problem face करनी पट रही है तो वो भी हम पता लगा सकते हैं और दूसरी कितने type की होती है, two types की होती है, जिसमें एक structured होता है और एक unstructured होता है इसके बाल इसके गुण और अबगुण देख लेते हैं कि interview method हमको कब useful जादा होता है, कब हमारे लिए बच्चों के लिए जादा meaningful होता है और कब नहीं होता है interview method के गुण क्या है? पहला गुण है इसमें, जो इसका benefit है interview method मतलब organize करने का, इसमें हमारा पहला है वहवार वशैशिक समस्याओ का पता लगाना interview method के द्वारा आप बच्चे का कोई भी behavior judge कर सकते हैं, अगर बच्चा आपके सामने आता है कोई भी interview देने के लिए तो आप महापे उसका behavior judge कर सकते हैं, जैसे कई बच्चे होते हैं बहुत जादा nervous हो जाते हैं, किसी में इतना confidence level नहीं होता है कि वो आपको ठीक से answering कर सके हो सकता है, उनको answer पता हो, आपने जो भी question put किया है, उनको answer पता हो कि उसका answer क्या है, लेकिन महापे वो इतने nervous हो जाते हैं कि आपको answer proper नहीं कर सकते हैं महाँ पर कई बच्चों के साथ क्या होता है वो तुतलाना शुरू कर देते हैं हकलाना शुरू कर देते हैं क्योंकि उनमें lack of confidence होता है वो ज्यादा proper डंक से अपने confidence level के according आपको महाँ पर answering नहीं कर पाते हैं तो वहाँ पर क्या है आप उसका behavior भी judge कर सकते हैं कि बच्चे में confidence level कितना है और बाकी वो आपको answering किस रूप में कर रहा है जैसे आप वहाँ पर भाषा ग्यान भी आप बच्चे का देख सकते हैं कि बच्चा एक proper way में बोल रहा है नहीं बोल रहा है किन words का use कर रहा है और श बच्चे को पता है वो formula तो वो आपको answer कर देगा और अगर नहीं पता या आदा अधूरा पता है या उसको कोई problem वहाँ पर face करने को आ रही है तो वहाँ पर क्या है वो आपसे discuss करेगा या आप भी जानने की कोशिश करेंगे कि उसको वहाँ पर उस method को learn करने में क्या problem face कर करने पड़ रही है तो first जो हमारा useful है वो वहवार और शेशिक समस्याओं को पता लगाने में useful है second इस क्या है मांसिक और शाररिक पहलूओं पर अध्यन करना मांसिक वर शाररिक पहलूओं का अध्यन इसमें क्या होता है कि मांसिक और शाररिक पहलूओं को अध्यन कैसे होता है बच्चे के इंटर्विव के दौरान आप कोई भी उसके facial expression जच कर सकते हैं जैसे बच्चा चल कर आता है इंटर्विव के अंदर जो एक और्गिनाइज आपका क्लास्रूम है कोई इंटर्विव रूम है वहां पर क्या होता है जब बच्चा चल कर आता है कि वो कितना अपने आप में confident है कि हां मैं बहुत अच्छे ढंक से अपने आपको represent कर पाऊंगा वो nervous नहीं होगा उसको किसी परकार की hesitation नहीं होगी और वो मानसिक यानि कि mental ability महाँ पर आप judge कर सकते हैं कि बच्चे का IQ level कितना है अगर आप कोई बहुत मुश्किल concept उससे पूछ रहे हैं कई बारे बच्चों में क्या होता है बहुत जादा जैसे बच्चे creative होते हैं और जो uncreative होते हैं तो उन बच्चों में क्या फरक होता ह है कि अगर आप उनसे कोई ऐसा question put कर ले interview के दौरान की उनके concept से बिलकुल हटके हो मतलब उन्होंने कभी पढ़ा ना हो सुना ना हो तो जो creative और superior बच्चे होते हैं कि उनको पता होता है कि हां ये चीज़ क्या है तो उसमें क्या होता है कि वो बच्चों को answer ना पता होते कि मैं try तो करूँ कुछ नो कुछ बोलू तो क्या पता सही हो मतलब अपनी mental ability या अपने IQ level के हिसाब से वो try करते हैं answering करने का क्या पता गल्थ होज़े है वो कोई problem नहीं है लेकिन आप firstly पहले try करेंगे कि आपको इसका answer करना है क्या पता सही हो क्योंकि अगर जैसे for example मैंने इंटर्व्यू method starting में बोला था तो आपके दिमाग में फॉट आया होगा घंटी बजी होगी कि इंटर्व्यू इंटर्व्यू आपने डेली लाइफ में बहुत बार सुना होगा कि इंटर्व्यू process होता क्या है इंटर्व्यू आपके जैसे vocationally ले जाते हैं jobs के दोरान ले होता है बच्चे के दिमाग में भी उस concept से related जो creative students होते हैं एक thought आता है कि हाँ शायद यह हो सकता है नाम से हम judge करने के लिए करते हैं कि अगर interview आगर नाम आया है तो इंटर्व्यू से related यह चीज़ हो सकते है ठीक है तो जो creative बच्चे होते हैं वो यह चीज़ करने के लिए try करते हैं तो मांसिक और शारिरिक आपको पता चल गया कि आप कैसे बच्चों के पहलों को judge कर सकते हैं इसके बाद आते हैं ह आपको क्यों apply नहीं करना चाहिए बच्चों के लिए दोश क्या है interview method के पहला दोश है कि समय अधिक लगता है और खर्चीली है समय अधिक वह खर्चीली इसमें क्या होता है कि interview method में समय जाधा लगता है इसको organize करने में अगर आप कोई structure interview रखना चाह रहे हैं तो आपको पता ही उसमें कितना time लगेगा पहले तो आपको proper pre-plan करना पड़ेगा number of cautioning देखने पड़ेंगे structure दयार करना पड़ेगा classroom environment and all things आपको सारी involve करनी पड़ेंगे उसमें तो उसमें भी time जाएगा फिर जब आप interview contact करेंगे तो उसमें भी time लगेगा अगर एक class में 50 बच्चे हैं और आपने 10-10 मिनट सभी के लिए तो 50 मिनट तो आपके सीधे वैसे ही खड़े हो जाएगे तो उसमें क्या होगा 500 मिनट आपके खड़े हो जाएगे तो इसी लिए समय जादा लगता है और इसमें समय के अनुसार मतलब समय अधिक लगने के हिसाब से ही क्या होता है कम चीज़ें पूछी जाते हैं न कर पाथ हुआ समय की इतना कम होता है हमारे बश्चे से जल्दी कर के उसको भेज देते ताकि वहां पे वह Ned कि को प्रौपर जाजर नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमने वहां पे कुस ही खोशनिंग कि तो जरूरी ने मारी चीइज pudding उपका चोशे covenant कि बच्चे को कितना आया नहीं आया किस सेच पे है या बच्चा कहां पे स्टैंड करता है तो उससे रिलेटेड अगर आपके माइंड में 15 कोशन आते हैं आपने 15 कोशन किये लेकिन टाइम जादा लगया बच्चे के आंसरिंग करने में या कुछ और वहां पे आप 5-6 कोशन पूट कर पाएं तो जो आपके 10 मार्क्स मदब 10 कोशन रह गए पूट करने के लिए उससे रिलेटेड जो आपके अबजेक्टिल्स से सेट के वे वो क्या है फुल्फिल नहीं होंगे तो वहां पे क्या है हमारी जो हमारे अबजेक्टिल्स है मेन अबजेक्टिल्स वो रह जाएगे तो इसलिए समय अधिक लगता है खर्चीली इसलिए है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो आपका टीचर होता है वो अच्छा इंटर्वियर नहीं होता है एक प्रॉपर वे में बच्चे से कोशनिंग नहीं कर पाता है बिकॉज कोशनिंग करने में या इंटर्वियू मेथड में आपको बहुत सारी चीज़े ध्यान रखनी पड़ती है कि बच्चे के साथ कैसा बिहेवियर हो बच्चे को बिल्कुल फ्रेंक इंवार्मेंट दिया जाए ताकि बच्चे आपके साथ इंतना कमफर्ट हो कि उसको ना हो या फिर वो आपके कोशनों का ठीक से उत्तर दे सके और हैजिडेशन ना ले कोई भी या कोई अपने माइंड पर प्रेशन ना ले ताकि वो मतलब कोशनिंग आपको आंसरिंग आपको ना कर सके तो इस रूप में समय अधिक लगता है और बहुत जादा खर्ची नही है सेकिंड जो इसका दोश है वो है हैलो या परिवेश प्रभाव अब ये क्या होता है हैलो मैं आपको बिता देती। इसका मतलब क्या होता है है एलो परिवेश प्रभाब वो होता है कि इंटर्वियोर के द्वारा कोई भी अपने माइन में पहले से ही कोई ना कोई पूर्वधारना या कुछ थोट्च ऐसे क्रियेट कर लिए जाते हैं जब वो इंटर्वियू लेने जाता हैं तो वहाँ पे उस कंडिशन में वो प्रेज कि इस रूप में एक्चली होता क्या है है एलो परिवेश के अंदर कि माल लिजे आप का बहुत ही जादा कोई फेवरेट स्टूडेंट है और वो आपके सामने आता है इंटर्वियू के दोरान तो आप क्या करेंगे आपको पहले से ही पता है क्लास्रूम टीचिंग के कि वो तो आपका फेवरेट स्टूडेंट है या उसका अकाडमिक रिकॉर्ड अच्छा है या कोई भी चीज है तो आप उसको क्या करेंगे क्लास्रूम जब आपका इंटर्व्यू लेंगे आप उस बच्चे का आप उसको बुलाएंगे बिठाएंगे आप कोई ही वहाँ पर कोशिनिंग पुट नहीं करेंगे कोई उसका अकाडमिक रिकॉर्ड चेक नहीं करेंगे कुछ नहीं करेंगे महाँ पर क्या होगा आप गपे मारने लगेंगे बच्चों से और मतलब इस तरह से महाँ पर एक फ्रेंडली एंवार्मेंट कर देंगे कि बच्चे को किसी प आपके objectives हैं उनको fulfill करने के लिए लेकिन वो आपका favorite student है आपके mind में पहले से एक पूर्फधारना बनी हुई है कि हाँ ये वाला बच्चा बहुत bright है पढ़ने में अच्छा है sports में अच्छा है scholar academic सब fulfill है 100% है बलकुल बच्चा आपस में तो क्या होगा जब आप उसका interview बस थोड़ी दर बात करेंगे गब्बे मारेंगे उसके घर में कौन है ये जानने की कोशिश करेंगे और बच्चे को उठाके भेज देंगे और आप उसको number दे देंगे तो वहाँ पर क्या होता है इस बच्चे के साथ आपने हैसा किया और second condition आ जाती है कोई ऐसा student आता है इसको आप बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं आपके माइन में उसके लिए एक thought develop हुई हुई है कि वो बच्चा बहुत बिगडा हुआ है बदमाश है बात नहीं सुनता पढ़ाई में नलायक है यह वो क्या पता हूँ वो मतलब अपने आपको represent copy और pen के द्वारा books में ना कर पता हो लिख कर ना बता पता हो लेकिन औरे लिए अपने आपको बहुत अच्छा रिप्रेजेंट कर पाए या वो अपनी problem बता पाए अगर उसको कोई problem face हो भी रही है तो क्या पता कोशनिंग या interview method के द्वारा वो आपको उस चीज़ के बारे में बता सके लेकिन आप वह पते क्यों नहीं हो ऐसे रियाग्ड करते हो ऐसे हो अपना लायक हो बदमाश हो यह वह उसको 4 बाते सुना के बहज देंगे तो वहां पे आप क्या करेंगे फिर उसको कम नमब दे देंगे तो वहाह पे ना तो आपने ने खुध इंट्रन's निया और अप बच्चे को जा पर इस तरह की पूर्व धार्णा पहले से क्रियेट की जाती है और उसी की अकॉर्डिंग अपने जज्ज्मेंट दिये जाते हैं इसके बाद है थर्ड बच्चों का घबराना मैंने बताया आपको इंटर्वियू के दौरान क्या होता है कि कई बार बच्चे इतने नर्वस हो जाते हैं इतने घबरा जाते हैं जिन बच्चों में मतलब थोड़ी भाशा विकास इतना नहीं हो पाता है कि वो आपको proper रहं से answering कर सके एक proper way में तो उस condition में क्या होता है? बच्चे आपके सामने खुल कर बोल नहीं पाते हैं या फिर बच्चे आपसे इतने friendly नहीं होते हैं कि वो अपनी बात आपके सामने रख सके तो उस movement में भी बच्चे आपके सामने इतना open नहीं हो पाते हैं कि वो अपनी बात रख सके कई बार यह ऐसे होता है बच्चों के mind में 100 तरह के questions होते हैं 100 तरह की problems होते हैं लेकिन वो आपसे इतने friendly नहीं है कि वो proper way में आपके सामने अपनी problem को रख सके या बात कर सके कि माम मुझे यह problem आ रही है please मेरी help करे इसमें या यह चीज मुझे समझने में problem आ रही है वहाँ पर help करे तो बच्चे वहाँ पर nervous हो जाते हैं और कई बार ऐसे भी होता है कि as a teacher, as a interviewer आपने कोई चीज बच्चों से पूछी है बच्चों को answer तो पता है उसका उसको पता है कि इस question का answer क्या होगा लेकिन वहाँ पर वो nervousness के कारण या किसी प्रकार की hesitation के कारण वहाँ पर अपने आपको proper ढंग से represent नहीं कर पाता है कि माम इसका answer यह होगा वहाँ पर बच्चा nervous हो जाता है और जैसे पिछड़े में बालक होते हैं या कूस हमाई हो जित बच्चे होते हैं जो adjustment करने में problem करते हैं वो क्या है वो भी आपके सामने इतने open नहीं हो पाते हैं जिससे वो आपको proper answering कर सके तो इस condition में क्या होता है interview method रखना या उसको organize करना बड़ा difficult हो जाता है इसके बात है शील गुडों का पता लगाना इसका एक दोश ये भी है कि जब हम शील गुडों का पता लगाते हैं बच्चे के अंदर मतलब एक proper judgment देते हैं या हमें पता होता है कि बच्चे के अंदर शील गुडों आपको पता है क्या होता है शील गुडों होते हैं वैसे behaviors जो temporary नहीं होते जो आपके अंदर रहते ही हैं मैंने आपको एक example दिया था अपनी previous video के अंदर पहले वाली video में कि अगर कोई बच्चे के अंदर कोई ऐसा गुड है गुड होते हैं जैसे कोई बच्चा बहुत अच्छा है या फिर काफी मतलब इमानदार है या फिर बहुत respectful मतलब सबकी respect करता है ये क्या है गुड अपगुड होते हैं तो इसी में शीलगुण क्या होते हैं, शीलगुण इस तरह से होते हैं, कि आज आप बच्चे का judgment कर रहे हैं, किसी कुण को लेके कोई judge कर रहे हैं, तो 10 साल बाद भी जब आप judge करेंगे न, वो बच्चा वैसा ही रहेगा, मतलब उसमें कोई change नहीं आएगा, वो कैसे होते है मैंने आपको example दिया था, छोटा सा कि इमानदार, अगर बच्चा कोई इमानदार है, बच्चे के सामने 10 रुपे का note पड़ा हुआ है, उसने सोचा, ये 10 रुपे का note है, मैं teacher को दे देता हूँ, तो जिसका भी है, मैं उसको वापस कर देंगी, तो वो बच्चा इमानदार ठीक है, उस condition में आपने क्या judgment दी, कि बच्चा बहुत इमानदार है, कि उसे 10 रुपे का note मिला, और उसने लाके मुझे इमानदारी से वापस कर दिया, अब मैं जिस बच्चे का होगा, उसका दे दूंगी, ठीक है, लेकिन 2 घंटे बाद उस बच्चे को 500 का note मिलता है, फि ठीक है, वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर बच्चे का इमानदारी का गुण कहा गया, वो तो कई गुम हो गया, पहले वाली condition में उसने इमानदारी दिखा दी, अपनी, कि टीचर को दे दिया, क्योंकि note छोटा था, लेकिन अब बड़ा note मिला, तो वहाँ पर बच्चे की इमानदार नहीं है, वहाँ पर उसने artificial behavior create किया था, यानि कि इमानदार का shield गुण उसमें नहीं है, आपने एक बार judge किया, लेकिन अगर आप 10-2 घंटे बाद भी आपको 500 का मिल रहा है, 1000 का मिल रहा है, और बच्चा उसी वे में teacher को लाके वापिस देता है, तो और उस condition में इमानदार होगा कि दोनों condition में बच्चे ने same behave किया, वहाँ पर किसी भी प्रकार का अंतर आपको देखने को नहीं मिला, तो उस condition में वो इमानदार होगा, लेकिन इस condition में क्या हुआ, कि बच्चे ने पहली condition में आपको लाकर दिया वापिस, और second condition में आपको वापिस नही किया, तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर जो अंतर देखने को मिल रहे हैं, वहाँ पर उस कंडिशन में बच्चे के अंदर शीलगुण प्राप नहीं होगा, तो इसलिए शीलगुणों का पता लगाना, इंटर्व्यू मेथट के द्वारा हम बच्चों के शीलगुणों का पता लगाते हैं, लेकिन हम प्रॉपर डग से नहीं पता लगा पाते हैं, क्योंकि इंटर्व्यू में टाइम इतना कम होता है, कि आपने बच्चे से कोशिनिंग करी, तो आपको बच्चे ने आज कुछ अंसर दिया, और तीन महीने बाद, चार महीने बाद, आप जब दु आपको आज का मैथट भी समझ आ गया होगा, नेक्स क्लास के अंदर हम नेक्स मैथट के बारे में बात करेंगे, आपके जितने भी सारे मैथट से हैं, मैं आपको सारे करवा दूँगी, उसके बेनिफेट्स, उसके गोण अफ़ण आपको सारे बता दूँगी, क्योंकि बह कुमारे सारे आते हैं क्योंकि हमें पता होना चाहिए किस condition में आपको कौन सा method apply करना है और उसके benefits क्या है वो किन बच्चों के लिए apply करना है इसी से related आपके DSSB, KVS, CTAD, ASTAD इन सम्में जो भी जितने भी teaching related आपके exams होते हैं सभी में questions बनते हैं और second बात कि अगर आपको videos अच्छी लग रहे हैं KVS का पूरा course आप चाहते हैं कि यहां से study कर सके online अपनी classes को continue रखे हम try कर रहे हैं आपको पताईए कि KVS के अभी apply निकले हुए तो आपका जो time gap मिला हुआ है आपको 7 और 8 months में आपका exams हो जाता है तो maybe expected आपका अप्रेल और मे के अंदर exam conduct हो तो हम try करेंगे कि within 4 months में आपका पूरा syllabus cover करवाद है उसके बाद जो 3 months आपको बचेंगे उसमें previous year questions paper आपको और इसी की revision के थुरू आपको और जाधा benefits होंगे तो इसी लिए और जाधा अगर जाधा videos चाहते हैं आप तो please channel को subscribe करें और अगर आप कोई भी course PGT computer science वेगेरा का आप खरीदना चाहते है if you want to online studies और related study material चाहते हैं तो videos में links और email id और subscriber with mobile number available है आप call कर सकते हैं mail कर सकते हैं तो thank you for watching this video आपको पता ही है कि हमारा जो ये topic चल रहा है वो educational methods के उपर चल रहा है जिसके अंदर हम सारे education से related methods कर रहे हैं psychology और pedagogy के इस लेबस के लिए और ये method हमारे किस तरह से useful है as a teacher I don't know कि मतलब कोई जरुवत नहीं है आपको बताने के लिए क्योंकि आपको पता ही है कि जब तक आप इन methods के बारे में नहीं जानेंगे तो आपको इनको apply करने के लिए भी पता नहीं होगा कि किस बच्चों के लिए आपको apply करना है कब apply करने है और इसके benefits क्या है और इसके अफगुण वेगेरा क्या है क्यों आपको ये harm हो सकते हैं मतलब ये सारी चीज़े क्या है आपको जाननी चाहिए और इन methods का use जो हमारे exams के लिए है वो आपको पता ही है कि महाँ पे आपसे पूछ लेते हैं कि ये वाला method किस नहीं दिया किसली हमारे लिए useful है कौन सी age के लिए useful है या इस methods के द्वारा क्या बाते रखी गई है इसके गुण अब गुण क्या है आपसे किसी भी type के questioning वो कर लेते हैं जब हम previous year questions paper solve करेंगे तो उसके अंदर देखेंगे कि किस type से method से आपके questions पूछे जाते हैं तो आज का जो हम method करने वाले हैं वो है आपका questionnaireing method यानि कि प्रशन वली विदी इसके अंदर आप questionnaire से आपको पता चली रहा होगा कि इस method मतलब ये method किस पर relate है या कुछ है इस method के through आप बच्चे से questioning करते हुए उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं अब questioning किसी भी रूप में हो सकती है मतलब as a teacher classroom teaching के अंदर जैसे मैं कोई topic पढ़ा रही हूं तो उस topic से related मैंने आपसे कोई questions पूछ लिए कि बच्चों आपको ये topic समझ आया नहीं आया आप हां या ना में answer करेंगे और अगर मैं किसी concept से related पूछ लूँ कि बच्चों ये जो method है हम कहां कहां apply कर सकते हैं तो छोटा सा आप एक line में या दो line के अंदर मुझे answer कर देंगे तो ये क्या होता है हां नहीं सहीं ग इसके अंदर और ये क्या है हम कहीं पर भी conduct कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि आपको इसके लिए proper environment create करना है या कुछ facilities रखनी है या बाहर से कुछ extra चीजों को involve करना है ऐसा कुछ भी नहीं है तो इसके अंदर आप classroom teaching के अंदर इसको use कर सकते हैं बाचित करते हुए किसी activity ground में कोई creativity करते हुए कहीं पर भी आप इसको use कर सकते हैं तो इसके अंदर जो questioning की जाती है वो कैसे की जाती है पहली बाद सही या गलत में answer करके हाँ या नहीं में answer करके और इसके through क्या करते हैं हम बच्चे का interest जानने की कोशिश करते हैं उनकी problem जानने की कोशिश करते हैं उनका aptitude जानने की कोशिश करते हैं for example अगर मैं किसी बच्चे से पूछू कि बच्चो आपको एक बच्चे को मैंने खड़ा गिया और मैंने उससे पूछा आपको 5 का टेबल आता है तो simple सा question का वो क्या answer करेगा अगर उसको आता है तो yes ma'am आता है हा में answer करेगा और अगर उसको नहीं आता है तो simple सा वो क्या answer करेगा no ma'am मुझे नहीं आता अगर लेकिन मैं उससे बूछू कि give me any two reasons give me any five reasons कि आपको क्यों नहीं आता या आपको कुछ learn करने में problem हो रहा है क्या problem है तो वहाँ पर क्या करेगा वो एक दो line में मुझे answer करेगा क या मैं याद नहीं कर पाता हूं याद कर लेता हूं बहुत जल्दी भूल जाता हूं इस तरह से जो दो तीन line के अंदर answer करेगा वो भी एक तरह की हमारा questioning method के अंदर ही आता है तो इसके अंदर आपको पते ही है it's very simple method to apply आप कभी भी कहीं पर भी applies के कर सकते हैं तो इसका good ह है यह कि आप इसमें मतलब आपको कुछ pre-plan या इस तरह की कोई conditions नहीं होती कोई foundations नहीं होती आपके questioning method में कि आपको इस तरह से apply करना है इन चीजों को धियान रखना है यह इस तरह से ठीक है अच्छा आप इसके questioning method के two type होते हैं वो समझ देते हैं type of two type कौन से होते हैं इसक type of questioning method two type को से हो गए एक हो गया खुला प्रारूप यानि की open ओके open और एक हो गया बंद प्रारूप यानि की closed इसके two type of questioning method हैं खुला प्रारूप एक बंद प्रारूप यानि की खुला प्रारूप क्या होता है open open में क्या होता है आपको पता है कि अभी मैंने थोड़ी दे पहले बताया था कि उसके अंदर एक या दो line के आप questioning कर सकते हैं जैसे आपने reasons मांग लिए किसी questions के through या फिर कोई आपने बोल दिया कि इसके benefits बताओ इसके harmfulness बताओ तो वहाँ पर क्या है आपका खुला प्रारूप इस्तमाल होगा और वहाँ पर जो और बंद प्रारूप के अंदर क्या युस्फुल करने के लिए apply करने के लिए useful है किबंद प्रारूप के अंदर केवल ऐसे question कोई जाएंगे कि जहां पर सही गलत हा ना में अंसर दिया जाए लाइक मैंने अगर पूछ लिया बच्चों से कि आपको कुतुम मिनार पसंद है तो हां नहीं आप कुतुम मिनार गए हैं हां नहीं महां पर क्या होगा इस तरह की कोशिनिंग महां पर होगी और वैसे ही अंसर आपको बच्च परनी करेंगे न कि माम हम गए थे यह हुआ वो हुआ मैंने से question इतना ही पूचा है कि आप गए थे या नहीं गए थे simple आपको answer भी उतना ही करना है हाँ मैं गए आता हाँ मैं नहीं मैं नहीं गए आता तो इसलिए वहाँ पे automatically जो इसका logic होता है वहाँ पे put हो जाता है अब देखिए questioning method questioning method और interview method जो हम पहली अपनी previous class में पढ़ चुके हैं इन दोनों में फरक किया है क्योंकि interview method के अंदर भी आप जब एक interviewer होता है बच्चे के सामने एक ऐसा organized environment होता है या interview method जो process है वो apply किया जाता है उसके अंदर भी क्या है questioning की जाती है महाँ पर भी आप questioning के थुरू ही बच्चे का interest, योग गेता, ability और यह सारी चीज़े जानने की कोशिश करते हो कि बच्चे को problem क्या हो रही है क्या नहीं हो रही है लेकिन questioning method में और interview method में difference यह है कि एक जो हमारे objective sets होते है या फिर जो एक सरलता का गुण होता है वो आपका questioning method के अंदर बहुत जादा है क्यूंकि questioning method के अंदर आप कहीं पर भी इसको apply कर सकते हैं किसी भी teacher के द्वारा, principal के द्वारा, students के थुरू जरूरी नहीं है यह कि मैं teacher हूं तो मैं ही question करूं आप कई बार ऐसी conditions भी महाँ पर रख सकते हैं कि चलिए एक group बना देते हैं for example activity के थुरू आप बच्चे से questioning method के थुरू कुछ जानना चाते हैं तो महाँ पर आपने क्या कि बच्चे को एक group बनवा दे कि हमने 4 group बना लिए, 2 group बना लिए तो उसमें 5 बच्चे एक दूसरे से आपस में कोई नो कोई questions put करेंगे और महाँ पर क्या है, बच्चों की activity प्लस आपका questioning method भी apply होता है आपको जो बच्चे के बारे में जानना है, महाँ पर भी आपको वो चीज़े पता चल जाती है लाइक एक group discussion होता है, तो group discussion क्या होता है, छोटे बच्चों के लिए applicable नहीं होता है क्योंकि उनकी mental ability इतनी strong नहीं होती है, कि वो group discussions के लिए महाँ पर ठीक तरह से अपने आपको represent कर पाए बच्चों को यहीं नहीं पता होता कि अपने आपको represent कैसे हो, क्योंकि बच्चों के छोटे बच्चों में इतना भाषा ग्यान नहीं होता है कि वो अपनी बात को, अपनी शब्दों को ठीक तरह से ढाल पाए, उनका निर्मान कर पाए, वाक्य बना पाए लेगिन बड़े बच्चों के अंदर उनकी mental ability और भाषा विकास ग्यान इतना develop हो जाता है कि उनको अपनी बात कहने के लिए कुछ सोचना नहीं पड़ता उनको अगर कोई बात बोलनी है, जैसे मैं हूँ, आपके सामने खड़ी होगे, अपने आपको represent कर रही हूँ किसी topic के बारे में discuss कर रही हूँ, तो मुझे कोई किताब की आवशकता यहापर नहीं है, कोई भाषा ग्यान की आवशकता नहीं है कि मुझे इस शब्द को यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मातरा आएगी यहाँ पर मुझे आ माचा का प्रियोग करना है नहीं करना है क्योंकि मेरी mental ability, मेरा भाशा विकास इस एज में इतना हो चुका है कि मैं अपने आपको represent करपाऊं अच्छे से तो छोटे बच्चों में गया होता है उनका भाशा विकास और vocabulary और बाकी चीज़े या mental ability इतनी strong नहीं होती है कि वो अपने आपको इस तरह से group discussion के लिए अपने आपको represent कर पाए तो इसलिए जो हमारा ये cautioning method है आपको इसके अंदर दो तिन points पता चली गए है कि सही गलत का use किया जाता है हाना में cautioning की जाती है two type of cautioning methods होते हैं खुला प्रारूप और बंद प्रारूप अब इसके बाद हम इसके गुण समझ लेते हैं कि cautioning method को कहां क्यूं कब apply करना चाहिए किस लिए apply करना चाहिए और किस लिए नहीं करना चाहिए अगर इसके कुछ गुण हैं कुछ फाइदे हैं तो कुछ harmfulness भी होगी कुछ demerits भी होंगे, merits हैं तो demerits भी होंगे ही होंगे तो इसलिए अब इसके गुण देख लेते हैं पहला जो cautioning method का गुण है, वो है सरलता का गुण मैंने अभी discuss करते वे आपको बताया था कि बहुत जादा जो सरल है, प्रशनवली विधी, बहुत जादा सरल है आप इसको कहीं पे भी use कर सकते हैं, मैं अभी आपके सामने खड़ी हूँ तो मैं ये अपनी class में भी आपसे कोई भी question कर सकती हूँ for example, मेरी वीडियो देखने के बाद आपको ये पता होना चाहिए कि प्रशनवली विधी है, कितने type की है और क्या क्या चीज़े है ओके चलिए मैं इसमें एक question आपसे पूछी लेती हूँ कि comment session में मुझे comment करके बताईएगा कि प्रशनवली विधी जो है, यानि कि question इरिंग method जो है वो किन-किन बच्चों के लिए ज़ादा useful है और आप कौन सी class के लिए उसको apply कर सकते हैं तो मेरे दुआरा आप क्या किया गया, एक question put किया गया अगर आप मुझे इसका answers करते हैं comment session में तो वहाँ से जो मुझे answer आपके प्राप्त होंगे वो कुछ line में, एक-दो line में प्राप्त होंगे तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर कौन सा खुला प्रारूप का इस्तमाल किया जा रहा है ठीक है, तो इस तरह से ये अपने साथ सरलता का गोण लिये हुए है आप कहीं पर भी question कर सकते हैं, किसी भी रूप में कर सकते हैं बट ध्यान ये रहे कि वो इस रूप में हो कि किसी बच्चे को कोई गलत ग्यान प्राप्त नहों सही ग्यान, सही दिशा में प्रदान किया जाए इसके बाद, इसमें क्या है, second जो इसका गोण है कम समय वा कम खर्चीली ठीक है, समय कम लगता है, खर्चीली कम है क्योंकि अगर मैं as a teacher या classroom teaching के अंदर कोई teaching learning process में भी क्या है class के अंदर अपने topic से related, एक एक दो दो मिनट में questioning कर सकती हूँ पांच मिनट में कर सकती हूँ, दस मिनट में कर सकती हूँ पूरा अपना period खतम होने के बाद questioning कर सकती हूँ number of questions भी decide नहीं है, मैं 4 पूछ सकती हूँ, 5 पूछ सकती हूँ, 15 पूछ सकती हूँ कि आपको projector की जरुवत है, इसकी जरुवत है, उसकी जरुवत है, आपको boards की जरुवत है, marker की जरुवत है, आपको किसी जरुवत ही नहीं है, आप as a teacher सामने present हैं बच्चों के आपको अपने भाषा ग्यान का ग्यान होना चाहिए बस आपको बोलनी की ज़रुत है आपने बोला और बच्चों से question put किया और बच्चों ने भी बोला और आपका answer किया simple तो इसलिए बहुत कम समय भी लगता है खर्चीली भी कम है बहुत सरलता का गुण है कि आप कभी भी कैसे भी इसको बच्चों के सामने use कर सकते हैं और इसमें एक और चीज़ आती है देखने के लिए कि संकोश शील third point है इसका जो बच्चे थोड़े से संकोश शील होते हैं मतलब जो कोई बात बोलने में hesitate करते हैं sorry बोलने में नहीं जो अपने आपको ठीक तरह से व्यक्त करने में copy में थोड़ा hesitate करते हैं कि मेरी writing अच्छी नहीं है जैसे मेरी भी जादा अच्छी नहीं है आपको भी blackboard पर पढ़ते हुए थोड़ी problem होती होगी कि मैं लिखती क्या है कुछ समझ ही नहीं आता तो इस तरह से क्या होता है कि जैसे मुझे भी कई बार ना लिखने में थोड़ी problem होती है कि अगर मैं कोई चीज लिख रही हूँ वो सामने वाले को मतलब देखने में बड़ा अजीब लगेगा कि इसने लिखा क्या है कुछ समझ ही नहीं आ रहा दिमाग के उपर सिजा रह में व्यक्त नहीं कर पाते हैं मतलब जो उनके मन में चल रहा है उनको शब्दों में कैसे ढाल के किताबों में लिखना है वो चीज नहीं कर पाते हैं ठीक है तो बच्चे जो ऐसे होते हैं उनके लिए सबसे beneficial हमारा questionnaireing method है क्योंकि इस में क्या होता है बच्चों के साथ अग आके और पूछ लिया कि बताओ इसका answer क्या है तो बच्चे महां पे क्या है hesitation का मतलब उनको hesitation हो जाएगी और बच्चे महां पे घबराने लगेंगे कि माम ने एकदम से क्या पूछ लिया nervous हो जाएगे तो पहले आप बच्चों के साथ ऐसा environment develop करे friendly environment develop करें जैसे आपने हसी म पसंद है क्या नहीं पसंद है ऐसी चीज़े आपने पूछ ली और बच्चों को एक friendly environment create करके दे दिया ताकि वो आपके साथ बहुत open हो जाए तो आप फिर देन आप उससे अपने content content से related concept से related question कर सकते हैं और बच्चे भी आपको proper way में answer कर सकते हैं और थोड़े जैसे introvert होते हैं अपनी बात को कहने के लिए वो कहीं भी चुकते नहीं है कभी भी कोई भी मौका देखा और वड़ावड अपनी बात बोलती मतलब उनको represent हो creative हो sharpness हो कुछ भी everything वो हर चीज़ में आगे रहते हैं extrovert बच्चे लेकिन जो थोड़े introvert होते हैं अंतर मुखी type वो क्य क्या होता है अपनी बात कहने में थोड़ी nervousness होती है घवराहट होती है वो सोचते जादा हैं वो कोई भी अपने आपको ठीक तरह से represent नहीं कर पाते हैं तो उन वाले बच्चों के लिए cautioning method बहुत ही जादा useful है क्योंकि इसके हंदर हम छोटे शब्दों का प्रियोग करते ह simple हा ना सही गलत या एक दो लाइन तो इसलिए बच्चों को इतना जादा बोलने की आविश्यक्ता ही नहीं होती कि वो अपने आपको represent करने में hesitation करें क्योंकि आपको simple पुछने आपको यह चीज़ पसंद है या नहीं पसंद है तो हा या ना नहीं पसंद पसंद है सही गलत या छोटा सा example पूछ लिया या छोटा सा आपने कोई reason पूछ लिया तो इससे क्या होगा बच्चे एक दो line में अपनी बास क्या कि खतम कर सकते है बच्चों को जादा बोलना नहीं पड़ेगा तो इसलिए बच्चे माँ पे को जादा nervous नहीं होंगे तो यह तीन point आपको प शीलगुण प्राप्त कर सकते हैं बच्चों के लिए अगर आपको किसी भी शीलगुण के या traits के बच्चों के बारे में जानना है परचानना है तो questioning method के थूरू भी आप उसको कर सकते हैं ठीक है अब गुण के साथ साथ हम इसके अफगुण भी देख लेते हैं कि इसके अ वैदता वैदता ना होना मतलब इतना valid नहीं होता है या validity नहीं होती है किसी भी concept की मतलब वैदता नहीं होना valid नहीं होना valid से क्या मतलब है हमारा वैदता से क्या मतलब है मतलब बच्चे इसमें अगर वैदता से मतलब मैं आपको बताती हूं कि वैदता का मीनिंग क्या होता है for example आपने कोई भी concept बच्चे को पढ़ाना है तो उससे पहले क्या है आप कुछ objectives set करते हैं कि हमें इस concept को पढ़ाने के बाद बच्चों के द्वारा ये ये चीजे अचीव ये objectives हमारे फुल्फिल हो जाएंगे ठीक है तो अगर आपका मतलब concept उन objectives उन goals और उन objectives को जो आपने पहले set कियो है उनको fulfill करने में helpful है concept तो मतलब वो आपका concept जो है वो व्याद है मतलब वो valid है आप अगर अपने objectives या set के वे goals को fulfill कर रहे हैं किसी concepts के द्वारा कोई भी content के द्वारा जो भी आप पढ़ाना चाते हैं जो भी आप बोलना चाते हैं तो मतलब वो valid है वो fulfill कर रहा है तो मतलब वो valid और bad है लेकिन प्रशनवाली विधी में व्यादता का गुण क्यों नहीं है? मतलब इसलिए नहीं है क्योंकि जो हमने पहले ही pre-planning करके जो objectives और goals अपने mind में set किये हैं कि बच्चों से ये questioning करने के बाद हमें ये objective हमारा fulfill हो जाएगा वो व्याद क्यों नहीं है? क्योंकि बच्चे उस condition में जरूरी नहीं सच बोले वहाँ पर बच्चे जूट भी बोल सकते हैं, अपना question भी change कर सकते हैं आपको माल लिजे कुछ मिनार के बारे में कुछ पता करना है बच्चों से, ठीक है? तो आप सबसे पहले या आपका concept या जो content है आपको कुछ मिनार के बारे में पढ़ाना है तो बच्चे से अगर आप पहले जानना चाहेंगे कि किन-किन बच्चों को कुतुमिनार के बारे में पता है, किन को नहीं पता मतलब आप बच्चों के previous knowledge पहले चेक करते हैं न क्योंकि अगर आप previous knowledge से नया content relate करेंगे तो बच्चे जल्डी सीखेंगे अगर मैं बच्चे को किसी ताजमेल के बारे में पढ़ाऊ अपनी classroom में तो सबसे पहले मेरा question यह होगा कि बच्चों आपनी ताजमेल देखा है, आप गए हैं जो बच्चे गए हैं वो हाँ नामे answer करेंगे, जो नहीं गए वो भी बताएंगे और हो सकता है कि कुछ बच्चों उन्हें real में देखा हो, कुछ ने के वर pictures में देखा हो, घर में laptop, TV, इन सब चीजों में देखा हो तो इसलिए वहाँ पे क्या हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं classroom में कि वो गए नहीं है, उन्होंने ना कभी देखा है, ना pictures में, ना laptop में, ना TV में, ना real में देखा है लेकिन वो बाकी बच्चों को देखा दे कि हां में answer कर देते हैं, कि मैं ही picture क्यों लोग? मैंने भी देखा है, हां मैंने भी देखा है उसने भी हामे अंसर कर दिया तो वहाँ पे क्या होगा वहाँ पे validity समाप तो चाहेगी उस बच्चे के objectives के लिए क्योंकि बच्चे ने देखा है ने लेकिन वहाँ पे उसने जूट बोलके वह चीज वहाँ पे valid कर दी कि मैंने देखा है तो इसलिए व्यादता का गोणी इस questioning method में नहीं मिलता है कई बार बच्चे अगर हम concept से related भी कुछ answering बच्चों से कर रहे हैं कुछ questions कर रहे हैं तो वहाँ पे बच्चे क्या है कुछ बार ऐसे भी होता है कि बहुत ज़्यादा nervous हो जाते हैं या वो comfort level जो उनका होता है comfort zone वो feel नहीं कर पाते हैं तो वो जल्दी जल्दी निपताने के चकर में भी वहाँ पे हाँ ना जल्दी करके भागाते हैं तो वहाँ पे भी हम उसकी validity नहीं रखते हैं ओके और second चीज जो बहुत important है जो हमारा cautioning method है जो उसकी भाषा भाषा का इस्तिमाद मतलब जो आपका cautioning method यूज कर रहा है जो apply कर रहा है बच्चों के उपर मैं apply कर रही हूँ कोई another teacher कर रही है आपकी mamma कर रही है आपके friends कर रही है कोई भी उनको अपनी भाषा का इतना ग्यान होना चाहिए कि वो आपसे ठीक तरह से एक good pronunciation के according आपसे questioning कर सके for example कई बारे ये होता है कि जो मुझे पूछना है या जो मैं पूछना चाह रही हूँ मेरी भाषा के according या मेरी भाषा में विकृती के according मतलब अगर मैं ठीक तरह से नहीं बोल पा रही हूँ मैं हकला रही हूँ तुतला रही हूँ या फिर मेरा एक pronunciation का level ठीक नहीं है मुझे नहीं पता कहाँ पे full stop लगाना है कहाँ पे question mark लगाना है कहाँ पे comma लगाना है कहाँ पे मुझे रुक के बोलना है कहा पे बहुत जाद है, speed में बोलना है तो वहाँ पे क्या होता है? बच्चे भी उस जो उन्होंने सुना है उसको भी गलत वे में ले जाते है मतलग जिस रूप में आप अपनी बात कहना चाहते हैं बच्चे उस रूप में उस बात को ना लेते हैं किसी और रूप में ले लेते हैं वहाँ पे क्या होता है pronunciation का फरक होता है भाशा कई बारों इससा देखा होगा आपने की same sentence होता है सिर्फ उसको बोलने का तरीका इस रूप में होता है कि उसका अर्थ बदल जाता है तो क्या होता है अगर कोई भी बात का केवल एक बिंदू या एक कोशन या किसी भी रूप में से बोलने के फरक से उसका पूरा अर्थी चेंज हो जाए तो इसी रूप में बच्चे के लिए इतना या फिर एस टीचर या कोई भी जो आपकी कोशनिंग कर रहा है उसको इतना ज्यान होना चाहिए कि किसी बात को किस रूप में रखना है ताकि उसका अर्थ बच्चे भी वही समझे जो आप कहना चाह रहे हैं यह नहीं कि मैंने कुतुम मिनार के बारे में पूछना है बच्चे ले गए कई और बच्चे को समझ आए कि मैडम तो ताजमल के बारे में पूछ रही है तो ताजमल के बारे में बता दो तो इसलिए मैडम को या टीचर को ऐसा टीचर अपनी भाषा का ज्यान होना चाहिए कि आपको किस रूप में रिप्रेजेंट करना है किस रूप में अपनी भाषा का या प्रिणर्शेशन का इस्तेमाल करना है थर्ड पॉइंट इसमें प्रत्याहान means recall कई बार कोशनिंग मेथड के अंदर ये अफगुण होता है हमारा कि बच्चों को किसी भी कोशन जो टीचर के द्वारा कोशन पूछा जा रहा है लेकिन उसको recall करने में प्रत्यान करने में इतना time लग जाता है या सोचने में इतना time लग जाता है कि वो उस time पे answer नहीं कर पाता है कभी बार आपने अपने खुद के real experiences में देखा होगा daily life में देखा होगा आप भी कभी बच्चे रहे होगे या फिर आपने जब teaching कर रहे होगे अपनी तब भी कि उस time पे आपने बच्चों से कुछ पूछा या आप से कभी कुछ पूछा गया तो आपको mind में तो होता है कि कही सुना है इसके बारे में पढ़ा है लेकिन याद नहीं आ रहा कि क्या है तो इस तरह से क्या होता है वो time में आप skip कर जाते है और उस time पे आपको recall नहीं होता है कि आपने पढ़ा तो था, सुना तो था, समझा तो था लेकिन क्या है महाँ पे आप बोल ही नहीं पाते है तो महाँ पे क्या होता है यह एक हमारा अफगुण है कि बच्चे को cautioning method के अंदर recall करने में जो time लगता है, जो time consume होता है वहाँ पे बच्चों के लिए कोई और benefit नहीं रखे जाते है अगर उसने उस time में बोल दिया ठीक है नहीं तो मैडम क्या है किसी दूसरी से पूछ लेगा जिसको पता होगा किसी तीसरे से पूछ लेगा नहीं तो उस question को skip करके अगला question बोल देगा तो हमारा क्या है जो personally withy है हमारी cautioning method इसके अंदर ये अफगुण है अगर आपका यही written exam होगा for example अगर आपका same question written exam में आता है तो उस time पे क्या होगा कि written exam के अंदर अगर आपको अभी याद नहीं आ रहा है दो गंटे का time में आपके पास paper complete करने के लिए आपने startic में वो question देख लिया और आपको recall नहीं हो रहा है कि याद नहीं आ रहा है कि क्या है इसका answer याद तो था मैंने पढ़ा तो था तो वहाँ पे क्या होगा नहीं है कि आपको अभी answer करने है आप जब सारे questions complete कर लेंगे आपके पास time drag या क्या पतर सारे questions करते करते आपको बीच में याद आ जाए कि हाँ उसके बारे में तो वहाँ पे पढ़ाता ये था तो वहाँ पे गया है written exam में आपके लिए वहाँ पे वह benefits होता है कि आपको एकदम से याद आया और आपने उसका answer कर दिया लेकिन questioning method में इसका ये अफ़गुण है कि आपको जब recall नहीं हो पाता है तो आप on the spot, on the time answer नहीं कर पाते हैं तो इसका ये recall करने का इसका ये अफ़गुण है इसके बाद जो होता है आपको व्यादता मैंने बताई दिया है बाश्या का इस्तमाल करना बहुत ज़रूरी है प्रत्यान का बहुत ज़रूरी है इसी के साथ हमारी questioning method भी complete हो गया I think मैंने आपको five methods अपने वीडियो के तुरू करवा दिया है बागी जो भी pending है अभी मैं one by one आपको सारे complete करवा दूँगी और next video में next method के बारे में बात करेंगे इससे अलग आप हमारे पूरा KBS का जो भी सारी videos है psychology और pedagogy की वो देख ही रहे हैं तो अपनी preparation अच्छे से कीजिए और आपको अगर और चाहते हैं कि वीडियो की KBS की DSSB के लिए और topics पे लेकर आएं तो आप हमें call करके भी बता सकते हैं आपके लिए यहाँ पे वीडियो के अंदर सारी details available होंगी अगर आप online हमारे courses खरीदना चाहते हैं for PGT, computer science and all तो आप उसके लिए भी contact कर सकते हैं email ID पे और numbers पे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पाने के लिए motivate करें विकार आपको पता ही है psychology कहती है हमारी कि जब तक हम बच्चों को या किसी भी चीज़ को motivate नहीं करेंगे तो वो भी आगे चलके उसमें कुछ अच्छा करने के लिए कोशिश नहीं करेंगे तो अगर आप हमें motivate नहीं करेंगे हमारी चैनल को like, subscribe नहीं करेंगे तो उससे भी हम motivate नहीं होंगे तो please like, subscribe and share with your friends तो इसी के साथ मैं वीडियो खतम कर रही हूँ तो आप ये सारी चीज़ें कर लेज़े Thank you Hello friends, I'm Swati Singh अभी तक की हम पहले वाली वीडियो में अपने methods कर रहे थे educational methods इसे पहले वाली जो previous वीडियो से आप चेक कर सकते हैं उसके अंदर हमने 5-6 methods अपने complete कर लिए हैं कि सारे methods क्या होते हैं education से आप उसको कैसे relate कर सकते हैं बच्चों के लिए कैसे helpful हैं और आपके teaching process में कैसे हो help करेंगे आपको तो अभी आज का जो topic या method हम करने वाले हैं वो है rating method यानि की rating with you इसमें क्या होता है बालक या बालकों के वहवार की व्याख्या एक दिये गए जो category scale होता है ना हमारे पास इसमें point है category scale category scale के द्वारा जो natural situations होती है बच्चे की समाने परिस्तितियां होती है सुभाविक परिस्तिति होती है उसके हंदर हम बच्चे का rating करते हैं rating से आपको पते ही होगा आपके दिमाग में rating scale से पहली 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 इस तरह से ratings divide होती है उसमें हम सभी जैसे 4 teachers है किसी बच्चे का अगर मैं question put करूँ कि कोई बच्चा अपनी class में कितना discipline है माल लिजे कि यह सीमा मैम की rating है सीमा मैम है यहाँ पर यहाँ पर अशोक सर है आपके ऐसे करके बाकी सर है तो सीमा मैम ने बताया कि जो आलोक है बच्चा वो class में कितना discipline है उन्होंने ऐसे करके discipline के बाक उन्होंने उसको one marks दिया किसी ने two दे दिये किसी ने three दे दिये तो इस हिसाब से क्या है हम rating कर सकते हैं बच्चे की किसी भी point of view को लेके हम rating कर सकते हैं अब इसके अंदर इसके अलावा हम हमारे कुछ categories divide होती है जिसमें अधिक सेहमत की strongly agree किया जाता है मतलब category जैसे one two three में divided है उसके अलावा जो categories divide होती है वो five rating scales में होती है जिसमे सबसे पहला आता है अतियादिक सेहमत मतलब strongly agree है आप किसी चीज से सीमा ग्लास में कितनी active है मैं strongly agree हूँ कि हाँ वो बहुत जादा active है क्लास में कोई और teacher क्या होती है disagree हो सकती है या फिर सेहमत हो सकती है कि एफल agree हो सकती है कोई तट्टे शता है natural हो सकता है कोई आ सेहमत disagree हो सकता है और कोई अत्यादिक आशेमत यानि की strongly disagree हो सकता है ठीक है यह five categories divide की गई है strongly agree, agree, natural, disagree और strongly disagree ओके ऐसे करके हम किसी भी जिसका भी हमें बच्चे का judgment करना है किसी भी point को लेके क्या है वो studies से related हो उसकी personal life से academic scholar कुछ भी हो anything आप rating scale के हिसाब से उसको marking कर सकते हैं, जैसे आपका और बाकी चीज़े हैं, cautioning के थुरू आप कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी पहले के methods में बताया था, interview method, cautioning method, उसमें भी क्या करते हैं, आप बच्चे को जानने की कोशिश करते हैं, तो इस rating scale के थुरू भी हम क्या कर रहे हैं, कि बच्चे के behavior क एक narration निकाल रहे हैं, कि वो किस teacher के सबके अलग-अलग point of view के हिसाब से, कि बच्चा कितना इस चीज़ में सहमत है, वो या सहमत है कि क्या, फिर last में जब हम सबका narration करेंगे, यह conclusion निकालेंगे, last में तो देखेंगे, कितने teachers के according वो agree हैं, disagree हैं, बच्चे को किस category में रखा ज type of methods, पहला हैं, आंकिक रेखा, यानि कि numerical, numerical rating, second है इसका, आक्रिटिक, rating, sorry यहां पर rating है, मैंने रेखा कर दिया, rating, टीक है, यानि कि graphical, graphic rating scale और third है हमारा, बांधित, चयन, विदी, means forced choice, यह तीनों क्या होते हैं, वो समझ लीजे, जो हमारा first category divide है, rating method की, आंकिक rating, यानि कि numerical rating, तो numerical से ही आपको समझ में आ रहा होगा, कि इसमें numerical का use किया जाता है, like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ठीक है, तो इसमें जब हम बच्चे की rating करते हैं, किसी भी teacher के according, अगर आपको बच्चों का कोई भी rating करना है, कि संजीर जो है student, वो class में आगे बैठता है, या पीछे बैठता है, या फिर संजीर कितना discipline है, तो मेरे according में उसे जो rating scales, यानि कि numericals के according, 1, 2, 3, 4, 5 दिये गए हैं, उसके according रखोंगी, कि उसको एक number दिया जाना चाहिए, दो number दिये जाने चाहिए, तीन number दिये जाने चाहिए, ऐसे ही जब दूसरी teacher उसका किसी और point को observe करेंगी, तो वो भी ऐसी ratings में रखेंगी, तो numericals ratings में क्या होता है, numbers में रखे जाता है, 1, 2, 3, 4 करके, ठीक है, उसके इसाफ से rating दी जाती है, last में conclusion निकाला जाता है, कि कितने teachers ने उनको इस वाले same point पे agree किया, किसने disagree किया, किसने कितनी ratings दी, और कितने numbers उसने achieve किये, कहां तब, ठी रेकिंड आता है, acrylic rating यानि कि graphic, अब इसमें क्या होता है, कि graph बनाया जाता है, आपने mathematics जब पढ़ी होगी, math के उसमें, तो आपने graph बनाना सीखा होगा, तो graph हम कैसे बनाते हैं, ऐसे होता है, आपको यहां पे जिसे numbering दी जाती है, या फिर यहां पे numbering दी जाती है, तो आ अगर आप rating करें कि बच्चा क्लास में कितना discipline है, तो हम Sanjeev के लिए वो कर रहे हैं, graphic में, कि Sanjeev कितना discipline है, तो किसी teacher ने उसको 1 दिया, किसी ने उसको 2 भी दे सकता है, कोई 3 भी दे सकता है, कोई 4 भी दे सकता है, ठीक है, सबी teachers के नाम अलग-अलग होंगे, ऐसे ही, फि तो ये क्या है, graphically आप इसको अपनी figure को दिखा सकते हैं, और एक और graph में इस एक इस type से line होते हैं, यहाँ पे आपको scale दिया होता है, इसके अंदर rating के accordance आप दिखा सकते हैं, कि बच्चा किस time में कितना जा रहा है, मतलब आप first period है, बच्चा इतना discipline है, या उसने इतनी ची करी, second में बिल्कुल नहीं करी, third में और करी, तो इस हिसाब से भी आप अपने graph में, जो भी आपको बच्चे के लिए observe करना है, वो आप observe करके उसके points को ऐसे graph बनाकर रख सकते हैं, और third आता है, हमारा bandit chain विदी, यानिकि force choice, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर एक चीजों का set बनाया जाता है, दो या दो से जादा चीजों का set तयार किया जाता है, एक ही बच्चे को लेके, for example, कि अंकीता अपनी class में पीछे बैठती है, वह अंकीता एक ही इस चीज से, वादलब हमने केवल अंकीता को target किया है, इसमें तो अंकीता से related मैं 4 या 5 questions का set बन जालोंगी, कि अंकीता अपनी class में पीछे बैठती है, लेकिन अंकीता discipline है, उसको सब समझ आता है, तो ऐसे करके मैंने 4 या 5 questions आपके maintain कर लिए, उसमें as a observer या as a teacher को जब उसकी rating करनी है, तो वो क्या करेगी, जो best point होगा, उसका जो बहुत ही strongly agree होगा, जिसमें वो teacher सबसे जादा सेहमत होगा सब में, माल लीजे अंकीता class में पीछे बैठती है, agree कि बीछे बैठती है, लेकिन वो discipline है, agree कि वो discipline है, लेकिन उसको सब समझ आता है, agree कि उसको सब समझ आता है, और वो बात नहीं करती है, जादा इससे भी agree, लेकिन कोई teacher ऐसा हो सकता है, जो इन 4 questions में से किसी एक point से सबसे जादा agree हो, मतलब बाकियों से neglect नहीं है, disagree नहीं है, agree है, लेकिन strongly agree जिससे होगा, वो केवल उसी point को choose करके अपने rating scale में रखेगा, यानि कि वो उस एक point के लिए बांधित होगा, यानि कि forcefully उसको एक point choose करना ही पड़ेगा, इसी लिए इसको force choice, यानि क बांधित चयन कहा है, कि वो इतने सारे आपने points में से, जिसके लिए वो agree है, उसमें से केवल forcefully एक ही point को observe करते वे, उसका मुल्यांकन करेगा, ये valuation करेगा rating scale के हिसाब से, अब इसके अंदर आपने rating method क्या होता है, it's very simple method, आपको पता ही है कि ratings करनी होती है, बच्चे का आपको simple rating करके बच्चे को marks देने है, या उसको किसी category में divide करना है, rating scale तीन परकार की होती है, types of ratings, anchor key rating यानि कि numerical rating आगई, आकरिती यानि कि graphical rating और बाधी चयनि कि force choice rating आगई आपकी, अब इस method के good अबगुण देख लेते हैं, कि good और अबगुण क्या है, इसके good अबगुण के बारे में बात करते हैं, आपकी इस method को rating विधी को हमें क्यों अपनाना चाहिए, इसके good अबगुण क्या है, तो first इसका good यही है कि इसमें कम खर्च लगता है, इसमें कोई अलग से जादा खर्चा नहीं करना पड़ता है, क्योंकि सभी teachers के पाद, past ज सकते हैं, कम खर्च होती है, वह कम समय लगता है, इसमें कम समय लगता है, क्योंकि आपको simple 5 है, जितने भी आपको questions रखने हैं, आप रख सकते हैं, और उसके हिसाब से rating कर सकते हैं, कि बच्चे को इसमें इतना number, इसमें इतना number, इसमें कोई difficult वाली चीज नहीं है, कि आपक कुछ answer लिखना है, कुछ essay type करवाना है, या कुछ इस तरह से, simple tick करना है, ratings रखनी है, या 1, 2, 3 में आपको divide करके उसको marks देने हैं, उसके बाद होता है, second विशवशनियता होती है, विशवशनियता कैसे होती है, कि अगर आप किसी बच्चे का कोई गोण, विशवशनियता, अगर आप किसी बच्चे का गोण जाचने की कोशिश कर रहे हैं, शील गोण जाचने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप जब को जो बच्चा बताएगा, कल भी वही चीज़ बताएगा, तो इसमें विशवशनियता होती है, और दूसी चीज़ की, as a teacher, अगर मैं कोई teacher हूँ, कोई और teacher है, अलोक सर या कोई और भी, तो मेरे द्वारा अगर सेम कोशिशन किया जा रहा है, किसी और के द्वारा भी वही कोशिशन किया जा रहा है, तो उस situation में भी बच्चा आपको वही आंसर सेम करेगा, वहाँ पे वो कोई पाशालती या अपने आंसर को चेंज करने क कोशिश नहीं करेगा, तो वहाँ पे विशवशनियता का गुण हमें मिलता है, और इसमें किसी भी विशेश प्रकार की ट्रेनिंग या परिशन की जुरत नहीं पड़ती है, जो हमारा थर्ड पॉइंट है, परिशन की आवशक्ता ना होना, ओके, इसको रेटिंग स्केल्स इसको apply करने के लिए students पे और उनका observation करने के लिए, conclusion निकालने के लिए, मुझे नहीं लगता कि आपको किसी अलग से training की ज़रौत है, कि नहीं आपको बाहर से कोई experts आ रहे हैं, वो आपको सिखा के जा रहें teachers को, कि आपको rating scale ऐसे use करना है, तब use करना है, इन चीजों का ध् कोई भी point को observe करने के लिए, और इसके अब अफगुणों की बात कर लेते हैं, shield गुणों का अध्यान नहीं हो पाता है, अफगुण में क्या है इसका, कि जो हमारे trades है, shield गुणों का अध्यान ना हो पाना, अफगुण हमारा अफगुण के अंदर first point क्या है, shield गुणों का अध्यान ना होना, इसके अंदर क्या है, कई बार ऐसा होता है, कि classroom teaching के अंदर, या फिर play way ground के अंदर, अगर हम किसी shield गुण को observe करने की कोशिश कर रहे हैं, बच्चे के अंदर, किसी point को observe करने की कोशिश कर रहे हैं, त वो क्या होता है, temporary based होता है, मतलब अगर आपने अभी check करना है, कि बच्चे का मुझे behavior check करना है, या उसके emotions check करने है, कि वो emotionally कितना strong है, कितना weak है, उसकी feelings क्या है, इसके प्रती, इसकी feelings क्या है, इस तरह की चीज़े, तो क्या बदा आपके observation के time पर या फिर आपके rating करने के समाल ले, या अपने facial expression change कर ले, तो उन चीज़ों में क्या है, हम बच्चे के कोई भी shield good प्राप्त ठीक से उनका अध्यान नहीं कर सकते हैं, थर्ड आता है, सब प्रेक्षक अपने धंक से कार्या नहीं कर पाते हैं, जो भी observer होते हैं, मतलब raters होते हैं, जो आपकी rating कर रहे होते हैं, या कुछ भी, तो वो इतने sharp minded नहीं होते हैं, या फिर इतने expert नहीं होते हैं अपनी skills में, ताकि वो आपको proper ठंक से observe करके आपको rating कर सकते हैं, उनको पता भी नहीं होता है, कई योगों कि कितने three types of ratings होते हैं, कैसे आपको numerical, graphical और forced choice type से आपको divide किया जा सकता है, क social प्रेक्षक की अगर कमी है, तो कोई भी चीज ठीक से नहीं हो सकती है, आपको पता है ना, जैसे कोई भी चीज हो, लाइक आपका, अगर आपको cooking नहीं आती है, या फिर आपके धर पे कोई guest आ रहे हैं, महमान आ रहे हैं, तो आप भी खाना उनको बनाने के लिए बोलते ह जिनकी cooking बहुत अच्छी हो, आप मम को बोलोगे, उनकी नहीं अच्छी तो किसी और को बोलोगे, ताकि आपके guest आके आपकी बुराही न करें, तारीफ ही करें कि कितना अच्छा खाना बनाया है, या बोलते हैं कि guest वेगरा, इन सब को कैसे impress करने के लिए ट्राइ करते हो, तो इसलिए अगर एक crucial प्रेक्षा की नहीं होगा, उसको अपनी skills ही नहीं पता होंगी, तो वहाँ पे जो rating चल रही है, वो methods use कर रहा है, वहाँ पे भी अच्छा impression नहीं पड़ेगा, वहाँ पे भी negativity आ जाएगी, अब इस वाले छोटा सा ही method था ही है, rating method, लेकिन इसमें ज नेक्स वीडियो में नेक्स आपके लिए लेकर आऊंगी, जो next method होगा, और अगर इससे related, KVS से related आपको और वीडियो चाहिए, आप और पढ़ना चाहते हैं, या और इससे related content से related आपको चाहिए, तो comment के through या फिर जो website का link दिया होता है, YouTube चैनल इसमें हमारी वीडियो में उस पर आप mail करके बता सकते हैं, और जादा से जादा वीडियो के लिए like करें, subscribe करें, और share with your friends, जो बाकी के अगर आपको course चाहिए, अगर आपको खरीदना है पढ़ने के लिए, PGT, Computer Science वेगेरा के लिए, तो आप दिये हुए link पर mail कर सकते हैं, और call कर सकते हैं, thank you Hello friends, I'm Swati Singh, हमारा जो educational का topic चल रहा था, सारे methods, educational methods, उसमें ये very next video है, से पहले वाली videos आप चेक कर सकते हैं, उसके अंदर मैंने I think 5 और 6 methods आपके साथ discuss कर लिये हैं पहले, और ये वाली method के अंदर आज हम पढ़ेंगे longitudinal method यानि की काला अनुकर्मिक विधी, इसके नाम से ही आ parting में इसका दिया गया है, long ही शब्द यूस किया गया है, यानि की काला अनुकर्मिक विधी, इसमें long time process होता है, long time method है, ये नहीं कि आपने आज किया, कल खतम हो गया, कई-कई बार इसमें इतना समय लग जाता है कि 10-10 साल, 30-30 साल, 40-40 साल, इस तरहे का समय भी इसके अंद कितना भी time आप अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं, या आपका कोई ऐसा experiment है, जिसमें बहुत सारे shield गोण और कुछ ऐसे गोणों का पता लगाना है, तो उसके लिए आप 10 साल, 20 साल, 22 साल, बनलब कितना भी time रख सकते हैं, और कुछ ऐसे हैं कि आपको 4-5 घंटों में देखना हो कोई सीमा नहीं है, कि आपको limitations हैं कि नहीं, इतना ही time के अंदर आपको ये वाला method यूज करना है, ओके, तो first point हमारा हो गया ये, second point ये, कि काला अनुकर्मित विधी होती क्या है, जो इसकी definition है, वो ये है कि काला अनुकर्मित विधी एक ऐसी विधी है, जिसके अंदर एक ही तरह के बच्चों के उपर अध्यन किया जाता है, एक सीमा अंतराल के उंदर, मतलब आप उसके अंदर, अगर आप आटवी क्लास के किसी बच्चे के उपर कुछ study करना चाते हैं, कुछ observation करना चाते हैं, तो आप 8th क्लास के students ही लेंगे, मतलब अगर आपको अपने group के सब सेम होनी चाहिए, यह नहीं कि आप किसी 8th क्लास के बच्चे को उठा ले, किसी 12th क्लास के बच्चे को उठा ले, कोई 10th क्लास के बच्चे को उठाक ले और उसका एक group बना के आप क्या है longitude method अपलाई कर सकें, बुब कुल भी नहीं, इसमें आपको ऐसे ही बच्चों क लेना पड़ता है, जिनका समाजिक आर्थिक स्वरूप सेम हो, उमर सेम हो, mental ability सेम हो, या वो एक ही समू से related हो, इसके अंदर उन बच्चों को रखा जाता है, और विधी के अनुसार क्या बात कही जाती है, इसमें कहा जाता है कि छात्रों के एक समू का अध्यान भिन-भिन समय उपर, तदा उनके वहवार और अन्य गुणों में परिवर्तन के अधार पर किया जाता है, मतलब, longitude कर्मर मेथड का, जब हम काला कर्मिक मेथड का इस्तिमाल करते हैं, तो हम इसी लिए करते हैं, ताकि हम किसी उनके वहवार या गुणों के अंदर जो परिवर्तन हो समय के अनुसार, उनको observe कर सके, आज जो गुण आपके अंदर है, आज जो चीज है, तो उसको observe करना कि कल भी वह गुण आप में वैसा ही रहेगा, या वो समय के साथ change हो जाएगा, कई बार बच्चों में होता है न, जिसे इमानदार या पर कोई अन्य गुण होते हैं, शी मोटे-मोटे games में लगे रहते हैं अपने, जैसे उनको cricket जादा पसंद होता है, creativity या activities करते रहते हैं उस time पर तो जैसे खलोनों को तोड़ना, फिर जोड़ना, वो अपनी इंजीनियर पंती महीं पे निकालते रहते हैं, लड़कियां जैसे घर-घर खेलने लगते हैं, तो महाँ पे interest आ जाता है, लेकिन बड़े होने के बाद उनका interest क्या है, age के according, different हो जाते हैं, महाँ पे interest उनका develop हो जाता है, किसी और चीज़ में change हो जाता है, तो वहाँ पे क्या है, महाँ पे हमें परिवर्तन देखने को मिलता है, तो इस method के थूरू हम किसी प्रकार के वहवा और जो गुण है, उनमें परिवर्तन देखने के लिए इस method का apply करते हैं, लेकिन इसमें कोई time limit नहीं होती है, इस method को आप कितने भी समय के लिए दख सकते हैं, क्या है वो 10 साल हो, 20 साल हो, या फिर आपके 4 या 5 घंटे के time period में हो, ठीक है, इसके बाद है, इसमें एक definition दी गई है, समय अब्दी शोध विदी, इसको समय अब्दी शोध विदी भी कहते हैं, समय अब्दी शोध विदी time spend research method इसको क्यों कहा गया है, समय अब्दी शोध विदी, जो हमारी strong थे, उन्होंने एक बात कहीं थी, एक definition दी थी प्रायाह कई बर्षों या उससे भी अधिक समय तक अध्यन किया जाता है, मतलब इसको समय अब्दी शोध विदी इसने कहा गया है क्योंकि इसमें जो एक समय अब्दी रखी गई है, वो कई बर्षों या कई बर्षों से उपर की रखी गई है, मतलब कोई time limit नहीं है तो इसलिए इसको समय अबदी शोध विदी का जाता है इसके अंदर क्या होता है कि जो ग्रूप बनाये जाते हैं जिन ग्रूप के ऊपर हमें observation करना है या longitude method का application का apply करना है उसके अंदर एक ही समूँ जो एक व्यक्ति का समूँ होता है मलब उसके अंदर कोई भी age difference नहीं होता है कोई social difference नहीं होता है समाजिक आर्तिक इस्थिती समान होती है उनकी mental ability same होती है age group same होता है उस type के बच्चो को इसके अंदर रखा जाता है और इसके अंदर क्या होता है अध्यन बार-बार किया जाते है तदा अलग-अलग समय पर किया जाते है इसके अंदर हम जब observe करते हैं बच्चों के जिस भी चीज को हमें observe करना है जिन गुणों का या वेवारों का पता लगाना है तो वो एक time-time के बाद हम observe कर लेते हैं एक से 10 सालों के लिए हमने time fix कर दिया कि बच्चों का आज हम observe कर लेते हैं और 10 साल के बाद देखेंगे कि क्या behavior में change है तो वो 10 साल के बीच का जो gap होगा एक से 10 के बीच का जो gap होगा उसमें भी हम बीच बीच में बच्चों का अध्यन करते रहेंगे कि किस किस stage में किस किस time में क्या क्या बच्चों में differences देखने को मिल रहे हैं क्या क्या वेवार या परिवर्तन देखने को उसमें मिल रहे हैं अब इसमें जो इसको apply किया जाता है longitudinal method को वो कुछ key points या तत्वों को observe करने के लिए किया जाता है mainly इसमें क्या होता है कि परिवर्तनों के आधार पर तुल्नयात्मक अध्यन करने के लिए किया जाता है जो जो बच्चे के अंदर differences आ रहे हैं changes आ रहे हैं उनको एक दूसरे से तुल्ना करने के लिए इसकाध्यन करते हैं कि same group के बच्चे में इसमें कितना difference आया इसमें कितना अब मानली जी एक group है उसके अंदर पाँच बच्चे रख दिये same age के हैं same ability के हैं same mental ability same arctic समाजिक इस्तिती सब बराबर है और मानली जी class एर्थ के students हैं ठीक है तो अगर हमें इनका भाशा विकास का observation करना है भाशा विकास तो हम कैसे करेंगे हम ये चीज़ चेक करेंगे कि एर्थ क्लास के बच्चे जो हमने 5 एक group बना के रखा है जिसके अंदर हमें भाशा विकास का जो observation करना है कि किस बच्चे में कितना भाशा विकास हो रहा है तो उसमें क्या जरूरी नहीं क्या पता ये फ़र्स वाले बच्चे को केवल जो भाशा का विकास है वो अगर सी शब्द आते हो इसको बीस आते हो इसको पंदरा आते हो हाला कि सबका mental ability या age group सब सेम है लेकि सबका IQ level different होता है मैं अगर किसी चीज को सीख रही हूं तो क्या पता मैं उसको जल्दी observe कर लूँ कुछ जो medieval होते हैं जो धीरे-धीरे सीखते हैं जिनकी learning power slow होती है वह बहुत धीरे से सीखते हैं वह कि वह पांची शब्दों को grand कर सकें कोई बच्चा 15 को कर ले कोई 20 को कर ले तो इस तरह से सब में age different देखा जाता है मतलब यहां पर भी differences देखने को मिलते हैं changes देखने को कि सब की जो learning power होती है वह भी different होती है तो उसी साफ से तुलना अत्मक अध्यन किया जाता है कि एक बच्चे नहीं कितना सीखा दूसरे नहीं कितना तीसरे नहीं कितना तो इसमें तुलना की गई है आपस में इस method के through कि हमने सभी चीज़े सेम रखी है category भी सेम समाजिक आर्थी किस्तेदी भी सेम फिर differences क्यों आ रहे हैं फिर बच्चे को सीखने में क्यों problem हो रहे हैं किसी ने 10 सीखे किसी ने 5 किसी ने 25 सीख ले वहाँ पे उसका reason क्या है वो चीज़ पता लगाने के लिए हम इस method का use करते ह अब इसके अंदर जो point रखे गए हैं कि किस-किस method को हम use कर सकते हैं इसके द्वारा मतलब क्या-क्या तत्वों का हम अध्यन कर सकते हैं वो इस तरह से हैं पहला आप इस method के तुरू बच्चे का भाशा विकास का अध्यन कर सकते हैं कि बच्चे के अंदर कितना भाशा विका एक टाइम के पीरिड में जो स्टेप फार स्टेप बच्छा भाशा विकास गेन कर रहा है वो कितना कितना कर रहा है दूसरा होता है पेश्य पेश्य विकास यानि कि उसका फिजीकल उसका माश पेश्यों का या मानसिक स्थीतियों का या मानसिक किरियाओं का कितना विकास हो थार्ड है संग्यानात्मक विकास यह होता है cognitive development होता है यानि कि mental से mental ability आपका मानसिक विकास कितना ओ रहा है आपका cognitive development कितना और रहा है किस चीज को आप कितना सीख सकते हैं अच्छे से कितना आप slow हैं, कितना fast हैं सीखने के लिए उस चीज में और फिर आता है व्यक्तित्व विकास यानि कि personality development इस रूप में भी आप अध्यन कर सकते हैं इस method के थुरू कि बच्चे का personality development कितना हो रहा है हर age की according जब उसकी change होती है development होता है तो बच्चे की personality भी automatically change होती चली जाती है आज हम जैसे बच्चपन में थे वैसे आज नहीं होते हमारी बोलने की भाषा change हो जाती है way of talking अलग हो जाता है way of walking सब चीज dressing sense वगएरा सब कुछ change हो जाता है तो इसलिए हम व्यक्तित्व विकास भी इसके साथ अध्यन कर सकते हैं कि बच्चे की personality किस किस age level पर कैसे कैसे develop होती चली जाती है उसके बाद आता है चिंतन शपनता यानि कि thinking power बच्चे की कितनी develop हो रही है आपको पता है कि आज जब मैं भी छोटी थी तब मेरे अंदर भी इतना भाषा विकास नहीं हो गया सोचने की शमता इतनी नहीं होगी अगर मैं आज आपको कोई topic दे दूं अगर आप बड़े बच्चे हैं मतलब 10-12 के बच्चे हैं या फिर college के आगर मैं आपको एक topic लाके दे दूं कि आपको चलो ताज महिल के बारे में 10 लाइने बोलके दिखाईए मुझे तो आपको सोचने की कोई जरूत ही नहीं पड़ेगी क्योंकि आपकी mental ability या उस चीज के लिए thinking इतनी strong हो चुकी है कि आप फटा फट से answer कर देंगे कि वो क्या है किसलिए बना था उसका color कैसा है उसके features क्या है आप सब कुछ बता देगे लेकिन अगर यहीं चीज में एक छोटे बच्चे के लिए applicable करूं कि चलो आप मुझे ताजविल के बारे में 10 चीज़े बोल कर दिखाईए तो वहाँ पर क्या है उसका चिंतन जो शमता है चिंतन शमता या विकास उसकी thinking power इतनी develop नहीं होई होती कि वो बच्चा इतनी जल् है अब इसके बाद इसके गोण अफगोण आ जाते है method के method के method के गोण क्या है क्यों हमें use करना चाहिए क्यों use नहीं करना चाहिए और कौन सी class में करना चाहिए वैसे longitude method से आपको पता ही चल गया कि इस method में आपको एक ऐसे age group के बच्चों को लेना चाहिए जो same हो हर किसी भी चीज में जो भी आप judgment करना चाहते हैं किसी भी चीज को observe करना चाहते हैं लास्ट में जाके जब evaluation करें तो आप उसमें तुलना आत्मक अधियन कर सकें दोनों का comparison कर सकें कि इसमें इतना development हुआ इसमें इतना development नहीं हुआ तो उसकी reasons क्या है उसकी problems क्या है ओके इसक में behavior ही तो देखना है बच्चे की mental ability ही तो चेक करनी है कि time के time के अनुसार जैसी जैसे परिवर्तन आते जाते है जैसी जैसे बच्ची की age बढ़ती जाती है मानसिक विकास होता चला जाता है physical development होता चला जाता है तो उसके behavior में क्या change आता है उसके मानसिक परक्रियाओं में क्या change आता है उसकी mental ability कितनी डवलेप हो जाती है या बाकी चीज़े कितनी strong हो जाती है तो इसलिए मानसिक और वहवारात्मक अध्यान करने के लिए सबसे best हमारा जो longitudinal method है और second आता है इसमें समान्व तूल्या समान्व तूल्या रखने से संबंदित समस्या इसका क्या मतलब है समान्व तूल्या रखने से संबंदित समस्या देखें जब हम एक अपना longitudinal method apply करने के लिए जिस एक stage में हम start करते हैं और जिस एक last stage तक हमें जाना है उसके बीच में जो समय अंतराल होता है या फिर तुल्या अत्मक अध्यान होता है उसके बीच में जो errors उत्मन होते हैं इन दोनों को लेकर वो अपने आप क्या होते है time interval यानि कि time interval के कारण समाप्त हो जाती है हमें वहाँ पर कोई चीज ऐसी नहीं देखने को मिलती है कि हमें वहाँ पर उसके कुछ harmfulness दिखाई दे या benefits नजल ना आए उस रूप में हमें वहाँ पर कुछ चीज़े ऐसी दिखाई नहीं देती है और एक और चीज़ की परिवर्तन होने की दिशा में पता चलना जैसे जैसे बच्चों का परिवर्तन होता चला जाता है मानसेक, शारिरिक, विकास, आत्मक, समवेक, आत्मक जो भी development बच्चे का होता चला जाता है उस उसके नुसार हम एक data ready करते रहते हैं इस एज में बच्चे में इतना परिवर्तन हुआ इस एज में बच्चे ने 10 भाषा शब्द सीखे इस एज में बच्चे ने 20 भाषा शब्द सीखे फिर 12, 100, 16, 100, 1500, 15,000 फिर उसके बाद क्या बच्चा एक वाक्या बनाने लग जाते हैं अफगुन आते हैं, सबसे पहला अफगुन इसमें है समय अधिक लगना जब मैंने ये मैथड आपको बढ़ाना स्टार्ट किया था तो मैंने पहले ही बता दिया था लॉंगिटूड मैथड यानि कि इसमें लॉंग टम प्रोसेस होता है दस साल, बीस साल, तीस साल इसमें कोई टाइम लिमिट नहीं होती है कितना भी आगे तक जा सकता है, तो सबसे ज़्यादा अधिक समय इसमें लग सकता है तो इसलिए बहुत ज़्यादा टाइम कंजियूमिंग है, आप ऐसे नहीं कर सकते कि आपने कोई method या कोई आपको किसी चीज behavior का observation करना है तो आप दो घंटे की अंतराल में अभी क्या है बच्चे का behavior और कल को क्या होगा या personality अभी क्या है बच्चे की दो दिन के बाद क्या होगी, वो आप ऐसे judge नहीं कर सकते आज जो है तो दो दिन के बाद भी वो तभी होगी, वैसी same होगी, उस पे कोई difference नहीं आएगा क्योंकि बच्चा अभी जो एक same age में है या एक step पर है, stage पे आपको same उसकी चीज़े देखने को मिलेंगी difference तब आएगा तब वो next level पर जाएगा, next stage पे आगे चलेगा तो वहाँ पे क्या है, आपको उसके लिए wait करना ही पड़ेगा, एक साल, दो साल, एट साल, तीन साल, वहाँ पे कोई time limit नहीं होती है उसके लिए second point है इसमें, project, यानि कि जो हमारे objects है प्रोजे की संख्या कम होना अब इसमें क्या है subject, यानि कि जिस subject पे हम observation अपनी कर रहे हैं, यह longitude method का application कर रहे हैं, apply कर रहे हैं, वहाँ पे क्या है, उसमें कमी आ जाना लाइक मार लीजे, आपने एक group के अंदर पांच बच्चे रखें, same age के, same mental ability के, same समाजी की स्थर, आर्थी की स्थर के बच्चे रखें, तो उसमें क्या होगा, कि कई बरी ऐसे हो सकता है, कि आपने 5th class में उनका experiment करना है, start किया, यह वाला method उन बच्चों पे apply करना है, start कि और आपको अपने experiment के लिए कम से कम 10 साल चाहिए, तो क्या पता, कुछ बिमारी के कारण बच्चों में कुछ कमया आ सकती है, तो वहाँ पे क्या होगा, जो आपका subject है, वो change हो जाएगा, और कुछ ऐसी परिस्तितियां आ सकती है, कि बच्चों के जो parents है, कोई किसी का transfer हो ग कि लोगा, जैसे आपने जिन बच्चों को अपना subject बना के start किया था, कोई अध्यन करने के लिए, वो उसमें कमी आ जाएगी, कुछ में क्या हो सकता है, कि कुछ ऐसी घटना-घटित हो सकती है, कुछ ऐसे incident बच्चा देख सकते हैं, जिससे उनकी मानसी का घात-पिस्तिती पर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, और जो दिमाग पर छाप छोड़ जाती है, तो वहाँ पर उस condition में क्या होता है, बच्चे के उपर एक mentally pressure रहता है, जिससे बच्चे आगे चलके वो परिस्तिती से डग मगा जाते हैं, जो भी आपको उस चीज के लिए आप observe कर र किया एक भी नहीं रह सकती, तो आप वहाँ पर confidently नहीं होते हैं, उसके बाद है third point, अभ्यास का प्रभाव, अभ्यास के प्रभाव से आप क्या समझते हैं, कि अभ्यास के प्रभाव में जब बच्चा अभी छोटा है, लेकिन जैसे जैसे उसकी stage बढ़ेगी, जैसे जैसे इतना अभ्यास कर लेता है, इतनी practice कर लेता है हर चीज की, कि वो इतना stable हो जाता है कि क्या पता, वो अपने experience के through, अपने behavior को change कर दे, मतलब अपने experience के through, अपने interest को change कर दे, behavior में change कर दे, या फिर उसमें कोई artificial error develop कर दे, छोटे बच्चे को तो पता ही नहीं, उसमें artificial error क्या develop करना है, या उसमें कोई किसी तरह की हानिकारफ चीजे या चीजों को कैसे डालना है, तो इसलिए बड़े बच्चों को सब पता है कि positive negative thoughts क्या होते हैं, points क्या होते हैं, कैसे हम किसी चीज को बिगार सकते हैं, कैसे किसी चीज को सुधार सकते हैं, तो इसी के कारण बच्च दास्ता प्रभाव इसके अंदर क्या गया है एक ही अब्दी में जन्मे व्यक्तियों के समू को दास्ता प्रभाव कहते हैं दास्ता प्रभाव किसे कहा जाता है जो बच्चे एक ही अब्दी यानि कि एक ही टाइम पीरेड में जन्में हो उन बच्चों के ग्रूप को बच्चे रख लिए तो यह जो सारे बच्चे होंगे वो एक ही अवदी के जन्में होंगे कि टाइम पीरिड के लिए माल लिजे कि मेरा बर्सन अगर 1992 है और किसी टीचर को मुझे पर करना है तो वो मेरे साथ जो बच्चे रखेंगे एक्स्पेरिमेंट के लिए वो सारे 1992 वाले ही बच्चे रखेंगे यही नहीं कि आप 1993 संवाले ब्रॉन के बेबीज को लिए हो 1994 वालों को लिया हूँ, तो इसी लिए एक ही समय अवदी के students को उसके अंदर रखा जाएगा, अब आपको ये भी पता चल गया, longitude method क्या होता है, इसके good of good क्या है, इसको किस condition में apply किया जाता है, किस condition में रखा, अलग रखा जाता है, काफी useful method है, हमारे मनोवे ज्यानिकों न according पता ही चलता है, कि आप बच्चे के behavior को कैसे judge कर सकते हैं, उनके गुणों को कैसे पता लगा सकते हैं, तो ये वाला topic आज यहीं पर finish होता है, इसके साथ जो next topic लेकर आएंगे, उसमें भी एक और method के साथ discuss करेंगे, और बाकी वीडियो देखने के लिए आप प्लीज चैन बाकी जो KVS का PGT का proper आपको उसके लिए पूरा data चाहिए, study material चाहिए, उसके लिए वीडियो के अंदर links दिये हुए है, mail ID आपके साथ share की हुई है, number, mobile number और whatsapp number भी share किया हुआ है, तो आप आपे भी contact कर सकते हैं, thank you स्वाती सिंग, हम अपने ये वाले topic के अंदर educational methods के बारे में पढ़ रहे थे, ये मेरी next video है, इससे पहले previous videos में आप मेरे 5-6 videos एक सकते है methods के उपर, कि हमने कौन-कौन से method discuss कर लिये हैं, उनके अवगुण क्या है, गुण क्या है, वो क्यों useful है, कैसे useful है, और teacher को कैसे help करती है, उसके सबी चीजों के बारे में हम बात कर चुके है, आज का जो हमारा next method है, वो है cross-sectional method, यानि कि अनुप्रिस्तार काट विधी, ओके, इसके अंदर क्या है, इससे पहले वाली video आप मेरी चेक करेंगे, तो उसके अंदर आपने longitude method देखा होगा, जो काला अनुक्रमित विधी थी, तो उसके अंदर, जो मैंने बातें बताई दी, यह उसका बिल्कुल opposite method है, बिल्कुल opposite यानि कि उल्टा method है, जो जो चीज़ें उसमें रखे गई थी, यहाँ पे उसका opposite है, मतलब काला अनुक्रमित विधी के अंदर, जो long term process था, long term process इसमें भी है, लेकिन वहा पर क्या चीज़ थी, जो भी एक समू बनाया जाता था, बच्चों का एक group बनाया जाता था, कि पांच बच्चों का group हो, छे बच्चों का हो, चार बच्चों का, यह दस बच्चों का, जितना एक हो भी group बनाया जाता था, वो सब same age के, same mental ability के, same आर्थिक समाजिक स्थितित बच्चे होते थे लेकिन इस वाले जो विधी है इसके अंदर cross-sectional method के अंदर जो students ले जाते हैं उनकी age भी different होती है उनका mental ability भी different होती है उनकी physical development भी different होता है उनका समाजी कार्थिक स्तर भी different होता है ऐसे बच्चे ले जाते हैं इस method के अंदर हम कभी भी experiment करने के लिए आठवी class का बच्चा ले सकते हैं दसवी का बारवी का पहली class का ऐसे करके एक अलग-अलग group से बच्चे लेकर एक group बनाते हैं country करके और उसके साथ experiment किया जाता है कि हमें अपने भी concepts, elements या तत्वों को observe करना है वो अलग-अलग type के बच्चों को हम एक group के अंदर रखकर उसके लिए एक group बनाते हैं तो उसके अंदर एक साथ इसका benefit क्या हुआ कि हम एक साथ एक समय पर कई बच्चों के group बनाकर उसके ओपर अध्यन कर सकते हैं मतलब इसके अंदर सभी समू के अधन किये जाने में वहवार का मापन कर आपस में तुलना करते हैं इसके अंदर क्या होता है जब हम एक group create करते हैं इसके अंदर हमने माल लेजे तीन बच्चे रखके हैं यह वाला आपका 8th class का है यह 10th class का है यह 12th class का है अब आपको पता है कि 8th class के बच्चे की mental ability अलग होगी 10th class के बच्चे की mental ability अलग होगी IQ level different होगा ऐसे ही 12th class के बच्चे की mental ability, IQ level, शारिरिक, मानसिक, सम्वेक, आत्मक, समाजिक क्या है तीनों की अलग-अलग हो सकती है अब इसके उपर experiment करने के लिए आपको जिन भी शिलगुणों या वहवार परिवर्तन या कुछ भी आपको गुणों का वलोकन करना है वो करने के बाद आप इनका तुल्ला अत्मक अध्यन कर सकते हैं कि आटवी class के बच्चे में किस रूप से परिवर्तन आया दसवी class के बच्चे से किस रूप में परिवर्तन आया और बारवी class के बच्चे से किस रूप में परिवर्तन आया एक और चीज़ आप ध्यान दे सकते हैं इन के बीच कितने साल का gap है? 2 का और 10 वी और 12 वी के बीच कितने साल का gap है? 2 का लेकिन 8 वी और 12 के बीच कितने साल का gap है? 4 का तो ये जो gap है आप इसको भी maintain करते वे चलेंगे कि 2 साल का gap तो already है तो इसलिए आपको महां पे जो age और mental ability का difference है वो तो देखने कोई मिलेगा, क्या आपको अवलोकन के द्वारा, निरिक्षन के द्वारा, जब आप उसका evaluation करते हैं तुलना अत्मक अध्यन करने के लिए, तब आपको उससे भी जादा कुछ देखने को मिलता है, मतलब उससे ज special child, gifted child, उनके mental ability बहुत जादा होती है, sharp minded होते हैं, बहुत जल्दी हिसी चीज़ को achieve कर लेते हैं, gifted child होते हैं, तो वो चीज़ भी इस इस्तिती में हम लोग रख सकते हैं, ठीक है, अब इसमें क्या है, दास्ता समू होता है, देखिए दास्ता समू मैंने आपको longitude method में बता different होना चाहिए, mental ability different होनी चाहिए, और social और उसका जो भी cognitive development है, cognitive इस तरह के development जो सारे हम रखेंगे, वो सभी रूप में क्या है, अलग होने चाहिए, हम कभी भी इस group के अंदर या cross-sectional method के अंदर, जब भी हम experiment करेंगे, तो हम कोई भी ऐसे बच्चे को नहीं रखेंगे, जो same हो, या फिर हम एक ऐसे समय अबदी वाले बच्चे को नहीं रखेंगे, जिनका समय अबदी भी same हो, मतलब, मैंने आपको विछले method में बताया था, कि अगर मैं 1992 की birth के age group की ह मेरे साथ उस में, longitude method के अंदर, सारे बच्चे जो रखे जाएंगे, वो 1992 के age group के ही रखे जाएंगे, लेकिन इस method के according, आप 1992, 1994, 3, 1, ऐसे कोई भी, समय अबदी के बच्चों को रख कर, अपना experiment कर सकते हैं, ठीक है? चोटा सही method है, जादा बड़ा नहीं है, और इसको in short समझाने के लिए मैंने आपको ये चीज़ बता दी, कि longitude method का बिलकुल opposite है, और इसके अंदर ये सारी चीज़े रखते हैं, कि वहाँ पे आपको same group के बच्चों को रख के experiment करना था, और इसके अंदर क्या है? आपको different बच्चों को रख के experiment करना है, अब इसके अपगुण देख लेते हैं, इसकी कोई अवस्थाई नहीं है, कुछ नहीं है, आपको ऐसे ही पता चल लिया होगा, because मैंने आपको इतना समझा दिया है, कि जब आप same, अलग-अलग group के बच्चों को रखेंगे, तो आप वहाँ प पास आठवी क्लास का बच्चा है, उसका भाशा विकास दसवी के अकॉर्डिंग कमी होगा, और जो दसवी का है वो बारवी के अकॉर्डिंग कम होगा, तो इसलिए दसवी और आठवी से ज़ादा बारवी क्लास के बच्चे के अंदर भाशा विकास ज़ादा होगा, उसक कि हम गुण अफगुण समझ लेते हैं इसका पहला गुण है समय की बचा लॉंगिट्यूट में सबसे जाधा समय लगता था क्यूंकि हम एक समय में बच्चों का जो गुरूप बनाते थे उसमें हमें अलग-अलग गुरूप बना डिवाइड करने पड़ते थे कि 8 वी का एक लेकिन इसमें समय की बच्चत हो रही है क्योंकि हम एक ही साथ अलग-अलग गुरूप के बच्चों को रखके अध्यान करते हैं कि 8 वी, 10 वी, 12 वी तो इसलिए जब उनका तुनलात्मक अध्यान करेंगे देखें लॉंगिट्यूट में आपने क्या कि 8 वी क्लास के लके का 10 साल तक अध्याद गया अलग-अलग गरूप बनाकर आपने इन बच्चों का जो गूप था 5 बच्चों का गरूप बना लिया सिसका भी पान् अध्यान का भी 5 बच्चों का बना लिया ठीक है तो यहां पर जो आपको टोटल टाइम देना पड़ अपने मैथर्ड क को apply करने के लिए आपने methods को last में जाके evaluate करने के लिए तो आपको 30 सालों का 30 years का wait करना पड़ा 10 साल ये 10 साल ये 10 साल ये फिर 30 साल बाद जाके आप कही न कहीं फिर उनका evaluation करके तुलनात्मक अध्यन करोगे लेकिन cross-sectional method के अंदर क्या चीज़ आजाती है कि 8 वी class का बच्चा आपने रखा एक 10 वी class का बच्चा लिया और 12 वी class का बच्चा लिया तो इनको अलग-अलग समय पर करनी की जरुवत ही नहीं है इनको क्या है एक साथ हम अध्यन कर सकते हैं 10 साल होगे लिए तो आपको अलग-अलग बच्चों को लेकर total time period कितना लग रहा है 10 साल लग रहे हैं चीक है तो यहां पर क्या हुआ सीधा हमारे 20 years save हो गए तो इसमें क्या हुआ आपकी समय की बच्चत हो रही है क्योंकि उस वाले method में आप अलग-अलग कर रहे थे आपको 30 साल लगे इस वाली method में आपने तीनों बच्चों को इखटा करके एक साथ evaluation कर द लगा और आपको जल्दी 10 साल के अंदर ही result प्राप्त हो गए जो second point आता है हमारा वो आता है धन का खर्च कम अब आपको पता है धन का खर्च कैसे कम होगा धन का खर्च कम क्योंकि आगर आप किसी experiment को 30 सालों के लिए कर रहे हैं तो उसमें obvious सी बात है कि आपका money जो पैसा लगेगा वो भी जादा लगेगा उतना time भी जादा लगेगा time consuming होगा तो पैसा भी उतना जादा लगेगा आपको wait करना पड़ेगा हर चीज के लिए नहीं नहीं experiments करने पड़ेंगे समय अंतराल के बाद चेक करना पड़ेगा लेकिन इसमें क्या है आपको 10 years के लिए ही save क करना पड़ेगा अपना पैसा तो यहां पर आपके total जो money का saving हो रही है 20 years माली मनी की saving हो गए जो 20 साल आप longitude method के according 20 साल जादा पैसा लगाते वो यहां पर आपने बस आदा पैसा लगा के 10 साल में खतम करते हैं बागी जो 20 years के लिए पालतू का पैसा लगता वो यहां पर save ह होगे आपका उसके बाद प्रेवजोस जो हमारी subject है प्रेवजोको से सहीयोग की उमीद नहीं इसमें क्या है जो हमारा subject है यह प्रेवजोक अगर longitude method की according मैंने आपको बताया था कि जब हम longitude method apply करते हैं तो उस condition में क्या होता है एक जो लंबे समय के लिए हम कोई experiment को करते हैं उस time पर बहुत सी चीज़े बहुत सी conditions ऐसी आ जाती है कि क्या पता parents का transfer हो जाए बच्चे को कोई बिमारी हो जाए उनको वो जगह छोड़के जानी पड़े तो वो जो group की संक्य है न वो कम होती चली जाएगी तो इस method में क्या है जो हमारा subject है न उसके सहयों की उमीद नहीं रखी जाती अगर वो चला भी जाता है तो हमें उससे कुछ फरक नहीं पड़ेगा वो क्यों नहीं पड़ेगा क्योंकि जो हमारा यहां पे group बना है वो हमने 8, 10, 12 यानि कि अलग-अलग age group के बच्चों को मिला के अपना group बनाया है experiment के लिए for example आपका 8 वी class का बच्चा leave कर गया यह group से बाहर निकल गया तो आपके पास बच्च किया 10 वी और 12 वी class का बच्चा तो आप जब 10 वी और 12 वी class के बच्चे का experiment पूरा कर लेंगे वहाँ पे आप जब इस method के थूरू जो भी आपको behavior observe करना है वो complete कर लेंगे और जब last में आप उनको दोनों का evaluation करेंगे तुल्लात्मक अध्यान करेंगे तो आपको वहाँ पे पता चलेगा कि जितना differences इन दोनों में आ रहा है 10 वी और 12 वी के बीच में 2 साल का अंतर था तो 10 वी और 8 वी के बीच में भी कितना था? दो ही साल का अंतर था जो differences यहाँ देखने को मिल रहे हैं 2 साल के अंतराल में वही differences आपको 8-8 से 10 वी के बीच यानि कि 2 साल के अंतराल में देखने को मिलेंगे तो आप का automatically बच्चे ना होने के कारण भी आपके प्रोजेक्ट पे कोई effect जादा नहीं पड़ेगा क्योंकि आप अपने time period के according judgment दे सकते हैं कि 2 साल के बच्चे में यहाँ इतना difference आया है तो 8 वी, 10 वी में भी इतना ही difference आया होगा चटी और 8 वी में भी इतना ही difference होगा तो इस तरह की evaluation हम यहाँ पे कर सकते हैं उसके बाद आता है प्राप्त आकडों को काफी लंबे समय तक संग्रे करके नहीं रखना पड़ता जो हमारे पास आकडों का संग्रे होता है आकडों का संग्रे मतलब जो data collection होता है हमारे पास वो काफी लंबे समय तक नहीं रखना पड़ता longitude method में अगर आपको कोई experiment 30 साल के लिए करना पड़ रहा है तो आपको 30 साल तक वो आकड़े समाल के रखने पड़ते थे और उस बीच वो अगर वो गुम हो जाए जल जाए हर तरह की condition आती है weather change होते है बारिश आधी दूफान सब चीज़े आती है या फिर आप घर change कर रहे हैं या कुछ चीज़े change कर रहे हैं तो क्या होता है यह इसका benefit है और longitude method में एक harmful है कि वहाँ पर de-married है कि आपको लंबे समय के लिए data इखटा करके रखना पड़ता है लेकिन यहाँ पर इसका merit है क्योंकि आपको लंबे समय के लिए data इखटा नहीं करना पड़ता है आप जो चीज़ longitude method के according 30 सालों में करते हैं वो इस method के तुरू आप 10 सालों में complete कर देते हैं तो आपको जो 20 years की saving होती है years में, सालों में महाँ पर आपको लंबे समय के लिए कोई भी data collection नहीं करना पड़ता है अगर किसी बच्चे का आप observation कर रहे हैं, किसी गुण को आप notice कर रहे हैं उस पर evaluation करना चाहते हैं तो जो आपका 10 years का period होता है या 20 years का period होता है उस बीच में आप जितनी भी बार evaluate करेंगे उससे प्राप्त जो हमारे आंकड़े होंगे, जो data collection होगा कि इस step में, सेज में बच्चे ने इतना achievement किया इस तरह का behavior हुआ Second stage में बच्चे में ये परिवर्तन आया Third stage में बच्चे में ये परिवर्तन आया भाषा में इतना विकास हुआ, चिंतन शक्ति में इतना विकास हो गया बच्चा पहले बड़ा childish टाइप सोचता था किसी topic को लेके अब बड़ा maturity level के साथ सोचता है उसमें logics होते हैं कुछ उसके daily life related उसके examples होते हैं ये सारी चीज़े क्या हैं आपको जो time to time देखने को मिलेंगी तो उसमें क्या हैं आपको ज्यादा data collection करने की जरुवत नहीं पड लेते हैं इसका अफगुण इस method के जो अफगुण है वो जादा अच्छे मतलब इस के जाधा नहीं हैं मतलब अफगुण नहीं है जाधा इसके गुण जादा है उसके according आपके method के कोई अफगुण मुझे देखने को नहीं मिलते हैं और जो भी मैंने books related study की है इस method के लिए महापेवे मुझे जाधा अफगुण देखने को नहीं मिले है लेकिन इसमें जो एक main जो इसका अफगुण है वो ये है कि होने वाली परिवर्तन की दिशा का पता नहीं चलता है परिवर्तन की दिशा का पता ना चलना इस कंडिशन में क्या होता है कि जो भी behavior change हो रहे है इस method के according माल लेजे अभी हमने example दिया था हमारे बास एक group है उसके अंदर आटवी के बच्चे हैं, दसवी के बच्चे हैं और बारवी के बच्चे हैं ठीक है तो इसमें जो परिवर्तन हो रहा है आटवी के बच्चे के अंदर जो परिवर्तन हो रहा है दसवी के बच्चे के अंदर जो परिवर्तन हो रहा है बारवी के बच्चे के अंदर जो परिवर्तन हो रहा है उसमें जादा जो इसकी दिशा है, direction है, परिवर्तन की वो हमें पता नहीं चलते हैं क्यूँ for example अगर मैंने यहां पर तीन बच्चों को रखा है क्या पता यह बहुत slow learner हो हो सकता है ना और क्या पता दसवी का बच्चा middle हो मतलब middle speed से सीखने वाला हो और क्या पता यह बहुत sharp minded हो तो इन तीनों conditions में क्या होगा कि बच्चे की परिवर्तन यानि कि जो भी behavior changes हो रहे हैं आप उनका ठीक से evaluation नहीं खर सकते हैं क्योंकि पहली बाद तो आपने पहला बच्चा ऐसा ले लिया जो पहले से ही level में कम है मतलब 8 वी का बच्चा है बाकी के levels उपर है और उसमें भी वो क्या है slow learner है और उसके बाद आपने दसवी का बच्चा ऐसा ले लिया जो middle speed से सीखता है और बारवी का बच्चा ऑटोमेटिकली वो बारवी स्टेंडर में है 12th स्टेंडर में है तो वहाँ पे क्या है वो mental ability और बाकी चीज जो सारी उसमें develop हो चुकी है वो उन चीजों में भी आगे है और उपर से वो gifted चैल याने कि sharp minded और बहुत जल्दी achieve करने वाला है तो इसमें क्या होगा इसमें जो all over इसकी evaluation की जाएगी जब last में तो इसमें बहुत सारी differences देखने को मिलेंगे जो अगर हम एक ही बच्चे को रख कर ले अगर आट वी कभी मैं middle बच्चा लूँ दस वी कभी मैं middle बच्चा लूँ बार वी कभी मैं middle बच्चा लूँ तो उसके अंदर जो हम evaluation करेंगे किसी behavior को judge करते वे उसके differences और इसके differences तीनों का जब आप तुलना करेंगे तो दोनों और तीनों में क्या है बहुत जादा अंतर देखने को आपको मिलेगा क्यूँ क्यूंकि आपको पता है कि इसके अंदर और अल्रेडी हमने ऐसे बच्चों को add कर लिया है जिनका खुद की mental ability अलग-अलग है जो ब क्या-पने तीनों medium श्थिति से सीखने वाले है उन्मेल क्या है इसनला difference देखने को नहीं मिलेगा उसमें के ग्लतck की स्टिछ कि मैंने अगर चार भाशा शब्द सिखे तुथ तू पाँछ भाशा शब्द सीख लेगा लेकिन जादा difference दखने को नहीं मिलेगा लेकिन इसके अंदर क्या है, इसके अंदर आपको बहुत जादा difference देखने को मिलेगा कि ये तो केवल 5 ही सीख रहा है ये 15 सीख गया और ये तो सीधा हेट्री की मार गया कि इसने तो 30 ही बार कर दिया ठीक है? इस तरह की situation यहां पर create हो सकती है So आपको I hope cross-rational method भी बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा अगर आपको समझ आ गया है तो please comment करके भी बता दीजेगा कि ताकि मैं भी आगे के लिए बहुत motivate रहा हूँ आपके साथ कि मुझे भी मज़ा आए पढ़ाने में और बाकी के और जो experiments और methods और बाकी के जो theories लगेरा मैं लेकर रहा हूँ तो आपको interesting topics और methods और ये सारी चीज़े और BGT के लिए exam होने वाला है अभी coming में आपका DSSB का भी exam आ रहा है जो उसके लिए भी helpful है हमारी psychology and pedagogy तो please comment कीजिए, like कीजिए और friends के साथ share कीजिए और bell icon भी press कर लिए ताकि आपको time to time notifications मिलती रहे one more thing KBS के लिए जो हमारा PGT computer science का flavors है वो उसके लिए अगर आपको proper course और study material चाहिए तो वीडियो के अंदर description में link और website available है, mobile number available है, whatsapp number available है आप वहाँ पर contact कर सकते हैं thank you so much good morning friends, मेरा नाम स्वाती सिंग, हम अपनी psychology की classes कर रहे थे, इससे पहले वाली classes में हमने methods पढ़ लिए है, psychology क्या होता है, शिक्षा क्या होती है psychology, यानि कि मनोविज्ञान और शिक्षा का क्या अर्थ है दोनों का, आपस में कैसे संबंदित है बहुत सारी चीज़ें हम करते वे चल रहे हैं, उसके साथ साथ आथ जो मेरी class है मैं उसमें आपके लिए psychological facts लेकर आई हूँ कि मनोविज्ञान के जो तत्व दिये गए है वो क्यों लेकर आई हूँ क्योंकि अगर आप classes के साथ साथ ये points, key points लर्न करते वे चलेंगे तो आपको helpful होंगे कि मनोविज्ञान किस ने दिया आदोनिक मनोविज्ञान का सिद्दान किस ने दिया, one factor, two factor theories जितनी है हमारी वो किस-किस ने दि तो मैं per class में आपके साथ 10-10 questions discuss करूँगी क्योंकि जादा भी नहीं होंगे आपके लिए और कम भी नहीं होंगे 10 questions जो number of questions है वो आपके लिए enough है learn करने के लिए और revise करने के लिए भी लेकिन जब next class में मैं 10 और questions लेके आऊंगी तो इस 10 के according मैं आपसे कोई भी questions पूट कर सकती हो कुछ भी पूछ सकती हो तो आपको learn होने चाहिए तो इसलिए time to time revise करते रहना तो अभी देख लेते हैं यह हमारे 10 questions है ग्यान पढ़ना start किया था तो मैंने psychology को two parts में divide करके psyche plus logist आपको बताया था तो उसमें बताया था ना आत्मा का अध्यान करने वाला और आपको यह भी बताया था कि आत्मा सबसे पहले हमें जो उसकी definition दी गई थी वो किस रूप में दी गई थी वो ऐसे दी गई थी आत्मा फिर उसके बाद मन आया था फिर उसके बाद चेतन अनुभूतियां आई थी और उसके बाद last में क्या था हमारा विहवारवाद ऐसे मैंने आपको इसकी definition बतायी थी मनोविग्यान की कि सबसे पहले मनोविग्यान को आत्मा गर्धियन का आता फिर मन का फिर चेतन अनुभूतियों का फिर वहवारवाद जो हमारा रिसेंट अभी चल रहा है concept की psychology क्या होती है वो वहवारवाद का भी चल रहा है जो हमारे जेबी वाट्सन ने दिया था तो सबसे पहले आत्मा जो दिया था वो किस नहीं दिया था मैंने बताया था पुलेटो और अर्स्तू तो यानि कि मनो विज्ञान के जनक कौन है हमारे अर्स्तू अब इसके बाद आता है आधूनिक मनो विज्ञान के जनक कौन है अब बताईए आधूनिक मनो विज्ञान के जनक कौन हुए इसके बारे में थो हमने पढ़ लिया कि सबसे पहले आत्मा का आया था तो आत्मा के बारे में आ गया यानि कि अर्श्तू है और उसके बाद आधुनिक मनो विज्ञान के जनक कौन हुए है हमारे विलियम जेम्स दो पॉइंट आपको याद होगे याद रखना मनो विज्ञान जब केवल मनो विज्ञान पूछा जाए आपसे केवल साइकोलोजी पूछा जाए तो वो हमारे अर्श्तू है लेकिन जब आधुनिक मनो विज्ञान पूछा जाए यानि कि जो आधुनिक ताल आये थे उसमें जो आगे चलके उन्होंने experiments किये थे जो हमारे अभी चलन में हैं तो वो कौन लेकर आये थे? वो हमारे William James लेकर आये थे इसके बाद आता है हमारा third question प्रक्यवासम्प्रदाय के जरक कौन थे? कि William James जो थे उन्होंने प्रियोग यानि कि उन्होंने का था कि जो भी चीज़ बच्चे को पढ़ाई जाए वो experiment या प्रियोग के द्वारा पढ़ाई जाए जिससे बच्चे जल्दी से learn करना सीख सके और उनके लिए helpful होगी क्योंकि जब हम किसी चीज़ को या काम को करके सीखते है ना तो वो हमारी permanent knowledge में transfer हो जाता है लेकिन अगर हमने for example की book में से मैंने ऐसे ही कुछ read out कर लिया तो वो temporary knowledge में रहता है क्योंकि वो थोड़ी देर में या तो गायब हो जाएगा अगर मैं उसको दुबारा recall नहीं करूंगी या revise नहीं करूंगी उसके बाद आते हैं शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है first मनोविज्ञान के जनक पूछा था जो हमारे अर्ज्टू थे second आध्धूनिक मनोविज्ञान के जनक पूछा था जो हमारे विलियम जेम्स है और अब पूछा है शिक्षा मनोविज्ञान यानि कि education psychology के जनक कौन है जिसने सबसे पहले psychology के concept को यानि कि मनोविज्ञान को education, शिक्षा से संबंदित किया था और बताया था कि मनोविज्ञान को अगर हम शिक्षा में use करे तो कितनी helpful हो सकती है बच्चों के लिए भी और एक teacher के लिए भी वो कौन थे हमारे वो थे थ्रोंडाइक थ्रोंडाइक का जो experiment था cat के उपर जो उनोंने किया था उससे पता चलता है कि बच्चे को कोई भी चीज़ सीखने के लिए किस चीज़ की ज़ुराद पढ़ती है शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा हम किसी भी चीज़ को बच्चे को सिखा सकते है तो उन्होंने education psychology के अंदर थ्रोंडाइक ने शिक्षा के अंदर मनोविज्ञान को जोड़ा था अब आता है बहु खंड या बहु तत्व बुद्धी का सिद्धान यानि की multi-theory multi-theory किसी कहे थी जब हम intelligence यानि की बुद्धी के बारे में जो अपना पूरा चेप्टर होगा उसके बारे में पढ़ेंगे तो ये सारे points महाँ पे आएंगे ये हमारे बुद्धी से related है बहु खंड, बीने साइमन, एक खंड, दो खंड, तीन खंड और समाने वा विशेश तत्वों के सिद्धान बहुत important है जो हमारा chapter है intelligence का बुद्धी का वो सबसे जादा important और सबसे जादा questions आपके उसी में से बनते हैं और क्योंकि facts और उसके अंदर इतनी सारे theories हैं कि वहाँ से कहीं से भी question आ जाता है तो आप इसी लिए मैंने इसके अंदर ये 4-5 question डाल दिया आपके लिए कि अभी आपको revise हो जाएंगे जब मैं chapter complete करूँगी ये start करूँगी आपको पढ़ाने के लिए तो उसके अंदर भी हम revise करते हुए चलेंगे ठीक है तो बहु खण, multi, देखे एक है multi capable और जो एक और है ये एक और आएगा हमारा वो है multiple theory ठीक है दोनों अलग-अलग हैं तो multi theory धियान रखना और multiple theory याद रखना वो next वाली series में लेकर आऊँगी इसमें है आपका बहु खण्यान की multi factor theory किसकी थी बुद्धी सिद्दान का ये भी हमारे throndike की थी उसके बाद आता है हमारा बीने साइमन बुद्धी परिक्षन बीने जी ने आपको पता है कि जब last में जब हमारा concept आया था वहवार वाद वेगरा तो उसको तेखते हुए लोगों के दिमाग में या हमारे psychologist के दिमाग में एक बात आई थी कि अगर हम बच्चों के वहवार को जानना चाहते हैं और mental ability को चेक करना चाहते हैं उसके लिए क्या है कि बुद्धी परिक्षन होना चाहिए यानि कि mental psychological test होने चाहिए और IQ level test करने चाहिए ठीक है बीने ने हमारे क्या दिया था बीने साइमन बुद्धी परिक्षन ठीक है 1905 में दिया था यह इन्होंने एक experiment के जुरू एक machine या content तयार किया था जिससे हम बच्चे का mental ability और IQ test कर सकते हैं तो इन्होंने capable prediction दिया है एक खंड यानिकी one factor बुद्धी का सिद्धात one factor theory किस ने दिया है one factor theory दिया है आपकी Johnson Johnson बीने बहु खंड किस ने दिया है multi theory थ्रॉंडाइट ने one factor theory किस ने दिया है Johnson बीने ने अब आता है two factor बुद्धी का सिद्धान two factor किस ने दिया है सबसे important है ये वाली two factor वाली इसको हम detail में बाद में पड़ेंगे intelligence chapter के अंदर two factor theory हमारी दिया is Spearman ने ठीक है, तीन खंड बुद्धी का सिद्दान्त भी हमारा किस ने दिया है, स्पीर में ने, यानि कि थ्री फेक्टर थियोरी भी, थ्री फेक्टर थियोरी भी हमारी किस ने दिया है, हमारी स्पीर में ने, अब देखिए इसमें एक खंड आप इसको कोर्रिलेट करके पढ़िए तो आपके लिए जाधा अच्छा होगा, जिससे आपको लर्न हो जाएगा, वन फेक्टर, जॉआन्स बीने ने एक ही में है और बाकि की जितनी भी दी है, मतलब टू फेक्टर स्पियर में त्री फेक्टर स्पियर में और समान्य और विश्श्च तत्वों का सिद्धान मींज जी और एस फेक्टर, ये किस ने दिया है ये भी आपका Spearman ने जो हमारा Two-Factor Theory है Two-Factor Theory के अंदर ही ये तत्वाते है जब Two-Factor Theory दीती Spearman ने ये वाली दोनों correlated है Two-Factor Theory के अंदर जब Spearman ने दीती तो उन्होंने बोला था कि G-Factor होना अच्छे है ये बच्चे के अंदर और एक S-Factor होना चाहिए तो G और S-Factor भी किस ने दिया है हमारा Spearman ने दिया है उन्होंने क्या का था G से हमारा क्या मतलब है Journal ठीक है Journal Theory दी थी उन्होंने G से मतलब है Journal और S से मतलब है Specific यानि कि विशिष्ट सामानिया और विशिष्टत वो बच्चे के अंदर कैसे होते हैं जो Journal factors होते हैं वो सभी के अंदर पाये जाते हैं मतलब Journal है वो factors सभी बच्चों में होंगे लाइक किसी बच्चे का फर एक्जामपल किसी की हाइट हो गई मतलब जो एक development की stage है वो तो सभी बच्चों में समानिया रूप से होगी ऐसा दो नहीं है ना कि पहले एक बच्चा तो एक first class में गया है second में गया है यह एक साल का हुआ है दो साल का हुआ है और कोई बच्चा एक से सीधा दस साल का हो गया ऐसा तो नहीं हो सकता एक का होगा दो का तीन का चार का ऐसे one by one वो develop करेगा और उसकी stages भी ऐसे ही बढ़ेंगी और vicious factor क्या होते हैं vicious factor होते हैं जर्नल factor होते हैК इन सब चीजजों सभी बच्चे है ठीक है किससी काफ़् इंटरेस्ट होते हैं किसी का टांस में है किसी का बॉलίवब्वल में है किसी का एथेलीट में इन सब चीजों में इंटरस्ट हो अलग-अलग तो वह क्या है में सभी बच्चों में कुछ ना कुछ तो इंटरस्ट हो गई ना बच्चों का प्लेवे में डांस में और अलग स्किल्स में वह क्या हूंगे जहनल फैक्टर होंगे लेकिन इनकर बच्चों में विशिश्त तत्व कहीं पाएजाएंगे जैसे आपको पता है Lata Mangeshkarji है, उन्होंने संकीत में इतना अच्छा किया, आप जैसे और मैं सिंगिंग करूँगी तो ये तो निना कि में Lata Mangeshkarji बन जाऊंगी, I am singing factor मेरे अमनल कर दूर ये ये Jernel factor मेरे अलगी मिरे अन्दर , और street leaks होती हैं, कि गली में खेल लिया, ठीक है, लेकिन कोई ऐसे सचिन तेंदूर कर तो नहीं बजाएगा, सचिन तेंदूर कर में क्या था है, एक अलग से विशिश्च्र तत्व पाए गए थे, मतलब थे उसके अंदर जिसे उन्होंने specified factors पाए गए थे, ठीक है, तो ये क्य क्लास में पढ़ेंगे, हम और 10 questions पढ़ेंगे, इसी के द्वारा आपको ऐसी revise होते चले जाएंगे, तो learn करते रहें, नेक्स क्लास में जब मैं 10 और discuss करूंगी, तो please इनके बारे में भी पूछूंगी आप से, ताकि आपको ये revise रहें, ओके, और और वीडियो देखने के ल करना, like करना मत भूलना, और bell icon भी अपनी notification के लिए प्रेस कर लेना, और बाकी जो हमारे KBS PGT के computer science का आपको course चाहिए, उसकी study related, तो online लेखिए, और यहाँ पे जो description में link और numbers शेयर किये हैं, उन पे आप contact कर सकते हैं, thank you so much. Good morning friends, I am Swati Singh, आज का जो हम psychology के अंदर, यानि की मनोविक्यान के बारे में जो हम पढ़ रहे थे, उसके अंदर आज हमारा topic बुद्धी यानि की intelligence है, इससे पहले वाली class के अंदर आप मेरे सारे videos देख चुके हैं, देख सकते हैं और जो हमारे हम पहले कर चुके हैं, psychology क्या हो वो एक दूसरे से कैसे related education और psychology और इसे पहले वाली class में मैंने आपके साथ 10 questions discuss किये थे, जो psychological facts हैं, ठीक है, उसके अंदर मैंने बुद्धी के बारे में I think 5 questions आपके लिए include किये थे, तो अभी इस class में मैं बीच-बीच में आपसे वो questions पूछ लूँगी ताकि वो आपको अ आपके mind में क्या आता है, जो हमारा दिमाग है, वही चीज तो है बुद्धी, और बुद्धी शब्द आप ब्रोज मरा की जिंदेगी में daily में आप कई बार सुनते होंगे, अपने mom, dad से, पढ़ते हुए, अपने द्वारा के, छोटे-छोटे examples, आपको पता है, आप घर मे कर रही, क्या तेरी, यह काम गलत कर दिया, तो इसलिए क्या, कि जब हमारी अक्कल काम नहीं करती, यानि कि हमारी बुद्धी काम नहीं करती, किसी काम को करने के लिए, ठीक है, तो हम कोई भी काम करने के लिए, किसका प्रियोग करते हैं, किसका यूज करते हैं, अपना mental ability, यानि कि बुद्धी का यूज करते हैं, वो कायम कोई भी हो सकता है, चाहे आप पढ़ रहे हैं, चाहे आप कोई गेम खेल रहे हैं, सो रहे हैं, सोने में भी यह नहीं कि हमारी बुद्धी काम नहीं करी, वो जो हमारी mental abilities, activities हैं, वो चलती रहते हैं, क्योंकि conscious mind होता है, ठीक है unconsciously, आप बिल्कुल unconscious mind में भी आप क्या रहते हैं, हमारा दिमाग चलता रहते हैं, उसके अंदर thoughts आते रहते हैं, जैसे आप dreams देखते हैं, सपने देखते हैं, तो उसके अंदर भी कुछ ना कुछ चलता रहता है, ठीक है, और आप बोल चाल करते हैं, किसी से conversation कर रहे हैं, व हमारी रोज मरा की जिंदिगी के लिए, जो हम काम करते हैं, वो किसके द्वारा करते हैं, बुद्धी का यूज करके करते हैं, अनि कि अपनी intelligence को यूज करके करते हैं, अब इसके बाद, इसके उपर कुछ जो हमारे psychologist हैं, उन्होंने अपनी definitions दी हैं, और उसके बाद किसी न हम अपने mind का use करते हैं, और कोई भी काम करने के लिए हम बुद्धी का use करते हैं, जैसे बोलना, लिखना, अन्य कोई कार रहे हैं, ठीक है, अब इसके बाद, जो psychologist हैं हमारे, उन्होंने क्या आप कहा है, इसके बारे में वो देख लेते हैं, पी वी वनन, पी वी वनन के अनुसार, पी ई, पी वनन के अनुसार क्या बात कही गई थी, इन्होंने पी वननने तीन facts दिये थे, तीन तत्व दिये थे, जो हमारी बुद्धी है, वो क्या है, उसके अन्दर first आता है हमारा, बुद्धी एक जैविक प्रक्रिया, जैविक मतलब जो हमारी हमें हैरेडिटी और जीन से मिलती है, अगर आपके माता-पिता का IQ level या mental या intelligence level जो है, वो 70 और 79 के बीच का है, तो आप हस्से हाद उसको environment से effect करके, अपने लिए 80 और 85 की range में रख सकते हैं, लेकिन उससे जादा आप नहीं कर सकते हैं, तो P1N के अनुसार क्या बात कहिए है, कि बुद्धी एक जैविक प्रिक्रिया है, वो हमें हैरेडिटी के तुरू प्राप्त होती है, जिसके लिए बाद में चलके बच्चा, और फिर बच्चों के भी बच्चे, उसके भी बच्चे वो क्या करते हैं, ऐसे बुद्धी ट्रांसफर होती जाती है, पीडी दर पीडी, और वो चलके आगे अपनी उसी के अकॉर्डिंग काम करते हैं, अगर उसके माबाप, for example, हमेशा बोलते हैं, कि जो educated families होती है, जिसके parents बहुत पड़ेवे होते हैं, दॉक्टर होते हैं तो उसके बच्चे बनते हैं, इंजीनियर हैं तो उसके बच्चे इंजीनियर बनते हैं, लेकिन जो middle class है या बिलकुल low class category है, उसके बच्चे वहीं रह जाते हैं, जाधा पढ़ लिखना ही पाते है, लेकिन आम उसको कई बरी, क्या है अपने environment के दुरू यानि कि अगर आप ऐसी society में रहते हैं जहां पर ऐसा environment created है आपके लिए जहां पर पढ़ाई लिखाई से संबंदित बाते हों और बहुत अच्छा आपको social environment मिले आपका तो बच्चा क्या है उससे effect हो के कहीं न कहीं तरक्की कर लेता है अब इसके अंदर जो हमारा second point रखा था पी वनन ने वो रखा था बुद्धी का बुद्धी एक परिक्षण प्राप्तंख है मतलब intelligence is a test score इन्हों ने कहा था कि जो हमारी बुद्धी है न वो एक test score है केवल बुद्धी को हम इसी लिए use करते हैं या इसी लिए चलाते हैं ताकि हम exams में अच्छे marks achieve कर सके academically record हमारा अच्छा हो सके और हमें किसी पी प्रकार के जो है वहाँ पे score अच्छा कर सके कि जिससे हमारे लिए आगे हमारे future में बहुत helpful हो क्योंकि आगे आपका इंटर्व्यूस के लिए जाएंगे या फिर कॉलिज में apply करेंगे किसी भी stream के तुरू जो भी आपको बनना है तो वहाँ पर क्या होगा हम अंक प्राप्त करने के लिए test score करने के लिए यूज करते हैं और लास्ट है बुद्धी वहवार में परिवर्तन लास्ट इनोंने क्या कहा है कि बुद्धी को हम उस रूप में रखते हैं कि जो भी बच्चा वहवार कर रहा है अपने अपने अन्वार्मेंट में अपने friends के साथ माता-पिता के साथ अपने parents वो एपने teachers के साथ अपने school friends के साथ जो भी वहवार कर रहा है वो बुद्धी है क्योंकि बच्चा क्या है वहवार के बुद्धी तुम ही तो वहवार करेगा अगर मेरे दिमाग में यह बात आई करनी है तो क्या अगर मेरे माइन में फॉट्स ने आंगे तो यहां पर भी मैं शायद उल्टी-फुल्टी हरकते कर सकती हूं आपके सामने ठीक है तो क्या है हर काम को करने के लिए हमारी इंटेलिजनwo का होना बहुत ज़रूरी है मस gef'd करते हैं अगर आपको यह नहीं पता कि किस सिचुएशन में कैसे रियायक करना हैं किया चीजय करनी है क्या नहीं करनी है तो वहाण पे आपकी इंटेलिजनwo जो है वहाँ पकाम नहीं करती है तो PE वनन के अनुसार आपको पता चल गए तीन बाते कहीं थी उन्होंने कि बुद्धी एक जैविक प्रक्रिया है बुद्धी एक परिशन प्राप्तंक है और बुद्धी वेवार में परिवर्तन है इसके बाद सेकेंड आए हमारे थ्रॉंडाइक थ्रॉंडाइक के अनुसार अब बात आती है कि थ्रॉंडाइक ने क्या का थ्रॉंडाइक के अनुसार बुद्धी को कैसे समझा गया कैसे रखा गया जो हमारे साइक्लोजिस थे सबसे इंपोर्टेंट है थ्रॉंडाइक की इसको ध्यान से समझना इसमें फरस्ट कहा गए था थ्रॉनडाइक ने समाजिक बुद्धी त्रॉंडाइक के अनुसार समाजिक बुद्धी कैसे कहा गया था बच्चे की कि बच्चे के अंदर अगर इंटेलिजेंस है तो इस परकार की होनी चाहिए कि उसकों समाजिक बुद्धियों मतलब वो अपने एन्वार्मेंट के साथ समायोजन कर सके कोई भी काम कर रहा है तो बाकियों की help कर सके, support कर सके, उनकी values को समझ सके नैतिकता को समझ सके, ये सारी चीज़ें किसमें रखी गई थी समाजिक बुद्धी के अंदर यानि कि थ्रॉंडाइक के अनुसार, बच्चे की बुद्धी इस रूप में develop होनी चाहिए कि उसका समाजिक विकास से जुडाव हो, यानि कि समाजिक बुद्धी उसके अंदर होनी चाहिए ताकि वो अपने environment के साथ समायोजन कर सके, किसी भी अपने friend के, अगर वो problem है तो उसकी help कर सके नैतिक तक यानि कि values रख सके, कोई भी function organize हो रहे है, moral values उसके अंदर develop होनी चाहिए और ये सारी चीज़े क्या है, समाजिक बुद्धी के अंतरगत आती है उसके बाद हमारा जो second point बताया था, वो था मूर्थ बुद्धी यानि कि concrete concrete intelligence इसके अंदर क्या कहा गया था, कि concrete intelligence के अंदर बच्चे को वस्तू स्थापित यानि कि object जो हो उसके सामने, जो अमारा second point है मूर्थ बुद्धी यानि कि concrete intelligence, इसके अंदर थ्रॉंडा ही ने क्या गा था, कि बच्चे के सामने जो objects उपस थे थो, पहले वो उन्हें देखे, समझे, और उसके बारे में अपना दिमाग चलाए, कि वो चीज है क्या, क्यूं है, उसका color कैसा है, उसके negative positive points क्या है, सब चीज़े क्या है, अचीव करें, और फिर उसको अपनी भाशा में प्रियोक्त करें, यानि कि concrete वाली प्रेज के अंदर बच्चा किसी भी object की performance को देखता है, समझता है, सोचता है, बाद में उन वस्तुओं के बारे में अपने intelligence के द्वारा सोच विचार करके, अपने शब्द प्रियक्त करता है, थर्ड इसमें आता है, अमूर्थ बुद्धी, यानि कि abstract intelligence, थर्ड क्या है हमारा abstract intelligence, थ्रॉन्डाइक में तीन दिये है, सामाजिक बुद्धी, मूर्थ बुद्धी, अमूर्थ बुद्धी, abstract intelligence के अंदर क्या कहा गया है, कि बच्चे के अंदर इतनी intelligence होनी चाहिए, उसकी उम्र के हिसाब से, अगर 10 साल का बच्चा है, तो उसमें इतनी thinking या इतनी intelligence develop हो जानी चाहिए, कि अगर मैं उसको ताजमेल के बारे में पढ़ा हूँ, तो उसके mind में क्या है, एकदम से ताजमेल की image create हो जाए, कि कैसे वो बना हुआ है, कि उसका color क्या है, उसके आसपास का इलाका कैसा है, कैसे, किस ने बनाया, क्यूं बनाया, ये सारी images क्या है, उसके mind में one-to-one create होती चले जाए, तो इसी लिए, त्रॉंटा इक ने बोला, कि अमुर्थ बुद्धी के कारण, अमुर्थ बुद्धी अगर बच्चे के अंदर होगी, तो वो क्या करेगा, जो चीजे उसके सामने नहीं है, उपस्तित नहीं है, present नहीं है, object के तुरू, उसके बारे में भी बच्चा सोच विचार कर सके, ठीक है, अब जो इसकी definition थी, बुद्धी की intelligence की, पी, वरनन के अनुसार हमने पहली, उन्होंने भी तीन पार्ट में डिवाइड किया था, और जो थर्ड है, सेकिंड है, हमारे फ्रॉन्डाइक के अनुसार उन्होंने भी तीन पार्ट में उसको डिवाइड किया है, अब इसके बाद पढ़ते हैं, intelligence question, अब हमारा जो इसी क के अंदर intelligence के अंदर अभी हमने definition समझ ली है, पी, वरन के द्वारा, उसके बाद फ्रॉन्डाइक की समझ दी थी, उसको भी तीन पार्ट में डिवाइड किया गया था, अब हम बढ़ेंगे बुद्धी लब्दी क्या है, intelligent question, इससे पहले मैं आपसे question पूछ लेती हूं, वो बुद्धी का सिध्धान्त किसके द्वारा दिया गया, ओके, ये question आपको comment session में answer करके बताना है, कि तीन खंड बुद्धी का, यानि कि three factor theory हमारी किसके द्वारा दी गई थी, अब आते हैं बुद्धी लब्दी, यानि के intelligent question के उपर, कि ये होता क्या है, इसके अंदर एक formula रखा गया है, जो हमारा IQ level test करता है, IQ, इसको हम बोलते हैं, ठीक है, आपने normally, आपने class में, school में, family में, और बाकी सबी चीजों में न, ये normally सुना होगा, कि IQ level क्या होता है, तेरा IQ कम है, क्या, ऐसी बात ये सुनी होगी, लेकिन आपको properly नहीं पता कि IQ level होता क्या है बच्चे का, कैसे निकाला जाता है, कैसे इसको find out किया जाता है, आप बता सकते हैं, मेरा IQ level कितना है, नही मैं किसी और का बता सकती हूँ, क्यों उसका IQ level इतना है, या उसका उतना है, ठीक है, तो इसको निकालने का एक formula है, IQ को निकालने के लिए एक formula है, जो हमारे, विलियम स्टर्ण ने दिया था, 1912 में, विलियम स्टर्ण के द्वारा, स्टर्ण के द्वारा दिया गया था, ठीक है, IQ level से क्या होता है, हम ये judge कर सकते हैं, कि बच्चा किस level पे है, मतलब वो बहुत जादा intelligent है, medium है, या बहुत जादा slow है, किसी चीज़ को धीरे-धीरे सीखता है, या mentally retired है, जिसको हम बोलते हैं, और जैसे mood बुद्धी होती है, जड़ बुद्धी का पालक होता है, जड़ बुद्धी के पालक को क्या है, हम कुछ भी चीज़ नहीं सिखा सकते हैं, ये सारी, ये सारी मैं आपको एक table बना के देदूंगी, उसके तरू समझाऊंगी, ताक है आपका, ma plus ca into 100, तीक है, अब इसमें देख लेते हैं, ma क्या होता है, ma होता है, mental age, mental age, और ca हमारा क्या होता है, ca age होता है chronically age या फिर real age, मैं यहाँ पर real age लिख देती हूं, ठीक है, mental age क्या होती है, इसके बारे में बात कर लेते हैं, किसी व्यक्ति का बौधिक विकास, अपनी IU वर्ग के अन्य व्यक्तियों की तुलना में कितना है, वो हमारी मानसिक आयू होती है, अगर कोई 5 साल का बच्चा है, लेकिन वो 10 साल के बच्चे के according अपनी intelligence को use कर सकता है, या फिर math के sum, या फिर science, ये सब solve कर सकता है, तो उसका क्या होगा, mental age उतनी ही मानी जाएगी, बेशक वो बच्चा 5 साल का है, लेकिन अगर वो 10 साल के बच्चे के math solve कर रहा है, sum निकाल रहा है, science को समझ रहा है, तो उसकी जो mental age मानी जाएगी, वो 10 मानी जाएगी, उसकी लेकिन real age क्या है, वो है हमारी 5 year, तो हमारी mental age हो गई 10, और real age हो गई हमारी 5, ठीक है, आपने वो movie देखियोगे, कोई मिल गया, रित्यक रोशन और जो प्रीधी जिंटा की है, उसके अंदर क्या होता है, जब उसके शक्ति आ जाती है, रित्यक रोशन के अंदर, वो नहीं कर पाता है, लेकिन वो 8th class, या 8th class में था मुझे याद ने, ठीक से, 8th class में होता है, तो वो क्या करता है, अपने 10th class, यानि कि अपने उपर की available से, यानि कि जो उसकी उम्र है, उम्र तो उसकी जादा थी, वो mentally retired उसमें दिखाया गया था, लेकिन जितनी उसकी बूत्ती दी, वो क्या है, एकदम से increase हो जाती है, वो 10th class के सम solve करने लग जाता है, तो फिर हम उसको क्या करते है, वो जो उनका principle होता है, वो उसको 10th class में transfer कर द देता है, क्योंकि उसकी mental ability उतनी हो जाती है, तो उसमें mental age उसकी क्या रखी जाएगी 10th, और उसकी real age रखी जाएगी जो भी उसकी real age है, वो 20 साल का, 1 साल का, 5 साल का, 2 साल का, जो भी उसकी real age हो भी, ठीक है, तो आपको पता चल गया formula, ma upon ca into 100, यह हमारा 1912 में William Ston के द्वा द्वारा दिया गया था, याद रखना, क्योंकि कई बच्चे इसलिए confused हो जाते हैं, क्योंकि हमारा जो बुद्धी परिक्षन है, intelligence जो test दिया गया था, वो बीने के द्वारा दिया गया है, ठीक है, लेकिन जो IQ का वो दिया गया था, formula, वो हमारा William Ston के द्वारा दिया गय ऐसे करके हम किसी की भी IQ level निकाल सकते हैं, कि उसका IQ level क्या है, अब जो हमारा point है, उसके बाद, बुद्धी लब्दी के मान वा अर्थ, value of IQ and their meanings, IQ level निकालने के बाद, उसको किस category में रखा जाता है, किस stage में रखा जाता है, वो table है बहुत important है, last time के exam में भी पूरे 5 questions इसी table से बने थे, ठीक है, तो इसलिए आप देख लीजिए अच्छे से, समझ लीजिए, कोई confusion हो, तो comments के दरू मैं से पूछ सकते हैं, अब यह जो हमारा IQ level है न, यह हमने category wide divide किये हुए है, कि किस IQ level बच्चे को किस category में रखा जाता है, हम तो हम नीचे से start करेंगे, समझते बच्चों को क्या बोलते हैं, जड़ बुद्धी, यानि की idiot, ठीक है, यह बच्चे कौन होते हैं, idiot जिनको बोलते हैं, जड़ बुद्धी बालक, यह last year exam के question में आया था, CTAT में भी, और आपके DSSB में भी, यह वाले कौन से होते हैं, यह होते हैं आपके, जिनको कुछ भी सिखाया नहीं जा सकता, क्या है, family कितनी कोशिश कर ले, teacher कितनी कोशिश कर ले, उसके friends, घर वाले कुछ भी, कोई भी कोशिश कर ले, जड़ बुद्धी बालक को हम कुछ भी सिखा नहीं सकते हैं, उसमें कोई उसके intelligence में कोई परिवर्तन नहीं कर सकते हैं, उसके बाद आत सकते हैं, अगर इनको बहुत ज़ादा कोशिश की जाएं, बार बार की जाएं, रोज एक गंटे में दो दो तीन तीन बार की जाएं, तो ये कहीं जाके 10 और 20% ही सीख पाते हैं, इससे उपर नहीं सीख पाते हैं, उसके बाद आता है, very important, mood बुद्धी भी पूछा गया था 60 से 69 तक mood बुद्धी बालक होते हैं, इनको भी क्या होता है, 30 और 40% आप इनको सिखा सकते हैं, बहुत मशक्कत करने के बाद, इस जो टेबल में आपको समझा रही हूं, इस टेबल के benefits क्या हैं आपको, आप से एक्जाम में ऐसे पूछ लिया जाता है, कि mood बुद्धी बाल लग होते हैं, तो याद रखना हैं, और उल्टा भी करके पूछ लेते हैं कि 60 to 69 तक का IQ लेवल है, वो किन बच्चों का होता है, तो mood बुद्धी, ओके, उसके बाद आता है, यहां से हमारी stage शुरू होती है, इसमें सबसे जादा जो नीचे के 3 है, mood बुद्धी, हीन 70 से 79 तक के बच्चे जिनका IQ लेवल होता है, वो दे सीमान्त मुद्ध बुद्धी, यानि की borderline होते हैं, उनको हम किसी भी तुरू सिखा सकते हैं, मतलब उनकी skills को हम develop कर सकते हैं, उनको पढ़ा के, समझा के, कुछ न कुछ activities करा के, हम सिखा सकते हैं, मतलब यह बच्चे आ कि dull होते हैं, मतलब बिल्कुल mentally retired नहीं होते हैं, dull होते हैं थोड़े से, उनको हम किसी भी तुरू सिखा सकते हैं, जो समान्ने बच्चे होते हैं, और जो बिल्कुल retired बच्चे होते हैं, उनके बीच के होते हैं, मन्द, यानि की dull होते हैं, उनको हम कोई भी चीज सिखाते है time 3-4 बार practice कराके recall करवाके और exercise कराके उसके तरूब क्या है हम सिखा सकते हैं कोई भी चीज ठीक है डल हो गया इसके बाद आता है 90-109 तक के बालक यानिकि समान्य बालक ठीक है यह मुझ जैसे आप जैसे होते हैं शायद आप जैसे जो पढ़ रहे हैं मुझसे उसमें superior, very superior और genius बच्चे भी हो सकते हैं लेकिन मैं अपना बता रही हूँ मैं तो normal में सी हूँ समान्य बालक तो आप learn भी करें न तो ऐसे ही correlate करके learn करिएगा कि आप किस category में हैं आपके friends कि के category में हैं को तो आपको ऐसी जल्दी learn होगा तो आप भूल नहीं पाएंगे कि आपकी जो बुद्धी लब्दी है यानि कि IQ लेवल है वो कितना है तो यानि कि 90 से 109 तक जो रखे गए हैं IQ लेवल के बच्चे वो समानने होते हैं नॉर्मल उनको कोई भी चीज सीखने में ज्यादा problem नहीं होती है अगर कोई बहुत ज्यादा tough concept teacher उनको पढ़ा रही है तो उनको थोड़ी सी महनत करने की जरूरत होती है बाकी वो जल्दी से सीख जाते हैं और वो इतने dull नहीं होते कि एक चीज को 10 बार बोला जाए तब भी उनके दिमाग के उपर से चली जाए तो यानि कि समानने होते हैं बोली सीख ली और जो कोई मुश्किल concept रख देते हैं उनके सामने तो एक या दो बार practice करने के बाद सीख जाते हैं ठीक है एक और चीज यह इसमें important point है 90 से 109 तक कि पूछ ले तो यह तो समानने बालक रखे थे ना वो termon ने कहा था ठीक है termon ने रखा था तो आप learn कर ले ना पूछ ले थे exam में कि कि किस ने दिया था यह termon ने दिया था और इनों ने 1500 बच्चों पर experiments किये थे उसके बाद इनों ने कहा था कि जो 120 से उपर के बच्चे होत इनों ने समानने का दिया था 90 से 109 टर्मन ने तो 120 से उपर वाले सभी बच्चों को इनों ने creative child बताया था ओके उसके बाद आता है 110 से 119 यह stress याने कि superior बच्चे होते हैं समानने से उपर समानने से उपर वाले कैसे बच्चे होते हैं यह थोड़े superior होते हैं मतलब इनको थ ऐसे नहीं होता है कि अगर मैं हूँ समानने की और मेरे सामने कोई ऐसी चीज लेकर आई जाए जो मैंने इससे पहले ना सुनी ना पढ़ी तो मैं उस चीज का वेट करूंगी कि कोई मुझे समझा है या मैं खुद पढ़ू कि वो चीज क्या है ठीक है फिर उसके बारे में जानूं लेकिन जो थोड़ी सूपीरियल बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं वो उसके पॉइंट्स को अब्मिनिक्स को करते हैं कि वो चीज क्या है वह जानने के इच्छोक रहता है और उनको पहले सी क्या है अपने मायिन में इस प्रिसकिप्शन यह कुछ ना कुछ जब करते हैं जिससे बच्चा क्या है अपने आप ही थोड़ा उसका अर्थ ग्रहन करने की कोशिश करता है बिना पड़े या समझे ठीक है सुपीरियर बच्चे बदा चल गए आपको 110 से 109 वाली के चीडिकरी के जो आईक्यू लेवल है उसमें आपके सुपीरियर स्टूडेंट आते हैं फिर आता है आपका 120 से 139 तक 30 तरिष्ट यानि कि very superior बच्चे वो बहुत ही जादा creative बहुत ही जादा superior students होते हैं और उसके बाद आता है 140 या इस से अधिक यानि कि प्रतिबाशाली genius बच्चे हर field में genius किसी भी field में डाउड़ो कि है वो sports हो, athletes हो, academic हो, scholar हो, किसी भी चीज़ में वो आपको first पर ही नज़र आएंगे ठीक है अब इसके अंदर जो main points है learn करने के last है 20 से कम, जड़ बुद्धी आपको पता होना चाहिए जड़ बुद्धी बालक कौन से होते हैं 20 से कम उसके बाद आता है 70 वा 79 तक के सीमांत यानि की borderline वाले students होते हैं उसके बाद आता है 90 से 109 तक वाले हमारी समान्य बच्चे होते हैं आप इनको मैं बाबा बोल रहे है को रिलेट करके बढ़ना नहीं तो भूल जाओगे कि कौन से category वाले कौन से बच्चे होते हैं ठीक है उसके बाद 120 आप याद रखिए कि superior students, creative students होते हैं टर्मन ने काता किस ने काता टर्मन ने याद रखना और जो 90 से 109 तक के भी समान्य तालक के बारे में काता है ये भी टर्मन ने काता ओके तो ये वारी टेवल आपने पढ़ लिये मैंने आपसे इसी क्लास में आपसे जो question पूछा था वो comment session के दूरू मेरे को बताईए कि उसका answer क्या है three factor theory हमारी किस ने दी है and revise कर लीजेगा proper next class में मैं इसके बारे में बू bell icon press कर लीजेगा उसको मत भूलना और जो हमारा KVS PGD का computer science का syllabus है वो आपको यहाँ पर description में जो link दिया गया है whatsapp number दिया गया है आप उस पे call करके order कर सकते हैं पढ़ने के लिए study material thank you so much Hello friends I am Swati Singh इससे पहले वाली class के अंदर मैंने जो बुद्धी का chapter start किया था intelligence उसके अंदर आपको दो तीन चीज़े पता दी थी कि बुद्धी होता क्या है IQ level कैसे हम test करते हैं और IQ levels की कौन कौन सी category है जिसमें बच्चों को divide किया गया है कि कौन सी वाली stage पे किस बच्चे को रखा गया है mood बुद्धी जड़ बुद्धी इस सारे हम पहले वाली class में discuss कर चुके है तो आपको intelligence का जो first part देखना है ये सारी चीज़े आप पहले वाली videos में मेरी देख सकते हैं अब हम करेंगे theories of intelligence जो मेरे factors थे ना जो मैंने आपके MCQs और facts discuss किये थे 10 उसके अंदर मैं आपको one factor theory, two factor theory, three factor theory के बारे में बताया था तो theories के अंदर वही सारे factors हैं कौन-कौन से factor theories दी गई है आज उनको detail में discuss कर लेते हैं कि किसने दी, क्यों दी और उसके अंदर क्या बात कही गई थी ठीक है मैंने इससे पहले वाली class में आपसे question put किया था कि three factor theory किसने दी आपको comment करके बताना है तो इसी लिए मैं wait करूंगी आपके comment का अब इसके वाले topic के अंदर हम जो first हमारा है वो है एक खंड बुद्धी सिध्धान्प यानि की one factor theory one factor theory आपकी किस ने दी थी मैंने आपको उसमें आपने 10 जो हमने इंसी क्यूट पाक्त किये थी उसके अंदर ही बता दिया था one factor theory आपकी किस ने दी जॉनसन बीने ने ओके जॉंसन बीने ने आपकी one factor theory दी थी इसके अंदर क्या बात कही गई थी जो जॉंसन बीने जी ने one factor theory दी थी उसके द्वारा उन्होंने कहा था कि जो बच्चे के environment में या उसके daily life problems होती है न वो उनको shot out कर सके जो परियावरण के अंदर वातावरण के अंदर जो उसको problem face करने को मिल रही है अपनी daily life से related, school life से related, personal life से related जो भी problems आ रही है वो उनको खुश shot out कर सके और समझ सके कि वो problem उसके लिए मतलब क्यों आ रही है उसको shot out कैसे किया जा सकता है किन चीजों का use कर सकता है वो उसके लिए harmful है या अच्छी है चीजे तो वो सारी चीजों को समझते हुए one factor एक खंड बुद्धी सिद्दान के अंदर रखा गया था कि वेक्ति परिया वरेंड में इस तिर किसी एक या अन्य समझ समस्याओं का समाधान किया जा सके ठीक है इसके बाद आती है छोटी सी थियोरी है इसमें जादा आपको दिमाग लगाने की ज़रुरत नहीं है इसके अंदर जो main point आपसे पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा कि one factor थियोरी किसने दी थी जॉंसन बीने ने अब आठती है most important थियोरी second factor थियोरी दूई कारक सिद्धांत यानि कि two factor थियोरी two factor theory किसने दी गई थी Charles Spearman ने मैंने इससे पहले वाली class में भी आपके साथ discuss किया था यह हमारी किसने दी थी Charles Spearman अब इसके अंदर दो point और रखे थे दो तत्व और रखे थे मतलब जैसे मैंने आपको first factor theory के अंदर बताया था कि क्या बात बोली थी उसमें कि अपनी environment से relate जो भी हमारी problems है उसको बच्चा short out कर सके तो दुई कारक सिद्धां two factor theory के अंदर चास spearman ने दो factor रखे थे एक होता है हमारा g factor यानि कि journal समान्य एक होता है हमारा s factor यानि कि specify यानि कि vicious अब इसको समझ लो कि इसमें क्या बात बोली थी इसके अंदर g factor वो होते हैं जो primary होते है यानि कि प्रात्मिक्ता होती है जिसके अंदर प्रात्मिक्ता होती है ऐसे तत्व जिनको प्रात्मिक्ता दी जाती है जो primary होते हैं जो सभी की life में होते हैं यानि कि जो journal factors होते हैं समान्य सभी बच्चों में मिलेंगे सभी बच्चों को जब बच्चे का development होता है तो सभी चीजे बच्चों में समान मिलते हैं जब वो गर्ब में होता है तो उस गर्ब में जो उसका विकास हो रहा होता है वो सभी बच्चों में समान होता है यह तो delayed सबका एक में एक क्रम में समानने विकास होता है बचे का फीजीकल मोटर यह साजेंगे सीक्व хочется एकएंप में होते हैं or कई वार होता है उस एक उमर पर आके रुख जाता Annoy फिर शुरू हो जाता है फिर रुख जाता है फिर रुख जाता है लड़कों में अलग दिशा में होता है लड़कियों में अलग दिशा में होता है लेकिन होता तो दोनों में है न यह तो नहीं है न कि boys में होगा इनी girls में हो गया दोनों में होगा क्या है एक समय के बाद रु को मिलेंगे लेकिन specified factors वह होते है जो visus होते हैं जो कि息ी बच्चों में देखने को मिलते हैं आपको life for example जैसे कुछ बच्चे होते हैं बहुत ज जादा creative होते हैं सभी बच्चे creative नहीं हो सकते ना कुछ-कँछ बच्चे क्रेटिव होते हैं ठीक है तो बहुत जादा क्रेटिव बच्चे जो अलग से होते हैं कि उनके अंदर बिल्कुली अलग से क्रेटिविटी होती है best singers होते हैं, best dancers होते हैं, best musicians होते हैं, cricketers होते हैं यह क्या है? कुछी-कुछी लोगों में देखने को मिलते हैं तो यानि कि इसको बोला था S-vector यानि कि विशिष्ट तत्व, ठीक है? यह हमारे स्पेर, चार्स, स्पेर मेंन के दुई कारिक सिद्दान्त यानि कि two factor theory के अंतरगत रखी गई है exam में आपसे ऐसे question पूछ लेते हैं कि G factor से हमारा क्या तत्व है, क्या महत्व है, G factor क्या कहता है S factor क्या कहता है, 4 स्पेर मेंन के दो कौन से factors है, G और S 3 question हो गए, और 2 factor किसने दिया, 4 स्पेर मेंने, 4 question केवल इतने से points से आपके 4 question बनते हैं, ओके, इसके बाद कहा है हमारा इसके बाद जो हमारा 3rd factor है, वो है प्रात्मिक मानसिक योग्यता का सिद्दान्तवा समू कारिक, यानि कि group factor theory, ठीक है, इसके मैं दोनों नाम लिख देती हूँ, किसी से भी पूछ लेते हैं प्रात्मिक, मानसिक योग्यता और सेकेंड नाम क्या है, इसका समू कारिक यानि कि group factor theory, ठीक है, इसके दो नाम है, दोनों याद रखना, प्रात्मिक, मानसिक, योग्यता, सिद्दान्त, और समू कारिक, सिद्दान्त, किसका है, ठीक है यह हमारा किसने दिया है, इसके प्रतिपादक है, लुईस थर्स्टन, यह हमारा थर्स्टन ने दिया है, ठीक है, यह पूछा जाता है, इसके इंपोर्टन्ट की, समू कारिक, यानि कि group factor theory किसकी है, लुईस थर्स्टन की है, ठीक है अब इसके अंदर इनोंने जो बात कही थी, उसमें कुछ key points रखे हैं इनोंने, कि कैसे कैसे बच्चे का विकास होता है, क्या चीजे वो सीखता है, क्या चीजे नहीं सीखता है कौन-कौन से फ़र रखे दे नोंने, पहला रखा था, वाचिक बोद, इसमें क्या बोला था, कि बच्चा किसी भी बात को बोद करता है उसके अर्थ को समझता है, वो क्यू कही गई है, उसके महत्व को समझता है, ठीक है सबसे पहले में वाचिक बोद, यानि कि वरवल जो शाब्दिक रूप से वारता लाप हुआ है या शब्दों का उप्योग किया गया है, जो बाते कही गई है, वो क्यों कही गई है, उसका अर्थ क्या है, किस रूप में है, उसको समझता है और उसको वैसे ही ब्यक्त करने की कोशिश करता है second यह उने बोला था संख्या अत्मक, संख्या अत्मक योग गयता है, कि बच्चे के अंदर संख्या अत्मक योग गयता हैं होते हैं, यानि कि numerical abilities, इसके अंदर बच्चे के वो concepts रखे गए थे, जिसके अंदर बच्चा, माइनस, प्लस, गोणा, भाग, यह सारी चीजे करना सीखता है, समझता है कि यह सारी चीजे होती क्या है, अलग-अलग होती है, कैसे इनका उपयोग किया जाता है, कहां पे किया जाता है, इसके द्वारा मैं अपनी डेली लाइफ की प्रॉब्लम्स क दैशिक सम्मंद मतलब स्पेश्यर रिलेशन इसके अंतरगत प्रती रूपों वो रचनाओं का प्रतिक्शन करन करता है मतलब जो भी कॉंसेप्स हैं जो भी रचनाओं हो रही है वो क्यूं हो रही है किस दांत पर हो रही है उसके बारे में बच्चक है जैशिक सम्मंद के अंदर वो चीज़े समझता है उसके बाद आता है फूर्थ इनोंने जो बताया था प्रतिक्शिक गती इसके अनुसार हर चीजों के प्रति अपनी धारना इस्तापित कर लेता है मतलब बच्चों के माइंड में पूर्व धारना इस्तापित हो जाती है अपने अपने प्रिस्किप्शन्स बना लेते हैं कि ये चीज़ ये है ये चीज़ ये है हमें तो वो करना चाहिए कि हमें तो यह करना चाहिए इस condition में जैसे सबकी धार्णाय होती है अपने जैसे आपके mind में भी जो अपने thoughts होंगे वो कुछ अलग होंगे किसी point को लेके अगर मैं आपको यह चीज समझा रही हूं या पढ़ा रही हूं मेरा point of view कुछ है मेरे prescription कुछ और है आपके कुछ और ह हो सकते हैं आप क्या पता इसको negative लो positive लो तो इसलिए जो बच्चा अपने मन में पहले से कुछ धार्णाय बना लेता है अपने अनुसार अगर माल लेजे किसी बच्चे को मार्केट में जाते हुए कोई dress पसंद आ जाती है तो एक बच्चे को बहुत पसंद आई उसने इस हिसाब से जो धार्णा बनाई गई है वो उसके अनुसार अलग है और second बच्चे को क्या पता वो बिल्कुल भी dress जादा पसंद आए तो उसकी धार्णाय क्यों कि उसकी अलग होंगी कि कि इतनी खराब है इस पे अगर यह में को 100 पे में भी मिले तो भी मैं नहीं लूग तो ऐसे ही सबी बच्चों की धार्णाय अलग-अलग होती है तो यह हमारे लूइस थर्चन ने कहा था कि verbal, numerical, spiritual और यह सब जो prescriptions बच्चे अपने mind में बनाते हैं वो सबी बच्चों में किस रूप से ढाली जाती है यह हमारा समुकारक factor है अब इसके बाद इसके बाद हमार पॉइंट आता है शब्द प्रवा प्रवा यानि कि word fluency इसके अंदर क्या बात बोली गई थी थर्चन ने कि शब्द प्रवा बच्चे का कैसा है यारी कि word fluency कैसी है किस रूप में वो अपने वचनों को बोल रहा है किस रूप में किसी के सामने present कर रहा है ऐसा नहीं है अब मैं आपके सामने खड़ी हूँ अपनी कोई बात बो अपनी बात को तो आपको भी समझनिंए आएगी आपके माइंड से चल जाएगी और बहुत स्लोर्कोंगी मीडियम से भी तो भी आपको समझने आएगी अगर मैं ऐसे बोलूंगी शब्द प्रवा ऐसे भी आपको समझनिए आएगी और आगर मैं बहुत ज्यादर स्पीड में बोलूगी शब्द प्रभा ये वो तब भी आपको समझने याईगी तो इसलिए वर्ड की जो फ्लूएंसी है वो बहुत माइने रखती है कि आपको किसी भी शब्द को किस रूप में कहना है मतलब उसकी गती या और फ्लूएंसी कैसी होनी चाहिए एक तरह से उसको बोलने का तरीका क्या होना चाहिए उसके बाद आती है हमारा स्मृति कि मीन्स मैमरी अब बच्चे की memory किस रूप में, सिम्रिती किस रूप में बच्चा कोई भी चीज़ को सुन कर, समझ कर, learn करने के बाद अपनी सिम्रिती में, यानि कि अपने mind में और अपनी memory में कितना fit कर सकता है, कितना नहीं कर सकता है और टाइम पढ़ने में उसको recall कर सकता है या नहीं यह चीज भी important है अगर मैंने कोई चीज learn कर लिया या इसे पहले कि जो मैंने आपको two factors पढ़ा दिया है आपने समझ लिया पढ़ लिया मुझसे लेकिन आपकी जो memory में अगर वो नहीं आया या निकि सिम्रिती में वो आया ही नहीं तो टाइम पढ़ने पर जब मैं आपसे question पूछूंगे exams में questions आएंगे तो वो आपको recall नहीं कर पाएंगे इसके पास इसका last point है आग्मना अत्मक तर्कना इसमें आध्यापका inductive reasoning इसके अंदर क्याता है उधार्णों के आधार पर बनाना या उनको परमानित करना आपके पास कोई भी चीज़ है जो आपने सीखी है तो आपको अगर concept के लिए हो जाता है आपको उसका meaning पता चल जाता है उसके facts पता चल जाता है तो आप क्या कर पाएंगे खुद से उसको present कर पाएंगे उससे उसका answer कर पाएंगे और बाद में उससे related जो answers होंगे या उससे related जो उधारण होंगे वो आप दे सकते है अगर मैंने आपको plus का concept सिखा दिया और आपने सीख लिया कि plus क्या होता है minus क्या होता है divide क्या होता है multiply क्या होता है तो बाद में अगर मैं आपको कोई sum देती हूँ कि 5 into 2 कितना होता है तो आप इसको solve कर लेंगे अगर मैं आपको देती हूँ 15 divided by 5 कितना होता होगा तो इसको भी क्या है आप solve कर लेंगे यहाँ पे उधारणों का आता है कि inductive reasoning यानि कि आपको अगर कोई चीज़ पता है concepts के लिए रहे है तो आप उसको कुछ solve करने के साथ साथ उसके उधारण भी कुछ present कर सकते हैं अगर मैं बच्चों से ही बोलूं कि आपको plus पता है minus पता है तो चलो give me a five questions कि plus पे five questions दीजे minus पे five questions देंगे तो अगर किसी पच्चे को plus पता है तो वो मुझे यही यही देगा कि मैं five plus two कितना होता है वो यही नहीं बोलेगा plus के कौन से अप्टे के five into two मतलब sign का description नहीं करेगा कि plus का sign कौन सा होता है minus और divide का sign कौन सा होता है वो खुद अपने उधारण उससे दे सकता है अब इस वाली class के अंदर हमने अपने three factors पढ़ लिए one factor theory जो आपकी किस ने दी थी Johnson ने जॉंसन बीने ने two factor theory आपकी spearman ने three factors sorry three factor नहीं group factor theory आपकी Lewis थर्चन ने ठीक है यह तीन factors हो गए हैं आपके next class में इसके आगे के factor बढ़ेंगे अभी factors खतम नहीं हुआ important factors हैं और इसके बाद तो बागी वीडियो के लिए like कीजिए subscribe कीजिए चैनल को और bell icon प्रेस कर लीजिए अपनी notifications के लिए KVS PGT computer science का है आपको पूरा जो material चाहिए study material उसके लिए description में link दिया हुआ है notifications oh sorry link दिया हुआ है और आपके लिए जो नीचे number एविलेबल है WhatsApp पर के रहा आप उसके दुरू contact कर सकते हैं thank you so much good morning friends I'm Swati Singh हमारा जो topic चल रहा था psychology और पेडागोजी के अंदर यह वाला topic जो था हमारा intelligence यानि की बुद्धी के ऊपर था इससे पहले वाली वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बहुत सारे इसके जो theories है वो discuss कर चुकी हूँ one factor theory two factor theory three factor theories तो आप previous videos में वो सारी theories देख सकते हैं आज की जो हमारी theory है वो है बहु आयामी वह साथ बुद्धी सिदान यानि की seven इसको seven intelligence theory भी बोलते हैं और multiple theory भी बोलते हैं एक theory मैंने आपको पहले करवाई थी जो multi theory थी ओके जो थ्रॉंडाइक ने दी थी वो थी multi only multi theory जो हमारी थ्रॉंडाइक ने दी थी और यह है multiple दोनों में difference है ठीक है यह हमारी gardener ने दी है इसके प्रतिवादक कौन है multiple theory के gardener तो आप याद रके कर अगर केवल multi theory आपसे पूछा जाए तो वो हमारी थ्रॉंडाइक की दी हुई है और multiple पूछा जाए तो वो हमारी gardener की है अब इसके अंदर क्या बात बोली थी कि यह gardener जी ने यह वाली theory दी तो इसके according क्या बोला गया था कि यह theory क्या है इसके अंदर बोला गया था कि बच्चे के अंदर या किसी भी वेक्ति के अंदर जो हमारी intelligence होती है वो केवर एक रूप में नहीं होती है एक type की नहीं होती है उसके अंदर बहुत सारे types include होते हैं हमारी intelligence के अंदर मतलब अगर मैं कुछ mathematically sum solve कर रही हूँ ठीक है तो मेरी वहाँ पर कैसी intelligence theory है वहाँ पर किस type की intelligent है कि मैं कुछ equations solve कर रही हूँ राइट वहाँ पर अलग हो गई और मैं कुछ Hindi व्याकरन related कुछ learn कर रही हूँ या वहाँ पर कुछ shout out कर रही हूँ संदी छेत कर रही हूँ तो वहाँ पर मेरी भाशागत intelligence हो गई मैं अगर science के concepts को clear कर रही हूँ वहाँ पर chemistry biology सब के concept को समझ रही हूँ तो वहाँ पर विज्ञानिक तोर पर मेरी intelligence हो गई तो इसलिए हमारे जो gardener जी थे उन्होंने seven theories के अंदर seven concepts रखे थे कि किसी भी व्यक्ति के अंदर seven type of theories होती है seven type of intelligence होती है मतलब एक intelligence include नहीं होती है किसे intelligence है उसने सारे काम कर लिए कुछ तत्वों वह जोड कर एक हमारा intelligence level बनता है किसी भी व्यक्ति के दिमाग के अंदर जिससे वह अपने सारे काम करता है अब वो भाशागत हो सकता है गणित्य हो सकता है mathematical, scientific और इस तरह से अलग-अलग चीज़े उन्होंने दी थी तो अभी वो सारे type discuss कर लेते हैं first type है भाशागत बुद्धी भाशागत बुद्धी इसके अंदर क्या कहा था गार्डनर जी ने इसके अंदर बोला था कि बच्चे के अंदर जब कभी वो हिंदी की भाशाओं को समझने लगता है चोटे-चोटे वनों को जोडने लगता है फिर वनों को जोड़कर शब्द बनाने लगता है पहले क्या होता है जब बच्चा बिल्कुल कोरी सलेट बोलते हैं हमाल है psychology के अंदर कोरी सलेट में जिसको कुछ नहीं आता तो लाइक इसलिए जब बच्चे को कुछ भी नहीं पता होता और वो स्कूल में आता है, तो सबसे पहली शिक्षा तो उसकी घर से स्टार्ट होती है, फिर जब वो सेकेंडली स्कूल में आता है, तो वहां पर वो कैसे सीखना शुरू करता है, पहले कखग लर्न करता है, ये सारी चीज़े लर्न करता है, फिर इसी से क्या है, शब्द बना होगा आपने भी खुछ सेख 놀lad तो इस तरह से बनाया जाता है तो जो I the ce So most शब्डों में परिवर्थित हो जाते है फिर शब्डों से बाख्यों में परिवर्थ हो जाते हैं एसे जाते हैं यह चीज़े रोहन अम को छाता है फिर ऐसे वाक्य परिवर्तित हो जाते हैं जैसे बच्चे के intelligence level increase होता जाता है class बढ़ती जाती है तो ये सारी चीज़े क्या increase होती जाती है कि पहले बच्चे को word सिखाये जाते हैं उसका भाशागत बुद्धी विकास करने के लिए फिर उसको शब्द सिखाये जाते हैं फिर उसको वाक्य परिवर्तन करने सिखाये जाते हैं फिर उसके बाद क्या है वो पूरे sentence के बाद पूरा paragraph लिखना सीखता है उसको अपने हिसाप से बोलना सुकता है, फिर क्या होता है दीरे दीरे पहले बच्चों को बताया चाता है कि काः को और कैसे हुषक बनती है। या कुछ गलत बोल दे, वो छोटे पन में ही बोलता है, जब उसका भाशागत विकास नहीं होता है, तो वो कोई भी चीज को गलत बोल देता है, अगर आप चोटे बच्चे को बताओगे, यह आपके मॉम है, यह डाड है, पापा, मामा, चाचा, इस तरह से उनको बताते हो, तो वो उस ताइम पर भी गलत बोल देते हैं, पापा को मामा बोल देते हैं, चाचा को फुफा बोल देते हैं, इस तरह की चीजे कर देते हैं, लेकिन जब बड़े हो के सीख जाते हैं, उनको पता है कि यह कौन है, या इस शब्द को यही बोला जाता है, आम को वो आम ही ब गणित्य बुद्धी तरकिक और गणित्य बुद्धी के अंदर क्या बात रखी गई थी तरकिक और गणित्य बुद्धी से मतलब है फर्स तो आपको समझ आई रहा है गणित्य मतलब वो गणित्य के को सूल कर सकें, उनको पता होना चाहिए कि प्लस माइनस क्या होते है और तरकिक किसी भी मतलब सोच सकें किसी भी आ बनि यसरि से आपने विए यह आउन्गे व्यानिक होते हैं या बड़े बडी लोह होते हैं जिन stepped को हम न्यूज में देखते हैं जो विज्ञानिक होते हैं जो नोबल पुरुसकारत से विजयतित होते हैं तो वो सारी चीज़े क्या हैं वो इसके अंदर रखी जाते हैं कि उनकी जो लॉजिकल थिंकिंग है वो इतनी स्ट्रॉंग होती है कि वो किसी भी कॉंसेप के ऊपर अपने थोट्स क्या है वहाँ पर रखते हैं उनको यह नहीं की रटी रटाई चीजे देदी कि आपको यह चीज रटनी है आपको यह चीज लरन करनी है वो इस ताइप के नहीं होते है वो ऐसे होते हैं कि उनको अगर एक कॉंसेप्ट बता है तो उस पे अपनी लॉजिकल का यूज़ करते वे बताते हैं कि यहाँ पर ये concept होना चाहिए और ये चीज़ कर सके second कि logical thinking होनी चाहिए ताकि वो किसी भी concept पर अपने विचार प्रिस्तूत कर सके अपने thoughts रख सके यह नहीं कि सामने वाले ने आपको बोल दिया कि यह चीज अच्छी है तो आपको अपने thoughts भी तो रखने चाहिए कि यह चीज अच्छी है तो क्यूं है और नहीं है तो क्य चाहिए कि हाँ आपको क्या concepts है उसके बारे में आपकी क्या thinking है उसके बारे में और गणीटे वो थी कि बच्चे को वेक्ति को किसी को भी इतना strong होना चाहिए कि वो अपने daily life की जो problems है अपने mask के according उनका use करते हुए उनको हल कर सेके मतलब अगर वो कहीं market में जा रहा है use होगा वो शॉप की पर को पैसे देगा change वापिस लेगा या फिर वहां पर multiply equation solve करेगा कि हां कितना मेरा हिसाब हुआ कितना मुझे पैसे देने हैं कितने मुझे वापिस मिलेगे तो वो daily life problems दी solve कर पाए और third इसमें आता है थर्ड जो हमारा point है वो है देशिक बुद्धि इसमें क्या है कि spiritually समझना है कि जो हमारा संसार है जो हमारा संसार बना हुआ है वो बहुत सारी चीजों से मिलकर बना हुआ है उसमें आपको हर तरह की चीज मिलेगी मतलब आपको जो प्राकर्ति है हमारी बनी वहां पे आपक चीज़े मिलेगी तो उसको समझते हुए इस रूप में बच्चे को समझ आनी चाहिए डिफाइंग उसको होना चाहिए कि फॉर एक्जांपल अगर कोई बच्चा एसेस्टी बढ़ता है अपने जब हम एर्थ क्लास में होते हैं एर्थ क्लास तर टेंध क्लास तक एसेस्टी बढ़ते हैं तो बाद में शोशल साइंस यह बोलते हैं तो उसमें क्या है कि बच्चे को वहाँ पर यह चीज़े पता होना चाहिए कि हमारे जो इन्वाइमेंट है वह किन-किन चीजों से घिरा हुआ है मैप क्या होता है और बारिश किस वज़े से होती है मौसम इस तरह के जो लोग हैं उनकी क्या स्थिती हैं क्यों वो यह काम करते हैं उसके क्या यूज है उसके क्या डिस्यूज है यह सारी चीज़े क्या है बच्चे को देशिक बुद्धी के अंदर पता होनी चाहिए फोर्थ पॉइंट आता है संगीत आत्मक बुद्धी इसके बाद आता है फोर्थ हमारा संगीत आत्मक बुद्धी यानि की म्यूजिकल इंटेलिजेंस इसके अंदर गार्डनर ने क्या बुलाए कि हर बच्चे के अंदर हमें इस ताइप का जो इंटेलिजेंस है वो डवलेप करना चाहिए कि बच्चे को म्यूजिकली साइप करेंगे और अगरंगे या इसके अगर इसके अपिट्ट सेंगी इंटेलिजेंस की जईरे करेंगे थो बच्चा क्या है उसकी बच्चे के उसकी एकषार क्राइप करके क्यों दोर ये कि coding दूरने में बंसधितने प्रीजेंसेहए कने सो सब्सक्राइपस की और टी चीजे हैं common sense वाली बात है कि हम music के अंदर ये concepts होते हैं, science के अंदर ये होते हैं, math के अंदर ये होते हैं, अगर उसको ये चीजे हम individually नहीं बताएंगे, तो बच्चा क्या है? उनको आपस में relate कर देगा, कि नहीं science के अंदर ये होता है, math की चीजे science में डाल देगा, music की concepts हमारे music से related हैं, और जो हमारे संगीत कारों के बारे में पता होना चाहिए, और जो भी रचेता होते हैं, गायक होते हैं, poetry लिखते हैं, उन सब चीजों के बारे में पता होना चाहिए, ये चीजे क्या है? कि उसका academic से अलग भी है कि scholar development आप वहाँ पे कर रहे हैं, उसके बा bodily और kinetic intelligence, इसके अंदर क्या बात है? इसके अंदर ये चीज बोली गई है कि बच्चे का केवर शारेरिक विकास नहीं करना, मतलब physical development के साथ साथ गती समवेदिक भी करना है, kinetic भी करना है, मतलब बच्चे को इस रूप से बनाना है कि वो अपने हाथ, पैर और इन सब का इस्त physical development हो रहा है, मतलब उसका physical development हो रहा है, उसके हाथ पैरों की height बढ़ रही है, उसका दिमाग इतना stable हो रहा है कि वो किसी भी चीज को समझ सकता है, concepts को समझ सकता है, उसके proper रूप से जो सब चीजे हमारे movements हैं, वो बच्चा कर रहा है, तो लेकिन उसको ये चीजे में पता हो करता है, जिब running करता है, तो वो सारी चीजों का use करता है, भागते वे ऐसा तो नहीं है, अपने हाथ से साफधान करके ब्लकुल भागता चला जाता है, नहीं न, एक position होती है भागने की, तो वो क्या है, अपने पैरों का, हातों का, और गर्दन का, अपने back का, पूरा use करते मैं अपने physical movements को करते वे dance करूंगी, ठीक है, तो उसमें सारी activities आती है, हमारे हाथ पर हिलते हैं, गर्दन हिलती है, movement होती है, कमर हिलती है, तो वहाँ पर क्या है, कि बच्चों को शारेरिक रूप का उनका विकास करना ही है, लेकिन उनको आपस पर correlate करके, बाकी चीजे बच communication बनाके उनको use करते हैं, कि आप कोई भी चीज को running कर रहे हैं, तो किस रूप में करनी चाहिए, आपको, उनको movement पता होनी चाहिए, positions पता होनी चाहिए, तो वह चीज इसके अंदर आती है, उसके बाद आता है हमारा sixth point, sixth point है हमारा अंतर व्यक्तित वा अन्य बुद्धि, यानि कि interpersonal intelligence, इसके अंदर क्या होता है, कि इसके अंदर हम किसी भी व्यक्ति की भावनाओं को, emotions को, feelings को समझते वे उसके साथ relation मनाते हैं, जैसे आपको बता होगा कि छोटे बच्चेस आते हैं, आपके भी friend circle है, आपकी society है, family है, तो उनके साथ भी क्या है, आप किसी ना किस टाइप के relation में बंदे होंगे, किसी के साथ friendship के relation में होंगे, किसी के साथ lover के relationship में होंगे, किसी के साथ husband wife के relationship में होंगे, तो वहाँ पर क्या है, आप एक दूसरी की understanding match करती है, वहाँ पर feelings को समझते हैं, emotions को समझते हैं, तब हाँ पर एक जो हमारा relation है, वो बनता है, तो इस लिए गाड़नर ने कहा है कि अंतरवेक्ति और अन्य भूति यानि कि इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस के अंदर बच्चों को इस काबिल बनाया जा सके कि वो दूसरे की फिलिंग्स की रिस्पेक्ट करें उनको समझें उनके साथ जो रिलेशन है वो इस थापित करें और जैसे कि इस तरह से रखें जैसे हमारे मनोव ज्यानिक्स साइकलोजिस्ट होते हैं फिलोसफर्स होते हैं कि बह入 dataset के उनके पास काउणसलिंग के लिए जाते हैं तो वो भी क्या है आपको समझते हैं, आपकी फीलिंग्स सिमझते हैं, उस्पाइब से बातवी सीस का दुर्णे ठो दे रहा है प्रॉपर गाइट कर रहा है जो हमारा फिलासफर है साइकक लॉजिस्ट है वह यह इस थाइप के चीज का यूज करते हैं कि बच्चे को इस तरह से स्थापित करते हैं कि यह सारी चीज़े उसको पता होनी चाहिए कि किसी के साथ कैसे relation बनाने हैं आपको किस time पर क्या वहवार करना है किस time पर क्या बात करनी है और आपको कहां पर किसके साथ personal होना है कहां personal नहीं होना है और आगे चलके आप इसको vocationally use कर सकते हैं जैसे आपको आप कोई counseling किसी की कर सकते हैं आप philosopher बन सकते हैं psychologist बन सकते हैं किसी को guide कर सकते हैं प्रॉपर तो अगर ये values आपके अंदर develop हो जाती है तो आप इसको प्रॉपर आगे अपने vocationally में भी use कर सकते हैं तो बच्चे के अंदर इस type की बुद्धी का भी विकास होना चाहिए इसके कि बाद हमारा आता है 7th point 7th point है हमारा अंतह व्यक्तित्व बुद्धी यानि कि intra intra intelligence ठीक है फर्स्त हमारा था intra personal और यह है intra intelligence इसके अंदर क्या बुला गया है कि इसके अंदर बच्चों को अपनी कमजोरियों का पता होना चाहिए अपनी weakness point जो हमारे weak point होते हैं सबके अंदर पॉइंट होते हैं यह कि जैसे आपके अंदर positive points है तो कुछ negative भी होगे कुछ strong point है तो कुछ आपकी weakness भी होगी अगर आपको अपने weak point पता है तो आप उस पर क्या है खुद काम कर सकते हैं उनको strong point में develop कर सकते हैं कि आपको कोई भी weak point ना रहे या फिर इस रूप से कि आप पेक अप शेयर करना है वो आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपको पते हैं हर type के लोग होते हैं कुछ ऐसे होते हैं कि आपके weak point जानते हुए आपको strong करने में help करेंगे लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपके weak points का फायदा उठा सकते हैं आपको emotionally blackmail कर सकते हैं या फ गलतियां हैं उन पर काम करते हैं आपको बाकी लोगों से relations बनाने हैं ताकि आप वहां पे अपने समाज में अपना समायोजन यानि की अपना जो adjustment है वो proper रूप से कर सके लेकिन अगर आपको कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने weak point की वज़े से depression में चले जाते हैं वह क्या करते है महाँ पर अपने अपको इस्ट्रॉंग नहीं करते हैं उसने रूप को इतने डिप्रेशन में चले जाते हैं तो उसके अपको घ्रेशन में कर लेता है बात नहीं करता है और physically, mentally बिल्कुल disturb हो जाता है तो इसलिए वो जो आपका weak point है आप उसको strong point में convert करने के लिए try करिए कि आपका ठीक है इस type से हो गया, it's a life हर तरह की situation आती है positive भी, negative भी तो you take a time, time लो लेकिन उस चीज़ पर रुको मत, महाँ पर सीमिक मत हो जाओ, move on करने के लिए try करो कि आपको आगी कुछ अच्छा करना है, life में इससे भी और अच्छी चीज़े हैं जो आप कर सकते हो, यह नहीं कि शादी खराब हो गई, तो आप महीं पर रुक के बैठ जाओ, नहीं जरूरी थोड़ी है, वो आपका ठीक है, परसनल है, वो खराब हो गया, कोई बात नहीं, आप उसको अपना academically, आपने career पर focus कर सकते हो, वहाँ पर बहुत अच्छा कर सकते हो, तो इसलिए, वहाँ पर क्या बोला है, इस वाले point में, seven point में, कि आप अपनी weakness और कमजोरियों का पता लगाओ, और उनके उपर काम करने की कोशिश करो, जिससे आप हमारे समाज में, समायोजनन के adjustment प्रॉपर रूप से कर सको, ओके, अब यह seven point discuss हो गया है, हमारे intelligence में ही पहले बोला था, कि seven intelligence है, यानि कि साथ point है, ओके, लेकिन गार्डनर जी ने इसके बाद two points और add किये थे, वो किस रूप में add किये थे, वो मैं आपको बता देती हूँ, 1998 में इन्होंने एक और रूप add किया था, वो था प्रकरति वाधी बुद्धी, यह हमारा 8th point है, 1998 में यह learn कर ले ना, प्लीज, क्योंकि गार्डनर जी के, यह जो seven points है, यह तो पूछी लेते हैं, लेकिन इस से अलग थोड़ा paper tough करने के लिए, वो Gardner जी के according to, जो intelligence थे, वो बाद में जो add किये गए थे, वो कब add किये गए थे, और कौन-कौन से intelligence थे, तो एक था हमारा प्रकरतिवाधी बुद्धी, इसके अंदर बताया गया था कि बच्चे को अपनी प्रकरतिक और बातावरण के बारे में ज्यान होना चाहिए proper, जिससे वो अपने आपको उसमें ढाल सके, या अपने society से adjust कर सके, अपनी family को समझ सके, अपनी social life को समझ सके, कि उसको इसी समाज में रहना है, इसी के लिए काम करना है, यही सारी चीजे करनी है, यह नहीं कि वो इन से अलग होकर कोई काम करे, और कुछ गलत रास्ते पे चला जाए ठीक है, तो यह प्राकरतिवादी बुद्धी हमारी 1998 में दी गई थी, इसके बाद 2000 में एक और इन्होंने दिया था, शंशोधन करके इसमें 2000 में 2000 में एक और दिया था इन्होंने, वो था हमारा, यह हमारा last है, 1997 मैंने आपके साथ डिसकूस कर लिए, 8 हमारा 1998 में प्राकरत प्राकरति बुद्धी के बाद जो दिया गया था, इंटेलिजेंस, इन्बारमेंटल इंटेलिजेंस, उसके बाद 2000 में एक और दिया गया था, अस्तित्वा बादी इसके अंदर क्या का गया था, कि मनुशे को, यानि कि वैक्ति को जो छुपे वे रहसे और जानकारी होती ह जोby省रिष्य में म्सेरिष्य और यह सबूसके बारे में उतसुपता होनी जानने के लिए जिसे हम कुछ लोग believe नहीं करते हैं, कुछ लोग बहुत जयादा believe करते हैं, जिसे बूत प्रेत होते हैं कोई believe करता है कि हम भूत प्रेत होते हैं, और ये सारी चीजे जो horror stories होती है हाह़ा पुरानी कहानीया लेकिन अगर उनसे पूछा जाएगी हाँ कि महां जहापे कुरुचित्र में युद्ध वाता तो महां की भूमी आज भी लाल है वो क्यूं है तो उसके पीछे साइंटिफिक मैथड है कि क्यूं है लेकिन जो लोग इन पर बिलीव करते हैं जो अस्तित्ववादी बुद्धी यानि कि इंटेलीजिंस रखते हैं वो आपको आंसर क्या करेंगे वो यह करेंगे कि महां पर कुरुचित्र में महाबारत का युद्ध वा था इसलिए महां पर इतने लोगों का खून बहा था इसलिए महां की जो जमीन है वो आज भी लाल है लेकिन वहां पर यह नहीं आप युद्धी नहीं है कि वहां पर लोगों का कून बाता कुरुचित्र में महाबारत छिड़ता लडाई हुई थी तो वह चीज़ है तो इसलिए इस ताप की बुद्धी भी होनी चाहिए बच्चे के अंदर वैक्ति के अंदर कि वह इन सब चीजों की खोच कर सके लेकिन इत पिरेतों में लग जाए तो यह सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए तो इसलिए अस्ते वपादी बुद्धी के अंदर यही चीज़ बोली कही थी कि रहस्यों को खोजना पुरानी जो हमारी हिस्ट्री है इतिहास है उनके बारे में जानना इस ताइप से बच्चे की इंटे पोइंट्स बता दिया है यह वाले दो पोइंट्स हमारे बाद में अड़ किये गए थे मल्टीपल सेवन इंटेलिजेंस त्योरी किस ने दी है आपके गाड़नर जी ने दी है और मल्टी त्योरी आपकी थ्रॉंडाइक ने दी है जो मैं इससे पहले आपको पढ़ा आचु यह वाली आपके यहीं पर फिनिश होती है नेक्स लेक्चर में मैं नेक्स थियोरी के साथ आपके साथ प्रेजेंट हो जाओंगी अभी इसमें एक या दो थियोरी रहती है और सारी वीडियो मेरी आपको यहीं पर मिल जाएंगे और KVS PGT के लिए आपको जो कोर्स चाहिए के स्टाडी मेटीरियल तो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में आप महां पर कॉंटाइक कर सकते हैं और बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए फोर या नोटिफिकेशन हलो फ्रेंड्स हमारे जो टॉपिक चलता था इंटेलीजेंस का यह हमारी लास्ट थियोरी है उसके अन्दर तो इससे पहले वाली जितनी सारी थियोरी से आप प्रिविएस वीडियो के अंदर देख सकते हैं हमारे जो काक्टर्स दिये गए थे सारी थियोरी दिए गए थी वो पहले डिस्कर्स कर चुके है यह लास्ट थियोरी है इसमें बुद्धी का त्री चाप्य यानि कि टेरिकल थियोरी और ओफ इंटेलिजर्श ऑके इसके अंदर यह फर्स्ली हिस्से देथी पहले दो सबसे पहले यह स्टर्नबंग ने देथी रॉबर्ट श्टर्नबंग रॉबर्ट कि किसी भी बच्चे का जो intelligence level है या IQ level है वो इस रूप में विखसेत होना चाहिए कि बच्चा अपने परियावरण के साथ समाई उजन करके यानि कि क्यों बेशते हैं इसलिए बेशते हैं क्योंकि वो एक social need है हमारी अगर वो social need नहीं होगी या अपनी पर्सनल नहीं होगी तो किसी को क्या पढ़ने की जुरूत है क्योंकि social need क्यों है अगर आप जो तक पढ़ेंगे नहीं आपको अच्छी जॉब नहीं मिलेगी आपका करियर leadership नहीं होगा तो तो आप जो अपनी social life है जो हमारा समाज है जिसमें हम रहते हैं वहा पर एड़्जस नहीं कर पाएंगे हमारी सोसाइटी हमें एड़्जस अपन नहीं करेगी ठीक है तो इसलिए हम जब अपनी शिक्षा स्टार्ट करते हैं एजूकेशन स्टार्ट स्टार करते हैं अपने mom dad के तुरू अपने दादा नानी के दुरू जो भाशा विकास होता है उसमें बच्चे कह मही से होता है जो फर्स्त उसकी primary classes होते हैं या शिक्षा होती है वो उसकी करता है अनुकरन करता है और इतना सीख लेता है कि उसने जो अपने parents को करते हुए देखा है वो चीज़े वो खुद भी the to card कर देता है लेकिन उस चीज को sequence के रूप है सिखाना या उसको academically सिखाना थाग कि बच्चे बच्चे को जो भी situations को select करेगा कि में कोई इस field में जाना है महाँ पर उसके लिए helpful होगा तो इसलिए stuntman ने बोला है कि बच्चे को कोई भी शिक्षा प्रदान की जाए कोई भी education दी जाए वो इस रूप में होनी चाहेगे कि वो उसकी society के need के according होनी चाहिए उसके परियावरेंड से जूड़ी भी होनी चाहिए जो भी उसका environment है क्योंकि अगर environment related नहीं होगी social life की need नहीं होगी तो बच्चे को पढ़ने के भी कोई ज़रुरत नहीं है उसको ethic value सीखने की भी कोई ज़रुरत नहीं है उसमें moral development करने के भी कोई ज़रूरत नहीं, moral development बच्चे के अंदर क्यों करते हैं, इसलिए करते हैं, ताकि जो हमारी society की need है, वो बच्चा सीख सकें, कि किसी के साथ कैसे behave करना है, कैसे compromise करना है, कैसे urges करना है, और अगर हम कोई activity कर रहे हैं, या society में कोई activity हो रहे हैं, कोई function organize करना है, तो मुझे वहाँ पे अपना कैसे part present करना है, मुझे कैसे participate करना है, बाकियों को साथ में लेकर कैसे चलना है, उनको कैसे support करना है, तो ये सारी चीज़े क्या है, बच्चों को आनी चाहिए, तो इसी रूप में स्टरंड मनने कहा था, कि परियावरन के प्रती, अन वो है, घड के बुद्धी, वो विशले शनात्मक बुद्धी, यानि की, इसको इंग्लिश में बोलेंगे componently and analytical intelligence, ओके, इसके अंदर जो हमारा first point है, इसमें क्या बोला था, कि बच्चे को अपनी society के साथ adjustment करके, इस रूप में बच्चा आपने आपको present करें, जो उसकी life के अंदर problem है, कै वो उसकी personal problems हो, उसकी society से related problems हो, उसकी school से related हो, उसकी college से related हो, environment से related हो, उन सभी को वो as a problem solver उनको हल कर सके, उनको solve कर सके, बच्चा problem solver बने, यह नहीं की problem है, उसको face करने की बच्चा है, उससे भाग जाए, अगर वो उस चीज़ को face नहीं करेगा, तो आगी नहीं बढ़ पाएगा, अगर मैं आज, अगर for example, कोई बच्चा कोई math का concept है, या sum है, वो solve कर रहा है, अगर मैं मेंको कोई equation solve करनी है, तो equations के अंदर क्या होगा, कि आपको जो proper equations solve करनी होती है, उसके अंदर आपको plus भी करना होता है, minus भी करना होता है, math के जितने concepts होते हैं, वो सारे आपको उसके अंदर हल करने पड़ते हैं, सारे solve करने पड़ते हैं, अगर वो एक भी point उसमें गलत कर देगा, मालीजी उसने divide ठीक कर दिया, multiply ठीक कर दिया, लेकिन plus गलत कर दिया, तो पूरी equation ही गलत हो जाएगी, तो इसलिए अगर बच्चे के सामने जो problems आती है, उसे problem solve कर दी, दूस नहीं कर पाएगा, इसे साब से जो बच्चे होते हैं, कई बड़ी के गलत रास्ते पर भी चले जाते हैं, अब इसके अंदर भी कुछ components रखें हैं, जो हमारा first point है, इसके कुछ key points हैं, उसमें है first ज्यान अर्जन गटक means knowledge, second है अधी घटक means आपका meta components और third इसके अंदर है आपका निश्पादन घटक याने की performance performance components देखिए, अब इसके अंदर क्या है? जो बच्चे को as a problem solver बताया है first point के अंदर कि बच्चे को as a problem solver होना चाहिए उसको अपने society की need के according कोई भी चीज़ पता होनी चाहिए कि आपको किस situation में कैसे react करना है और वहाँ पे कौन सी चीज़ आपको use करना है अपने mind के according, intelligence level के according ताकि आप किसी भी problem को solve कर सके अगर मेरी कोई personal life की problem है तो उसको क्या है? मैं उनी की according solve करूँगी ना शायद कुछ माली जी किसी relationship में कोई problem हो गई है तो उसकी according कि है? मैं तोड़ा conversation करके बात करके उस problem का shot out करूँगा अब यहीं तो नहीं है ना कि अपने relationship को ठीक करने के लिए या ममा पापा से लडाई हो गई या महाँ पर कोई math का concept लगाऊंगी या science का लगाऊंगी वो तो logical नहीं है ना तो इसलिए जिस तक की problem होगी आप वैसे ही महाँ पर situations के according create करेंगे वहाँ पर आप अपनी problem solve करने के लिए तो उसके three components दिये गया है कि आपको पहले तो उसकी knowledge होनी चाहिए कि आपके problem है क्या और आप उसको कैसे short out कर सकते हैं उसके जो components है आपके पास उनको आपको इखटा करना है कि problem क्या है उसके लिए facts क्या क्या है situations क्या क्या है और pre planning क्या है कैसे आप उसको solve कर सकते हैं ये सारी चीज़ें इसके अंदर रखी गई है first उसमें जैसे आपको कोई भी code decords होते हैं math के formulas आपको learn करने होते हैं तो वो अगर आपको math का कोई concept solve करने है तो आपको उसकी knowledge होनी चाहिए कि आपको equation solve करने है तो किस type क equation है वहाँ पर कौन-कौन concepts use हो रहे हैं second है meta components इसके अंदर आता है कि आपको proper planning पता होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आपको equation solve करने हैं तो आपको sequence में कैसे लेकर चलना है उसकी planning क्या होगी आप कौनसा formula महाँ पर put करेंगे आपको जो first या knowledge knowledge के अंदर आपको पता होगा कि आपको महाँ पर कौनसा formula use करना है second में आपको ये पता होना चाहिए कि आपको planning कैसे करनी है मतलब अगर आपको equation solve करनी है तो आपको इस रूप में किस sequence में तो उसको solve करेंगे यह तो नहीं है आपको आपको इसके ऊपर कोई equation लिगए यह कोई sum दिया गया है तो आपको first उस components के according इसके knowledge होगी की board mask होता क्या है then आपको ये पता होगा कि हमें इसको की sequence में रखना है knowledge जो तो पता है यह पहले bracket then divide then multiply then add then subtraction ठीक है तो आप इसको वैसे ही sequence में क्या है अपनी equation को solve करेंगे अब आप यह तो नहीं करते हैं तो कि नहीं मुझे तो multiply ज़्यादा easy लग रहा है ब्रैकिट थोड़ा tough लग रहा है तो मैं पहले multiply solve कर लेता हूं बिल्कुल भी नहीं question आपका गलत हो जागा क्योंकि जो board mask की equation है वो आपको इस फार्मुले के according ही solve करने के लिए बोलती है then last आता है मारा performance then आपको apply करना है then equation आपको solve करनी है आपको अपनी equation solve करके उसके solution पर पहुचना जो भी आपको difficulty दी गई है कि यह वाली difficulty इसको प्रूफ करें तो आपको महाँ पे knowledge है आपने equation planning करी sequence tag किया then आपने उसको solve किया then आप उसके solution पर last में पहुच गई तो किसी भी कार्रे को करना या उसको career with करना मतलब perform करना और apply करना it's your last component कि हमें किसी भी चीज की अगर knowledge है then उसको अपने तरीके से पहले plan करना योजना बनाना sequence ready करना then lastly उसको perform करना ताकि हम last उसके solution पहुच जाए अब इसमें second point आता है Stunberg ने first point में जो three components यह दे वो हमने discuss कर लिया अब second जो हमारा point है वो है अनुभाविक बुद्धी अनुभाविक बुद्धी यानि कि आपके experiences इसमें क्या है आपको पता ही चल रहा है अनुभाविक से कि अनुभाव होना चाहिए अगर आपको किसी concept के बारे में या अभी जो आपके सामने present में कोई problem है जिसको आप solve कर रहे हैं उससे पहले से ही आप मतलब आपको उसके बारे में पता है उसके experiences हैं तो आप अपने early experiences को अपने new जो problem है उसके साथ correlate करके अपनी problem को solve कर सकते हैं मतलब आपके जितने भी पुराने अनुभाव हैं जो आपकी earlier experiences आपने सीखे हैं उनको अपकी situation में add करके उससे help लेकर आप नई वाली situations को solve कर सकते हैं for example अगर आपको जैसे स्कूटी सीखनी है किसी बंदे को स्कूटी सीखनी होती है तो हम उससे firstly बुझते आपको cycle चलानी आती है क्यों क्योंकि स्कूटी और cycle का जो आपस में relation है वो किस चीज़ का है वो है balance का अगर आपको cycle का balance करना अच्छे से आता है आपको handle manage करना अच् चलानी सीखी होगी तो इसलिए आपके वो जो six, seven, eightth class के experiences थे आप आके आपने 18 साल के बाद स्कूटी सीखना चाह रहे है तो आपके वो early experiences आपके यहाँ पे काम आएंगे कि आपको cycle चलानी आती है तो then आप आज स्कूटी सीखने की situation में है क्योंकि वहाँ पे सारा काम balance कर ठीक है तो second point में यही बोलता है कि अनुभाविक बुद्धी होनी चाहिए सन बन के according बच्चे को इस रूप में रखना चाहिए ताकि उसके earlier experiences वो जितने भी सीख चुका है वो अपने new experience करने के लिए जब उसको helpful हो सके उसको पता हो सके कि यह चीज़े मेरी कहां पे use होगी कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं कि उन्होंने आता उनको सब कुछ है साली चीज़े सीख लिए लेकिन उनको यह नहीं पता कि इसका use में कब कहां पे कर सकता हो अगर उनको बच्चे को पता होगा like for example मानली जी कोई art side का student है कोई commerce side का है कोई science side का student है उन्होंने यह जो भ आगे क्या है इससे मुझे कौन-कौन से scopes आगे मिलेंगे जिसमें मैं अपना academy group से perform कर सकता हूं यह अपना vocationally choose कर सकता हूं अपना website अपना job वगरा तो इसलिए बच्चों को उस ताइम पर पता नहीं होता क्योंकि उनको proper guidance नहीं प्रवाइड कराई जाती कि आपको यहां कि बहुत अच्छी percentage आई है किसी की normal आई है या वो ठीक है आर्ट्स और commerce के बीच में से कोई एक चुल सकता है मेरा फ्रेंड commerce साइड में कहया तो दूसरा भी कहेगा कि मैं भी commerce साइड में चला जाता हूं क्यों क्योंकि उसका interest नहीं है या फिर उसने उस चीज के बारे में पता ही नहीं है कि आगे commerce के क्या scope है आर्ट्स के क्या scope है और science के उसने तो बस friendship देखी और उसने वह चूज कर लिया कि मैं तो अपने दोस्त के साथ रहूंगा कि मुझे commerce ID पढ़ने है बहुत बार देखा होगा आपने इस चीज़े तो इसी लिए बच्चे कई बार ही ऐसी करनी पड़ती है क्योंकि उन्होंने पढ़ाई भी जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो इसी लिए बच्चों को पता होना चाहिए कि जो उसके previous knowledge है या earlier experiences है वो उसको नए experience के साथ कैसे correlate करके अपनी प्रॉब्लम को solve कर सके और इसमें हमारा third point इस term बढ़ने दिया है लास्ट संधर्बिक बुद्धी यानि कि practical होना चाहिए practical intelligence लास्ट वाला जो हमारा point है संधर्बिक बुद्धी यानि कि practical intelligence इसके अंदर स्टर्ण बनने बोला है कि बच्चे क्या जो भी daily life problems हैं उसको short out करने के लिए बच्चे को पता होना चाहिए कि मैं कोई चीज सीख रहा हूं तो क्यूं सीख रहा हूं और किस लिए सीख रहा हूं ये नहीं कि उसको सिफ academic record ही बनाना है अपना मैंने math सीख लिया science सीख लियी sst पढ़ ली सब चीज की knowledge हो गई और मुझे school में class में मैं top पर हूं मुझे 100 में 90 marks मिल रहे है 100 out of 100 मिल रहे है बस मेरा काम खतम उसको वह चीज अपनी society अपना environment और अपनी daily life से भी connect करना चाहिए कि ये चीज मैंने पढ़ी है तो उसका क्यों use है उसको practically देखना चाहिए कि हाँ ये चीज होती भी है अप्चुल में यह नहीं यह सिर्क किताबी भाशा है अब जैसे scientific method वो होते हैं हमारे concepts होते हैं कि बारिश क्यों होती हैं मौसम परिवर्तन क्यों होता है weather change क्यों होते है और ये दिन रात क्यों बनते हैं ये सारी चीजे क्या है बच्चा पढ़ता तो है लेकिन उसको ये चीज अपने daily life में भी देखनी चाहिए कि कैसे-कैसे मौसम चेंज होते हैं यह नहीं कि बस दिन रात देखा कि हाँ निकल रहे हैं दिन भी निकल रहे हैं राते भी निकल तो उसको notice करना चाहिए कि वो किस-किस time पे आ रहे हैं कितने time period के लिए आ रहे हैं दो महीने तीन महीने और किस-किस type का weather आ रहा है बीच-बीच में कई concepts ऐसे रहते हैं कि जैसे हमें भी नहीं पता होता है जैसे पतजड़ का मौसम आता है और सावन का मौसम आता है और यह सारी चीज़े क्या हमें पता ही नहीं होता है बस वो अगस्त और जून जुलाई के महीने बता होते हैं कि हां इस बीच में आएगा ले आवनिये जो भी उन्होंने पड़ा है उसको अपने डेली लाइफ से रिलेट कर सके प्राक्टिकल ही उनको देख सके प्राक्टिकल परफॉर्म कर सके खुद भी किसी और को इतना नॉलिज गेन करने के बाद बता सके कि यह सारी चीज़े क्या होती है और आप इनको कैसे अप अब डिस्टन बन ने दी थी यह वाली तेयोरी और तीन कंपोनेंट्स है फर्स के भी की पॉइंट तीन थे वो मैंने आपको बता दिया है ठीक है थांक्यू सो मच हलो फ्रेंडस हमारे जो टॉपिक चलता था इन्टेलीजेंस का यह हमारी लास्त थेोरी है उसके अंदर तो इससे पहले वाली के प्रिप्या वीडियो ते अंडर देख सकते हैं हमारे जो कार्टर्स दिये गए थी सारी थेोरी दिकूरी गई थी वो पहले डिस्कूस कर चु यह Stunberg ने देती, Robert Stunberg, Robert Stunberg, ठीक है, इसके प्रतिबादक इस गुद्री सिद्धान्त के जो थियोरी है हमारी लास्ट, इसके प्रतिबादक हमारे Stunberg थे, इन्होंने क्या कहा था, कि किसी भी बच्चे का जो Intelligence Level है, या IQ Level है, वो इस रूप में विक्सेत होना चाहिए, कि बच्चे अपने परियावरण के साथ समाई उजन करके, यानि कि Adjustment करके, अपनी Social Life के तुरू, और अपनी Society में Adjust कर सके, मतलब बच्चे को, अगर आप कोई भी चीज़ हम पढ़ाते हैं, अगर मैं आपको पढ़ा नहीं होगी, या अपनी Personal Neat नहीं होगी, तो किसी को क्या पढ़ने की जुरूत है, क्योंकि Social Neat क्यों है, अगर आप जो तक पढ़ेंगे नहीं, आपको अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, आपका Career Set नहीं होगा, तो आप जो अपनी Social Life है, जो हमारा समाज है, जिसमें हम रहते हैं, वहाँ पर एड्जिस नहीं कर पाएंगे, हमारी Society हमें एड्जिप नहीं करेगी, ठीक है, तो इसलिए हम जब अपनी शिक्षा स्टार्ट करते हैं, एजूकेशन स्टार्ट करते हैं, वो सबसे पहले हम अपने घर से स्टार्ट करते हैं, अपने परियावरेंड से जु होता है, उसमें बच्चे का मही से होता है, जो first उसकी primary classes होते हैं, या शिक्षा होती है, वो उसकी प्रात्मिक शिक्षा किसे होती है, अपने घर के द्वारा, then वो स्कूल में जाता है, स्कूल में उसको और अच्छे से skills को अपनी develop करता है, ताकि वो लिखना पढ़ना सीख सके, इस घर पे क्या होता है, सिर्फ वो सुनता है, observe करता है, अनुकरन करता है और इतना सीख लेता है, कि उसने जो अपने parents को करते वे देखा है, वो चीज़े वो खुद भी adapt कर देता है, लेकिन उस चीज़ को sequence के रूपे सिखाना, या उसको academically सिखाना, ताकि बच्चे को कोई भी academic को जो भी situations को select करेगा कि में कोई इस field में जाना है, महा पर उसके लिए helpful होगा, तो इसलिए stuntman ने बोला है, कि बच्चे को कोई भी शिक्षा प्रदान की जाए, कोई भी education दी जाए, वो इस रूप में होनी चाहेगे, कि वो उसकी society के need के according होनी चाहिए, उसके पर पढ़ने की भी जवराथ नहीं है, उसको authentic value सीकने की भी कोई जवराथ नहीं है, उसमें moral development करने की भी ज़राथ ज़राथ नहीं है, мोरल development बच्चे के अंदर की द continues? इसलिए करते हैं ताकि जो हमारी πिनulating की नीर है, वो बच्चा आहिए सके कि किसी के साथ कैसे behave करना है कैसे compromise करना है कैसे adjust करना है और अगर हम कोई activity कर रहे हैं या society में कोई activity हो रहे हैं कोई function organize करना है तो मुझे वहाँ पर अपना कैसे part present करना है मुझे कैसे participate करना है बाकियों को साथ में लेकर कैसे चलना है उनको कैसे support करना है तो ये सारी क्या है बच्चों को आनी चाहिए तो इसी रूप में स्टरंबन ने कहा था कि परियावरन के प्रती अनुकूलित होना तता समाज और संस्कृति के उद्देश्यों की पूर्ती करना ही बच्चे की एजूकेशन है ठीक है अब इसको इन्होंने त्री पार्ट्स में किया था जो हमारा फिर्स पार्ट है वह है गड के बुद्धी वह विश्ले शनात्मक बुद्धी यानि कि इसको इंग्लिश में बोलेंगे इसके अंदर जो हमारा फिर्स पॉइंट है इसमें क्या बोला था कि बच्चे को अपनी सुसाइटी के साथ अजना करके इस रूप में बच्चा आपने आपको प्रेजशन करें ौस्की इसके अंदर प्रॉब्लम है उसकी सॉसाइटी से रिलेटिड प्रॉब्लम्स हो हुश कोली से हुश से ब्रेलेटिड हो इन्वार्मेंट से भाग जाए अगर वो चीज़ को face नहीं करेगा तो आगी नहीं बढ़ पाएगा अगर मैं आज अगर for example कोई बच्चा कोई मास का concept है या sum है वो solve कर रहा है अगर मैं मैंको कोई equation solve करनी है तो equations के अंदर क्या होंगा कि आपको जो proper equation solve करनी होती है उसके अंदर आपको plus भी करना होता है minus भी करना होता है मास के जितने concepts होते हैं वो सारे आपको उसके अंदर हल करने पड़ते हैं सारे solve करने पड़ते हैं अगर वो एक भी point उसमें गलत कर देगा कमालीजी उसे divide ठीक कर दिया multiply ठीक कर दिया लेकिन प्लस गलत कर दिया तो पूरी equation ही गलत हो जाएगी तो इसलिए अगर बच्चे के सामने जो problems आती है उसे problem solve कर ली दूसरी solve कर ली और तीसरी solve नहीं कर पाया तो उस situation में तो वो पेल हो जाएगा तो उसका जो all over development हुआ है या फिर उसकी society में जो उसकी need है वो क्या होगी वहाँ पर वो एड्जस नहीं कर पाएगा इस साब से जो बच्चे होते हैं कई बाई क्या है गलत रास्ते पर भी चले जाते हैं अब इसके अंदर भी कुछ components रखें हैं जो हमारा first point है इसके कुछ key points है उसमें है first ज्यान अर्जन घटक means knowledge second है अधी घटक means आपका meta components और third इसके अंदर है आपका निश्पादन घटक याने की performance performance components देखिए अब इसके अंदर क्या है जो बच्चे को as a problem solver बताया है first point के अंदर कि बच्चे को as a problem solver होना चाहिए उसको अपने society की need के according कोई भी चीज़ पता होनी चाहिए कि आपको किस situation में कैसे react करना है और वहाँ पे कौन सी चीज़ आपको use करना है अपने mind के according intelligence level के according ताकि आप किसी भी problem को solve कर सके अगर मेरी कोई personal life की problem है तो उसको क्या है मैं उनी की according solve करूंगी ना शायद कुछ माली जी किसी relationship में कोई problem हो गई है ठीक है तो उसकी according क्या है मैं तोड़ा conversation करके बात करके उस problem का शॉट आउट करूंगे अब यहीं तो नहीं है ना कि अपने relationship को ठीक करने के लिए या ममा पापा से लडाई हो गई या महाँ पर कोई math का concept लगाऊंगी या science का लगाऊंगी वो तो logical नहीं है ना तो इसलिए जिस तक की problem होगी आप वैसे ही महाँ पर situations के according create करेंगे वहाँ पर अपनी problem solve करने के लिए तो उसके three components दिये गया है कि आपको पहले तो उसकी knowledge होनी चाहिए कि आपके problem है क्या और आप उसको कैसे short out कर सकते हैं उसके जो components है आपके पास उनको आपको इखटा करना है कि problem क्या है उसके लिए facts क्या क्या है situations क्या क्या है और pre planning क्या है कैसे आप उसको solve कर सकते हैं यह सारी चीज़ें इसके अंदर रखी गई है first उसमें जैसे आपको कोई भी code or decords होते हैं math के formulas आपको learn करने होते हैं तो वह अगर आपको math का कोई concept सॉल्व करने तो आपको उसकी knowledge होनी चाहिए कि आपको equation solve करनी है तो किस ताइप की equation है वहाँ पर कौन-कौन से concepts use हो रहे है second है metacomponents इसके अंदर आता है कि आपको proper planning पता होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आपको equation solve करने हैं तो आपको sequence में कैसे लेकर चलना है उसकी planning क्या होगी आप कौनसे formula वहाँ पर्ट करेंगे आपके जो first है knowledge इस knowledge के इंदर आपको पता होगा कि आपको महां पे कौन सा formula यूज करना है second में आपको ये पता होना चाहिए कि आपको planning कैसे करनी है मतलब अगर आपको कोई equation solve करनी है तो आप किस रूप में किस sequence में उसको solve करेंगे यह तो नहीं है न अगर माली जी board mask का आपकी पास कोई question है जैसे आपको board mask का concept clear करना है मतलब आपको इसके ऊपर कोई equation दिखाए यह कोई sum दिया गया है तो आपको first उस components के according इसकी knowledge होगी कि board mask होता क्या है then आपको ये पता होगा कि हमें इसको की sequence में रखना है knowledge जो पता है यह है पहले bracket then divide then multiply then add then subtraction ठीक है तो आप इसको वैसे ही sequence में क्या है अपनी equation को solve करेंगे अब आप ये तो नहीं करते हैं रखते हैं कि नहीं मुझे तो multiply जादा easy लग रहा है bracket थोड़ा tough लग रहा है तो मैं पहले multiply solve कर लेता हूँ बिल्कुल भी नहीं question आपका गलत हो जागा क्योंकि जो बोर्डवांस की equation है वो आपको इस फार्मुले के according ही solve करने के लिए बोलती है then last आता है मारा performance then आपको apply करना है then मतलब equation आपको solve करनी है आपको अपनी equation solve करके उसके solution पर पहुचना जो भी आपको difficulty दी गई है कि यह वाली difficulty इसको प्रूफ करिए तो आपको महाँ पर knowledge है आपने equation planning करी sequence tag किया then आपने उसको solve किया then आप उसके solution पर last में पहुच गए तो किसी भी कार्रे को करना या उसको क्रियावित करना मतलब perform करना और apply करना it's your last component कि हमें किसी भी चीज़ की अगर knowledge है then उसको अपने तरीके से पहले plan करना योजना बनाना sequence ready करना then lastly उसको perform करना ताकि हम last उसके solution पहुच जाए अब इसमें second point आता है Stunberg ने first point में जो three components यह दे वो हमने discuss कर लिया अब second जो हमारा point है वो है अनुभाविक बुद्धी अनुभाविक बुद्धी यानि कि आपके experiences इसमें क्या है आपको पता ही चल रहा है अनुभाविक से कि अनुभाव होना चाहिए अगर आपको किसी concept के बारे में या अभी जो आपके सामने present में कोई problem है जिसको आप solve कर रहे हैं उससे पहले से ही आप मतलब आपको उसके बारे में पता है उसके experiences हैं तो आप अपने early experiences को अपने new जो problem है उसके साथ correlate करके अपनी problem को solve कर सकते हैं मतलब आपके जितने भी पुराने अनुभाव हैं जो आपकी earlier experiences आपने सीखे हैं उनको अपकी situation में add करके उससे help लेकर आप नई वाली situations को solve कर सकते हैं for example अगर आपको जैसे स्कूटी सीखनी है किसी बंदे को स्कूटी सीखनी होती है तो हम उससे firstly बुझते आपको cycle चलानी आती है क्यों क्योंकि स्कूटी और cycle का जो आपस में relation है वो किस चीज़ का है वो है balance का अगर आपको cycle का balance करना अच्छे से आता है आपको handle manage करना अच् चलानी सीखी होगी तो इसलिए आपके वो जो six, seven, eighth class के experiences थे आप आके आपने 18 साल के बाद जब स्कूटी सीखना चाह रहे है तो आपके वो early experiences आपके यहां पे काम आएंगे कि आपको cycle चलानी आती है तो then आप आज स्कूटी सीखने की situation में है क्योंकि वहां पे सारा काम balance क ठीक है तो second point में यही बोलता है कि अनुभाविक बुद्धी होनी चाहिए sun बन के according बच्चे को इस रूप में रखना चाहिए ताकि उसके earlier experiences वो जितने भी सीख चुका है वो अपने new experience करने के लिए जब उसको helpful हो सके उसको पता हो सके कि यह चीजे मेरी कहां पे use होगी कु अगर उनको बच्चे को पता होगा like for example मानली जी कोई art side का student है कोई commerce side का है कोई science side का student है उन्होंने यह जो भी इसका selection किया होगा after 10th class के बाद तो उन्होंने क्या होगा उनको यह ही पता कि इनका future आगे क्या है इससे मुझे कौन-कौन से scopes आगे मिलेंगे जिसमें मैं अप कर सकता हूं यह अपना vocationally choose कर सकता हूं अपना website अपना job वेगरा तो इसलिए बच्चों को उस ताइम पर पता नहीं होता क्योंकि उनको proper guidance नहीं provide कर आई जाती कि आपको यहां पर इस फिर से आपके यह scope मिलेंगे इस फिर से यह बस उनकी percentage के according वह कोई भी stream चूज कर लेत सकते हैं माली जी किसी student की बहुत अच्छी percentage आई है किसी की normal आई है या वो ठीक है आर्ट्स और commerce के बीच में से कोई एक चूल सकता है मेरा friend commerce side में कहया तो दूसरा भी कहेगा कि मैं भी commerce side में चला जाता हूं क्यूं क्यूंकि उसका interest नहीं है या फिर उसने उस चीज के बार अपने चीजे तो इसी लिए बच्चे कई बार ही ऐसी चीजे कर देते हैं जिनके उनकी knowledge नहीं होती उनको पता नहीं होता कि आगे चलके इसके स्कोप्स है तो मजे मजे में चीज कर देते हैं लेकिन बाद में जाके जब उनको आगे ये साली क्या प्रॉब्लम फेस करनी प पड़ती है तो इसलिए बच्चों को पता होना चाहिए कि जो उसके प्रिवियर्स नॉलेज है या अर्लियर एक्स्पीरियंस है वो उसको नए एक्स्पीरियंस के साथ कैसे को रिलेट करके अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके और इसमें हमारा थर्ड पॉइंट इस तर्म बढ़ने दिया है लास्ट संधर्विक बुद्धी यानि कि प्राक्टिकल होना चाहिए प्राक्टिकल इंटेलिजेंस लास्ट वाला जो हमारा पॉइंट है संधर्विक बुद्धी यानि कि प्राक्टिकल इंटेलिजेंस इसके अंदर स्टर्म बनने बोला है कि बच्चे क्या जो भी डेली लाइफ प्रॉब्लम्स हैं उसको शॉट आउट करने के लिए बच्चे को पता होना चाहिए कि मैं कोई चीज सीख रहा हूं तो क्यूं सीख रहा हूं और किस लिए सीख रहा हूं यह नहीं कि उसको सिफ अकैडमिक रिकॉर्ड ही बनाना है अपना मैंने मैस सीख लिया साइन्स सीख लिए एसस्ती पढ़ ली सब चीज की नॉलिज हो गई और मुझे स्कूल में क्लास में मैं टॉप पर हूं मुझे हंडेड में से 90 मार्क्स मिल रहे हैं 100 आफ्ट ओफ हंडेड मिल रहे हैं बस मेर में यह नहीं यह सिर्क किताबी भाषा है अब जैसे साइन्टिफिक्स मैथड वो होते हैं हमारे कॉंसेप्स होते हैं कि बारिश क्यों होती है मौसम परिवर्तन क्यों होता है वेदर चेंज क्यों होते हैं और यह दिन रात क्यों बनते हैं यह सारी चीज़े क्या है बच्च उसने यह चीज अगर पढ़ी है बच्चे ने कि हाँ वेदर चेंज होता है कि बारिश भी आती है गर्मी भी आती है सर्दी भी आती है इस तरह के वेदर आते हैं तो उसको notice करना चाहिए कि वो किस-किस time पे आ रहे है कितने कितने time period के लिए अरहे हैं दो महीने तीन महीने और किस-किस time का weather आ रहा है है बीच-बीच में कई concept ऐसे रहते हैं जैसे हमें भी नहीं पता हुता है जैसे पते ज़ड़ का मौसम आता है और सावन का मौसम आता है और यह सारी चीजे कैं हमें पता ही नहीं होता बस वह August और जून जुलाई के महिने बता दे कि हां इस बीच में लेकिन कब आएगा कितने दिनों तक आएगा वो चीज़े नहीं बता हो दी क्योंकि हम कभी नोटीस ही नहीं करते हैं सिर्फ किताबों में पढ़ते एक्जाम दिया पास हो गए बात खतम तो इसी लिए स्टन बनने बोला है कि लास्ट ली बच्चों को संदर्भिक इंटेलिजेंस होनी चाहिए कि वह अपनी जो भी उन्होंने पड़ा है उसको अपने डेली लाइफ से रिलेट कर सके प्राक्टिकल उनको देख सके प्राक्टिकल परफॉर्म कर सके खुद भी किसी और को इतना न तीन पॉइंट दिये गये हैं इसका नाम याद रतना और लास्स किसे ने दिया था हमारे रॉबर्ट संबर्ण ने दी थी यह वारी तीन कंपोनेंट्स है फर्स के भी की पॉइंट तीन थे वो मैंने आपको बता दिया है ठीक है थैंक्यू सो मुच हलो फ्रेंड्स आम स्वाती सिंग हमारी साइकलोजी और पैडगोजी की क्लासे आप डेली बढ़ते हैं उससे और उसके बीच मैंने एक और एक्स्ट्रा ग्लास इंक्लूड की हुई थी अपनी साइकलोजिकल फैक्ट्स यानि कि उसमें जो हमारे की पॉइंट्स हैं लाइक थियूरीयज हो गई और फैक्टर्स हो गएं वह किसने दिये हैं और फैक्ट्रा के जो नम्स हैं वह किसमें थैं जो कॉंसेप्स हैं महाiras से कौन कॉंसे पॉइंट्स उठारते हैं साइकलोजी के अंदर वह सारी इंक्लूड कीए हैं तो हर क्लास के अंदर मैं आप आपसे 10 questions discuss करती हूं जो हमारे exams में भी आते हैं इससे पहले वाली एक और वीडियो अप्लोड हो चुकी थी जिसमें मैंने 10 factors include किये थे psychological facts और उसके बारे में discuss भी किया था तो उसके next class में मैंने आपसे related काफी questions पूछे थे अब ये वाली आज की class में भी 10 psychological facts आपके साथ discuss करूँगी जो आपको पता होने चाहिए रिवीजन करते रहना विकॉज ये facts ही आपके लिए बहुत useful है इनके बारे में हमने थोरिटिकर बिल्कुल detail में discuss भी किया अभी मैंने आपको intelligence का chapter बढ़वाया है तो उसके अंदर काफी सारी चीज़े हमने discuss करी है लेकिन आपको ये key points में भी मैं सीली आपके लिए लेकर आपको easy to learn होगा कि आपके सामने point to point answer रहेंगे तो start करते हैं हमारा first point है बुद्धी का दुई शक्ति है का विकास दुई शक्ति मतलब two-factor theory it means two-factor theory आपकी two-factor theory किस ने दी मैंने आपको जब intelligence की class करवाई थी तो मैंने उसके अंदर आपको बताया था कि two-factor theory किस ने दी तो बुद्धी दुई शक्ति का विकास किस ने किया? spearman ने first cancer उसके बात है three-a-yam बुद्धी का सिधान three-a-yam यानिकि three-dimensional three-dimensional किस ने दी थी? 3-D theory भी जिसको बोलते हैं यह आपकी किस ने दी थी? गिलफोर्ड ने very important question आप प्लीज इसको learn कर ले ना गिलफोर्ड ने आपकी three-a-yam बुद्धी यानि कि 3-D और three-dimensional थोड़ी के बारे में discover किया था मैंने फ्रोर्टिकल आप मेरी वीडियो देख ले ना three-dimensional वीडियो है 3-D के ऊपर three-factor theory तो उसके अंदर मैंने आपको समझाया हुआ है कि कैसे उन्होंने three-dimensional अपने उसमें सिध्धान्त में रखी थी कि first-dimensional क्या है second-third और उनके key points क्या है important theory है तो वह आप देख लेना उसके बाद आता है बुद्धी सनरचना का सिध्धान्त third point आता है हमारा बुद्धी सनरचना का सिध्धान्त अब बुद्धी सनरचना क्या कि वो जो intelligence है उसकी ability याने की सनरचना structure है वो किसने बनाया वो भी हमारा गिलफोर्ड ने बनाया ठीक है चलिए मैं लिखी देते हूं यहां पर वो भी आपके गिलफोर्ड ने बनाया था उसके बाद आता है समू खंड बुद्धी का सिध्धान्त group factor theory किसने दी थी? समू means group group factor theory का मैंने एक नाम पूछा था इस वाली वीडियो के अंदर आपके लिए एक question है कि group factor theory समू खंड बुद्धी का सिध्धान का एक और नाम दिया गया है वो नाम क्या है? तो आप मुझे comment session में comment करके बताइए कि इसका दूसरा नाम क्या है group factor theory का तो अभी group factor theory हमारी किसने दीती? थट्चन ने उसके बास next आते हैं हमारा प्रियास एवं तुरुटी का सिध्धान प्रियास एवं तुरुटी, trial and error trial and error trial and error theory हमारी किसने दी है? थ्रॉंडाइक ने अब देखते रहेगा यह वाली class के अंदर मैंने थ्रॉंडाइक के काफी सारे जो उनकी थियोरी थी trial and theory और बाकी किन-किन नामों से बुलाते हैं वो इसके अंदर cover हो जाएंगे तो आपको learn होना चाहिए तो first note का लिजे, trial and error theory किसने दी थी? थ्रॉंडाइक ने प्रियास एवं तुरुटी का सिधान थ्रॉंडाइक ने दिया था second है प्रेतन एवं भूल प्रेतन मतलब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं आप उसको भावर रिपीट कर रहे हैं और भूल मतलब आप उनको भूल गय प्रतेर वांभूल का सिद्दान भी आपका किस ने दिया त्रॉंडाइट पसे उप है ये सारी एक ही थीोरी के की पॉइंस हैं यह जो मैंने आपको बताया ना फ्रस्ट्रायल एंहर में प्रियास वांभूल ये एक ही त्योरी यह मतलब एक थीयोरी जैसे मालनी जी मेरा की बला रहा है यही सब नाम मेरे सब नाम हो गए निकनेम्स हो गए तो ऐसे ही थ्रॉंट डाइक ने जो अपनी थियोरी दी है उसके यह सारे नाम है ठीक है नेक्स्ट आता है संयोजनवाद का सिद्दान संयोजनवाद मिंस कनेक्शनिजम कनेक्शनिजम का सिद्दान किस ने दिया ये भी हमारे थ्रॉंडाइक ने दिया है कई बार कई बार बच्चे इसमें कन्फियूज हो जाते हैं क्योंकि क्लासिकल कंडीशनिंग थियोरी अलग है जिसके अंदर भी स्ट्रूमलेस और रिस्पॉंस का काम किया गया है और थ्रॉंडाइक की थियोरी के अंदर भी स्ट्रूमलेस और रिस्पॉंस पर बल दिया गया था लेकिन इसको कनेक्शनिजम बोलते हैं और उसको क्लासिकल कंडीशनिंग बोलते हैं इसका सेकिंड है उधीपन और अनुकिरिया उधीपन देखिए अब आगया उधीपन मतलब इस्ट्यूमलेस और अनुकिरिया मतलब रिस्पॉंस यानि कि इसका एक और नाम है इसका हिंदी वर्जन ये है और इंग्लिश वर्जन ये है इसको इंग शॉट ऐसे पूछ लेते हैं एससार थियोरी के जनम दाता कौन है सेम थ्रॉंडाइक और इसी को अगर मैं हिंदी में कनवर्ट करके देखूं तो उधीपन और अनुकिरिया का सिधान किसको बोलते हैं थ्रॉंडाइक को तो सेम इसका अंसर भी थ्रॉंडाइक एक चीज याद रखना कि यह वाली जो है आप अकर आप सोचें गी इंग्लिश में है एस्सार थियोरी तो जब हिंडी में ज़डूराइक और जब इंग्लिश हुचेंगे तो हैसे कि ज़रूरी नहीं पूचेंगे ज़रूरी नहीं इक आ आप आपसे एससार करको पूचें जैसे अभी रिक है उदीपन अनुकरिया का सिद्दान क्या है तो वो SR की जगा आपसे स्ट्यूमलेस एं रिस्पॉंस थियोरी के चनम दाता कौन है ऐसे पूछ सकते कि वो थियोरी किस ने दिया तो आपको short भी पता होना चाहिए और उसका full form भी पता होना चाहिए कि उदीपन अनुकरिया means streamless response, SR means streamless response दोनों को का है थ्रॉंडाइक है उसके बाद आता है अधीकम का बंधन सिद्दान्थ अच्छा लास्ट हमारा जो 10th question है वो है अधीकम का बंधन सिद्दान्थ ये भी हमारा थ्रॉंडाइक ने दिया है थ्रॉंडाइक ने कैसे दिया था जो उन्होंने cat के ओपर experiment किया था उसी के अंदर ये सारे नाम दिये गए थे कि cat जो थी उसके सामने खाना रखा था और उसको खाना खाने के लिए stimulus दिया गया था कि आपको जब खाना मतलब cat hunger है और आप उसके सामने खाना रख दोगे तो आपने क्या कि उसको stimulus प्रवाइ प्रयृड आप शब्लेंगे नहीं हो पाएगा कोई तो ऐसा मौका आएगा शोश कोई तो ऐसा चांस आएगा जब जो फिंजरा बाप सेट किया गया वो खुलेगा तो वहाँ पे जो लेवर सेट पिंजरा खुलेगा और वो खाना ले लेगी जो इस्ट्रीव्लिस उसने द प्लब हुए और मैं भूल गई फिर लेकिन मैंने ट्राइग किया एर जाय लेकिन फिर लास में आके मैंने क्या सिखा कि हाँ लास में वह वहली सिच्वेशन के रिएट हुई जब दर्वाजा खुला जब पिंजरे का जो दर्वाजा है गेट कुला और मैंने खाना ले लिए तो वह किस कंडिशन पर आया तो वहां पर कनेक्शन वह जोडने की कोशिश करेगी कैट कि हमको कहां पर लास में खाना मिला तो जब अगली बार उसके साथ वही सेम चीज़ करी जाएगी तो उसको ट्राय करने के कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी सीधा ट्रिगर पर बड़ कर्में की त्री आया मिए 3D गिलफोर्ड की इसको अच्छे से लर्न कर ले ना इस वेरी इंपोर्टेंट कई बार एक्जाम में आया है तो यह हमने टेन फैक्टर्स जो टेन फैक्ट्स हैं हमारी साइकलोजी को डिसकर्स कर लिए नेक्स्स के अंदर टेन और डिसकर्स जिसके बारे में हम डिसकर्स कर रहे हैं सारे factors और theories हमने उसके बारे में डिसकर्स करी लिया हैं तो अभी जो next point है मेरा वह है Emotional intelligence हमारे अंदर Emotions होते यह हमारे भावनाइश होती है उसके बारे में बात करेंगे कि firstly किस ने थी क्या चीज़ बोली गई थी इसमें बच्चों के लिए किसी helpful है teacher को क्या चीज़ याद रखनी चाहिए तो उन सब के बारे हैं तो पहले हम देख लेते हैं कि emotional intelligence जो हमें दिया गया था समवेगिक बुद्धी का सिद्धान जिसको बोलते हैं वो किस ने दिया वो हमारे देने वाले थे Solvee तो हमारे emotional intelligence के जो प्रतिपादिक थे ये वाला इसके बारे में जिन्होंने बताया था बात करी थी इसके बारे में क्या कहा था अब emotional intelligence होता क्या है मैंने उसके बारे में discuss करते हैं देखे emotions आपको पता ही है emotions होती है हमारी भावनाएं अब हमारी भावनाएं कैसे होती है वो किसी भी रूप में हो सकती है अच्छा अगर मैं किसी चीज़ को देखे बहुत खुश हो रही हूँ happiness आ रही है मेरी अंदर है बहुत जादा happy हूँ तो कैसे वह emotions है sadness कुछ अलग तरह की डर यह सब यह सब क्या वह भी हमारी emotions ही है सिर्फ खुशी और दुख होना ही emotions नहीं है उसके अलग भी बहुत सारी चीज़ें हैं life में जो हम daily देखते हैं जिनके बारे में सुनते हैं आपको अभी कोई चीज मिलती है आप बहुत खुश हो जाते हैं कि वाओ मेरी favorite चीज मिल गई या मेरे birthday पे मुझे यह चाहिए था मुझे यह मिल गया और वहीं दूसरी चीज आपको ना मिले या कोई आपको sad news मिले तो आप नहीं पर sad हो जाते हैं ठीक है इसके सासर जब आपको किसी चीज से बहुत डर लगता है आप horror movies देखते हैं hall में जाके देखते हैं घर में देखते हैं जिसे सबसे पुराना वो आहट सुना होगा आहट आता था बहुत पुर हो रहा तो वह सारी क्या चीज होती है एमोशन होती है वह कुछ भी हो सकते हैं..like आपकाटर..sorry .. डर हो सकता है डर काovyह हो सकती है आपकी खुशी हो सकती है दुख हो सकता है और आप बताएत और कौनसी चीज़ हो सकती है कि डर हो गया, खुशी हो गया, दुख हो गया, ये सारी चीज़े क्या हैं, आपके emotions होते हैं और आपको ये चीज़ सीखनी है, as a teacher और बच्चों को जानने के लिए आपको ये सारी चीज़े पता होनी चाहिए कि बच्चे का किस time पर किस situation में कैसे moon swing हो जाता है, आपको उसी control कैसे करना है, वापस से उसका moon कैसे change करना है ताकि वो आपकी studies में focus कर सके, या उसकी daily life में कोई problems आ रही है, उनको कैसे वो tackle कर सके इसलिए हमको emotions, intelligence को पढ़ने का यही सनप्रत्य है, यही concept है, कि हमें उसके बारे में पता होना चाहिए कि एक emotional intelligence भी हमारे mind में होती है, intelligence, बुद्धी, हमें सिर्फ सीखना ही नहीं होता है, कि सीखना ही सीखना है कुछ ऐसी चीज़े भी तो होती है, feelings भी तो होती है, कि हमें उन पर control करना भी आना चाहिए, अगर अभी मैं कोई चीज़ पढ़ रही हूं, या समझा रही हूं, instantly मेरे mind में कोई thought आती है या मुझे कोई अपना previous या पुराना कोई past याद आ जाता है, कोई ऐसा incident याद आ जाता है, जो मेरे बहुत bad experiences रहे हूं, तो एकदम क्या होगा, मेरा moon swing हो जाएगा बट moon swing हो गया, तो ऐसा दुनिया ना, कि मैं अभी आपके सामने class में खड़े खड़े रोने लग जाओं, तो वो आपके लिए भी अच्छा नहीं होगा, studies में और मेरे लिए भी, मेरी class, lecture के लिए भी अच्छा नहीं होगा, तो इस time पर मुझे उसे क्या करना पड़ेगा, कि याद आगया किसी topic को लेके, तो उसे अभी आपके सामने कैसे control करना है, is that point कि हम इसको क्यों पड़ रहे हैं, इसी लिए पड़ रहे हैं, कि ताकि आपको control करना सके, कि आपको situation पता हो सके, कि यह situation वो नहीं है, जहां पे आप अपने emotions को, feelings को express कर सकते हो, अगर मैं आपक सामने खड़ी हूँ, और मुझे कुछ याद आजाए, तो मैं यही पर रोना स्टार्ट कर दूँ, यही पर साड़ के साइड में, कौरनर में जाके खड़ी हो जाओ, तो आपके ओपर क्या impact पड़ेगा, कि मेरी lecture आया, मेरी teacher ही ऐसी है, जो ऐसे, मतला, बीच-बीच में कभ इसे भी अपने मून्स में रह सकते हो, तो इसलिए आपको भी यही चीज़ सीखनी है, as a teacher, कि आप बच्चों के मून्स को कैसे control करना सिखा सकते हो, उनके मून्स को कैसे change कर सकते हो, या उनको कैसे बताना है, कि आपकी feelings जब convert होती है, तो आपको किस situation में उनको express करना चाहि और कैसे नहीं, अब कुछ चीज़े होती है, जैसे बच्चों का बढ़ती उमर के साथ love feelings आने लगती है, और अपने opposite sex के towards attract होने लगते है, तो कई situations यह नहीं होती है, कि वहाँ पर भी आप उसको express कर सके, because अगर ऐसा होता है, कि मान दीचे आपके सामने वाला बंदा, जिस या उसके दिल में, उसके आपके लिए कोई feelings नहीं है, तो इसलिए आपको वहाँ पर वो चीज़े नहीं express करनी चाहिए, because वो situation ही ऐसी नहीं है, क्योंकि माहाँ पर आपको सिभाए sadness और rejection के कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए तो आपको माहाँ पर उस situation में क्या हुआ, आपने अपने feelings को control किया, आपको पते हैं अपने दिल से कि हाँ, lightness है, या जो भी है, feelings है, लेकिन वहाँ पर भी आपने क्या किया, उसको control करना आना चाहिए, कि आपने वहाँ पर control किया, और मैं आपके साथ class में, यह real examples इसी रिए discuss करती हूँ, because हम अपने environment से इनी सब चीजों से जुड़े हुए, अगर मैं बहुत authoritical और किताबी भाषा बोलूगी, तो आपको भी समझ नहीं आएगा, अच्छे से, यह practical examples होते हैं, जो हमारी daily life के, जो हमारी practically हमारी life में चलते हैं, अगर मैं आपके साथ ऐसे example discuss कर रहे हूँ हूँ, तो उसका motive यही है, कि आपको यह सम के examples हैं, ताकि आपको समझ आए, तो वापिस अपने point पे आजाते हैं, तो आपको पता चलते हैं, emotional intelligence क्या होते हैं, जो भी हमारी emotions है, जो भी हमारी समवेख हैं, जिनको इंदी में समवेख क्याते हैं, उन पे control करना भावना है, व्यक्त करने का एक time होना चाहिए, एक साही point होना चाहिए, आपको अपनी feelings को express करना भी आना चाहिए, way of expression भी होना चाहिए, यह नहीं कि आपने यह चीज़ देखी, बस रोने लग जाओ, आपको पता हैं नहीं, क्या हैं क्या नहीं, रोने लग जाओ, हर चीज़ के लिए बस आपने एक ही solution ढूंदा हो हैं कि रोना, आ आपको वो नहीं मिल रहा हो ना, अरी कहीं पर तो कोई चीज़ different होगी, उसके according कि आपके feelings भी different होगी, emotions भी different होगे, यानकि way of expression भी different होगे, तो इसी लिए यही चीज़ हमें पढ़नी हैं और बच्चों को भी यही चीज़ समझाने हैं, ठीक है, अब इसके अंदर जो हमारे Solvee and John Mayer ने discuss करे हैं, कुछ key points है मैं आपके साथ भी discuss कर लेती हूं, first point है इसमें हमारा, first point है इसके अंदर हमारा आत्मचेतना यानकि self awareness, किसी भी बच्चे के अंदर या वेक्ति के अंदर self awareness होनी चाहिए, उसको खुद की emotions के बारे में पता होना चाहिए, अगर आपको emotions के बारे में नहीं पता कि आपका moon cup swing हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, किस कार्णों से हो रहा है, कहां पर आपको उसको control करना है, कहां पर खुद को motivate करना है, ये सारी चीज़े आपको नहीं पता, तो आपका कोई फायदा नहीं है, अपने expressions को express करने का, ठीक है, तो इसी आपको ये सारी चीज़ों की knowledge होनी चाहिए, self awareness होनी चाहिए, ताकि आप अपनी life में भी उससे जुड़े होए, सही निर्ने ले सको, अब निर्ने किस रूप में लोगे, अगर आपको पता है कि आत्मचेतना है आपके अंदर, यानकि self awareness है, अपने emotions को लेके, तो आप सुम हैं, और 10 बच्चे हैं, मैंने same चीज़ सब को करने के लिए दी, एक ने अच्छा किया और एक ने बहुत बुरा किया, for example, एक ने बहुत अच्छा किया और एक ने बहुत बेकार किया, ठीक है, तो महां पे बच्चा क्या करेगा, अगर बच्चा ये सोचता है कि इसको तो A+, मिला है, और मुझे तो 0 मिला है, और मैं वही पर रोने लग जाओं, डिप्रेशन में चला जाओं, घर पर जाके मम्मा को बोलूँ, शिकायत करूँ, रोतर आओं, खाना ना खाओं, मैं अपने expressions, मतलब अपनी feelings और emotions को ऐसे express करूँ, तो वो कोई तरीका नहीं होगा, मतलब एक positivity नहीं होगी, कोई सही तरीका नहीं होगा, छोटे बच्चों में होता है, उनको यह नहीं पता होता है, कब कहाँ पर क्या चीज एक स्पेस करनी है, तो वही तो आपको सिखाना है बच्चों को, वही तो चीज़े आपको as a teacher observe करनी है बच्चों को, ताकि आपको बच्चा क्या चीज गलत कर रहा है, आपको proper guidance प्रोवाइड करनी है बच्चों को ठीक है, तो इसलिए तब अगर आप उनको इस वे में proper guidance प्रोवाइड करते हैं, तो जब next time ऐसा होगा बच्चे के साथ, तो बच्चा उस वे condition में क्या करेगा, कि आज इसको a plus मिला है, मु प्रोपर वे में करूंगा, तो बच्चा क्या है, next time अच्छा achieve करेगा, क्या पता, वो उससे भी उपर चला जाए, वो a है, वो a plus हो जाए, वो और अपना overconfidence बच्चा हो जाए, फिर वो नीचे गिर जाए, तो इसलिए बच्चे ने क्या क्या, अपने expressions को, महां पर अपने emotions को उस time पर control करके, अब positivity time पर express किया है, कि देखो, मैंने अच्छा score किया है, कि मैं अच्छा कर सकता हूं, उस time पर मैंने नहीं किया था, ठीक है, तो यह चीज होनी चाहिए, self awareness होनी चाहिए, बच्चे के अंदर, कि वो सही time पर, सही नेने ले सके, अपने emotions को control करके, second point आता है, इसके अंदर, देखिए, यह जो second point है, सम्वेगों का प्रखबंदर, managing emotions, इसके बारे में हम अभी तक, जब भी emotions का topic discuss कर रहे थे, बहुत सारी चीज़ें हमने इसमें discuss कर लिए, कि आपको अपने emotions को कैसे control करना चाहिए, कैसे manage करना चाहिए, किस time पर, कौन से expressions को, आपक डर लग रहा है, किसी पर घुसा आ रहा है, क्रोध आ रहा है, किसी से इश्या हो रही है, जैलिसिंग फील हो रही है, घृणा आ रही है, किसी से, यह सारी चीज़ें क्या है, आपको time पर manage करना आना चाहिए, कि अभी आ रहा है, तो इसका जवाब यह नहीं कि आप उसका कुछ सा आ रहा है, और इसको किसी और तरीके से कैसे handle किया जाता है, मार पीट, लडाई जगरे से तो कुछ शॉट आउट नहीं होता, आप उसके एक मारेंगे, वो आपके दो मार देगा, ऐसे क्या होगा, लडाई जगर बढ़ जाएगा, दोनों की दोस्ती खतम हो नहीं है, तो महा पर manage आपको ये करना है, कि अगर में को उससे किसी point पर jealous feel हो रही है, कि वो मेरे से अच्छा score कर रहा है, तो आप और जादा महनत करिए, ताकि वो आप से कलको jealous feel करे, तो positivity का हुई, आपने उसको किस type में? सही रूप में manage किया, positive में manage किया, और कहीं किसी र तो उसकी financial condition, condition बहुत अच्छी हो, उसके parents वो afford कर सकते हैं, उन्होंने दिला दिया, आपके parents नहीं afford कर सकते, तो आप पढ़ाई कीजी, मेहनत कीजी, कलको success होई है light में, तब आप उससे double ले लेंगे, तो इसलिए अपने expressions को manage करना आना चाहिए, अपने emotions को manage करना है आपको कि वो कहां पर आपको किस रूप में express करने है, और उस time पर वो चीज अच्छी भी लगती है, ठीक है, third point है इसके अंदर आपका, okay, third point आता है हमारा दूसरों से सानुभूती, यानि कि sympathy with others, अब इसमें क्या point है, कि आपको अपने emotions को जानना, बहचानना और उस पर control करना तो आना ही चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको दूसरों के साथ sympathy का भी गुण होना चाहिए, कि आपके सामने वाला आपके लिए, आपके सामने कौन से expression, अपने emotions को express कर रहा है, उसकी क्या feelings है, ये नहीं, कि आप वो वाला चीज करें, यहाँ पर अपना काम बनता, भार मे जाए जनता, ठीक है, मेरा काम तो हो गया मुझे, तो आपसे ये चीज चाहिए थे, like classroom में आपने किसी से बोला, कि मैंने अपनी class skip कर दी थी, तो please मुझे वो notes प्रोवाइड करा देना, उसने as a friend आपकी help कर दी, कि हाँ ठीक है, आप notes लेचाओ, ठीक है, आपने उसने क्या कि नोट्स कॉपी करके, या फोटो स्टेट कराके, प्लीज आप मुझे वापस कर देना, मुझे भी पढ़ाई करने है, तो आपने गया कि आप उसके नोट्स ले गए और आपने रख लिए अपने पास, आपने उसको वापस नहीं किये, और आपने उससे चुप बोल दिया कि नहीं मेर से तो खो गए, मुझे नहीं पता, तो प्रॉब्लम किसको हुई, उसको हुई, जिसने हेल्प करी आपकी, क्योंकि उसके पास एकी कॉपी दी, उसने आपको दे दी, तो वो आप किस से पढ़ाई करेगा, तो इसलिए आपको ये नहीं होना चाहिए, कि मेरा काम तो बन गया, अब उसके लिए मुझे क्या करना, अब वो पढ़े न पढ़े, एनीधिंग कुछ करे न करे, वो जैसे मानज करे, करे, मुझे क्या पता, तो आपको ऐसे भी रहना चाहिए, आपको उसे महा पर क्या, कि आपने उसको हर्ट किया, उसकी फैंशिप में चीट कि आपने, तो इसलिए आपको अपने एमोशन्स पता है, अपने एमोशन्स की आपको कदर है, तो इसलिए आप दूसरे की एमोशन्स की भी कदर करनी सीखिए, उनकी फीलिंग्स को समझे, उनका सुख दुख का साती बनिए, उनको सपोर्ट करे, उनके एमोशन्स, उनकी फील रामना होती है कि हां मैं आपको समझता हूं आपके हर टाइम पर आपके साथ हूं क्या है वो सुख का टाइम हो या दुख का टाइम हो I'm always with you तो इस ताइम की ये वेली फीलिंग्स क्या होती है वो आपके साथ always lifetime friends रहते हैं और हर चीज़ आपसे share करते हैं एक अच्छी bounding बन जाती है तो इसलिए आपको अपने feelings और emotions पता होने के साथ साथ दूसरों के साथ भी सानव होती जतानी आनी चाहिए क्योंकि आप जिस environment में रहते हैं जो social environment है आपका वो इसी good पर निलभर करता है अगर आप किसी के साथ sympathy नहीं डिखा रहे हैं अपने आसपडोसियों के साथ बात नहीं कर रहे हैं उनको आते जाते good morning good evening मतलब कुछ wish नहीं कर दे हैं या अपनी में खोई रहते हैं वस जाना आना तो आपके socialism नहीं ह प्रफोल करके दूसरे को भी इस रोप में अपने साथ लेकर चलिए कि आपके अंदर ये वाली भावना भी होनी चाहिए ये वाली feelings भी होनी चाहिए कि आपको अपनी feelings की कदर है तो दूसरे की भी है कि दूसरे को किसी को hurt नहीं करना किसी का फायदा नहीं उठाना है कभी और दूसरों की feelings की respect देनी है उनको support करना है अगर उनकी feelings positive है तो उनको आगे तग उनक्या support करना है उनको express करने में help करने है ओके अब हमारा fourth point आता है आत्म अभी पेना यानि कि self motivation अब self motivation कैसे आता है आपको किसी और के द्वारा motivation की ज़रूरत नहीं है खुद से खुद से motivate हुई है आप लोग ठीक है आपको as a teacher पता है कि खुद से motivate कैसे हुना है और बच्चों को इतना strong कर दीजिए पढ़ा कर गाइड करके उनके अंदर वो सारी चीज़े develop करके ताकि बच्चे खुद अपना motivation करें खुद self motivated हो अब अगर मैं हूँ self motivation का मतलब क्या है लाइक मैं हूँ मुझे पता है कि मुझे teacher बनना है मैं सारी पढ़ाई क्यों कर रही हूँ teacher बनने के लिए तो मुझे खुद को पता है कि मुझे teacher बनना है तो वो वाले object वो वाले जो मेरा goal है उसको achieve करने के लिए मैं खुद से motivated होंगी कि हां मुझे पढ़ना है इतने कि मुझे इतने घंटे ये करना इतने घंटे ये करना इतने घंटे ये करना क्यों कि मुझे वो अपना goal अचीव करना है जो मैंने सेट किया हुआ है कि मुझे teacher बनना है तो इसलिए मैं खुछ से motivated होंगी मुझे मेरे parents के according जानने की कुछ जरुवत ही नहीं है parents में को आके 10 इस बार ये बोले तुम पढ़ी के नहीं पढ़ी तुमने आज पढ़ाए नहीं की तुम ना पूरा दिन बूले हो पढ़ लिया करो पढ़ लिया करो ये सारे lecture सुनने की मुझे जरुवत ही नहीं है ना मेरे parents मुझे बोलेंगे क्योंकि उनको पता है कि हाँ उसका goal set है कि उ उसे वो अचीव करना है तो वो खुछ से ही मैनत करेगा बचा क्या है खुछ से ही मैनत करेगा तो parents भी उसको कलको नहीं बोलेंगे तो इसलिए आपको खुछ से self motivated होना है अपने emotions को रखके कि मुझे अपने emotions का पर express करनी अपनी feelings का पर अब अगर ये समझ रहे हैं कि मतलब self motivated हो रहे हैं आप महां पर महां पर जो आपके सारे संवेग हैं जो भी आपकी feelings हैं जो भी आपके emotions हैं आपने उनको इखटा अरकी कहीं एक कोने में रख दिया है कि study time पर इस पर no focus तो अगर को emotions और ये सब आ भी जाते हैं तो उस पर control कर रहे हैं आप क्यों क्यूंकि कि अभी मेरा study time पर मुझे इस पर focus करना है no girlfriend no boyfriend no friendship no friend circle no family no functions उनको सब को cross कर दिया आपने कहीं नहीं आना जाना बस कमरे में बंद और पढ़ाई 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 तो इसलिए क्या कि आपने महां पर अपने emotions पर control किया है ठीक है तो ये सारी चीज़े क्या होगी आपको self motivated भी होना चाहिए as a teacher or as a student कि आपको पता होना चाहिए आपको कहां पर कब क्या काम करना है last point है इसके अंदर हमारा fifth point okay last point है हमारा मदूर संब्ध यानि की good relation इसके अंदर क्या करते हैं हम अपने द्वारा जो हमारे बाकी सब लोग हैं जो हमारे environment से related हैं हमारे मेरा परिवार है और मेरे friend circle है मेरी society है उनके साथ आपको good relationships develop करने है आपको वहाँ पर good relationship मतलब एक मैत्री मैत्री पूर्यान की as a friend judge करना है as a friend बनके रहना है ताकि आप वहाँ पर किसी भी चीज में support कर सके उनको अगर आपको कोई problem हो रही है तो वह आपको support कर सके देखिए अगर आप अगर बिलकुए अलग थलग रहते हैं आपको किसी से कोई मतलब नहीं आपके समाज आपके society में कौन रह रहा है आपके आसप enjoy करता हूं डिस आता हूं यह वो तो ठीक है चलिए मान लिए वो चीज आपकी है आपका वो social life है ठीक है लेकिन जब कभी आपको problem होगी अगर मान लिजे 100 तरह की problem होती है life में ठीक है जरूरी नहीं कि आपको cash related financially कोई problem हो problem तो कैसी भी हो सकती है आप college से आ रहे हैं या कहीं से आ रहे हैं society के बाहर आपके साथ को incident हो जाता है कोई अचानक accident हो जाता है कुछ इसी situation हो जाती है ताकि आपको need है किसी की तो उस time पर गया होगा तब आपकी भी help नहीं करेगा because आपको कोई जानता नहीं है पहचानता नहीं है वो किसी unknown person की क्यों help करेंगे क्योंकि वो जानते पहचानते नहीं है बहुत कम लोग होते हैं जो किसी की help करते हैं आज कर बिना जाने पहचाने ओके तो इसलिए अगर आपको पता है कि आपके society में ये लोग रहते हैं आप उनसे बहुत अच्छे से सतकार करते हैं नमस्ते करते हैं उनकी respect करते हैं उनसे बोलते चालते हैं हर function में मिलते हैं उनको अपने घर बुलाते हैं उनके घर जाते हैं एक good relationships है आप लोगों के बीच तो आपको कहीं पर कभी problem होगी आप कभी दूर मार्केट में भी होगे और आपके पैसे भी नहीं होए ना कुछ खरीदने के लिए और आपको पडोस वाले अंकल मिल जाते हैं तो उस ताइन पर वह भी आपकी help कर देंगे कि अंकल जी मुझे 100 पर देदी से मुझे यह लेना है तो मैं आपको घर जाके देदूगा तो उन्हें भी पता है कि हाँ यह बेटा बहुत अच्छा है यह तो महां रहता है हमें पता है हमारा पडोस है तो उस ताइम पर बिना सोची समझे आपकी help कर देंगे वहाँ पर उनको सोचना नहीं पड़ेगा क्योंकि आपके relationships वहाँ पे इतने अच आपके साथ किष्क्क अधर फोससे उसलेख, वहाँ अटेs टेट इनको सुना पर उनको पताइख हमें अचार करने वहाँ पता है यह उन्कों से उनकों फक्ष्क् के कारण आता है कि वहाँ पर good relationships नहीं होते हैं तो इसलिए हमको अपने emotions के according किसी के साथ भी good relationship स्तापित करने चाहिए बनाने चाहिए maintain करने चाहिए जिससे कल को आपको कोई problem हो या किसी एसी situations में हो आप तो वहाँ पर आपको help मिल सके और आप भी किसी और की help कर सके अगर आपके साथ भी कोई familiar नहीं होगा तो आप भी किसी की help वहाँ पर नहीं करेंगे ठीक है तो छोटा सा और बड़ा अच्छा सा topic था वैसे emotional intelligence के बारे में आपने समझ आ गया होगा को solving और जॉन मेर ने दिया था और यह डर खुशी दुख यह सारे हमारे emotions होते हैं किसी के साथ घिर्ण या इर्शा जैलिसी फील करना यह सारे क्या हैं हमारे emotions होते हैं सुख दुख और यह इसकी 5 point दिये थे जॉन वी और मेर जी ने कि बच्चे को self awareness करनी चाहिए manage करना आन अचेCar emotions को sympathy होनी चाहिए दूसरों के emotions के प्रति उनको hurt नहीं करना चाहिए self motivated होनी चाहिए उनको पता होना चाहिए कब किस emotion को control करना है कब नहीं करना खुञ से motivated होना चाहिए बहार से किसी पूने की जुरुत ही 97 और like last point था हमारा good relationship आपको maintain करनी चाहिए दूसरों के साथ ताकि आपको कभी भी किसी भी तरह की problem हो तो आप वहाँ पर उस situation में अच्छे से tackle कर सकें ठीक है? तो इसके साथ मेरी ये वाली video finish होती है next video में मिलेंगे Thank you so much Hello friends, I am Swati Singh हमारे intelligence की class चल रही थी बहुत सारी चीज़ें हमने इसके अंदर discuss कर लिए थोड़ा lengthy chapter हो गया है काफी बड़ा है, थोड़ा सा लंबा है लेकिन इसके अंदर काफी अच्छे से points, theories, factors हैं जो हमने इससे पहले वाली classes में आप देख सकते हैं previous videos सारी तो उसके अंदर हमने discuss की हुई है काफी अच्छे तरह से briefly हमने पढ़ लिए है और हमने psychological facts भी हम साथ के साथ लेके चल रहे है जिसमें मैं आपके साथ 10-10 questions discuss करती हूँ, तो वो भी आपको क्या है आप theoretical भी बढ़ लेंगे और points में भी जब आप पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से revision हो जाएगी ठीक है, तो last time पे आपको आपको theoretical जादा पढ़ने की ज़रुवती नहीं आप से वो key points देखनेंगे psychological facts वाले तो भी आपका काम हो जाएगा exam time पे, तो अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, बुद्धी परेक्षणों के प्रकारिया, यानि कि type of intelligence, test अब type of intelligence यह कहते हैं कि कितने टाइप के intelligence हैं और test इस क्या है हम intelligence यानि कि IQ level का मैंने अपको formula बताया था तो IQ level निकानले के लिए जो test किये गए थे ना जो परिक्षण किये गए थे हमारी psychologist के दुआरा तो वो उसके बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से experiments, कौन-कौन से परिक्षण यहां पर की गए थी intelligence पर सबसे पहले दो टाइप के परिक्षण किये थे हैं, दो टाइप के एक तो हो गया हमारा individual एक हो गया group individual हो गया आपका व्यक्तिगत और group हो गया आपका sum अब आपको इससे पता ही चल रहा होगा individual यानि की person to person सिफ एक मैं और एक सामने बैठा है वो ठीक है, दो परिसन के बीच की बात है तो मतलब व्यक्तिगत रूप से जब हम test करते हैं, तो एक के सामने एक बच्चे का हम individually करते हैं सब का, कि अगर एक क्लास में 10 बच्चे हैं, तो मुझे सब का दसों का अलग-अलग test करना है intelligent test, ठीक है, एक का पहले किया फिर उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, ऐसे ऐसे करके करना है, और group वाली के अंदर हम कैसे test करेंगी, एक group maintain कर लेंगे, 5 बच्चों का group 1 हो गया, 5 बच्चों का group 1 हो गया तो 5 बच्चों का हमने एक साथ test कर लिया, उनसे similar questions पूछ लिया, उनका IQ level set कर लिया 5 का कुछ और पूछ लिया, उनका IQ level set कर लिया, ठीक है वर्बल एक वर्बल हो गया यानि कि शाप दिख और एक आग हो गया आपका नॉन वर्बल यानि कि अशाप दिख अब शाप दिख के अंदर आप कैसे टेस्स कर सकते हैं देखिए वर्बल में क्या होता है कि आप वहाँ पे शब्दों का प्रियोग कर सकते हैं वाक्यों का प्रियोग कर सकते हैं एक आधी युक्तियों का प्रियोग कर सकते हैं मत्तब उसमें लिखित भाशा का भी प्रियोग कर सकते हैं ठीक है तो वह हो गया आपके लिए शाप दिख देखें कि मैप है बच्चे तो इसमें भारत का नक्षा कहा है तो वह आपको बताएंगे उनका इंटेलिजेंस लेवल आपको पड़ाज़ेगा कि मैंने पढ़ाया तो बच्चों को लर्न है कि नहीं लर्न उसके अंदर आप चित्रों का उब्जेक्स का मैप्स वगेरा का इन सब का प्रियोग करके बच्चों का IQ लेवल इंटेलिजेंस करते हैं और शाब्दिक में हो गया कि आप शब्दों का प्रियोग करके वाक्यों का प्रियोग करके इन सब के प्रियोग द्वारा बच्चों का IQ level और intelligent test करते हैं अब एक चीज जो हमारा verbal है verbal के अंदर एक हमारा test है जो बहुत famous है शाब्दिक के अंदर शाब्दिक व्यक्तिकत बुद्धी परिक्षन में है जो हमारा बीने साइमन का परिक्षन है ठीक है very important यह आपको पूरा ही समझना है कि इसमें क्या बोला गया है वो मैं अभी आपको detail में समझा देती हूँ देखे जो सबसे important intelligence के अंदर जो हमारा test है वो बीने साइमन intelligent test है एक्जाम में भी इसके बारे नहीं पूछा जाता है बीने साइमन परिक्षन या निकि बीने साइमन टेस्ट क्या है इसके बारे मैं बात कर लेते हैं यह वोबल में है आपका शाबदिक रूप से रखा गया है इसमें क्या गया है सबसे पैरा point इसके अंदर 1905 में यह test आया था ठीक है किसने दिया था ओके यह हमारा 1905 में हमारा यह आया था जो बीने साइमन टेस्ट दिया गया था और यह किस ने दिया था अल्फेड बीने ने इनका पूरा नाम है अल्फेड बीने ठीक है इन्हों ने दिया था इसके बाद 1905 में देने के बाद 1908 में और 1911 में इसके अंदर दो शंशोधन किये गए थे 1908 में और 1911 के अंदर इसके अंदर दो शंशोधन किये गए थे अब उसके अंदर क्या शंशोधन किये गए थे वो भी बात करते हैं सबसे पहली पॉइंट आपको यह कोश्चन कई बार एक्जाम्स में आया कि अल्फेड भी नहीं के द्वारा जो टेस्ट दिया गया था आये थे उनको शंशोधन करके 1908 और 1911 में इसको री पब्लिश किया था ठीक है अल्फेड बीने ने दिया गया था इसके अंदर तीज पैनल तीज पैनल्स रखे गए थे जिसके अंदर एक से लेके एक से लेके पंदरा साल तक के बच्चों के उपर बात रखी गई थी इस साइमन परिक्षन टेस के अंदर 3 साल से 15 साल तक के बच्चों के उपर जो पैनल सेट किये गई थे वो रखे थे तो उसके बारे में डिसकर्स करते हैं कि 3 से 15 साल तक के बच्चे के बारे में क्या पॉइंट रखे थे क्या आप बात बोली थी, जो 30 पैनल सेट किये गए थे, उसके अंदर 3 से 15 साल तक के बच्चों के पैनल के बारे में क्या बात बोला था, आपके 20 साइमल परिक्षन के द्वारा 20 जी ले, सबसे पहला है हमारा 3 साल का बच्चा, मैंने आपको बताया था भी 3 से 15 साल तक के पैन जी के लिए और बीने साइमल परिक्षन के लिए जिसको इंपोर्टेंस दी गई थी, वो आपकी 3 से 15 साल तक के बच्चों के ऊपर जो पैनल सेट थे वो दी गई थी, तो सबसे पहले 3 साल का बच्चा, 3 साल का बच्चा क्या कर सकता है, वो बात रखी थी बीने जी ने, क्य क्या कर सकता है, दो अंकों को दोहरा सकता है, चित्रों को गिन सकता है, कान नाक मूं की और इशारा कर सकता है, परिवार के नाम बता सकता है, शब्यों को दोहरा सकता है, ये सारे की पॉइंट्स आप नोट कर लिए, कि 2-3 या फिर मैं लिखी देती हूं आपके लिए दो अंकों को धोरा सकते हैं मतलब दो अंक है जैसे आपको आप बच्चों को इस उमर में टेबल लंग करवा सकते हैं काखगा माद चापा ये सारे टवर चावर ये सब पढ़ा सकते हैं और और क्या कर सकते हैं इसमें चित्रों को पहचान सकते हैं चित्रों को पहचान सकता है उनको गिन सकता है इस एज में तीन साल का बच्चा क्या कर सकता है आप उनको ऑब्जेक्स दिखाएंगे उनको पहचान सकता है कि ये ऑब्जेक्स किस चीज का है ये ऑब्जेक्स का है ये किस चीज का है और आप ऐसे 15-20 objects डग देंगे तो वो count कर सकता है कि 1, 2, 3, 4, 5 कितने objects total यहापे available हैं उसके सामने ठीक है उसके बाद कान, मूँ, मतलब जो अपने शारिरिक अंग है अपने जो physical points हैं हमारे तरफ हैं उनकी और इशारा करके बता सकता है कि nose कौन सी है, ears कौन से है, lips कौन से है, tit कौन से है यह सारी चीज़े क्या है, बच्चा आपको बता सकता है उसके बाद परिवार के नाम बता सकता है परिवार के नाम बता सकता है कौन mom है, कौन dad है, कौन चाचा है, कौन mama है यह सारी चीज़े बच्चा आपको बता सकता है, शब्दों को धौरा सकता है, अगर आप बच्चे को बताना चाहते है, पापा बोलिये, मा मा बोलिये, तो उनको रिपीट कर सकता है, आप उनको कोई वर्ट सिखाना चाहते हैं, कि एपल बोलिये, तो एपल एपल बोल सकता है बार-बल, ठीक है तो इस उमर में क्या करते है बच्चे ee ne sari चीज़े करना सीख जाते उसके बाद आता है चार साल का बच्चा अ Mac in food अब चार साल का बच्चा गया कर सकता है लोहिं की वस्तूयों की नाम बता सकता है चार साल का बच्चा जिसे लोहें की वस्तुर की नाम बता सकता है जो अलग-अलग elements होते हैं उनको divide कर सकता है उनको बता सकता है कि कौन सी चीज plastic की है कौन सी iron की है कौन सी visible है कौन सी invisible है उनमें क्या differentiate कर सकता है उसके बाद आता है कि अपना link बता सकता है यानि कि अपना gender और sexual बता सकता है कि मैं किस gender का हूँ मैं male हूँ, female हूँ, क्या हूँ मैं ठीक है अपना link बता सकता है उसके बाद आता है तीन अंकों को धोराना अब इसमें बच्चा क्या है तीन अंकों को धोरा सकता है, मतलब आप उसको जो 101 यह वाली टेबल होती है ना तीन अंकों वाली 101, 102, 103, 100 से उपर की 101, 102, 103, तीन अंकों की आंकड़े गिन सकता है समझ सकता है उनको दोहरा सकता है उनको learn कर सकता है यह वाली ability बच्चे के अंदर आ जाती है वो बागी elements में different करना सीख जाता है अपना जेंडर बता देता है उसके बाद दो पंक्तियों की तुलना कर सकता है दो पंक्तियों की तुलना वो किस रूप में कर सकता है आप उनको कोई दो objects दे दीजिए तो उनमें differentiate करके बता सकता है कि एपल कौन सा है आम कौन सा है और आप उसको कुछ और दे दीजिए कि यह वाली math की book है यह science की book है उसके बीच में differentiate कर सकता है वो दोनों को science की book है दोनों को math की book नहीं बोलेगा जो 4 साल के बच्चे की ability होती है वह इसमें 5 साल में थोड़ी और increase हो जती है 8 साल के बच्ची में और कुछ नई चीज़े अड़ हो जती है तो इसके बाद 8 साल का बच्चा अब बात आती है 8 years old student की 8 साल का बच्चा क्या कर सकता है पांच अंकों को दोरा सकता है अब वो क्या है पांच अंकों की किसी भी शेणी को दोरा सकता है कि 1,2,3,4,5 ऐसे करके वो एक sequence जो दे दें कि आप उनकों पांच अंकों के वो दोरा सकता है यह कोई ऐसा 5 वणों का वाक्य मता दिजी उसको भुसको के बोल सकता है जिससे starting में होता हैं बच्चा काखा भुलता है फिर राम कहा गया यह रेती तो ऐसे क्या बहुतक हो लह दो कि घ्लिबिब्मेंट होने लगता है कि एक इस तैप का box होता है इसके अंदर cat बनी होती है तो वो उल्टी सीरे जुड़े होते हैं उसकी आख यहां है नाख यहां है कान क्या है तो उसको sequence में जोड़ना होता है कि उसके आख यहाएगी कान यहां आएंगे नाख यहाएगी lips यहाएंगे ऐसे करके जोड़ना होता है तो बच्चा चित्रों में से जो गायब चीजे होती है ना कि एक कान जुड़ गया एक नहीं जुड़ा तो उसको ढूंगता है कि दूसरा कान कान गया उसको जोड़ दिया तो वो सारी चीजे ढूंगना स्टार्ट करते लेता है आठ साल का बच्चा दिन और तिति यानि कितना टाइम होए है वो टाइम हो भी देखना जान लेता है तो यह सारी चीजे हमारे आठ साल के बच्चे के अंदर ability आ जा जाती है जो अब आता है हमारा वो है 12 years student के लिए ठीक है जो 12 साल के बच्चे होते हैं उनके अंदर capability developed हो जाती है बीने के द्वारा उनके अंदर अस्त भी अस्त वाक्यों को पहचानता है मतलब जो disbalance, dismanage sentences होते हैं कोई चीज कहीं लिख दी कोई चीज जो error वाली यह equations होती है, error वाले sentences होते हैं कि आपको is RM सही जगा पर लगाना है और आपको form ठीक तरह से manage करनी है, verb की form यह सारी चीज़े तो वह चीज़े बच्चा सीख जाता है कि verb क्या होती है और बाकी सारी चीज़े सीख जाता है, उनको सही जगा पर sentence को maintain करना सीख जाता है कहां पर subject आना है कहां वर्ब आनी है कौन सी verb की form यूज होगी कौन से objects यूज होगे तो वह सारे चीज़े वह बच्चा उसमें सीख जाता है 12 साल की उम्र में तीन मिनट में साथ शब्दों को गिनना पैचानना बोलना आ जाता है अगर आप बच्चे से 12 साल का बच्चे के अंदर इतनी mental ability इतनी intelligence level बढ़ जाता है कि अगर आप उनको बोले कि तीन मिनट के अंदर मुझे 50 शब्द बोलो कोई भी anything कुछ भी तो उसको जाधा time नहीं वह कुछ भी बोल देगा ममी चाचा मामी बर्दन कॉपी पैंसिल यह वह कुछ भी बोल देगा ठीक है लिए अगर आप उससे कम एज वाले बच्चे को बोलोगे तो वह तीन मिनट में इतने words नहीं बोल पाएगा क्योंकि एक दो words जो उसके आस पास से related है जो उने देख र करना सीख जाता है जो objects उसके सामने available भी नहीं होते ना लेकिन उनको बच्चे को 12 साल के बच्चे को यह पता होता है कि यह object होता क्या आप देखिए यहां पर classroom में यह वाला object available है board है मैं हूँ ठीक है अगर मैं बच्चे को बोलू 12 साल के बच्चे को की ताजमल के बारे में बताओ अब classroom में के ताजमल तो है नहीं तो बच्चा अब क्या है उसको पता है कि वह object जो abstract thinking है हमारी उसके according logical thinking के according अपनी abstract object के बारे में सूचना ब्राप्त करता है कि हां उसके mind में पहली से set होती है उसमें पढ़ी होती है समझी होती है कि हां ताजमल इस color का होता है उसको इसने बनवाया था वो कहां पर है कि वो आग्रा में है white color का है शाह जाने बनवाया क्यूं बनवाया उसके बारे में वो बहुत सारी चीज़े आपको explain कर सकता है लेकिन अगर चोटे बच्चे को आप बोलेंगे कि ताजमल के बारे में बताओ तो आपको नहीं बता सकता है क तो 12 साल के बच्चे की intelligence level इतना हाई हो जाता है कि वो आपको abstract जो objects होते हैं उनके बारे में भी आपको सूचना है दे सकता है now last point आता है हमारा 15 years का बच्चा 15 साल तक की बात करी थी न तो last हमारा आता है 15 साल तक के बच्ची के अंदर के इतना intelligence level उसका increase हो जाता है तो वो साथ अंकों को दोहरा लेता है जैसे मैंने आपको बताया था दो तीन अंक दोहरा लेता है अब उसकी mental ability और increase हो जाती है वो साथ पूरे वाक्यों को पूरे sentences को बोल सकता है second point आता है हमारा चित्रों की व्याख्या करना इसके अंदर बच्चों को आप कोई भी images, maps और यह सब चीज़े दिखाएंगे न 15 साल के बच्चे को तो वो easily उसको explain कर सकता है उसके बारे में अपनी logical thinking रख सकता है अपने point of view से देख सकता है कि हां मेरे क्या विचार धा रहे हैं अपनी बाते बोल सकता है अगर मैं book for example book दिखा दू किसी बच्चे को कि इसके बारे में चलो बताओ हो सकता है इस book के बारे में कोई बच्चा कुछ बताए कि माम इसकी shape ऐसी है इसका color ऐसा है कोई और इसका नाम बताया या इसकी shape और color को छोड़के इसका नाम बताया इसके बारे में बताया कि इसके writers यहीं है ये बुक इस पर डिपेंड है ये चीज तो वो किया है सब को दोनों का क्या था सोचने का और देखने का तरीका अलग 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 था जरिया अलग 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 था ठीक है लेकिन अबजेक्ट तो मैंने उनको एक ही दिखाया था तो इसलिए बच्चे अपने चित्रों की व्याख्या कर सकते हैं अपनी लॉजिकल थिंकिंग यूज करके उसके बाद आता है 20 तक के अक्षरों की व्याख्या को दोहराना मतलब अगर आप उनको प्रॉपर वाक्य और एक पंक्तियां दे देते हैं कि चले मेरे बीचे रिपीट करिये या 15 साल के बच्चे बच्चों की व्याख्या करना है ऐसे concepts बच्चों की सामने अगर हम बोले कि मुझे चलिए for example प्लस का कोई एक example दीजे प्लस concept का कोई एक example दीजे तो कोई भी बच्च आपको बता सकता है मैं 5 प्लस 2 is equal to 7 प्लस का concept है multiply का 5 into 2 is equal to 10 मैं multiply गा है तो इस तरह के concepts भी बच्चे आपको इसी लिए बता सकते हैं ठीक है उनके लिए आपको blackboard, pan और इन सब चीजों का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है बच्चों को उस time पे इतनी mental और intelligence level उनका increase हो जाता है कि वो सारी चीजे पढ़ बढ़के पढ़ पढ़के पहली class से लेके 10 वी, 12 तक बहु सारी बच्चों के वो आपको बहुत easily उनके examples दे सकते हैं उनको अपनी daily life से relate कर सकते हैं अगर आप बच्चों से पूछे कि चलिए मुझे कोई example दीजे जिसमें आप plus का concept यूज़ कर रहे हैं तो आपको जो आपकी daily life से related है तो बच्चे वहाँ पर भी आपको example दे सकते हैं कि माम कल मैं एक pen खरीदने कया, shop पे गया तो shopkeeper से मैंने दो चीजे ली, एक pencil ली, एक pen लिया, ठीक है pen था 10 रूपीज का और pencil थी 15 रूपीज की तो वहाँ पर बदा सकता है कि माम महाँ पर plus करके मैंने amount कितना दिया 10 प्लस 15, 25 रूपीज मैंने वहाँ पर pay किये तो महाँ पर वो वाला example किसी हुआ, उसकी daily life से related था, तो उसने वो वाला concept भी महाँ पर plus का use किया, ठीक है तो तत्यों के व्याक्या भी बच्चे कर सकते इस age पर आके 15 years में, ठीक है तो इसके साथ हमारा ये वाला topic complete होता है सबसे important बात आपको ये याद रखने वाली है, इसके अंदर जो मैंने आपको इतना explain किया है कि जो बीने साइमन परिक्षन था, उसमें उनोंने 3 से 15 साल तक के बच्चों के बारे में abilities बताई थी कि इतने साल से इतने साल तक के बच्चों का intelligence level कितना हो जाता है और आपसे questions में ऐसे भी पूछ सकते हैं कि तर्चों की व्याक्या, मतब concepts को define करना या clear करने बच्चे की किस age में इतनी ability strong हो जाती है, तो आपको options में 15 years मिल सकता है कि बच्चा 15 साल में ये सारी चीज़े सीख जाता है, तो आपको ये भी learn करना है कि किस age में बच्चे की कितनी ability हो जाती है ठीक है, इसको revise कर लेना, वीडियो बार बार भी देख सकते हैं आप इसको post करके और जो मैंने key points लिखे हैं वो इसलिए रिखे हैं कि आप note कर सकें ठीक है, मैंने मैं आपको explain ऐसे भी कर सकती थी बट मैंने लिख दिये आपको सामने ताकि आपको easily उनको note करके बार में आप उनको revise कर सकें तो इसके साथ intelligence का भी यह वाला topic यहीं पर खतम होता है और बाकी और वीडियो देखने के लिए, मुझे encourage करने के लिए, मुझे motivate करने के लिए भी वीडियो को like कीजिए, subscribe कीजिए और comment करिए प्लीज और आपको please subscribe कर लिए, ben icon press कर लिए, notification के लिए और जो KVS का technical part, PGD का, computer science का है, आपको study material चाहिए उसके लिए तो description में जो link और number दिया गया है, आप उसपे contact कर सकते हैं, thank you so much Good morning friends, I am Swati Singh, मैं आपकी हर वीडियो के अंदर जो हमारा psychology का topic चल रहा है psychology and pedagogy, उसमें से एक videos में separate लेकर आती हूँ जिसमें हम psychological facts discuss करते हैं, वो इसले discuss करते हूँ मैं आपके साथ क्योंकि theoretical पढ़ने के साथ साथ अगर आप key points में उनको देख लेंगे एक बार, तो आपको अच्छे से learn हो जाएंगे, ठीक है तो आज भी मैं 10 questions लेकर आई हूँ अपनी इस वीडियो में, तो start करते हैं first question है आपका सम्मंधवाद का सिध्धान, सम्मंधवाद का सिध्धान किसने दिया है, यहनी कि connectionism connectionism मैंने आपको अभी जब पहले psychology स्टार्ट करी थी, तो बातो बातों में एक वीडियो में चेक करना, मैंने उसमें बताया है कि connectionism किसने बताया था, यह हमारे थ्रॉंडाइक ने दिया है यह हमारे थ्रॉंडाइक जी ने दिया है connectionism, उन्होंने connectionism क्यों कहा, क्योंकि जो उन्होंने थ्योरी दी थी ना cat की, कि वो hunger होती है, उसके सामने streamless के रूप में हम उसको इलिए खाना रख देते हैं, और फिर वो इधर उधर पंजे मारती है, एकदम से क्या है, ट्रिगर पेर दर लग जाता है, और उसको खाना मिल जाता है, जब उसका जो पिंजरा होता है, उसका shutter open हो जाता है, तो इसलिए उन्होंने का कि किसी ना किसी से, अगर हमें कोई काम करना है ना, तो एक connection बना के चलते हुए हम, पहले कोई उसने try किया, फिर उसके बाद trigger पेर आया, फिर उसे खाना मिला हो, तो वो क्याता है, एक sequence में हुआ, सारी के दिया है, तो जो सारा procedure एक sequence में हुआ, तो इसलिए उसको सम्मंध वा दिया, यानि कि connectionism का सिध्धान्त बोला था, कि theory of connectionism किस ने दी थी, थ्रॉंडाइक ने, next आता है, sign, chin का सिध्धान्त, sign, chin का सिध्ध Tallman ने, उन्होंने क्या कहा था, कि जो science होते हैं, हम बच्चे को starting में कैसे समझते हैं, बच्चा जब छोटा होता है, उसका भाशा विकास नहीं हुआ होता, उसका बोलने का उसका तरीका क्या होता है, कि वो अपनी science से अपनी बाते क्या है, express करता है, अगर उसको पानी चाह चाहिए, तो वो इदर-उदर हाथ पैर मारता है, दूर्च चाहिए, तो रोने लगता है, तो इस तरह के expression देता है, इस तरह के science वो express करता है, अपने body language के थुरू, तो इसलिए ये किस ने दिया है, हमारे tallman ने, उसके बाद आता है third question, वहवारवादी का सिदा, देके learning में जो behaviorism दिया गया था, कि learning क्या है, या हमारी psychology क्या है, behavior के थुरू हम, last मैंने आपको बताया था ना, कि behavior जो हमारी psychology है, उसको last में क्या माना गया था, वहवारवादी का सिदा, यानकि behaviorism रखा गया था, कि हम मनोविज्ञान को, किसी भी बच्चे को अगर समझना है, किसी व पहवार को, यानकि behavior को पढ़ना समझे, तो आप उसके बारे में अच्छे से जान सकते हैं, अगर मैं अभी आपके सामने कोई बात या अपने points के लिए कर रही हूं, तो मैं आपको जिस रूप से समझा रही हूं, या मेरे facial expression कैसे हैं, या बात करने का तरीका कैसा है, ऐसे ह या है, आप किसी के behavior को judge कर सकते हैं, कोई गुसे में होता है, कोई sad होता है, कोई happy होते हैं, तो आप कैसे पता चलाते हैं, कोई unknown है, आप उसको नहीं जानते हैं, आप Metro में हैं, और आपके सामने इतने सारे लोग खड़े होते हैं, आप फिर भी अंदाज़ता लगा लेते ह कि वो sad है, वो बहुत जादा happy है, तो कैसे है, उसके facial expression के तुरू, उसके behavior के तुरू, कि वो इस time क्या सोच रहा होगा, tense है के नहीं है, तो ये सारी चीज़ने हमारी किसने दीती, J.B. Watson जी ने ठीक है, वहवारवादी का सिद्धान यानि कि behaviorism जो दिया था हमारा learning और psychology के अंदर, वो हमारा J.B. Watson जी ने दिया था अब आता है अधीगम, यानि कि learning और वहवार, यानि कि behavior हमारा, इसका सिद्धान किस ने दिया था? इसका सिद्धान दिया था, Clark Hall ने इन्होंने क्या कहा था कि learning जब भी हम करेंगे और जब भी जो भी हमारा behavior होगा, यह दोनों आपस में correlate होंगे हमेशा ऐसा नहीं होगा कि learning without behavior हो जाए या फिर behavior जो है हमारा, वो without learning हो जाए, क्यों? क्योंकि आप कोई भी जो behavior करते हैं, वो किसके तुरू करते हैं? आपके दिमाग में कुछ thoughts होती है, या आपने कुछ learning की होती है, उसी से तो आपका behavior change होता है, स्टार्टिंग में जब मैंने बताया था कि psychology का या हमारी education का क्या मतलब है, कि जब आपके behavior में change होने लगे, उसका मतलब है learning, उसका मतलब है education, क्योंकि अगर मुझे अभी किसी बच्चे को मारली जे टूकी टेबल नहीं आती है, और मैंने उसे टूकी टेबल learn करवाई, और उसने मेरे through learn करी, तो जब उसको टूकी टेबल आगे तो उसके behavior में क्या फरक आया, कि पहले उसको टूकी टेबल नहीं आती थी, बाद में क्या हुआ, उसको learn करने के बाद उसको आगे तो उसके behavior में क्या था, change आ गया, किनी किनी कुछ बच्चेों में क्या होता है, bad habits होती है, कि अपने nail biting क बहुत अच्छे इसारी चीज़े और फिर वो वेल मैनेट रहने लगे नेल बाइटिंग ना करें इसारी चीज़े ना करें तो क्या होगा उनके बिहेवियर में लर्निंग के थ्रूँ चेंज आ गया यह बात बोली ने हमारे क्लरक खुलने क्योंकि उन्होंने अधीगम यानि के लर्निंग और बिहेवियर को एक साथ रखा धां उसके बाद आता है हमारा फिफ्प पॉइंट क्रमबंद अंत्राल विदी क्रमबंद होता है एक सेक्वेंस में अंत्राल होता है इक डिस्टेंस मेंटेंटेंट करके अगर मैं कोई चीज़ सिखा रही हूं मेंज एक सीक् को बोर्ड मास सिखा दू यह एक्वेशन सॉल्व करना सिखा दू तो वह क्या होगा बच्चे के लिए मिस्माच हो जाएगा तो इसी लिए आप वन बाइवन सीक्वेंस पर चलोगे लेकिन इक डिस्टेंस मेंटेंड करते हुए ताकि बच्चे को भी अच्छे से लर्निंग ह यह नहीं कि वो सारी चीज़ों को क्या है mix-up कर दे आज ही एक दिन में आपने सम मैस के सारे टॉपिक बढ़ा दिया आपने प्लस भी बढ़ा दिया माइनस भी multiply भी divide भी उससे क्या होगा बच्चा confused हो जाएगा क्योंकि उसकी mental ability भी इतनी strong नहीं होती कि वो सारे concepts को एक सास समझ सके तो इसलिए आप क्या है one by one sequence में चलोगे लेकिन एक distance maintain करते हुए कि बच्चा क्या है उस चीज़ को अच्छे से सीख जाए तो यह किस ने दिया था हमारा यह दिया थर्ट सन ने यह बात बोली दी हमारी थर्ट सन जी ने क्रम बन अंतराल विदी हमारी थर्ट सन ने दी उसके बाद next आता है समद्रिष्ट्टी अंतर विदी संद्रिष्टी होती है एक रूप से देखना जैसे हम बोलते हैं आगर मेरी द्रिष्टी है मतलब मेरा जो देखने की द्रिष्टी है किसी चीज़ पॉइंट पर सोचने की एक व्यू है तो वो क्या है एक समान द्रिष्टी से होना चाहिए एक संद्रूपता से होना चाहिए ये भी हमारा किस ने दिया, सेम, थर्ट संड जी ने दिया, उसके बाद आता है तरल, ठोस, बुद्धी का सिद्धान, जो intelligence की chapter के अंदर ये वाला आप detail में पढ़ लेंगे, ये भी एक हमारी अलग से theory है, तो वो पूरी theory आप theoretical पढ़ने के लिए, इसके बारे में देखने के लिए, देख ले ना, जो मेरी वीडियो होगी, तरल और ठोस, बुद्धी का सिद्धान, ये वाला किस ने दिया था, अभी इसमें बता देती हूँ, मैं, ओके, ये तरल बुद्धी और ठोस बुद्धी का सिद्धान था, हमारा किस ने दिया, आर्बी केटल ने, ठीक है, आर्बी केटल ने हमारा तरल बुद्धी, ठोस बुद्धी का सिद्धान दिया था, ये इंटेलीजेंस का जो चैप्टर है, उसके अंदर आपको डिटेल में मिल जाएगा, कि तरल बुद्धी और ठोस बुद्धी क्या होता है, उसके बाद आता है, बुद्धी का का सिद्धान, जो A और B का था, इंटेलीजेंस ओफ A, इंटेलीजेंस ओफ B की जो थियोरी दी, वो किस से दी, बुद्धी का और खा का सिद्धान, ये आपका दिया है, हैब ने, इसके बाद आता है, बुद्धी इकाई का सिद्धान, यानि की यूनिट ओफ इंटेलीजेंस, थियोरी ओफ इंटेलीजेंस जो थी हमारी, इंटेलीजेंस, जो यूनिट ओफ इंटेल इलिजनस का जो थिओरी दी वो किस ने दीती हमारी ठीक है जो यूनिट ऑफिएन्टेलीजेंस की थिओरी थि वो हमारी दीती स्टर्न एंड जॉन्स εκ complete लास्ट आता है मूल प्रवर्तियों का सिध्धान्त मूल प्रवर्तियां क्या होती है आपको पता है मूल प्रवर्तियां होती हैं किसी भी बच्चे की मतलब ऐसी प्रवर्तियां ऐसी चीज़े जो बच्चे के अंदर पहले से ही होती है मतलब उसकी नीड फर्स नीड जो होती है जैसे प्रात्मिक नीड बोलते हैं प्राइमरी नीड जो होती है वो होती है मूल प्रवर्टिय जो हमें कुछी सीखनी नहीं पड़ती जैसे आपके emotions है feelings यह सारी चीज़े क्या हैं आपकी मूल प्रवर्तियां यानि कि वह actual में मतलब आपके अंदर पहले से ही आपको सीखनी नहीं पड़ते हैं emotions किसी से कभी आपने देखा कि मुझे sad होना सिखा दीजें कभी मुझे happy होना सिखा दीजें नहीं होती नहीं चीजे क्यों क्योंकि जैसे जैसे हमारा behavior होता है जैसा mood होता है swing होता है मारा mood वैसे-वैसे क्या emotions बाहर आते feelings बाहर आते हैं तो वह हमारी मूल प्रवर्ति होती है जो में सीखनी नहीं पड़ती सबसे जादा important question है यह मूल प्रवर्तियों का सिधान किस नहीं दिया है William McDoodle ने क्योंकि last year exam में भी आ चुका है सीटट वाले में आप देख सकते हैं और उसके बाद बुद्धी का बुद्धी खा का सिधान किस नहीं दिया है very important help ने दिया है और उसके बाद तरल ठोस बुद्धी का सिधान भी पूछ लेते है और बी केटल ने दिया है और उसके बाद सबसे important अधिगम और वहवार का सिधन किस ने दिया है Clark Hall ने दिया है वहवार वादी वेरी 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 important question सारे छोड़ देना लेकिन यह skip मत करना behaviorism का सिधान किस ने दिया था theory of behaviorism जे बी वाट्सन ठीक है और connectionism बच्चे इसमें बहुत confused हो जाते हैं क्योंकि एक हमारी जो theory classical conditioning और यह connectionism दोनो stimulus और response पर depend है तो इसलिए बच्चे confused होते हैं लेकिन याद रखना जब भी connectionism word आये ना connectionism classical conditioning नहीं कुछ ऐसा theory नहीं कोई response stimulus theory नहीं सिर्फ connectionism mind में रखना अगर आपको कभी भी question में connectionism दिखाई दे तो उसका answer सिधा throndike होगा okay 10 question अभी हमने discuss कर लें next video में 10 और discuss कर लेंगे तो इनको अच्छे से learn कर लेना thank you good morning friends I am Swati Singh हम आपने जो intelligence यानि की बुद्धी के बारे में पढ़ रहे थे उसमें से यह वेरी आखरी theory है तो उसमें क्या है जो पहले वाली videos हैं आप उसमें सारी theories check कर सकते हैं यह वाली last और छोटी सी theory है ज्यादा बड़ी नहीं है ठीक है क्योंकि ज्यादा important theory नहीं है तो चलिए discuss कर लेते हैं जो आज की theory है वो तरल्व ठोस बुद्धी यानि की fluid and crystallized theory of intelligence है यह होती क्या है और सबसे पहले बात करते हैं कि किसने दी है ठीक है इसके जो प्रतिपादा क्याने की जनम दाता है जो इस theory को हमारी psychology intelligence के अंदर लेकर आये थे क्यों लेकर आये थे वो हम discuss करेंगे यह दी है हमारे kettle war horn ने kettle war horn ये वाली theory हमारी तरल्व ठोस बुद्धी की लेकर आये थे intelligence के अंदर अब intelligence के अंदर इन्होंने तरल बुद्धी और ठोस बुद्धी यानि की fluid और क्रिस्टलाइज बुद्धी को intelligence ठीक है discuss करते है कि यह क्या होता है और क्यों इन्होंने रखा था kettle और horn ने कहा था कि बच्चे के अंदर जो उसका intelligence होता है यानिकि जो उसकी बुद्धी होती है एक तो तरल बुद्धी होती है allergies फ्लेवर्ड होती है एक होती है ठोस यानि कि एक होती है crystallize e ई-ई-ड उ-छेनम-षाक वह वश्चा अनुकरई यानि कि जो हमारे बैबर्थ होती है है और हैरेडिटी और जीन्स के अकॉर्डिंग हमें मिलती है तो तरल बुद्धी बोला था कि बच्चों के बॉड़ी में जो हमारी मतलब दिमाग में जो बुद्धी है इंटेलीजेंस है वो एक तरल रूप में होती है यानि कि बच्चों के अंदर एक बुद्धी होती है जो जनमजात होती है जो हमें हैरेडिटी के अकॉर्डिंग मिलती है अपने जीन्स के अकॉर्डिंग मिलती है मैं पहले ही बात कर चुकी थी अपनी प्रिवेश वीडियो के अंदर की जो हमारा mental abilities होती है इंटेलिजेंस होता है वो हमें बाइबर्थ ही मिल सकता है आप थुरू एंवार्मेंट इसको उपर नीचे 19 भी इसके फरक से बड़ा और कम कर सकते हैं लेकिन ज्यादा इसमें फरक नहीं कर सकते हैं जिससा आपसे आपके पेरेंस की और हैरेडिटी की अकॉर्डिंग आपके समाने बिल्कुल नॉर्मल बच्चे वाला है तो आपका भी यही होगा आप इसको एंवार्मेंट के थुरू हांडली 80 और 89 तक लेके जा सकते हैं लेकिन यह नहीं कि 120 प्लस ले जा सकते हैं ओके तो इसलिए जो हमारा जनम जात और वन्शा अनुकर्म इंटेलिजेंस होता ह हाल ने उसको तरल बुद्धी यानि कि फ्रियंट इंटेलिजेंस कहा है उन्होंने बोला था कि बच्चे के अंदर यह जनम जात होता है वन्शा अनुकर्म के थुरू ही हमें यह चीजे प्राप्त होती हैं बच्चे और वन्शा अनुकर्म और जो हैरेडिटी के अकॉर्ड और जीन्स के अकॉर्डिंग प्राप्त होती है ठीक है तो और हमारा मेंटल एबिलिटी आईक्यू लेवल हमने डिसकस करी लिया है कि कैसे हमें हैरेडिटी और जीन्स के अकॉर्डिंग मिलता है तो केटल और हॉन ने इसको तरल बुद्धी के सदांत में रखा था कि जो फ और रि़द्धी और ग्रोथ नहीं कर सकते है अब सेकेंड उन्होंने बोला था ठोस बुद्धी याईं कि क्रिस्टल ize एक इंटेलिजन्स बोला था इसके अंदर क्या पोड़ा था केतल और हॉन ने का ता एक बुद्धी बच्चे गंदर क्रिस्टल ize intelligence होता है जो हमारे Venus से बच्चे सीखते हैं यानि कि पूर्व अनुभवों के द्वारा बच्चा सीखता है कि क्रिस्टलाइज थियोरी के अंदर बोला था कैटल और हौन ने कि बच्चे के अंदर जो क्रिस्टलाइज इंटेलीजेंस होती है उसके अकॉर्डिंग बच्चा जो पहली सीख चुका है जो उसके अर्लियर एक्सपिरियंस है पूर वानुभव हैं उनका यूज करते हुए वो नई चीजें सीखता है न्यू लर्निंग करता है जो उसके वहाँ पे एक पॉजिटिव रूप में हेल्फुल होती है वहाँ पे इन्होंने जो आपकी अर्लियर एक्सपिरियंस है वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं जहां पे आपको पॉजिटिव रिस्पॉंस कर रहा है वहाँ पे क्या है आप कोई भी न्यू चीज सीख जाएंगे और जहां पे आपको नेगेटिव भी मिल रहे हैं वहाँ पे आप वो नहीं चीज नहीं सीख सकते हैं फोर एक्जामपल कि अगर आप माली मैस का कोई कॉई कॉंसेप्ट सीखते हैं या आप मैस में प्लस माइनस के कॉंसेप्ट सीखते हैं तो यह सारी आपको कहां पे भी और जगाहों में यूसफुल हो सकती हैं आप एक्नॉमिक्स पढ़ते हैं तो वहाँ पे आपको डाटा इन सब चीज़ों में वहाँ पे हेल्फुल हो सकता है प्लस माइनस यानि कि मास की चीज़े आपके एक्नॉमिक्स में यूसफुल हुई यानि कि माँपे पॉजिटिव ट्रांसफर हुआ तो आपके अर्लियर एक्स्पिरियंस न्यू लर्निंग में आपका हेल्प किया ऐसे अर्लियर एक्स्पिरियंस को न्यू एक्स्पिरियंस न्यू लर्निंग के अंदर यूज किया नई चीज़े सीखने के लिए और जो सेक्रिंड है आपका नेगेटिव भी होता है अगर आप मालीच सेस्टी पढ़ते हैं शोशल साइंस का यूज आप मास में तो नहीं कर सकत नहीं थी तो वह वाले एक्स्पिरियंस आपके मास के कॉंसेट पर हेल्फुल नहीं होगे तो वहां पर क्या होगा कि नेगेटिव रिस्पॉंस आप नई चीज़े लर्निंग करने में हेल्फुल नहीं होगी तो केटल और हॉन ने कहा था कि बच्चे के अंदर एक चीज़े नई चीज़ लर्न कर सकता है ओके तो केटल और हॉन ने ये दो चीज़े दी थी सिंपल सी फर्स आपको पता होना चाहिए कि थियोरी किसने दी केटल और हॉन ने तरल में जनमजात और वंशानुकन यानि कि हारेड़ेटी जीन्स और बाइबर्थ की चीज़े वारा मिलते हैं उनमें कोई आपको चेंज करने की जरुवत नहीं होती है वो आपके अंदर आ जाते हैं कलको आपके बच्चे होंगे तो वो चीज़े उनके अंदर ट्रांसफर हो जाएगी और सेकिंड ठोस क्रिस्टलाइस थी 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 जो अर्लियर एक्सपीरियंस इस पर आपके डिपेंड रहती है कि जो भी आप पुरानी चीज़े सीखते हैं उसका यूज आप न्यू लर्निंग के अंदर कर सकें यह वाली थी थीरी मेरी हैं भी फिनिश होती है नेक्स फीडियो में आम न्यू इंटेलिजेंस के बारे में कुछ डिसक्स करेंगे थैंक यू सो अच्छा अनुकर्म के बारे में डिसक्स किया है कि हेरी टिटि होता क्या है और उसका महत्व इंपोर्टिंस क्या है और उसके प्रिंसिपल्स क्या है ठीक है आज की इस वीडियो के अंदर हम उसका second point यानि कि वातावरन के बारे में पढ़ेंगे कि environment क्या होता है और वह उस जो वातवरण होता है हमारा environment वो होता है चारो तरफ का आवरण means जो किसी भी व्यक्ति को बहाय रूप से और आंत्रीक रूप से जो घेरे रहता है हमारे शरीर को चारो तरफ से जो घेरे रहता है वो होता है हमारा environment आप जहां पर रहते हैं जिस society में जिनके साथ रहते हैं वो आपका क्या है वो environment है वहाँ पर आपके family भी रहती है, आपके society भी रहती है, आपके friends भी रहती है और वहाँ पर बहुत सारी चीज़े क्या है, आपको घेरे वे, जिन से आप related है जिनके आपके कैसे relations है, आप उनके बिना अपना जीवन पूरा नहीं कर सकते हैं क्यों आप पानी के बिना जीज सकते हैं नहींक हाना खाने के बिना जीज सकते हैं Hehay कहिए फालक बिल्कुल चला चाहिए यहांपे आपको यह सारी चीजह नहीं मिलती वहांपे आप जी लेंगे तो वहांपर भी आप जगत जायेंगे यहांपे पानी और यह सारी सुक सुभी दाईन नहीं मिलेंगी तो वहाँ पर भी क्या, वहाँ पर आपको परियावरन नहीं मिलेगा, क्या आर्थ वातावरन नहीं मिलेगा, वहाँ पर भी जो नेचर है, जो पहाडियां है, जो पेड़ पोधे हैं, जो ज़रने हैं, ये सारी चीज़े क्या हैं, ये भी तो परियावरन ही है, आपका environment है, व तो हमारी development होती है न, development हमारी जो जनम से पहले, जनम से पहले से लेकर, मिर्तियु तक चलती है, ठीक है, तब तक ही हमारा जो वातावरण है, जो हमारा environment है, हमको किसी ना किसी रूट में effect करता ही है, ठीक है, बच्चे विदाउट वातावरण या बिना अपने वातावरण के अपना कोई development नहीं कर सकते हैं, अपनी heredity, genes, इन सबका कोई भी importance नहीं रह जाती है, ठीक है, अब समझ देते हैं, type of environment कितने होते हैं, यानि कि वातावरण के प्रकार कितने होते हैं, टू टाइप के होते हैं, एक होता है आंतरिक, यानि कि internal, और एक होता है बहायर, यानि कि external, ठीक है, अब आंतरिक समझ लेते हैं, पहले कि आंतरिक वातावरण क्या होता है, और बहायर वातावरण क्या होता है, आंत्रिक वातवरेंट यानि कि internal the environment होता है वो होता है जब बच्चा अपनी मा के गर्ब में होता है यानि कि जनम से पहले ठीक है जो हमारा आंत्रिक वातवरेंट होता है यानि कि internal environment होता है जब बच्चा अपनी मा के गर्ब इस थन में होता है यानि कि उसके जो 9 महिने का पीरेड होता है जब बच्चा अपनी मा के गर्ब में होता है अब वहाँ पे वातवरन कैसे effect करता है वहाँ पे वातवरन का क्या सम्मंद है क्योंकि बच्चे का जदम तो अभी हुआ ही नहीं तो वातावरन कैसे इफेक्ट कर रहा है बच्चे को कैसे इफेक्ट कर रहा है यह पॉइंटर यहाँ पे बच्चे को उसका वातावरन इस रूप में प्रभावित करता है इस रूप में इफेक्ट करता है For example, मान लीजे, जब बच्चा अपनी मा के गर्ब में होता है तो जो उसके आजपास की चीजे होती है जो उसके tissues होते हैं, जहांपे वो रहता है जहांपे उसकी body structure develop होता है वो उसे प्रभावित करते है गर्ब इस तरह में बच्चा खाना कैसे खाता है? नौ महीने वो भी तो जिन्दा रहता है वो भी तो जीवित रहता है खाना खाके पानी पीके वो कैसे रहता है? वो अपनी मा के तुरू रहता है उसकी मा जो भोजन घ्रैंड करती है जो खाना खाती है वही बच्चे के लिए जाता है जो पानी पीती है वही बच्चे के ले जाता है तो वो सारी चीजे अपनी मा के तुरू ही बच्चा घ्रेंड करता है बच्चा अब्जर्व करता है तो यही सारी चीजे बच्चे को गर्ब के टाइम पे इफेक्ट करती है अगर मान लीजे कि बच्चा मानसिक रूप से कमजो टाइम होता है उस टाइम पे अगर माँ शारिरीक रूप से कम्जोर है काफी जादा दुबली पतली है तो उसका effect क्या सीधा बच्चे पेड़ेगा कि बच्चा भी उसी रूप से पैदा होगा कि उसमे भी शारिरक कम्जोरีन आ जाएंगी वह भी शारिरक ग्रूप से दुर्बल पैदा होगा, उसमें कमजोरियां आ जाएंगी, या mental ability कम है, तो बच्चा भी मानसी ग्रूप से अगातित पैदा होगा, ठीक है? यह सारी चीज़े क्या है? आंत्रे ग्रूप से effect करती है, अगर मा उस टाइम पे mother जो है, proper food gain नहीं कर रही है, healthy food नहीं ले रही है, तो जो से लेनी चाहिए कि vitamins उसमें होना चाहिए, proper calcium उसमें होना चाहिए, उसका food chart ऐसा बनाया जाता है, जिसमें egg, bread और पनीर वगदर रखा जाता है, ताकि वो healthy food gain करें, ताकि बच्चा भी healthy पैदा हो, वो क्यों रखा जाता है? क्योंकि मा यह सारी चीज़े तो बच्चे के अंदर वो सारी चीज़े, वो सारी developments होंगे, जो होने चाहिए, बच्चा भी healthy पैदा होगा, वो भी शारेरिक रूप से कमजोर नहीं होगा, तो इसलिए जो internal environment है, हमारा बच्चे का आंतरिक रूप होता है, जो आंतरिक वातावरन होता है, वो जनम से पहले इसलिए का होता है, जो उसकी मा के प्रूही बच्चे को effect करती है, अब second point आ जाता है, इसमें बाहर, यानि कि external जो environment उसका होता है, बाहर ये वातावरन क्या होता है, बाहर ये वातावरन को कुछ पार्ट में divide किया गया है, इसमें होता है हमारा भौतिक वातावरन, ओके external य इसमें पहला आता है हमारा भौतिक वातावरन, यानि कि physical environment बच्चे का जो होता है, physical environment क्या होता है बच्चे का, जैसे उसका school हो गया, उसका घर हो गया, तापमान हो गया, ये physical चीज़े ही तो हैं जो हमी naturally मिल रही है, जैसे weather change होते हैं, और बहुत सादा धूप हो रही है, बारिश हो रही है, गर्मी हो रही है, वो सारी बच्चे के body को effect करती है, आपका school का environment आपको effect करता है, घर का environment आपको effect करता है, अगर आपका घर का school का environment बहुत positive है, तो भी आप positivity अपने अंदर gain करेंगे, उसी तरह की आपकी शिक्षा होगी, उसी तरह का आपका development होगा, नहीं रहते हैं तो वहां पर कैन आपका इंटरस्ट पढ़ाई के अंदर नहीं आएगा अगर ऐसे लोगों के बीच रहते हैं आप जहां पर चोरी चकारी जूट जादा बोला जाता है तो आप भी वह चीज़ें करेंगे ठीक है और जो आपका एंवार्मेंट है जैसे बहुत टाइम पर आप पो इफेक करते हैं ठीक है यह सारी चीज़े के आती है हमारी बहुत और वातावरन के इस और अब कि शूषिक है अब इस शोष्ण क्या थैस माजä अ क्या होता है आपका जिस ऑते वरंके गृररते हैं आपके साहथ आपक час प्र ενवार्मेंट होता है आपके society के members होते हैं, आसपडोसी होते हैं, ये लोग भी आपको effect करते हैं, अगर आपके दोस्त अगर बहुत अच्छे हैं, तो वो आपको अच्छी चीज़े सिखा सकते हैं, आप वहाँ पर क्या है, positive चीज़े गें कर सकते हैं, बहुत educated बन सकते हैं, अगर आपके friend circle ऐसा है कि जहाँ पर सारे पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, और educated family से belong करते हैं, आपके teachers आपको proper guidance प्रोवाइड करा रही हैं, तो आप भी महाँ पर क्या हैं, वो सारी चीज़े सीखते हैं, आप भी बहुत अच्छी बढ़ाई करेंगे, और उनको देखा देखी, आप भी teacher है, एक ideal है, और उनकी personality ऐसी है, जो आपको एकदम attract करती है, कि अपनी teacher की तरह बनना है, एक ideal teacher है, उनकी जो values हैं, या रिस्पेक करती हैं, जो उनका behavior है, वो बहुत positive है, तो आप उससे effective होते हैं, कि मुझे भी ऐसे behave करना है, मेरी भी personality ऐसी हो, ये सारी चीज़े, आप लेख के सीखते हैं, अपने environment के अंदर, कि मेरे parents बहुत well educated हैं, तो मुझे भी पढ़ाई करना है, अपने parents की तरह बनना है, अपने दादा-दादी की तरह बनना है, कुछ families में आपने देखा होगा न, जो families, armies और 4G, ये सब families से belong करते हैं, तो उनके बच्चे भी क्या है, व बच्चे का जो social environment होता है, बच्चे को, बहुत जादा उसको effect करता है, उसके development को, ठीक है, उसके बाद आता है, उसके बाद आता है, बच्चे का मानसिक environment, यानि कि मानसिक वातवरन, यानि कि emotions, sorry mental, ठीक है, अब बच्चे का मानसिक environment होता है, जो environment होता है, वो बच्चे को कै से एफेक करता है कि आपका मालीजी ज्यादा IQ लेवल नहीं है या ज्यादा आपको knowledge नहीं है लेकिन आपके teacher के तुरू आपके parents के तुरू अगर आपको proper guidance दी जाए तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं जितना आपको नहीं पता उससे भी ज्यादा अच्छा कर सकते हैं सीख सकते हैं अचीव कर सकते हैं लाइफ में फॉर एक्जामपल जरूरी नहीं कि आपके parents आइस नहीं बने collector नहीं बने वह doctor है या teacher है या फिर कुछ भी नहीं है normal मज़ूरी करके आपको पढ़ा रहे हैं तो उनके बच्चे भी क्या collector बन सकते हैं इस बन सकते हैं उनको किस चीज़ की जरूरत होती है उनको एक ऐसे environment की जरूरत होती है चहां पर उनको guidance provide कर आई जा सके उनको निर्देशन दिए जा सके उनकी counseling की जा सके उनकी जितनी mental ability उसको strong किया जा सके positivity डवलेप की जा सके या फिर उनको उसके scopes बताए जा सके तो एक mental ability या मांसिक environment उसका ऐसा डवलेप किया जा सके उसके teachers parents और किसी भी social worker या psychologist के दुरू ताकि वो बच्चा अपनी mental ability को control कर सके और एक प्रॉपर वे में अपना development कर सके और उसके बाद आता है samveigatma जानी की emotions last हमारा बहाया वातावरन के अंदर point है samveigatma जानी की emotion emotion जो वातावरन होता है आपका emotion environment होता है वो कैसा होता है कि आपने देखा होगा कई बार आपको कुछ और करने का मर हैं ठीक है आपको मालीटी dancer बनने का मना है या singer बनने का मना है मौडलिंग करने का मनना है लेकिन जो आपके parents है ना वो आपके उपर एक ऐसा इमोशन, environment create कर देते हैं, एक ऐसा emotion अत्याचार करते हैं, कि वो बोलते हैं, आपको तो doctor ही बनना है, नहीं आपको engineering ही करनी है, तो वहाँ पे आप क्या हैं, उस रूप में, वहाँ पे आपको environment effect करता है, कि आप वहाँ पे mental ability अपनी इस तरह से प्रभावित कर लेते हैं, कि actor बनने का था, dancer या singer बनने का था, तो वहाँ पे जो emotional environment रखा जाता है, कि emotional अत्याचार गिया जाता है, वो चीजे क्या हैं, आपको effect करती है, बच्चे के development को, ठीक है, तो वहाँ पे कुछ चीजे ऐसी भी होती हैं, कि बहुत positive way में आपको effect कर रही हैं, और कुछ बहुत negative way म आपको effect कर रही हैं, तो यह सारी चीजे मैंने बता दिया, आपको first आपको पता चल गया है, वातावरन क्या होता है, जो हमें हमको घेरे रखता है, यह हमने discuss करी लिया है, यह हमें घेरे रखते हैं, जनम से पहले से लेकर, मिर्तियू तक, यानि कि जब तक हमारी death नहीं हो हो जाती हम तब तक अपने environment से जोड़े रहते हैं, और environment की थुरू हमारा development किसी ना किसी रूप में effect होता रहता है, अब आंत्रिक यानि कि जो हमारा internal environment था, वो भी हमें effect करता है, अपनी मा के थुरू effect करता है, जैसा वो खाएंगी, जैसा उनका शारीरिक है, मांसिक है, वै social environment उसको effect करता है, उसका mental और emotional environment उसको effect करता है, जिससे बच्चे का development या तो बहुत अच्छा हो सकता है, या बहुत बेकार हो सकता है, ठीक है, यह सारी चीज़े हैं, अब यह वाला point यहीं पर finish होता है, तो next video में next point स्टार्ट करेंगे, थांक्यू Good morning friends, I'm Swati Singh, आज के हमारी इस वीडियो के अंदर जो हम पढ़ रहे थे अब तक, फिजिक, यह सौरी, heritage and environment, वंशानुकर्णव और वातावरण, इससे पहले वाली वीडियो के अंदर आप चेक कर सकते हैं, हमने वहां पर heritage क्या होता है, environment क्या होता है, और कितने type के environment होते हैं यह साइवी सीजें डिसकस कर चुके हैं, आज हम अपनी इस वीडियो में पढ़ेंगे वातावरण के प्रभाव यानकि effect of environment on a child, बच्चे के उपर वातावरण का क्या प्रभाव पढ़ता है, वातावरण का जो प्रभाव पढ़ता है, वो बच्चे के उपर किस रूप में पढ़ता है, यह हम इसके अंदर पढ़ेंगे, क्योंकि बच्चे का जब बर्थ होता है, उसके बाद वो किस से रिलेट होता है, हमारे environment से जुड़ता है, जहां पर उसकी family होती है, उसकी society होती है, उसके friends होती है, school होता है, college होता है, यह सारी चीज़े क्या है, उसका जब जब तक मिर्तिय यापन तक जब तक उसका जनम रहता है, तब तक वो सारी चीज़े उसके साथ environment चलता रहता है, वो कभी भी finish नहीं होता है, ठीक है, तो इसलिए heredity और environment क्या थे, यह तो हम समझ चुके है, अब उसका असर किस रूप में बच्चे के उपर पढ़ता है, द आपको जो हम यह पढ़ा रहे हैं कि environment और heredity आपको पढ़ना important है, वो इसलिए तो important है, जब आपको यह पता चलेगा कि heredity का और environment का बच्चे के उपर यह impact पढ़ता है, तो हमें यही सारी चीज़े तो हटानी हैं बच्चे के उपर से, ताकि उसका proper way में development हो सके, जो impact गल समझनी ज़रूरी हैं, कि यह सारी चीज़े कि रूप में बच्चे के उपर impact करती है, और बच्चों के लिए short out ढूना है, कि हाँ यह सारी चीज़े बच्चे को impact कर रहे हैं, तो हमें ऐसी teaching देनी चाहिए, ऐसा remedial देना चाहिए, ताकि यह सारी चीज़े बच्चों को, के development को impact ना करें, तो इसमें हमारा first point है, शारीरिक विकास को प्रभावित करती है, first, कि impact on physical development, जो हमारा environment होता है, वो बच्चे के physical development पर impact करता है, यानि कि शारीरिक विकास को प्रभावित करता है, शारीरिक विकास को कैसे प्रभावित करता है, देखें, जो हमारा body structure होता है वो मा के गर्व में बन जाता है, लेकिन जब उसका development start होने लगता है proper way में, जब बच्चा एक साल का होता है, दो साल का होता है, पांच का होता है, पंदरा का होता है, जो उसकी stages बढ़ती है, जैसे जैसे उसकी height बढ़ती है, weight बढ़ती है, तो वो क्या है, वो हमारे environment से related है, वो कैसे related है, environment का कैसे हमारे physical development पे असर पड़ता है, for example, बच्चे जैसे आजकल आपने देखा ही है, कि new generation के जितने भी बच्चे है, वो junk food बहुत खाते है, कभी उनको pizza चाहिए, कभी burger चाहिए, cold drinks चाहिए, ये वो, तो वो घर का खाना avoid करते हैं, तो अगर घर का खाना नह खाएंगे proper, उनको nutrition proper नहीं मिलेगा, portion तत्व नहीं मिलेगे proper मातरा में, तो उनका विकास शारेरिक रुख जाएगा, तो इसलिए अब जिसे बच्चे है, junk food खाने लगते हैं, तो उनका क्या होता है, weight जाधा बढ़ जाता है, कई बच्चे अपनी उमर के पहले से 10 साल के ह 12 साल के आपने बहुत मोटे मोटे देखे होंगे, काफी जाधा weight gain कर लेते हैं, अपनी age के according, तो वो भी क्या है, हमारा physical development उसे इंफेक कर रहा है, हमारा environment ही तो कर रहा है, क्योंकि ये सारी environment की चीज़े है, environment में हमें मिलती है, हमारी social life में हमें मिलती है, और बच्चे घर का खाना avoid करते हैं, तो इसलिए उनको proper nutrition नहीं मिल पाता है, जिसकी वज़े से उनका जो शारिरिक विकास है, वो नहीं हो पाता है, वो क्या है, कई बार दुबले पतले रह जाते हैं, चलो अगर कोई slim है, तो doesn't mean कि उसके अंदर उतने nutrition नहीं है, जो vitamins हमें चाहिए, जो calcium हमें तो आपको जब भी आपको ऐसी diet रखें बच्चों के लिए, कि आपको proper nutrition प्रापत हो, जिससे आपका physical development भी proper way में हो, आपकी height अच्छी होगी उससे, एक आपका जो body structure है, वो भी काफी shape में रहेगा, ठीक है, तो यह सारी चीज़े क्या है, हमारे physical development है, उस पे impact करते है, direct environment क चीज़े, ठीक है, बच्चा जैसे, for example, यह भी है, कि बच्चा, अगर माल लिजे, किसी के parents की कम height है, और हमें heritage के थुरू हमें भी कम height में लिए, तो वो अपने environment से कैसे connect होके, उसको बढ़ा सकता है, positive way में, वो इस तरह से बढ़ा सकता है, कि अपने friends के साथ include होके, वो प मानसिक विकास, बच्चे का mental development पर impact करता है, मानसिक विकास पर प्रभावित होता है हमारा environment, यानिकि जो बच्चे का mental development है, उस पर भी impact करता है, उस पर कैसे करता है, for example, लाइक माल लिजे, बच्चे जैसे आजकल movies बहुत देखते हैं, TV देखते हैं, crime patrol देखते हैं, cartoons देख कुछ बच्चे crime patrol देख रहे हैं, दो बच्चे crime patrol देख रहे हैं, same episode, ठीक हैं, अब उसके अंदर crime के बारे में दिखाया जाता है, कि माल लिजे किसी का crime किनाप कर लिया, किसी का murder कर लिया, एक बच्चे ने तो उसको positive way में लिया, अपनी mental, जो उसका mental development है, उसमें उसमें positive positive way में लिया, मांग सिखता हो मैं अपनी कि मुझे इन सब चीजों से aware रहना है, कभी किसी के साथ बाहर ऐसे unknown के साथ नहीं जाना, ममी बापा को inform करके जाना है, कही पर भी जाना है, कोई भी गलत चीजे नहीं करने हैं, और दूसरे बच्चे नहीं क्या किया उसको negative way में ले लिया, उसने उससे क्या चीजे लर्न कर ली, उसने ये चीजे उससे लर्न कर ली, कि हाँ मैं कैसे कैसे kidnapping कर सकता हूं, क्या-क्या tricks सो सकती है murder करने की, मुझे क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं, क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, तो दोनों बच्चों ने देखा ही same ही चीज, लेकिन उनकी mental ability के उपर है, वो कि आप उसको positive लेते हैं या negative लेते हैं, ठीक है, तो इसी रूप में जो मानसिक विकास होता है बच अच्छे से बात करते हैं, उसकी respect करते हैं, उसकी feelings को समझते हैं, तो बच्चा भी माप भी क्या है, आपके साथ एक अच्छे positive वे में connect होगा, अगर उसे कोई problem है, तो वो आपके साथ share करेगा, अगर life में उसको कुछ help चाहिए, तो भी वो आपकी help लेगा, यह सारी चीज हैं, और उसका baby रहता है, ठीक है, लेकिन उसमें क्या है, parents अपनी दोनों working हैं, और अपने आपने ही खोई रहते हैं, कि सुबा को office चले गए, शाम को वापस आए, फिर थोड़ा अपना जो भी उनका pending work है, वो finish किया, घर की household works की और अपना सोने चले गए, फिर सुबा उठ है, फिर सेम रूटीन, तो मतलब वो बच्चे को proper time नहीं दे पा रहे हैं, जो बच्चा है, वो जाला तर मेट के पास ही रहता है, यह school में रहता है, अपने friend के साथ, तो वो क्या है, धीर धीरे बच्चा अपना एक depression में चला जाएगा, आपके साथ इतना socialized नहीं होगा, य बुलकुल इतना depression में चला जाता है, वो मांसिक रूप से कमजोर होने लगता है, बोलना कम कर देता है, तो इससे गया, उसका development effect होता है, ठीक है, I hope यह वाला point पी आपको clear हो गया होगा, मांसिक विकास, कि mental development पे कैसे effect करता है हमारा, हारी, वो sorry, बातावरन हमारा environment, उसके ब बुद्धी पर प्रभाव, यानि कि impact on intelligence, intelligence पे हमारा environment कैसे effect करता है, जब छोटा सब अच्छा होता है, तो वो कैसे सीखना सीखता है, अपने intelligence level को कैसे बढ़ाता है, जब छोटा होता है, तो अपने parents को देखके, अनुकरन के द्वारा observe करके, चीजे सीखता है, फिर उससे बड़ा होता है, तो वो school में जाता है, school में जाके, वहाँ पे teacher से सीखता है, तो वो social life, यानि कि अपने environment से connector है, तो वहाँ पे चीजे सीखता है, कई बार ज़रूरी नहीं है, कि आप जो किताबों में पढ़ते हैं, सिब वही आपके learning है, वही आपके intelligence level को बढ़ा रही है, आप किताबों से अलग भी बहुत कुछ सीख सकते हैं, आप TV से सीख सकते हैं, बहुत सारी चीजे, अपने friends से कुछ चीजे सीखते हैं, अपने parents से कुछ चीजे सीखते हैं, वो practically कुछ चीजे आप daily life में करके सीखते हैं, जैसे मान लीज़े कि एक बच्चा बस में travel कर रहा ठीक है, वो अपने school जा रहा है या college जा रहा है, और जिस direction में bus जा रही है, बच्चा उसी direction में face ना करके, दूसरी direction में face करके उतरता है, मतलब अगर इस direction में bus जा रही है, तो मैं पीछे की side अपना face करके उतरता हूँ, जब bus थोड़ी slow होती है, तो मैं पीछे की side face करके ए वादा होते है तो आपने फर्स टाइम ऐसे किया क्योंगी गिरकर आप क्या हैं सीधा बस के टायर के नीचे आ सकते हैं महाँ पर एक्सिडेंट का केस आपके साथ हो सकता है तो नेच्स ताइम जब आप गए तो आपको किसी ने बस के अंदर ही बताया कि बेटा कभी भी उतरो तो opposite direction करके नहीं उतरते हैं, बस की same direction में उतरते हैं, अगर बस ऐसे चल रही है, तो आप उसी की movement में, यानि की slow motion में, उसी की side press करके उतरी है, जब आपका body movement थोड़ा slow हो जाएगा motion, तो आप turn कर सकते हैं, then आप turn कर सकते हैं, क्योंकि उस time पे आपको जटका नहीं लगेगा क्योंकि आप भी जो गती है, जो speed है बस की, आप भी उसी speed की side जा रहे हैं, ठीक है, तो ये भी क्या की है, बच्चे ने ये भी तो learning ही की है, एक तरह से उसका intelligence level में increment हुआ है, क्योंकि उसने book से तो सीखी नहीं है चीज़े, ये कैसे सीखी है, अपने environment से connect होके, अपने parents से या अपने social life में जो बाकी लोग है, उनसे connect होकर बच्चे ने ये सारी चीज़े सीखी है, ठीक है, तो ये सारी चीज़े क्या है, हमारे mental ability और intelligence को effect करती है, जो हमारा environment है, effect ऐसे कर रहे हैं, मैंने तो ये positive चीज़ सीख ली, ठीक है, लेकिन अगर मुझे कोई गलत शिक्षा दे रहा है, कोई गलत बात बता रहा है, तो वो हमें negativity way में impact कर सकती है, लाइक अगर मुझे कोई बोले कि cigarette पीना बहुत अच्छा है, इसके लिए, आपको पीनी चाहिए, और आजकल का culture है, आजकल के status है, हर लोग अपनी status दिखाने के लिए, या अपने आपको superior दिखाने क करते हैं, आप भी कर सकते हैं, तो यह सारी चीज़े अगर मैं start कर दूँ, तो मेरे उपर क्या होगा, environment का गलत impact हुआ, क्योंकि मैंने यह सारी चीज़े क्या है, अपने environment से ही सीखी है, तो मैंने वहाँ पे negative point अपने gain कर लिए है, वहाँ पे ठीक है, तो यह सारी चीज़े क गया थी, environment का impact मेरे intelligence level पर पर, ओके, यह भी third point भी हो गया, then fourth point आता है, वेक्तितव पर परभाव, impact on your personality, environment हमारी personality पर भी effect करता है, बच्चे के personality की सूप में केवल खाना, पहनना, और यह मतलब पहनना, चलना, यह सब personality नहीं होती है, way of talking, way of walking, यह सारी चीज़े क्या होती है यह भी आपकी personality को दिखाते हैं, कि आप किस रूप से किसी के सामने बात करके, अपनी personality को दिखा सकते हैं, कि हाँ, very good personality, पर जैसे हम बोलते हैं, कि अमीता बच्चन को देखिए, कि बहुत अच्छी personality है, because, कि height के according, और पहनावे के according, way of talking के according, क्या है best personality है, तो इसी लिए, ऐसी ही चीजे, जब environment से हम connect होते हैं, तो यह सारी चीजे हमाई personality को effect करते हैं, कैसे जैसे हम environment में रहते हैं, अपने social life में रहते हैं, वहाँ पे आप जैसा आच्रन करना सीखेंगे, जैसा दूसरों को observe करेंगे, जैसी बाते करना सीखेंगे, अगर आप ऐसे environment में कही रह रह पोलनी सीखेंगे, और वैसे ही चीजों में ढलते चला जाएंगे, वो आपकी personality को effect करती है, ठीक है, वहाँ पे आपकी personality effect होगी, और आप ऐसे educated family से belong करते हैं, superior family से belong करते हैं, ऐसे environment में रहते हैं, जहाँ पे सारे पड़े लिखे हैं, या आपको ऐसा positive environment create कर रहे हैं, आपके मतलब एक पड़े लिखे की तरह बाते करोगे, ठीक है, आप बोलते हो ना कि जैसे जाहिल बोलते हैं, कि जाहिल गवार, कुछ पता नहीं है, ऐसी बोलके चला गया, क्यों बोलते हो, क्योंकि उसका way of talking अच्छा नहीं होता है, ठीक से बात नहीं करता, या गाली देता है, या कुछ पता नहीं होता, मतलब इस तरह से, आप उसके इंटेलिजेंस तो बैटके अब्जर्ब नहीं करते हैं, कि इसका mental ability कितनी है, IQ level कितना है, नहीं बोलते हैं, आप आपके बास इतरा time भी नहीं होता है, कि आप यह सारी चीज़े आप अब्जर्ब करने बैटों कि हा हमारा environment सबसे जादा हमारी personality को भी effect करता है, किसी भी बच्चे का, तो as a teacher आपको यह ध्यान रखना है, कि बच्चों को एक ऐसा positive environment create किया जाए बच्चे के सामने, जिससे बच्चे positivity ही gain करे, negative कुछ ना लोग, और as a teacher आपको भी बच्चे के सामने ऐसे ही चीज़े करनी चाह जो के साथ classroom में abusing कर रहे हो, या partiality कर रहे हो, या उनसे तू तड़ाक से बात कर रहे हो, बत्तमीजी से बात कर रहे हो, या उनको dart, पिटाई लगा रहे हो उनकी, तो यह सारी चीज़े क्या है, बच्चा भी अपने friend circle में करेगा, फिर घर में करेगा, फिर वो इनी सब ची personality उसके सामने रहोगे, good personality of a teacher रहोगे, तो बच्चे भी आपको उसी रूप में देखके, वो अच्छी चीज़े ही सीखेंगे, ठीक है, उसके बाद आता है आपका जुडवा बच्चों पर प्रभाव, impact a twine children, यानकी twins जो होते हैं, जुडवा बच्चे सुने हैं आपने, जुडवा बच्चे भी परते हैं, दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के कैसे होते हैं, एक तो बिल्कुल सेम होते हैं, जिनका शकल सूरत बिल्कुल सेम होते हैं, height, weight सब सेम होते हैं, आप उनको आपस में सामने सामने खड़ा कर दो, तो पहचान नहीं सकते हैं, जैसे प वो twin child होते हैं, twins होते हैं, उनमें कुछ minute या कुछ घंटों का फरक भी होता है, लेकिन उनकी शकले भी different होती है, उनकी रहन सेहन, उनका खान बन या उनकी habits भी अलग होती है, और उनका behavior है वो भी अलग होता है, ठीक है, सब चीजों में वो different होते हैं, आप उनको, और ऐसा भी किया ही होंगी, और जो second type है, जिसके अंदर differences पाया जाते हैं, वो कोई एक लड़का लड़की भी हो सकती है, या दोनों लड़की भी हो सकती है, दोनों लड़के भी हो सकते हैं, लेकिन वो बिल्कुल different होते हैं, अब इसमें एक experiment हुआ था, उसमें हमारे environment ने कैसे twins के जोड़ो को रखा गया था, उसमें क्या किया गया, कि दो बच्चे for example कि कुछ बच्चों को क्या था, एक educated environment दिया गया, जहां पर बहुत पड़ा लिखा, और सारी facilities available थी, well-managed environment था, एक ऐसा environment दिया गया, ठीक है, और जो दो बच्चे थे बाकी, जो दो और twins child थे, उनको अलग-अलग दिया गया, उनको कैसा दिया गया, एक को बहुत अच्छा और एक को बेकार, मतलब, well-managed नहीं था, और uneducated environment था, उसके लिए इस type से, तो जब बाद में conclusion के according, और evaluation के according, हमने जब बच्चे बढ़े हुए, और यह चीज़ सामने आई, result सामने आए, तो पता च चला, कि जिन बच्चों को हमने well-educated उसमें रखा था, एक जैसे environment में, तो वो लोग वैसा ही सीखे, वैसा ही पड़े, वो भी आगे चलके बहुत well-educated रहे, बहुत well-managed रहे, बहुत superior, मतलब, status, high-five, qualified रहे, वैसे वाले बच्चे रहे, और जिनको अलग उसमें रखा गया था, और एक को नहीं रखा गया था, उनके बीच में क्या था, बहुत जाधा differences देखने को मिले, कि वो बच्चे अच्छे से behave नहीं करते थे, बहुत कम behave, मतलब, अच्छे से behave नहीं करते थे, और abusing करते थे, जाधा पड़े भी नहीं थे, गंदी आदते उन्होंने जाधा तोरी चका री ये सारी चीज़े, ठीक है, तो जो पहले वाले ट्विंस बचों के अंदर differences देखे गए थे, वो केवाल एक-डो differences देखे गए थे, कि 19-20 का फरक देखा गया था, और पढ़ता है है इसे पहले वली में हमने बात करी थी कि वातावरण का क्या प्रभाव पढ़ता है देन अब हम बात करते हैं कि है यानि कि वंशानुकर्म का क्या प्रभाव पढ़ता है चाइल्ड के ऊपर ठीक है तो उसमें बात कर लेते हैं अभी जब हमने पहले बात करी थी उसमें environment से related बात करी थी अब heredity का भी तो प्रभाव पढ़ता होगा ना जैसे बच्चे individual differences लेकर पैदा होते हैं सबके माबाप के अलग genes और अलग heredity होती है उसके according ही बच्चे पैदा होते हैं तो उसका क्या प्रभाव पढ़ता है अगर उनका अलग-अलग mental ability सबकी अलग होती है physical development सबका अलग होता है physical development और रंग रूप यह सब तो हम अपने genes के according और heredity के according ही लेकर पैदा होते हैं ना यह ऐसा तो नहीं है ना कि environment से हमें मिलता है हम चाहें तो शारुक खान मन जाए सर्मान खान मन जाए वो चीज़ तो नहीं हो सकती तो इसलिए अब यह देखना है कि heredity का impact पड़ता है बच्चे के ऊपर जिससे as a teacher आपको यह समझते भी चीज़े करनी है कि अगर बच्चा ऐसा है तो हम उस पर किस रूप से काम कर सकते हैं उसके लिए कौन सी ऐसी चीज़े फैसिलिटीज प्रोवाइड करा सकते हैं जो बच्चा प्रॉपर वे में सीखने के लिए काबिल हो सके ठीक है आप पीछे चारके उसकी हैरेडिटी तो चेंज नहीं कर सकते है क्योंकि वो उसको अपने पेरंस के अकॉर्डिंग मिलिया लेकिन आप उसमें कुछ इंप्रूव्मेंट जरू कर सकते हैं जिससे वो आगे उसके लर्निंग में हेल्फुल हो तो इसमें फर्स इंपेक्ट है समाजिक इस्तिती पर प् करता है कैसे अगर माली जे किसी के पेरंस डॉक्टर हैं तो इंटेलीजेंटी हैं और काफी अच्छी फामिली से बिलॉंग करते हैं वेल मैंट होंगे अच्छी स्किल्स होंगे उनके पास तो बच्चर जब ऐसे एंवार्मेंट में पैदा होगा तो उसके अन्दर जो करेगी उसके social status को effect करेगी वो ऐसी चीजों में रहना पसंद करेगा ना जहां पर उसका लेवल का status हो अब वो किसी मज़दूर के बच्चेके साथ नुक्ते के साथ तो अपना खाना खाना नी करेगा राई या उसके साथ घुमे उसके पैदा होने के बार जब वो उसको social environment ऐसा मिलता है जो उसको उसी रूप में effect करता है वो चारो तरफ अपने यही सारी चीज़ देखता है डॉक्टर इंजीनियर यह सब तो वो उसी रूप में ढ़लता हुआ आगे बढ़ता चला जाता है ठीक है तो हमारे social status को effect करती है हमारी heredity and एक और चीज़, social status को इस रूप में भी effect करती है हमारी heredity कि जो बच्चे हैं वो सभी में क्या है individual differences पाय जाते हैं, दो बच्चे कभी भी समान नहीं रहते तो वहाँ पर क्या है जब बच्चे की अंदर ही differences पाय जाते हैं तो उनकी हर चीजों में difference पाया जाएगा उनकी सोचने की शक्ती अलग होगी, उनका काम करने का तरीका अलग होगा किसी बच्चे को बोलना जो जिसकी जादा develop abilities है या जादा अच्छा सोचता है वो तो ही करेगा मैं तो डॉक्टर ही बनुगा और दूसरा बच्चा क्या सोचेगा कि नहीं मैं तो मज़़ूरी बनुगा मुझे तो पड़ाई लिखाई करनी नहीं मैं तो labor गिरी कर लूँगा लोहा पीट लूँगा तो वहाँ पे क्या होगा automatically social status आ गया कि एक बच्चा बहुत superior हो गया एक inferior हो गया तो उसका lifestyle भी change हो गया वो गाडियों में घूम रहा है वो बसे इसके दखके खा रहा है उस पर auto के पैसे भी नहीं है वो luxury life जी रहा है तो यह सारी चीज़े क्या है हमारे social status में फरक डालती है ठीक है यह starting से ही आती है यह सारी चीज़े जब बच्चा पैदा होता है यह नहीं कि बच्चा पैदा होने के बाद 10 कली 12 कली अब तू नहीं पढ़ा तो हम क्या करें अब तू मस्जूरी करेगा या तू बहुत अच्छा पढ़ गया तो बहुत अच्छा किसी अच्छे status पर बैठा होगा नहीं यह यह सारी चीज़ें की जो शुरुवात होती है वो सबसे पहले हैरेडिटी के अकॉर्डिंग ही होती है बच्चे की जो mental ability और intelligence level हमारा effect करता है वो हैरेडिटी से ही करता है बाद में जाके आप उसको environment के थ्रू उसको बड़ा और घटा सकते हो ठीक है second point आता है इसमें मूल शक्तियों पर प्रभाव अब आता है impact on core strength इसमें क्या है यह जो point दिया था हमारा यह थ्रॉंडाइक ने दिया है इन्होंने बोला था कि बच्चे के अंदर मूल प्रवर्तियों पर प्रभाव डालती है हमारी हारेडिटी जो बच्चे के emotions होते हैं न जिसे पैदा होने के बाद हमारी primary चीज़ें क्या हैं जिनको हम प्रात्मिक्ता देते हैं कि घर होना चाहिए खाने के लिए खाना होना चाहिए पीने के लिए पानी होना चाहिए यह सारी चीज़ें हमारी first need होती हैं उसके बाद हम कहीं सोचते हैं कि गाड़ी होनी चाहिए गूमने के लिए luxury life के बारे में सोचना शुरू करते हैं यह सारी विलासिता की वस्तुओं के बारे में हम तब सोचते हैं जब हमारी first primary needs पूरी हो जाती हैं तो इसी रूप में जब बच्चे की मूल प्रवर्तियां पूरी होने लगती है हारी डिटी के according जो हमें मूल प्रवर्तियां मिलती हैं जैसे बच्चा पैदा होने के बाद क्या करता है अपने expression और अपने emotions के तुरू अपने माबाप को बताता है कि मुझे क्या चीज चाहिए क्या चीज नहीं चाहिए फिर वो अमूठा चूसना शुरू कर देता है प्यार का अमूठा चूसता है या कुछ ना कुछ ऐसी सब के अंदर बच्चों में habit होती है जिससे कोई birth mark होता है, तो parents में होता है, तो बच्चे में आजाता है, ऐसी कुछ birth habits होती है, कि mom थी, अंगुठा चूसी थी, तो बच्चे थी ने भी अंगुठा चूसना शुरू कर दिया, तो इस तरह की छीजे हम बोलते हैं ये सारी हमें herodity के according मिलती है, ठीक है? तो mood प्रवर्तियों पर प्रभाव डालती है क्योंकि जिसके parents नहीं करते उनके बच्चे भी नहीं करेंगे और जिनके parents करते थे या आगे दादा दादी में कोई वो थी तो उनके बच्चे भी करते होंगे ये सारी चीज़े तो mood प्रवर्तियों पर भी प्रभाव डालती है उसके बाद आता है Versailles की योग गता पर प्रभाव impact on business ability अब business ability से हमारा heritage से क्या संबंद है क्या connection है business तो बहुत दूर की बात है अभी तो जनम हुआ है बच्चे का यह जनम नहीं हुआ वो बर्त में है business पता नहीं कब जा कि वो करेगा 30 साल की उमर में 25 साल के बाद तो अभी इसे business का क्या संबंद उसे business का संबंद इस परकार है कि बच्चा जब जनम लेता है या जनम लेने के बाद जैसा वो अपना social environment देखता है heritage में जो genes उसके आ जाते हैं जैसे बोलते हैं बनिये का बेटा बनिया कि बनिये बड़े कंजूस होते हैं या बड़े business minded होते हैं तो ऐसे ही उसके बेटे में वो चीज़े आ जाती हैं कि वो भी थोड़े business minded होते हैं कंजूस पना दिखाते हैं हर चीज में, तो ये सारी चीज़े क्या है, हरेरिटी के अक्वार्डिंग आती है, और बाद में जब बच्चा, जिसके पेरंस अपने बिजनस में होते हैं, उनका अपना बिजनस सेट अप होता है, तो बच्चे भी उसी रूप में, उसी को अपने पेरंस के बिजनस मड़ाने में, आगे में लग जाते हैं, उन्होंने अपनी जो प्राइमरी नीड थी, प्राइमरी एजुकेशन थी, वो कंप्लीट कर लेते हैं कि ग्राजुशन, पोस्ट ग्राजुएट कर ली, फिर अपने फादर के बिजनस में उनका सपोर्ट करते हैं और उसको आगे बढ़ाने के लिए help करते हैं तो ऐसे ही जो चीजें है business ability को क्यों effect करती है हमारी heredity क्योंकि हमारी मानसिक्ता ऐसी होती है कि हमारी सोचने की शमता ऐसी होती है हमारी चीजें ऐसी होती है कि ये सारी चीज़े बच्चे के उस पे effect करती है अगर कोई किसी के parents बहुत जादा intelligent है आई-स और collector लगे वे हैं तो उनके बच्चे भी उनमें ये ability, heredity के according ही पहले आ जाती है कि वो कोई भी website अपना चुनते हैं तो ऐसी रूप से चुनते हैं या तो वो collector ही बनते हैं या उससे उपर भी निकल जाते हैं ऐसा नहीं है कि वो मज़ूर बनके रह जाते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको पता चल गई उसके बात है शारिरिक लक्षणों पर प्रभाव इंपेक्ट on your physical ability फिजिकल अबिलिटी तो आपको पता है हम जब से ये चेप्टर पढ़ रहें तब से ही डिसकस कर रहे हैं हैरेडिटी के अकॉर्डिंग हमें physical ability हमारी वो structure ready होता है जब बच्चा मा के गर्ब में होता है तब भी हमारी physical जो structure ready है जो संरचना होती है बच्चे का हाथ बनता है धड़ बनता है सिर बनता है पैर बनते है आइस बनते हैं इस सारी चीज़ा क्या है बच्चे के गर्ब में ही बन जाते है फिर हैरेडिटी के according ही हमारा physical development होता है जीतनी mom, dad या parents की high height होती है उतनी ही बच्चे की होता है जैसे भाबाब का color होता है वैसे ही बच्चे का होता है ठीक है और जैसे face cut होता है वैसे भुहरे जीज़ है ठीक है तो बच्चे का हारेडिटी हमारे फिजीकल रूप को भी इंफेक्ट करता है कोई बच्चे बहुत ज्यादा सुन्दर हर चीज़ से 100% कि बहुत हाइट में अच्छे हैं आप जैसे एश्वरियर आया है आप उसको देखते हैं कि लंबी भी है इतनी ज्याद यह होते है कि केट्रीना केफ और एश्वरियर आय यह सब ठीक है क्यों क्योंकि हम उनको देखते हैं इस रूप में डेली कि हाँ यह पिल्कुल 100% है अपने चीज़ में उसको क्या है वो अपनी हारेडिटी के तुरूप अपने पेरंस से मिली है ठीक है ऐसे ही कुछ और फीचर्स जादा अच्छे नहीं होते हैं कि वो देखने में अच्छे लगें ठीक है तो जो हमारा फिजीकल एबिलिटी है उसको भी इंपक करती है हमारा हारेडिटी उसके बाद आता है बच्चे का चरित्र एवर महानता का प्रभाव यानिकि इंपक्ट ऑन करेक्टर इसमें कया होता है कि बच्चे का जो हेराडिटी के ऐकरॉडिंग है इस हमें कैसे मिलती है फूर एक्जाबबल अगर किसी के पेरेंस end चोर है चोरी चकारी करते हैं गाली देते यह गलत कामों में हैं ड्रग माफिया यह सारी चीज़े तो ये सारी चीज़े बच्चों में क्योंकि उसको moral values सिखाने वाला कोई होता ही नहीं है, उसके parents खुद ही ऐसे हैं, जिनमें खुद moral values नहीं है, कि respect कैसे करनी हैं, गलत आदतों से दूर रहना है, bad habits के नहीं करनी है, cigarette दारू, यह सब बुरी चीज़े हैं हमारे शरीर के लिए भी और वैसे society के according भी, तो वो बच्चों को सिखाएंगे ही क्या, वो तो खुद नहीं सिखाएंगे न, वो सिखाएंगे भी नहीं, और heritage में उनके parents में हैं, तो वो automatically बच्चे के अंदर आजेंगी, कि बच्चा abusing करने लगेगा, और बड़ों का सत्कार नहीं करेगा, किसी से अच्छे से relation नहीं बन पाएगा, यह सारी चीज़े भी क्या हैं, जैसा माबाप का चरित्र होता है, वैसा ही बच्चे का चरित्र निर्मार हो जाता है, अब इसमें आपने movies में देखा होगा, कि जैसे वो होती है न, प्रेस्टिउशन होती हैं, वैश्या वेगरा होती हैं, तो उनकी बच्चे जो हो जाते हैं, वो भी उसी रूप में ठल जाते हैं, क्यों? क्योंकि उनको environment भी ऐसा provide नहीं किया जाता है, कि उनको बहुत अच्छी education दी जा सके, या उनको अच्छे से separate, उनको corner दिया जा सके, जिनसे उनका environment के थुरू, उनका development किया जा सके, अब heredity के according तो वो चीज़ उसमें आ गई है, क्योंकि उसकी मा ये काम करती है, उसके जब बर्त में थी वो चीज़े तब आ गई है, और बाकी उसका जो, जिस environment में वो रहती है, बाकी कसर उसमें पूरी हो जाती है, ठीक है? तो इस वाली topic के अंदर हमने impact, effect जो थे हमारे effect of heredity और effect of environment on the child, ये दोनों cover कर लिया है कि कैसे बच्चे के उपर heredity का impact परता है और कैसे बच्चे के उपर environment का effect परता है, जो उसके development को effect करता है, अब वो positive में भी effect कर सकता है और negative में भी effect कर सकता है, आप जैसा बच्चे को environment देंगे, जैसे बच्चे के parents होंगे, वैसा ही बच्चे के अंदर वो चीजे abilities observe होंगी, ठीक है, इसी के साथ मेरी ये video finish होती है, next video में इसी के उपर अगर एक topic रह गया है, उस पर बात करेंगे, अब इसके अंदर ये जो हमारा topic है, heredity और environment, उसमें एक point हमारा ये है कि व कौनों चीजे अलग-अलग पड़ी, कि environment क्या होता है, वो कैसे impact करता है, और heredity क्यों होती है, वो कैसे impact करता है बच्चे को, ठीक है, अब ये आपस में कैसे related है, वो बात पर देखते है, first of all मैं आपको ये बता दूँ, कि जो heredity है और environment है, ये एक दूसरे का गुणन फल है, यानि कि multiplication है, योगफल नहीं है, एक्जाम में ये question पूछा गया था, कि वातवरण और वंशानुकर्म एक दूसरे का गुणन फल है, ये योगफल, तो आपको answer करना है, कि एक दूसरे का गुणन फल है, योगफल नहीं है, ठीक है, योगफल नहीं है, गुणन फल है, अब गुणन फल कैसे है, क्योंकि गुणन फल इस रूप में है, कि दोनों जो चीज़ें है, वंशानुकर्म और वातवरण यानि कि हैरेडिटी और एंवार्मेंट वो आपस में जुड़ी हुई है, वो आपस में इस रूप से जुड़ी हुई है, कि अगर एक को अलग कर हैं यहाँ पर जैसे आपको पता चल जाए कि गुड़न फुल क्यों है योगफल क्यों नहीं है देखिए दो चीज़े के according मैं आपको समझा देती हूं माल लीजे 2 है अगर योगफल है यहाँ पर हम ले ले लेते हैं योगफल का concept और यहाँ पर ले लेते हैं गुड़न फल का concept ठीक है योगफल है 2 प्लस 2 इस इक्वल टू कितना हुआ 4 टू इंटू 2 इस इक्वल टू कितना हुआ 4 ठीक है तो अब यह चीज़ भी आप कह सकते हूं कि दोनों में 4 4 आ रहा है तो heritage और environment योगफल क्यों नहीं है गुड़न योगफल को आप change कर सकते हैं अगर मैं 2 को replace कर दूं इसकी जगह से और किसी और value को put कर दूं और last में जो हमारा total हमें मिल रहा है वो भी सेम रहे तो और यह वाली जो place हमारी replace हो गई value तो उसके according क्या हुआ यह योगफल हो जाता है लेकिन गुड़न फल में value भी replace नहीं replace में हमारे पास sum आ रहा है वो भी सेम रहेगा तो इसलिए गुड़न फल है क्योंकि heredity के according मतला heredity और environment एक दूसरे से जुड़े हुए हैं अगर heredity नहीं है तो उसके बिना environment भी नहीं है और environment नहीं है तो उसके बिना heredity भी possible नहीं है लेकिन इस वाले concept के according कहता है कि एक heredity के बिना दूसरा possible संबब है यानि कि heredity है तो जरूरी नहीं environment होना हो फरक्या पढ़ता है या फिर environment है तो जरूरी नहीं है heredity होना हो फरक्या पढ़ता है बच्चे के ओपर लेकिन ये वाला concept कहता है गुड़न फल की heredity और environment होना दोनों का जरूरी है तब ही वो आप ये 2 था plus 1 plus 1 is equal to 2 4 बात तो वहीं आ गई मैंने 2 को replace कर दिया यहां पर 1 plus 1 कर दिया तो भी तो चारी बना 2 3 1 4 चारी बना ना तो यहां पर क्या था माल लेजे ये heredity था ये environment था मैंने environment को replace कर दिया उसकी जगह कुछ और चीज रख दी तब भी मेरेको total 4 ही मिला लेकिन इस वाली concept में आप replace नहीं कर सकते आपको heredity भी चाहिए और environment भी चाहिए अब 4 की value अगर मुझे यहां रखनी है तो बताओ कैसे रख सकती हूं गुड़न फल के द्वारा मतलब multiplication के द्वारा और कैसे रख सकती हूं 2 into 1 करूंगी तो क्या जाएगा 2 आजाएगा same sum नहीं हुआ यहां 4 आ रहा है मुझे तो 4 चाहिए अब 2 into यहां पे 3 कर दूंगी तो क्या जाएगा 6 आजाएगा अब भी same नहीं आया यहां पे क्या दें यहां पे तो value same आ गई यहां पे हमने एक चीज़ को replace करके हमारे पास value same आ जाती है लेकिन हमारे पास quality तो different हो गई क्योंकि quality यहा quality यहां पे replace हो गई लेकिन यहां पे आप quality replace नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमको total यहीं योग चाहिए जो उसका good and fall है वही चाहिए यहां पे जैसे ही आप quality replace करते हैं तो हमारी last में जो value थी total value वह भी replace हो जाती है ठीक है तो यह छोटा सा concept है जिसके द्वारा मैंने आपको यह सम से environment हम replace नहीं कर सकते हैं और नहीं environment में से heritage replace कर सकते हैं ठीक है तो इसलिए इस दोनों को आपस में गुड़न फल बोला गया है योग फल नहीं बोला गया एक और चीज़ इसके अंदर जो बच्चे का विकास है development विकास यानि कि development वो भी क्या होता है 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 यह होता है यह होता है formula मतलब आपके exam में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि विकास क्या है heredity intimate environment या heredity plus environment या heredity divisible environment ठीक है तो आपको यह भी यादोना चाहिए कि heredity और environment को गुड़न फल का योग बोला गया है वो किसमें सायक होता है बच्चे के development में अगर यह दोनों का गुड़न फल है क्योंकि heredity मिलती है उसको हम environment के साथ include करके बढ़ा सकते हैं तभी बच्चे का all over development होता है जिसके अंदर आपके physical development, mental development, or motor development और emotional development यह सारे developments आपके include होते हैं तो किसी भी प्रकार के development के लिए बच्चे के अंदर जब विकास की प्रक्रिया करनी होती है तो हमें heredity into environment रखना ही रखना है उसमें heredity plus environment हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम आपे value replace नहीं कर सकते हैं इसलिए इसको heredity और environment का गुड़न फल बोला गया है ठीक है अब आपस में जो इसका relation था सबसे important point इसके अंदर यही था कि गुड़न फल है कि योगफल तो आपको समझ आ गया होगा अच्छे से कि यह गुड़न फल है विकास के लिए और heredity और environment आपस में क्या है गुड़न फल है योगफल नहीं है बच्च को environment से relate करके उन चीजों में increment या demerits या merits या positive या negative aspects नहीं देख सकते नहीं उनको उस रूप में विक्सित कर सकते है ठीक है तो छोटा सा ही concept था ज्यादा बड़ा नहीं है I hope आपको समझ आ गया होगा main point इसमें याद रखना कि गुड़न फल है ठीक है thank you